नमस्कार साथियों, मैं हूं अनुराग मिश्रा, आप लोगों का इस वीडियो क्लास में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। साथियों, आज हम लोग एक नए वीडियो के साथ उपस्थित हुए हैं जो कि होने वाला है INDIAN POLITY का। और ये जो वीडियो है ये पुराने जितने भी वीडियो हैं उनसे बहुत ज़्यादा हाई लेवल का होने वाला है। उसका कारण ये है कि इसमें जो है इस में जो पीपीटी वगैरह जो भी मटेरियल जो लगाया है वो नए सिरे से तैयार किया गया है। पहले जो कुछ उसमें कमियां थीं और इसमें और उसको सुधार करके लगाया गया है। तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो जो है आपको पसंद आने के साथ वीडियो जो है ऐसा लगेगा कि आपने ऐसा वीडियो कभी नहीं देखा होगा। मैं इस बात की गारंटी ले लेता हूँ, इस बात की ले लेता हूँ कि आपने ऐसा वीडियो कभी नहीं देखा होगा जिस तरह से मैंने इसको तैयार किया है। तो शुरू करने से पहले हल्की सी मैं अपने बारे में, इस वीडियो के बारे में, इस चैनल के बारे में थोड़ी सी जानकारी दे दूँ कि ये जो वीडियो है वो होने वाला है INDIAN POLITY का। और ये वीडियो जो है पापा वीडियो ना होकर क्या हो जाएगा, ये दादाजी वीडियो हो जाएगा, क्योंकि जब आप इस वीडियो को देख लेंगे तब आपको यकीन हो जाएगा कि ये वीडियो जो है किसी वीडियो का पापा ना होकर क्या है, ये दादाजी यानी कि grand father of all videos होने वाला है। उसका कार्ड आपको पता चल जाएगा धीमे से, जब आप आगे बढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि किस तरह से मैंने इसमें दिया है। और चीज़ों को बता दूं कि ये वीडियो जो है इस तरह से बताया कि बनाया है कि आपने कभी भी पॉलिटी नहीं पढ़ी हो तो भी आपकी जो है इस तरह से आपको आनंद आने वाला है कि मुझे नहीं लगता कि आपको इससे बेस्ट तरीका समझ में आएगा। सबसे अच्छी बात ये की है कि मुझे या फिर इस वीडियो को अच्छे से समझने के लिए थोड़ा सा समय देना पड़ेगा। 10-15 मिनट जब आप देख लेंगे इस वीडियो को तो मैं लय को टूटने नहीं दूंगा। और मैं इस बात का यकीन दिलाता हूं कि आप 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, ये 12 घंटे का हो सकता है वीडियो हो जाए, तो आप इस वीडियो को देखने के बाद बोर भी मैं आपको नहीं होने दूंगा। इस बात की भी मैं गारंटी ले लेता हूं, क्योंकि मेरा लय और मेरा तरीका जो थोड़ा सा अलग रहता है तो उस लय को आप समझ जाएंगे। तो आइए देखते हैं इस वीडियो में हमें क्या जानना है कि आपका इस वीडियो में यानी कि INDIAN POLITY के इस वीडियो में क्या पढ़ने वाले हैं। और मुझे उम्मीद है कि आप मेरे साथ कंधे से कंधा मिलाकर, कदम से कदम मिलाकर मेरे साथ चलते रहेंगे। मैं आपको और आप मेरा जो है सपोर्ट इसी तरह से करते रहेंगे। तो फिर चलिए आइए देखते हैं कि आपके इस वीडियो में हमें क्या-क्या कवर करना है। पहले हल्का सा शॉर्ट फॉर्म में मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर हमें जो जानना है सबसे पहले होगा संविधान का विकास, संविधान और भारतीय संविधान का निर्माण, भारतीय संघ एवं उसके राज्य क्षेत्र और केंद्र शासित प्रदेश, भारतीय नागरिकता, मौलिक अधिकार, मूल कर्तव्य, राज्य के नीति निर्देशक तत्व, संघीय कार्यपालिका के बारे में बात करेंगे। इसके बाद आगे इसमें हम जो जानने वाले हैं वो हो जाता है आपका केंद्रीय व्यवस्थापिका, राज्य की कार्यपालिका, भारतीय संघ एवं उसके राज्य क्षेत्र, राज्य की व्यवस्थापिका, न्यायपालिका, संघवाद तथा केंद्र राज्य संबंध, आपात उपबंध, लोक सेवा के बारे में जानने वाले हैं। इसके बाद हम इसमें बात करेंगे स्थानीय स्वशासन, निर्वाचन प्रणाली तथा भारतीय भारत में दलीय व्यवस्था, संवैधानिक तथा गैर संवैधानिक संस्थाएं और और भी बहुत कुछ इसमें होने वाला है, ठीक है। तो आइए और भी क्या है तो एक नज़र डालते हैं इसमें। चलिए तो और भी देख लेते हैं क्या हमें इसमें पढ़ने वाले हैं। तो भारतीय राज व्यवस्था या INDIAN POLITY, इसमें हम बात करेंगे संवैधानिक विकास के बारे में, 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट के बारे में, 1784 का पिट्स इंडिया एक्ट, 1813 का चार्टर एक्ट, 1833 का चार्टर एक्ट, 1853 का चार्टर एक्ट, 1858 में भारत में भारत शासन अधिनियम, भारत परिषद अधिनियम 1861, भारत परिषद अधिनियम 1892, भारत परिषद अधिनियम 1909, भारतीय परिषद अधिनियम 1919, नेहरू समिति 1928, भारतीय सरकार अधिनियम 1919, कैबिनेट मिशन 1946, भारत स्वतंत्रता अधिनियम 1947। ये हो जाता है एक छोटा सा परिचय भारतीय संवैधानिक विकास के बारे में, ठीक है, इसके बारे में पढ़ेंगे। इसके बाद भारतीय संविधान सभा और भारतीय संविधान का निर्माण, भारतीय संविधान सभा और भारतीय संविधान का निर्माण में हम जानेंगे भारतीय संविधान की प्रस्तावना, भारतीय संविधान की विशेषताएं, भारतीय संविधान के देशी तथा विदेशी स्रोत, संविधान की विशेषताओं से जुड़े कुछ प्रमुख सिद्धांत, भारतीय संघ, इसके राज्य तथा केंद्र शासित प्रदेश के बारे में, भारत राज्यों का एक संघ है, नए राज्यों की स्थापना, राज्यों का पुनर्गठन अधिनियम 1956 के बारे में बात करेंगे। इसके बाद आगे जो होगा इसमें नागरिकता के बारे में बात करेंगे, भारतीय नागरिकता, नागरिकता का महत्व क्या होता है, नागरिकता के प्रकार देखेंगे, नागरिकता का मतलब क्या होता है, भारतीय नागरिकता अधिनियम 1955 के बारे में, भारतीय नागरिकता संशोधन अधिनियम 2005 के बारे में, राज्य के नीति निर्देशक तत्व, नीति निर्देशक तत्वों का महत्व और उसका स्वरूप, प्रमुख नीति निर्देशक तत्व, मौलिक अधिकार तथा नीति निर्देशक तत्वों में संबंध, ठीक है, नागरिकों के मौलिक अधिकार या फिर नागरिकों के मूल अधिकारों के बारे में चर्चा करेंगे, मूल अधिकारों का वर्गीकरण देखेंगे, मूल कर्तव्य या फिर मौलिक कर्तव्यों के बारे में भी यहाँ पर चर्चा करेंगे। इसके बाद यहाँ पर हम चर्चा करेंगे संघीय कार्यपालिका के बारे में, कार्यपालिका के प्रकार देखेंगे, भारत की संघीय कार्यपालिका देखेंगे, राष्ट्रपति के बारे में, राष्ट्रपति के अधिकार तथा शक्तियाँ देखेंगे, उपराष्ट्रपति के बारे में, उपराष्ट्रपति के अधिकार तथा शक्तियाँ देखेंगे, प्रधानमंत्री तथा उसकी मंत्रिपरिषद के बारे में देखेंगे, महान्यायवादी के बारे में देखेंगे। इसके बाद आगे बात करेंगे इसमें केंद्रीय व्यवस्थापिका के बारे में, संसद की संरचना के बारे में, राज्यसभा और लोकसभा के बारे में, लोकसभा अध्यक्ष के बारे में, संसदीय कार्यवाही के साधन के बारे में, राज्य की कार्यपालिका के बारे में, राज्यपाल के बारे में, मुख्यमंत्री के बारे में, राज्य का महाधिवक्ता के बारे में चर्चा करने वाले हैं। इसके बाद इसी में ही हम जो आगे बात करेंगे वो हो जाता है इसमें राज्य की व्यवस्था, व्यवस्थापिका। राज्य की व्यवस्थापिका में हम देखेंगे विधान परिषद के बारे में, विधानसभा के बारे में, संसद तथा राज्य विधानमंडल में अंतर के बारे में, विधायी प्रक्रिया के बारे में जानेंगे, संघीय प्रशासनिक ढांचा के बारे में, अंतर्राज्यीय सचिवालय के बारे में, संघवाद तथा केंद्र राज्य संबंध के बारे में, भारतीय संघवाद, संघात्मक लक्षण, एकात्मक लक्षण, केंद्र राज्य संबंध, केंद्रीय राज्य संबंध और प्रमुख आयोग तथा समितियों के बारे में। इसके बाद हम आगे बढ़ जाएंगे इसमें न्यायपालिका के बारे में, ठीक है। न्यायपालिका में आ जाएंगे उच्चतम न्यायालय के बारे में, उच्चतम न्यायालय का गठन देखेंगे, न्यायाधीशों को हटाने की प्रक्रिया देखेंगे, उच्चतम न्यायालय के क्षेत्राधिकार देखेंगे, न्यायिक सुधार आयोग के बारे में, उच्च न्यायालय के बारे में, न्यायाधीशों की नियुक्ति के बारे में, उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार देखेंगे, अधीनस्थ न्यायालय के बारे में, लोक अदालत के बारे में, ग्राम अदालत के बारे में यहाँ पर चर्चा करेंगे। इसके बाद हम इसी में आगे बढ़ जाएंगे आपात उपबंध के बारे में, संविधान में आपात का उप-, उपबंध, राष्ट्रीय आपात, राष्ट्रपति शासन, वित्तीय आपात। नेक्स्ट इसमें बात करेंगे लोक सेवा के बारे में, लोक सेवा का इतिहास, सिविल सेवा से जुड़ी हुई संविधान में प्रावधान, संघ लोक सेवा आयोग के बारे में, राज्य लोक सेवा आयोग के बारे में। कुछ विशेष वर्गों के लिए कुछ विशेष प्रावधान देखेंगे, जैसे कि अनुसूचित जाति तथा जनजाति के लिए विशेष प्रावधान, आंग्ल भारतीय समुदाय के लिए विशेष प्रावधान, अल्पसंख्यकों के लिए विशेष प्रावधान, प्रधानमंत्री का पंद्रह सूत्री कार्यक्रम, पिछड़े वर्गों के लिए विशेष प्रावधान। पहले इसमें जम्मू कश्मीर के लिए विशेष प्रावधान या उपबंध आया करता था, जो कि जम्मू कश्मीर का तीन सौ धारा तीन सौ सत्तर जब हट जाती है तो उसके सारे प्रावधान खत्म हो जाते हैं। संघ राज्य क्षेत्र, अनुसूचित जाति तथा जनजाति क्षेत्रों का प्रशासन के बारे में बात करेंगे। संघ राज्य क्षेत्र की संवैधानिक स्थिति, संघीय विधायिका में संघ राज्य क्षेत्रों की स्थिति, अनुसूचित जाति क्षेत्रों का प्रशासन, जनजाति क्षेत्रों के लिए प्रशासन के बारे में इसमें बात करने वाले हैं। नेक्स्ट इसमें बात करेंगे वो होगा स्थानीय सुशासन के बारे में, जिसमें आ जाता है स्थानीय सुशासन का मतलब क्या होता है, भारत में स्थानीय सुशासन का इतिहास देखेंगे, पंचायती राज से जुड़ी हुई कुछ समितियां देखेंगे, स्थानीय सुशासन का संवैधानिक विकास देखेंगे, ग्राम सभा के बारे में, ग्राम पंचायत निधि कोष के बारे में, क्षेत्रीय पंचायत समिति के बारे में, जिला पंचायत या फिर जिला परिषद के बारे में, ई पंचायत के बारे में, नगरीय स्थानीय सुशासन के बारे में, नगर निगम के बारे में, नगर पालिका के बारे में, सहकारी समितियों के बारे में चर्चा करने वाले हैं। इसके बाद हम इसी में आगे बढ़ जाएंगे, वो हो जाएगा निर्वाचन प्रणाली के बारे में। नेक्स्ट इसमें बात करेंगे भारत में दलीय व्यवस्था के बारे में, निर्वाचन प्रणाली, निर्वाचन आयोग, चुनाव सुधार, दलीय व्यवस्था, हित समूह तथा दबाव समूह के बारे में चर्चा करेंगे इसमें, ठीक है। इसके बाद हम आगे इसी में बढ़ जाएंगे, वो हो जाता है संविधान संशोधन के बारे में। संविधान का संशोधन की प्रक्रिया इसमें देखेंगे, जिसमें संविधान संशोधन के प्रकार देखेंगे, सभी महत्वपूर्ण संशोधन देखेंगे, संविधान के महत्वपूर्ण अनुच्छेद देखेंगे, यानी कि जो संशोधन हुए हैं 2021 में, मान लीजिए 104 संशोधन हो गए हैं पूरे इस समय वर्तमान में, वहाँ तक हम देखेंगे। संवैधानिक तथा गैर संवैधानिक संस्थाओं के बारे में बात करेंगे, जिसमें नियंत्रक तथा महालेखा परीक्षक देखेंगे, वित्त आयोग के बारे में, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति एवं जनजाति आयोग के बारे में, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति एवं जनजाति अनुसूची आयोग के बारे में, ठीक है, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के बारे में, अंतर्राज्यीय परिषद के बारे में, अंतर्राज्यीय जल विभाग विवाद अधिकरण, योजना आयोग और नीति आयोग, राष्ट्रीय विकास परिषद के बारे में, वेतन आयोग के बारे में, राष्ट्रीय महिला आयोग के बारे में, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग, केंद्रीय सतर्कता आयोग, राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग, भाषाई अल्पसंख्यक आयोग, दूसरा प्रशासनिक सुधार आयोग और लोक शिकायतें, प्रशासनिक न्यायाधिकरण, सूचना का अधिकार के बारे में यहाँ पर चर्चा करेंगे, ठीक है। इसके बाद हम आगे बात करेंगे प्रमुख शब्दावलियों के बारे में, जैसे कि कौन कौन सी प्रमुख हो जाती हैं, शून्यकाल क्या होता है, प्रश्नकाल क्या होता है, धन विधेयक क्या होता है, वित्त विधेयक क्या होता है, संचित निधि क्या होती है, आकस्मिक निधि क्या होती है, विनियोग विधेयक क्या होता है, अनुपूरक अनुदान क्या होता है, लेखा अनुदान क्या होता है, अनुपूरक प्रश्न क्या होता है, तारांकित प्रश्न क्या है, अतारांकित प्रश्न क्या है, अल्प सूचना प्रश्न क्या है, स्थगन प्रस्ताव क्या है, कटौती प्रस्ताव क्या है, अविश्वास प्रस्ताव क्या है, विश्वास प्रस्ताव क्या है, विशेषाधिकार प्रस्ताव क्या है, स्थापन प्रस्ताव क्या है, अनुषंगी प्रस्ताव क्या है, प्रतिस्थापन प्रस्ताव क्या है, धन्यवाद प्रस्ताव क्या है, अध्यादेश क्या है, बुलेटिन क्या है, काकस क्या है, नियम 143 क्या है, दबाव समूह क्या है, सचेतक क्या है, गणपूर्ति क्या है, पंगु शस्त्र क्या होता है, इसके बारे में चर्चा करेंगे, ठीक है। तो चलिए फिर शुरुआत करते हैं आपका INDIAN POLITY का पहला चैप्टर, जो कि है संवैधानिक विकास के बारे में। तो संवैधानिक विकास की शुरुआत करने से पहले जानते हैं कि संविधान आखिर होता क्या है, हम संविधान का विकास पढ़ते किस लिए हैं, क्या आखिर होता है संविधान। तो संविधान कोई पुस्तक नहीं होती है, संविधान कोई दिव्य पुरुष के द्वारा प्रकट की गई कोई पुस्तक नहीं है कि वो जब ऊपर से आए थे तो नीचे एक बुक लेके आए थे, उसी में जो लिखित में सारी चीजें लिखी हैं उसी के आधार पे हमें करना है। नहीं, संविधान क्या होता है? तो संविधान किसी भी देश की सर्वोच्च मौलिक विधियों का क्या होता है, संग्रह होता है। यानी संविधान किसी भी देश की ऐसी पुस्तक होती है जिसमें उसके प्रमुख क्या लिखे होते हैं, कानून, नियम, कायदे लिखे होते हैं। संविधान एक किताब मात्र न होकर क्या होती है, नीतियों का, नियमों का, कानूनों का, शक्तियों का, उत्तरदायित्वों का एकमात्र क्या होता है, स्रोत होता है। फिर से बता दूं, संविधान क्या नहीं है, संविधान एक पुस्तक मात्र नहीं होती है, बल्कि संविधान में किसी भी देश के बारे में प्रमुख नियम, कैसे उसके क्या उसका किस तरह से वो कार्य करेगी, किस तरह से उसके लिए शक्तियां होंगी, किस क्षेत्र को कितने पावर दी जाएगी, ठीक है, उसके उत्तरदायित्व क्या होंगे, समझ पा रहे हैं ना, यानी कि रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या क्या होंगी उसकी, इसके बारे में दिया गया होता है, जो कि यानी कि एकमात्र क्या होता है, स्रोत होता है, जो कि विधायिका, कार्यपालिका एवं न्यायपालिका के बीच में क्या होता है, अधिकारों एवं शक्तियों का क्या करता है, स्पष्ट विभाजन भी करता है। क्या आपकी ये किताब, ताकि उसमें किसी भी प्रकार का क्या ना हो, टकराव ना हो। यानी कि मैं फिर से बता दूं, संविधान किसी एक किताब मात्र न होकर क्या होती है, यह एकमात्र क्या होता है, नीति नियमों, कानून, शक्तियों, उत्तरदायित्वों का एकमात्र स्रोत होता है, जिसमें विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच में अधिकारों और शक्तियों का क्या किया जाता है, स्पष्ट रूप से बंटवारा किया जाता है, ताकि उनके बीच में क्या ना हो सके, उनके बीच में किसी भी तरह का टकराव यानी कि कोई भी विवाद की स्थिति पैदा ना हो। अगर होती भी है तो उससे निपटने के लिए भी इसमें ही नियम कायदे बनाए गए हैं। तो ये क्या है, एक पुस्तक नहीं बल्कि क्या होता है, एक सर्वोच्च मौलिक विधियों का एक संग्रह होता है, जिससे किसी भी देश के सारे कार्य संपन्न होते हैं। ठीक है, चलिए संविधान, तो यह एक वैधानिक दस्तावेज होता है। क्या संविधान एक वैधानिक दस्तावेज है जिसमें शासन के उन मूलभूत सिद्धांतों के बारे में जानकारी दी गई होती है, जिसके द्वारा किसी भी देश या फिर किसी भी राज्य के शासन का क्या किया जाता है, संचालन किया जाता है। मैं फिर से बता दूं, यह एक वैधानिक दस्तावेज होता है जिससे क्या होता है, उस संविधान या उस दस्तावेज के मूलभूत सिद्धांतों के आधार पर उस राज्य या फिर उस देश का क्या किया जाता है, शासन को चलाया जाता है। किसी भी देश के संविधान से, किसी की देश के संविधान से शासन के मूलभूत आदर्शों का क्या किया जाता है, उसके मूलभूत आदर्शों का क्या पता चल जाता है, उसके आदर्शों का पता चल जाता है। फिर से बता दूं, मैंने क्या बताया, किसी भी देश के संविधान से शासन के मूलभूत आदर्शों का संकेत हमें मिल जाता है। साथ ही यह भी स्पष्ट हो जाता है कि सरकार के विभिन्न अंग किस प्रकार से कार्य करेंगे तथा उनके बीच किस प्रकार का अंतर संबंध व शक्ति संतुलन होगा, यानी कि कार्यपालिका को कितनी शक्ति दी गई होगी, न्यायपालिका किस तरह से कार्य करेगी, ठीक है, और कार्यपालिका, न्यायपालिका और विधायिका किस तरह से कार्य करेंगी, उनके बीच में कहाँ कौन सी पावर किसको दी गई है, कौन सा आ, जो क्षेत्र है अधिक शक्तिशाली है, इस तरह के इसमें सारे क्या दिए गए होते हैं, नियम कायदे दिए गए होते हैं। साथ ही हमें उस संविधान के बारे में हल्की सी जानकारी लेकर उस देश की कार्यपालिका, न्यायपालिका के बारे में भी और उसकी आपस में जो शक्ति का संतुलन है उसके बारे में भी हमें जानकारी मिल जाती है। संविधान सरकार के साथ जनता के संबंधों का भी क्या करता है, निर्धारण करता है। इसके द्वारा राजनीति व्यवस्था का वह बुनियादी ढांचा भी निर्धारित करती है, जिसके अंतर्गत जनता क्या करती है, जिसके अंतर्गत क्या होती है, जनता शासित होती है। फिर से बता दूं मैंने क्या, इसके द्वारा, किसके द्वारा, संविधान के द्वारा किस उस देश की राजनीतिक व्यवस्था की बुनियादी ढांचा का क्या हो जाता है, निर्धारण निर्धारण होता है, जिस निर्धारण के अंतर्गत उस देश की जनता क्या की जाती है या उस नियम कायदे से क्या हो रही होती है, जनता शासित होती है। हम कह सकते हैं जनता के ऊपर क्या करते हैं, हम उस पर क्या करते हैं, राज करते हैं। किसके द्वारा, इस संविधान के द्वारा। तो किसी राष्ट्र के संविधान में जो दर्शन दिए गए होते हैं या फिर निहित दर्शन यह निर्धारित करते हैं कि वहां पर किस प्रकार की सरकार होगी। सही है, संविधान संबंधित राष्ट्र के शासन के दर्शन की रूपरेखा तैयार करता है। संविधान को देश की आधारभूत विधि यानी कि फंडामेंटल लॉ भी कहा जाता है, जो जनता के, के विश्वास व उसकी आकांक्षाओं को क्या करता हो, प्रतिबिंबित करता हो। संविधान संबद्ध देश के नागरिकों के लिए कुछ अधिकार भी सुनिश्चित करता है, साथ ही उनके कर्तव्यों को भी परिभाषित करता है। यानी संविधान जो होता है उस देश के लिए क्या क्या करता है, उस देश के जितने भी नागरिक होते हैं उनको कुछ अधिकार भी देता है और अधिकार देने के साथ उनको कुछ कर्तव्य भी क्या होता है उसमें लिख कर देता है, या उसके बारे में कर्तव्यों के बारे में भी जानकारी मिलती है। सीधा सा मतलब है कि मैं आप इस चैनल पे पढ़ाता हूँ और पढ़ाने के साथ मेरा जो है चैनल बना लिया, आप सब्सक्राइब कर गए हैं। सब्सक्राइब करने के बाद या फिर मान लीजिए आप मेरा वीडियो देख रहे हैं तो मैंने क्या कर दिया, मैंने कि मान लीजिए आप अधिकार आपका जो है पूरा हो गया, मतलब आपका जो अधिकार था कि आपने चैनल सब्सक्राइब कर लिया, अब आप वीडियो देखने का आपको अधिकार मिल जाता है। तो आपका भी कर्तव्य है कि मैं अच्छा जो मटेरियल आपको दे रहा हूँ तो उसके बदले में आप एक छोटी सी कमेंट या फिर क्या कर सकते हैं, एक लाइक तो कर ही सकते हैं। तो कर्तव्य और अधिकार, ठीक है, तो इस तरह से कर्तव्यों को भी परिभाषित करती है आपकी ये पुस्तक, ठीक। तो चलिए साथियों बात कर लेते हैं भारतीय इतिहास, भारतीय संविधान की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि के बारे में। और ये पहला टॉपिक है और इतिहास की पृष्ठभूमि को हल्का सा इतिहास की तरफ जा सकता है, तो आप ये मत सोचना हिस्ट्री पढ़ाने लगा कहाँ ये बीच में टॉपिक घुस दिया है। थोड़ा सा बस लय जो है आपकी बन जाए और जैसी लय बनेगी वैसे ये पूरा सब्जेक्ट जो खत्म हो जाएगा, आप एक सेकंड के लिए बोर नहीं होंगे। शुरुआत करने की अगर बात करें तो ऐतिहासिक पृष्ठभूमि में हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि भारतीय संविधान की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि, अभी संविधान की पृष्ठभूमि नहीं तय शुरू हुई है, इसके विकास की पृष्ठभूमि समझते हैं कि आखिर हमें संविधान की जरूरत कैसे पड़ी। क्योंकि आप मान लीजिए कि जब हमें 26 जनवरी 1950 को हमारा संविधान लागू हुआ, आप मान लीजिए 26 जनवरी 1950 को जब संविधान लागू हुआ तो एक बात दिमाग में ये आती है कि 26 जनवरी 1950 से पहले संविधान की जरूरत नहीं पड़ी क्या? उससे पहले संविधान तो था नहीं, फिर देश कैसे चलता था? आखिर वो कौन से कारण थे जिनकी वजह से हमें ऐसा महसूस होने लगा कि भारत के लिए भी एक संविधान होना चाहिए। तो संविधान जब इस तरह की सोच आई और सोच आने के बाद आखिर वो कौन सी घटनाएं थीं जिन घटनाओं ने हमें या हमारे जो देश को प्रभावित किया, इसके कारण हमें एक भारत संविधान बनाने की आवश्यकता पड़ी। तो मैंने क्या बताया, भारतीय संविधान का इतिहास की अगर बारे में बात करें तो भारतीय संविधान, इसके अंतर्गत हम ये जानेंगे कि भारत का वर्तमान का जो संविधान है उसे बनने से पहले ऐसी कौन-कौन सी घटनाएं थी, ऐसे कौन-कौन से लोग थे, ऐसी कौन-कौन सी आ, मतलब तत्व थे या क्रमित इसका एक विकास हुआ है, कौन-कौन से वो घटनाएं थी जिसके कारण ये सारा हुआ है। तो मैंने क्या बताया कि इस, इसके पीछे कौन-कौन से भी कारण थे, इसके बनाने में किन-किन लोगों का योगदान रहा, कैसे इसका क्रमित विकास हुआ और इसे बनाने में कौन-कौन सी घटनाओं ने इसे सबसे अधिक प्रभावित किया, तो इसके बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पर बात जो आती है सबसे पहले हमारी लौट के आ जाती है महारानी एलिजाबेथ की तरफ। एलिजाबेथ की अगर बात करें तो यहाँ पर एक घटना शुरू होती है सो इकतीस, इकतीस दिसंबर, इकतीस दिसंबर सन 1600 में एक घटना घटती है। घटना क्या घटती है कि हमारा जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी होती है 31 दिसंबर सन 1600 में महारानी एलिजाबेथ प्रथम से क्या करती है, एक अधिकार पत्र या चार्टर प्राप्त करते हैं, जिसके तहत अंग्रेजों को ये अधिकार मिल जाता है कि अंग्रेज पूर्व के जितने भी देश हैं उन पर व्यापार कर सकते हैं, यानी कि अंग्रेजों को या कहें ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को एकाधिकार मिल जाता है। इस एकाधिकार की बात करें तो इसमें ये प्रावधान किया गया था कि अंग्रेजों के अलावा, अंग्रेज का मतलब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के अलावा ब्रिटेन की कोई दूसरी कंपनी भारत देश में या कहें पूर्व के देशों में व्यापार करने नहीं जा सकती। इस, इस चार्टर का या इस अधिकार पत्र का या इस इकरारनामा का ये एक प्रमुख तत्व था। ठीक है, समझ में आया ना कि एकाधिकार का क्या मतलब था कि ब्रिटेन में कोई दूसरी कंपनी जो नहीं बनाई जा सकती जो यहाँ पर व्यापार करना चाहे। अगर कहीं और करनी है तो आप कहीं और करिए, ब्रिटेन में करिए, आप यूरोप में किसी और देश में करिए, लेकिन आप यहाँ पर नहीं करने आ सकते। क्लियर हुआ? तो एक छोटा सा परिचय हुआ, क्या होता है, मैंने क्या बताया कि इसकी शुरुआत कहाँ से हुई मानी जाती है, महारानी एलिजाबेथ के द्वारा सोल इकतीस दिसंबर 1600 में चार्टर प्राप्त कराने के दौरान। मैंने क्या बताया, ब्रिटिश इंडिया कंपनी की शुरुआत 31 दिसंबर 1600 में एक शाही अधिकार पत्र जो कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को महारानी एलिजाबेथ प्रथम के द्वारा दिया गया था। यानी कि सन 1600 में ईस्ट इंडिया कंपनी ने इंग्लैंड की महारानी से, इंग्लैंड की महारानी एलिजाबेथ प्रथम से चार्टर प्राप्त किया और इसमें एकाधिकार प्राप्त कर लिया कि भारत देश यानी कि केप ऑफ गुड होप के जितने पूर्वी देश हैं उसमें केवल यही व्यापार कर सकता है। तो ये जो कंपनी बनती है, इस कंपनी में क्या था, इस कंपनी को चलाने वाले जो लोग थे वो कितने थे, इस कंपनी को चलाने वाले जो लोग थे 25 लोग थे, यानी कि एक एक इसको संस्था चलाया करती थी, यानी कि एक 25 सदस्यों की एक संस्था चलाती थी जिसको कोर्ट ऑफ डायरेक्टर कहते थे। किसको कहते थे? जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को चलाने वाली एक 25 सदस्य की एक संस्था थी जिसको कोर्ट ऑफ डायरेक्टर कहते थे, जिसमें एक क्या था, एक गवर्नर था और 24 क्या थे, निदेशक, यानी कि 24 इसमें क्या थे, डायरेक्टर थे। ठीक है, इसका सीधा सा मतलब ये था कि ये जो पूर्वी क्षेत्र है इसमें 25 लोग ही क्या कर सकते थे, 25 लोगों का समूह ही व्यापार कर सकता था, इसके अलावा कोई भी नहीं कर सकता था। क्लियर हुआ? कौन नहीं कर सकता था? कोई और नहीं कर सकता था। तो जब भारत में, भारत में ब्रिटिश ईस्ट, जब सॉरी, जब इंग्लैंड में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हो रही थी तो इस समय वर्तमान में यानी कि सन 1600 में मुगल बादशाह कौन थे? मुगल बादशाह अकबर थे। ठीक है, तो ब्रिटिश भा-, ब्रिटिश भारत में 1600 ईस्वी में व्यापार करने के लिए ईस्ट इंडिया कंपनी के रूप में भारत में आते हैं। इन्होंने भारत में व्यापार करने का एकमात्र अधिकार महारानी एलिजाबेथ प्रथम द्वारा चार्टर एक्ट से प्राप्त कर लेता है, जो कि 15 सालों के लिए वैध था। जो चार्टर था वो 15 सालों के लिए था कि 15 सालों तक भारत के साथ ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी क्या करेगी, पूरी तरह से व्यापार करेगी, कोई दूसरी कंपनी इसमें व्यापार नहीं कर सकती। तो इस तरह से भारत में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के लोग आकर अंग्रेज भारत में आ जाते हैं और इनके आने से भारत में कौन-कौन सी घटनाएं घटती हैं उनके बारे में थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं। तो सबसे पहली घटना जो होती है क्या होती है कि 1605 में आपकी अकबर की मृत्यु हो जाती है। इसके बाद जहांगीर जो होते हैं गद्दी पर बैठते हैं। तो जहांगीर के काल में सन 1608 में, जहांगीर के काल में सन 1608 में एक दूत होता है। दूत कौन था? दूत का क्या नाम था? दूत का जो नाम था वो था आपका कैप्टन, जहां तक अंदाज है कैप्टन विलियम हॉकिंस जो था महारा, जो बादशाह होते हैं मुगल बादशाह जहांगीर के दरबार में आगरा में आता है। कब आता है? 1608 में दरबार में आता है। दरबार में आने के लिए किस लिए दरबार में आता है? ये आता है कि जो भारत है, भारत का जो पश्चिमी क्षेत्र है यानी कि सूरत वाला क्षेत्र, तो 1608 में भारत में व्यापारिक कोठी यानी कि फैक्ट्री खोलने की अनुमति प्राप्त करने के लिए जहांगीर के दरबार में आगरा आता है। और आगरा आने के बाद वहाँ पर जो जहांगीर होते हैं, जहांगीर सोचते हैं कि चलो कोई बात नहीं, हम अनुमति दे देते हैं। लेकिन इधर क्या था कि इस समय 1600 के समय की बात है, इस समय क्या था कि पुर्तगालियों का हिंद महासागर वाले क्षेत्र में यानी कि समुद्री क्षेत्र में बहुत दबदबा था। तो डर की वजह से जो जहांगीर होते हैं वो क्या करते हैं, मना कर देते हैं, यानी कि टाल मटोल करने लगते हैं। लेकिन होता क्या है कि जो जो का, क्या बोलते हैं, 24 अगस्त 1608 में जब जहांगीर के दरबार में आगरा में जब कैप्टन विलियम हॉकिंस जब पहुंचते हैं तो वहाँ पर क्या होते हैं, कहते हैं कोई बात नहीं, नई बात बनती है। तो जो हमारे जहांग जो कैप्टन हॉकिंस जो होते हैं फारसी के बहुत प्रखंड विद्वान होते हैं और जहांगीर के सामने जब फारसी में बात करते हैं, उनसे दो चार बढ़िया बढ़िया एकदम कहानी वगैरह सुनाते हैं, तो जहांगीर जो होते हैं बहुत प्रसन्न हो जाते हैं। जब जहांगीर जब प्रसन्न हो जाते हैं तो कैप्टन विलियम हॉकिंस को 400 मनसब और इंग्लिश खान की उपाधि के साथ अपने दरबार में या कहें अपने राज्य में रहने की अनुमति दे देते हैं, लेकिन फैक्ट्री खोलने की अनुमति नहीं देते हैं, क्योंकि इस समय पुर्तगालियों का इन क्षेत्र में क्या था, दबदबा था। लेकिन होता क्या है कि 1608 में जब कैप्टन हॉकिंस जो है आता है, आने के बाद समय बीतता है, 1612 आ जाता है। 1612 में क्या होता है कि इधर सूरत के पास में, सूरत के पास, पास में एक जगह होती है, सूरत के पास में स्वाली के पास पुर्तगालियों और अंग्रेजों के बीच में क्या हो जाती है, झड़प हो जाती है। पुर्तगालियों के अंग्रेजी बेड़े में और पुर्तगालियों के बेड़े में क्या हो जाती है, जो झड़प हो जाती है। तो इधर क्या होता है, अंग्रेज क्या करते हैं, पुर्तगालियों को दौड़ा दौड़ा के या पीट कर वहाँ से भगा देते हैं। इससे क्या होता है, जहांगीर जो होते हैं उन्हें थोड़ी सी हिम्मत आ जाती है और सोचते हैं कि यार अंग्रेजों को भी थोड़ा सा व्यापार व्यापार करने की अनुमति दे देनी चाहिए कि जो अंग्रेज जो हैं वो क्या हैं, अभी भी क्या हैं अपने आप, मतलब अंग्रेज जो हैं इतने कमज़ोर नहीं हैं, डरना नहीं चाहिए। तो इससे क्या होता है, मैंने क्या बताया, 1612 में सूरत के पास स्वाली में पुर्तगाली तथा अंग्रेजी बेड़े में एक क्या होती है, छोटी सी क्या होता है, झड़प हो जाती है, जिसमें क्या होता है, अंग्रेजी जो नेवी कप्तान होता है कैप्टन थॉमस बेस्ट के नेतृत्व में क्या होता है, पुर्तगाली जो सेना होती है उसको क्या कर देते हैं, हरा देते हैं। इससे क्या होते हैं, इसके प्रभाव के चलते जो जहांगीर जो होते हैं अंग्रेजों को क्या करते हैं, सो अंग्रेजों को क्या करते हैं, 1612 में एक फरमान जारी कर देते हैं। इसके तहत क्या होता है आपका 1613 में, यानी 1612 में जब फरमान जारी कर देते हैं तो 1613 में अंग्रेज क्या करते हैं, पश्चिमी तट पर सूरत में पहली फैक्ट्री खोलते हैं। कब? 1613 में। तो आपको हल्का सा हिस्ट्री वाला फीलिंग आ रहा होगा, लेकिन ये ऐतिहासिक पृष्ठभूमि जैसे इसको एक घटनाक्रम बना रहा हूँ मैं, आप समझ पाएंगे कि मैं ये आपको कहानी क्यों सुना रहा हूँ, क्यों मैंने सोलह सौ से शुरू की, क्यों 1608 की बताई, क्यों 1613 वाली बताई। इसके बाद हम समझेंगे, क्योंकि अभी अंग्रेज क्या कर रहे हैं, अभी अंग्रेज यहाँ पर केवल व्यापार करने आए हैं, अंग्रेज अभी कुछ भी नहीं चाहते, अंग्रेजों के अंदर कोई महत्वाकांक्षा नहीं है, यहाँ पर केवल व्यापार कर रहे हैं, समझ पा रहे हैं ना। तो यहाँ पर क्या होता है, 1613 में अंग्रेज फैक्ट्री खोल लेते हैं। तो 1613 में पश्चिमी तट यानी कि गुजरात वाले क्षेत्र में अंग्रेजों ने क्या कर लिया, व्यापारिक फैक्ट्री खोल ली, यानी कि पहला कारखाना यहाँ पर खोल लेते हैं। इससे क्या होता है, अंग्रेजों के अंदर क्या हो जाता है, अंग्रेज जो थे इस छूट से क्या थे, संतुष्ट नहीं होते हैं। उन्हें लगा कि यार इतना मिल गया है, यानी कि हाथ पकड़ लिया है तो हम इनको बाहों में भी भर लें, यानी कि कोई हाथ पकड़ने का मौका दिया तो हम काहे नहीं इनको बाहों में भर लें। तो अंग्रेज जो थे इनको बाहों में भरने के लिए क्या करते हैं, 1615 में अंग्रेज क्या करते हैं, जहांगीर के दरबार में ब्रिटेन के सम्राट जेम्स प्रथम, प्रथम के एक दूत होते हैं, क्या नाम था उनका, सर थॉमस रो। अंग्रेजों का जो राज वो था सम्राट, उसका दूत सर थॉमस रो फिर से जहांगीर के दरबार में सोलह सौ, सोलह सौ पंद्रह में जाता है। 1615 में जेम्स प्रथम के दूत जहांगीर के दरबार में पहुंचते हैं। किस लिए पहुंचते हैं कि हमको क्या चाहिए, हमको चाहिए क्या, पूरे भारत पर, यानी कि थोड़ा सा मिल जाए कि पूरे भारत पर क्या करने के लिए, जो मुगल साम्राज्य है उस पर फैक्ट्री खोलने के लिए, उस पर व्यापार करने का अधिकार मिल जाए। इसके बाद क्या होता है, जेम्स जो प्रथम होता है, जेम्स प्रथम का जो दूत होता है वो भारत, भारत में यानी कि सर थॉमस रो जो होता है जहांगीर के दरबार में लगभग दो सोलह सौ अठारह तक रुकता है। तो 1618 तक सर थॉमस रो क्या करता है, रहता है। फिर थॉमस रो मुगल साम्राज्य के सभी भागों में व्यापार करने और फैक्ट्रियां खोलने का अधिकार देने वाला शाही फरमान प्राप्त करने में सर थॉमस रो क्या हो जाता है, सफल हो जाता है। सफल हो जाता है। तो भारत में क्या होता है, जो भी मुगल बादशाह वाला जो क्षेत्र था, मुगल साम्राज्य था, उसमें सभी क्षेत्रों में व्यापार करने का इनको क्या मिल जाता है, अधिकार मिल जाता है। तो इस समय अगर बात की जाए, इस समय सोलह सौ, सोलह सौ दस, सोलह सौ पंद्रह, सोलह सौ अठारह तक की बात की जाए तो इस समय भारत में कौन कौन सी कंपनियां काम कर रही थी। इस समय पुर्तगाली थे, पुर्तगाली थे, स्पेनिश थे, अंग्रेज थे, डच थे, डेनिश थे और फ्रांसीसी। ये लोग क्या थे, भारत में जो थे अपनी अपनी दुकानें जो थी लगा रखी थी, अपने अपने काम कर रहे थे, ठीक है। तो भारत में इस समय जो व्यापारिक कंपनियां थी, पुर्तगाली, अंग्रेज, डच, फ्रांसीसी और स्पेन और डेनमार्कवासी, इन कंपनियों का कार्य क्या था, अभी व्यापारिक कार्य तक ही सीमित था। सीधा सा मतलब था, कंपनी जिनके कार्य केवल व्यापारिक कार्यों तक ही इस समय सीमित थे, ये न तो भारत देश पे कब्जा करने की सोच रहे हैं, ना ही भारत पर राज करने की सोच रहे हैं। अभी भी इनकी हिम्मत नहीं आई है। उस हिम्मत की घटना के बारे में बताऊंगा कि इनकी आखिर हिम्मत कब पड़ गई। अभी घटना नहीं आई है, अभी ये केवल व्यापार करना चाहते हैं, अपनी एक आध चूड़ियाँ बेचना चाहते हैं, सिंदूर बेचना चाहते हैं, बिंदिया बेचना चाहते हैं और छोटी मोटी चीज़ें बेचना चाहते हैं। उससे अपना पेट का मतलब अपने जो है 2 4 5 रुपए कम जाए तो अपनी ब्रिटेन में जो है बच्चे, बीवी बच्चे जो है उनको भेज सकें। बस इनका व्यापारिक कार्य तक ही सीमित था। लेकिन धीमे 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 अंग्रेज अभी इस तरह की कोई घटनाक्रम नहीं था। तो इससे क्या था, मैंने क्या बताया, इस समय कंपनियों कार्य अभी तक सिर्फ व्यापारिक कार्यों तक ही सीमित थे। इन कंपनियों में अपनी अपनी दुकानें, यानी कि फ्रांसीसियों ने, फ्रांसीसियों ने अलग, और आपका पुर्तगालियों ने अलग, डेनिश वासियों ने अलग, अलग अलग दुकानें खोल रखी थी। और इन कंपनियों में क्या था, अपना अपना ये लोग माल बेचते थे और शाम को ये अपने अपने घर पे आ जाते थे। क्योंकि यहाँ पे क्या था, मैंने बताया था कि महारानी एलिजाबेथ जो होती हैं, प्रथम जो थी, उन्होंने चार्टर इस बात का दिया था कि सोलह पंद्रह पंद्रह साल के लिए कि आप ब्रिटेन की कोई दूसरी कंपनी भारत में काम करने नहीं जाएंगी। लेकिन ब्रिटेन का भाग तो नहीं है पुर्तगाल, पुर्तगाल एक अलग देश था, स्पेन ब्रिटेन का भाग तो है नहीं, अलग देश है। तो ब्रिटेन, पुर्तगाल या फिर किसी अन्य देश को तो रोक नहीं सकती थी, समझ पा रहे हैं ना, किसी अन्य देश को नहीं रोक पाती। तो ब्रिटेन से कोई नहीं आ रहा ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को डिस्टर्ब करने, लेकिन जो पुर्तगाल थे, फ्रांसीसी थे, इनमें आपस में क्या थी, झड़प होती रहती थी, ये आपस में नहीं बनती थी। मैं फिर से बता दूं, मैंने क्या बताया, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को एकाधिकार जरूर मिला था, लेकिन व्यापारिक कंपनियों का इंग्लैंड से आने के लिए मना किया था, लेकिन अन्य देशों से जो थी उनके बीच में नहीं बनती थी, क्योंकि कंपनी व्यापार करती थी और इनमें क्या था, अक्सर झगड़ा होता रहता था। लेकिन यूरोप के किसी दूसरे देश का जब यहाँ पे आता था तो इन्हें दिक्कत होती थी। किसको, अंग्रेजों को। अंग्रेज ये चाहते थे कि यार हम ही अकेले यहाँ पे काम करें और ज़्यादा से ज़्यादा क्या करें, आनंद ले सकें। इससे क्या था, कई सारी लड़ाइयाँ होती हैं, जैसे कि डचों के साथ होती हैं, फ्रांसीसियों के साथ होती है, और आपका पुर्तगालियों के साथ होती है, डेनमार्क से होती है, स्पेन से होती है। सबसे पहले यहाँ पर अगर हम झगड़ा के बारे में बात करें तो डच के बारे में थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं। तो डच की अगर बात करें तो डच और ब्रिटेन के बीच में कई सारी लड़ाइयाँ होती हैं और आखिर में पच्चीस आखिर में पच्चीस नवंबर पच्चीस नवंबर सत्रह सौ उनसठ में डच और अंग्रेजों के बीच में, डच और अंग्रेजों के बीच में एक युद्ध होता है, जिसको बेदारा का युद्ध या इसको हम चिनसूरा का युद्ध भी कहते हैं। तो बेदारा के युद्ध में अंग्रेज और डचों के बीच में क्या होता है, झगड़ा जब होता है तो इसमें क्या होते हैं, डच जो होते हैं वो हार जाते हैं और डच क्या करते हैं, अपनी दुकान सारा सामान वगैरह छोड़कर क्या करते हैं, भारत से चले जाते हैं, यानी कि अपने दुकान बंद करके चले जाते हैं। तो पहली दुकान किसकी बंद हो गई, आपकी डच की दुकान बंद कर दी किन्होंने, अंग्रेजों ने कर दी। अब दूसरी बारी आती है किसकी, फ्रांसीसियों की। फ्रांसीसियों के बीच में भी कई सारे युद्ध लड़े जाते हैं, कई सारे झगड़े वगैरह होते हैं और आखिर में फ्रांसीसियों के बीच में भी एक निर्णायक युद्ध होता है और वो युद्ध जो होता है छब्बीस जनवरी सत्रह सौ साठ में बांडीवास के युद्ध में फ्रांसीसी अंग्रेजों के बीच में क्या होता है, झगड़ा होता है। झगड़ा होने के बाद फ्रांसीसी इसमें क्या होते हैं, पूरी तरह से पराजित हो जाते हैं और फ्रांसीसी भी क्या करते हैं, अपनी दुकान लेकर चले जाते हैं और इनकी भी दुकान बंद होती है। अब बात आती है पुर्तगालियों की। तो पुर्तगालियों की बात करें तो पुर्तगालियों की दुकान कैसे बंद होती है, सोलह सौ इकसठ में क्या होता है, सोलह सौ इकसठ में इंग्लैंड की, इंग्लैंड के राजा चार्ल्स द्वितीय होते हैं। चार्ल्स द्वितीय का विवाह जो होता है पुर्तगाल की महारानी कैथरीन के साथ होता है। इसके चलते क्या होता है, इसके चलते इन्हें दहेज में पुर्तगाली क्या करते हैं, दहेज में पुर्तगाली जो होते हैं क्या देते हैं, शायद बम्बई जो होता है गिफ्ट में मिल जाता है। तो पुर्तगाली और ब्रिटेन के बीच में जब प्रेम हो गया, यानी कि प्रेम कैसे हुआ, महारानी कैथरीन और इधर चार्ल्स द्वितीय के बेटे का क्या नाम था, चार्ल्स द्वितीय, हाँ इंग्लैंड के राजा चार्ल्स द्वितीय के बेटा नहीं, चार्ल्स द्वितीय का ही विवाह होता है इंग्लैंड की महार वो पुर्तगाल की महारानी कैथरीन के साथ। तो जब प्रेम हो जाता है तो यहाँ झगड़ा ही खत्म हो गया, दहेज में मुंबई और मिल गया, समझ पा रहा ना। तो इधर क्या था, ये पुर्तगाल की भी दुकान बंद हो जाती है, ठीक है, ठीक है। इसके बाद क्या होता है, सोलह सौ अड़सठ में, सोलह सौ अड़सठ में इस तरह से ये जब आगे आपस में प्रेम बढ़ता चला जाता है। अब रह जाते हैं डच। डच क्या थे, डच की दुकान बंद हो गई, फ्रांसीसियों की दुकान बंद हो गई, अब रह जाता है कौन, पुर्तगाली। तो पुर्तगालियों की दुकान बंद हुई, प्रेम हो गया। अब जब तीन दुकान बंद हो गई तो तीस चौथी दुकान जो बची स्पेन की। स्पेन तो भैया डर की वजह से ही भाग गया। स्पेन क्या था, अपने आप जब तीन चले गए, तीन विकेट गिर गए, अब चौथा बचा बेचारा, तो चौथा क्या था, अपने आप लेकर चला गया, ठीक है। तो समझ में आ गया। तो इस तरह से चौथा स्पेन और जो डेनमार्क वासी थे वो अपनी दुकान लेके चले जाते, क्योंकि डेनमार्क वासी जो थे भारत देश में ज़्यादा सफल नहीं हो पाए थे, इनकी जो कोई खास इन्होंने झंडे नहीं उखाड़े थे। स्पेन ने थोड़ा बहुत कमाया था तो वो भी डर की वजह से फिर बाद में चला जाता। तो मैंने क्या बताया, स्पेन डर की वजह से अपने आप ही दुकान को लेकर चला जाता है। तो इस तरह से डेनिश यानी कि डेनमार्क वासी जो होते हैं वो भी खास सफल नहीं हो पाते हैं, वो भी अपनी 1845 में जो भी दुकान के छोटे मोटे पुर्जे वगैरह होते हैं वो सारा कुछ बेचकर किसको, अंग्रेजों को बेचकर चले जाते हैं। तो अब कहानी यहाँ पे सीधा सा मतलब था, सारे विकेट गिर जाते हैं, पुर्तगाल, फ्रांस, स्पेनिश यानी और डच, और ये सारे जब चले जाते हैं तो अब भारत का करता धरता कौन रह जाता है, यानी कि भारत में अब इस समय वास्तविक रूप से पूरी तरह से एकाधिकार अब हुआ है, क्योंकि बाकी सारी कंपनियां क्या थीं कि अगर वो समाप्ति नहीं हुई तो एक आध छोटा मोटा कोना ले लिया। मान लीजिए फ्रांसीसी पूरी तरह समाप्त हो गए थे, उसके बाद भी उन्हें क्या था, व्यापार करने के लिए तो मना कर दिया था, अगर रहना भी है तो अंग्रेजों की छत्र छाया में रहना होगा। तो मैंने क्या बताया, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी अब क्या था, शांति के साथ व्यापार कर सकती थी, ना तो उसे फ्रांसीसी परेशान कर रहे थे, ना ही उनके दिमाग में कोई दूसरा कोई सोच पनप पा रही थी। लेकिन इधर क्या था, मुगल सम्राट के बारे में अगर बात करें तो मुगल साम्राज्य क्या था, मुगल सम्राट के बारे में अगर बात करें तो आपको पता होगा कि मुगल साम्राज्य की बात करें तो मुगल साम्राज्य की नींव रखने वाला जो व्यक्ति था बाबर, बाबर का लड़का जो होता है उसका नाम क्या था, वो अपने यहाँ पर भारत में एक नींव रखती है और एक बड़ा सा साम्राज्य बनाता है। बाबर के बाद उनका लड़का जो होता है हुमायूं होता है, हुमायूं के बाद उनका लड़का जो होता है अकबर होता है, अकबर के बाद जहांगीर होता है, जहांगीर के बाद शाहजहां होता है, फिर औरंगजेब, फिर बहादुर शाह, फिर जहांदार शाह, फिर फलाना ढिमका, फर्रुखसियर, रफीकुद्दौला, रफीकुद्दरजात, मोहम्मद शाह। तो इस तरह से बहुत सारे क्या होते हैं ये मुगल बादशाह होते हैं। तो इस तरह से क्या होता है, समय बीतता जाता है। बाबर से लेकर आपका बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब, उसके बाद औरंगजेब के बाद आपका जहांदार शाह, नहीं बहादुर शाह, बहादुर शाह के बाद जहांदार शाह, जहांदार शाह के बाद फर्रुख सियर, फर्रुख सियर के बाद रफ़ीकुद्दौला, रफ़ीकुद्दौला के बाद रफ़ीकुद्दरजात, रफ़ीकुद्दरजात के बाद एक मुगल बादशाह बनता है जिसका नाम होता है मोहम्मद शाह रंगीला। मोहम्मद शाह रंगीला के समय काल में क्या होता है, आप लोगों को पता है कि मोहम्मद शाह जो होता है, मोहम्मद शाह के काल में सत्रह सौ, सत्रह सौ उनतालीस में ईरान का, ईरान का, ईरान का जो होता है राजा या कहें ईरान का जो सुल्तान होता है वो भारत देश में क्या करता है, भारत देश में मुगल बादशाह मोहम्मद शाह रंगीला की पिटाई करके चला जाता है। यहीं से क्या होती है, जब क्या हुआ, यहाँ जब पिटाई करके चला जाता है, शाहजहां के द्वारा बनाया गया तख्ते ताउस जब ले जाते हैं और कत्लेआम मचा जाते हैं, कहाँ से, ईरान से आकर, इतनी दूर से कहाँ पर, दिल्ली में आकर मुगल बादशाह के मोहम्मद शाह रंगीला के काल में। तो इस समय अंग्रेजों के दिमाग में बत्ती जली और उनको समझ में आया कि यार स्थिति ऐसी हो गई है कि हम कहाँ यार व्यापार व्यापार खेल रहे हैं, हम कहाँ व्यापार व्यापार खेल रहे हैं, हम तो खामी खाम में ये, ये सिंदूर बेचते हैं, बिंदी बेचते हैं, छोटी मोटी चीज़ें बेचते हैं, काहे नहीं यहाँ पे आनंद लिया जाए, करता धरता काहे नहीं बन जाए। क्योंकि जब केंद्रीय सत्ता उनको कमज़ोर होती हुई दिखी, मैं फिर से बता दूं कि जब मोहम्मद शाह रंगीला के काल में सत्रह सौ उनतालीस में जब भारत देश पर नादिर शाह का आक्रमण होता है और नादिर शाह जब आक्रमण करता है तो आक्रमण करने के साथ भारत में वो कत्लेआम मचा देता है और बहुत सारा माल जो होता है लूट कर चला जाता है। यहाँ तक कि शाहजहां के द्वारा बनाया गया तख्ते ताउस, कोहिनूर हीरा, जाने क्या क्या यहाँ से लेकर चले जाते हैं। ठीक है, समझ में आया ना। तो मैंने क्या बताया, इस कारण क्या होता है, अंग्रेजों के दिमाग में या माता ठनका, उनके दिमाग में एक कीड़ा आया कि क्या आया कि उनकी, उनकी उम्मीद की किरण जागी, उन्हें दिखा कि कहाँ भारत देश में इतनी दूर से एक व्यक्ति आता है और वो लूट पाट करके चला गया और हम क्या है व्यापार व्यापार खेल रहे हैं। तो अंग्रेज जो थे अपनी दुकान दुकान खेल रहे हैं। अंग्रेजों ने क्या था व्यापार के साथ ही क्या करना शुरू कर देते हैं, भारतीय राजनीति में हस्तक्षेप करना शुरू कर देते हैं, जिसमें आपका मैसूर सबसे पहले बंगाल में, फिर इस तरह से क्या है नई नई घटनाक्रम करना शुरू कर देते हैं। तो मैंने क्या बताया, अंग्रेजों के दिमाग में जब ये कीड़ा आता है तो भारतीय राजनीति में भी हस्तक्षेप करना शुरू कर देते हैं। यहीं से ही क्या होते हैं अंग्रेज, यहीं से ही अंग्रेज क्या करते हैं, यहीं से ही अंग्रेज जो थे हट, अ, कई सारी घटनाएं करते जाते हैं। ठीक है, कई सारी घटनाएं करते हैं, जिसमें सबसे पहली जो घटना होती है वो एक युद्ध होता है, एक षड्यंत्र के तहत पहला एक युद्ध करवाते हैं ये बंगाल में, और बंगाल में एक पहला युद्ध होता है जिसको हम कहते हैं तेईस जून, तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन में एक युद्ध होता है जिसको हम कहते हैं प्लासी का युद्ध। प्लासी का युद्ध पहला युद्ध जो होता है अंग्रेजों के षड्यंत्र के तहत, यानी कि पहली राजनीतिक हस्तक्षेप के तहत ये एक बड़ा युद्ध होता है। ये एक बनावटी युद्ध था, ये कोई निर्णायक युद्ध नहीं था। इससे क्या था, ब्रिटेन, इससे ब्रिटिश तथा बंगाल का नवाब सिराजुद्दौला के मध्य लड़ा गया था। इसमें क्या होते हैं, अंग्रेज जीता, जीत जाते हैं प्लासी के युद्ध में। इसके बाद, इसके बाद क्या होता है, तेईस अक्टूबर, तेईस अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ में, सत्रह सौ चौंसठ में एक निर्णायक युद्ध लड़ा जाता है, जिससे अंग्रेज क्या होते हैं, भारत में पहली बार कर्ता धर्ता बनने की स्थिति में आ जाते हैं और वो अपने आप को स्थापित कर लेते हैं भारत देश में। कब? तेईस अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ में एक युद्ध होता है जिसको क्या नाम दिया जाता है, बक्सर का युद्ध नाम दिया जाता है। इसमें क्या होता है, अंग्रेजों ने तीन से चार लोगों की संयुक्त सेना को बहुत नाम मात्र की सेना के साथ हरा देते हैं और इसके साथ ही भारत देश में चारों ओर ये खबर फैल जाती है कि भारत देश में नया बॉस आया है, उसका नाम जो है क्या है, उसका नाम जो है अंग्रेज है। अंग्रेज मतलब ब्रिटेन है। ब्रिटेन जो है कहकर लेती है, मतलब कहकर खबर लेती है, जिसको संदेश भेजे उसको हरा सकती है। तो इस तरह से भारत में पहली बार यहाँ पर बंगाल में अंग्रेजों का कब्जा हो जाता है। और यहीं से ही जैसे ही बक्सर, बक्सर का युद्ध होता है, बक्सर का युद्ध होते ही अंग्रेज जैसे ही बक्सर के युद्ध में जीतते हैं, भारत देश की गुलामी की पहली जंजीर या कहें भारत देश के पैरों में बेड़ियां यहीं से पड़ जाती हैं, जिसको उन्नीस सौ सैंतालीस में ही धोया जा सका था। ठीक है, समझ पाए ना? तो इस युद्ध में क्या होता है, इस युद्ध के बाद क्या होता है, इस युद्ध में क्या होता है, सत्रह सौ पैंसठ में बंगाल, बिहार, उड़ीसा में क्या होता है, दीवानी का अधिकार मिल जाता है। यानी कि जब ये युद्ध खत्म होता है तो इस युद्ध के बाद क्या होता है, इस युद्ध के बाद एक संधि, क्या दो संधियां होती हैं, इलाहाबाद की दो संधियां होती हैं, जिसके तहत बंगाल, बिहार और उड़ीसा में क्या था, अंग्रेजों को दीवानी का अधिकार मिल जाता है। दीवानी का अधिकार का मतलब था कि कर वसूल करने का अधिकार अंग्रेजों को पहली बार मिल जाता है। समझ पाए ना, अंग्रेजों का क्या मिल जाता है, कर वसूलने का अधिकार मिल जाता है। सीधा सा मतलब अब अंग्रेज यहाँ पर क्या था, व्यापार के साथ क्या कर रहे थे, अब व्यापार व्यापार वो नहीं बेच रहे थे, सिंदूर नहीं बेच रहे थे, वो चूड़ियां नहीं बेच रहे थे, अब वो सीधा सीधा क्या करते थे, दो राज्यों को लड़ाते थे और उनसे क्या करते थे, माल, और कभी कभी वो खुद ही लड़ पड़ते थे। समझ पाए ना। तो यह क्या था, भारतीय इतिहास का सबसे निर्णायक युद्ध भी था। इस कारण क्या था, क्योंकि भारतीय शक्तियों को, संयुक्त सेना को जब अंग्रेज हरा देते हैं तो यहाँ पर एक चीज़ निकल के आ जाती है कि भारत में एक नई शक्ति का क्या हो गया है, झंडा गड़ चुका है, जिसका नाम अंग्रेज है। और यहीं पर क्या होता है, धीमे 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 आगे समय बढ़ता है और समय बढ़ने के साथ क्या होता है, राजतंत्र पर क्या होता है, गहरा प्रभाव पड़ता है इस घटना से। और इस घटना की शुरुआत अगर करें तो यहाँ पर क्या होता है, अंग्रेज यहाँ पर पूरी तरह से स्थापित हो जाते हैं। और अंग्रेज जब पूरी तरह से स्थापित हो जाते हैं तो इसके बाद क्या थी, कंपनी ने अंग्रेजों को प्रादेशिक शक्ति की यहाँ पर क्या करते हैं, अंग्रेजों की प्रादेशिक शक्ति की यहाँ पर नींव पड़ जाती है। और सन अठारह सौ अट्ठावन में ब्रिटिश ताज ने भारत के प्रशासन की बागडोर खुद अपने हाथों में क्या कर लेते हैं, ले लेते हैं, जिसका अंत भारत की स्वतंत्रता के बाद ही 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हुआ। यानी कि मैंने क्या बताया कि यहाँ पर क्या होता है, जब अंग्रेज क्या करते हैं सत्रह सौ पैंसठ में जब भारत देश में अपनी क्या करते हैं शक्ति को मनवा लेते हैं और अपनी शक्ति का लोहा जब वो मनवा लेते हैं तो उसके बाद ही एक खबर पहुंच जाती है मार्केट में कि नया बॉस आ गया है जो अंग्रेज हैं। उसके बाद क्या होता है आपका पता है कि किस तरह से फिर जो है संवैधानिक, मतलब ये लोग क्या करते हैं सत्रह सौ पैंसठ में जब यहाँ पर कर्ता धर्ता बन जाते हैं, कर्ता धर्ता बनने के बाद अंग्रेज क्या करते हैं, धीमे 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 फिर होता है सत्रह सौ तिहत्तर का आपका चार्टर एक्ट आता है, मतलब रेगुलेटिंग एक्ट आता है, फिर चार्टर चार्टर एक्ट आता है। फिर कंपनी का जो शासन होता है वो कब तक रहता है, सत्रह सौ तिहत्तर से लेकर सत्रह सौ अठारह सौ अट्ठावन तक रहता है। उसके बाद कंपनी से हटकर सीधा ये किसके हाथों में चला जाता है, ब्रिटिश क्राउन, यानी कि सीधे महारानी के अंडर में भारत जो होता है गुलाम बन जाता है। ठीक है, तो मैंने क्या बताया, सन अठारह सौ अट्ठावन में ब्रिटिश ताज ने भारत के प्रशासन की बागडोर खुद अपने हाथों में ले ली, जिसका अंत भारत की स्वतंत्रता के बाद ही हो सका था। चलिए चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब हम देखते हैं आगे कि जो भी घटनाक्रम होते हुए आते रहते हैं, उसके बाद भारतीय स्वतंत्रता संग्राम होता हुआ आता रहता है। और भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के साथ ही क्या होता है, भारतीय स्वतंत्रता के मांग के साथ ही नए संविधान की सर्वप्रथम मांग सर्वप्रथम मांग कब की गई थी, उन्नीस सौ चौंतीस में की गई थी। किसके द्वारा, एम एन राय द्वारा उठाई गई थी। फिर से बता दूं, स्वतंत्रता की मांग के साथ ही नए संविधान का सर्वप्रथम मांग किसके द्वारा उठाया गया था, एम एन राय के द्वारा उठाया गया था। इसके लिए इसके लिए संविधान सभा की स्थापना कब की गई थी? 1946 में की गई थी। सबसे पहले संविधान की मांग किसने उठाई थी? एम एन राय ने उठाई थी। हालांकि भारतीय संविधान एवं राज्य व्यवस्था की विभिन्न विशेषताएं ब्रिटिश राज से ही ली गई हैं, क्योंकि वो हम आगे चर्चा करेंगे किस तरह से हमारा जो संविधान है इधर उधर से बहुत से अनुच्छेद जो है कई जगह जो है चोरी किए गए हैं। बहुत से जो है लगभग 1935 का जो अधिनियम है, 1935 का जो अधिनियम आता है उसमें से तो बहुत से जो प्रावधान इसमें मिलते हैं। तो भारत में नए गणतंत्र के संविधान का शुभारंभ 26 जनवरी 1950 को हुआ, जिसके तहत भारत का एक संस्थागत ढांचे के साथ पूर्ण संसदीय लोकतंत्र बन जाता है। ठीक है, संविधान के अंतिम प्रपत्र को अगर बात करें तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को पढ़ा गया था तथा इसी दिन इसे संसद में उपस्थित दो सौ नवासी सदस्यों द्वारा हस्तांतरित कर भारतीय संविधान के रूप में मान्यता दे दी जाती है। 26 जनवरी 1950 को इसे अपना लिया जाता है। तो भारतीय संविधान को अपनाने से पहले ब्रिटिश शासन द्वारा अनेक चार्टर और अधिनियम पारित किए गए थे, जिन्होंने हमारे भारतीय संविधान के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, क्योंकि हमने बहुत से अनुच्छेद जो हैं, बहुत से प्रावधान जो हैं, अनुसूचियाँ वगैरह जो हैं अंग्रेजों के प्रावधानों के तहत ही ली गई, यानी 1935 के अधिनियम से ली गई हैं। तो हल्का सा रिवीजन करा दूं, मैंने क्या बताया कि किस तरह से 31 दिसंबर 1600 में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना होती है। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना होने के बाद भारत में 1608 में दूत भेजते हैं आपके जेम्स प्रथम भारत में भेजते हैं। उसके बाद 1613 में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को पश्चिमी भाग में यानी कि सूरत में पहली फैक्ट्री खोलने की अनुमति मिल जाती है। उसके बाद सोलह सौ पंद्रह में पूरे भारत में मुगल साम्राज्य के जो क्षेत्र हैं उसमें व्यापार करने का अधिकार मिल जाता है। उसके बाद समय बीतता है, समय बीतने के बाद समय बीतने के बाद अंग्रेज अभी भी व्यापार कर रहे होते हैं। बाकी की जितने भी जो कॉम्पिटिटर होते हैं, जितने भी फ्रांस होते हैं, जो भी होते हैं, उन सभी को क्या कर देते हैं, ये अंग्रेज हरा देते हैं। उसके बाद यहाँ पर शांति से निश्चिंत होकर ये व्यापार करने लगते हैं। उसके बाद भारतीय राजनीति अभी भी अस्तित्व नहीं कर रहे होते हैं। उसके बाद आता है सत्रह सौ उनतालीस। सत्रह सौ उनतालीस में जब नादिर शाह भारत पर आक्रमण करता है, आक्रमण करने के साथ क्या होता है, भारत में जब आक्रमण कर देता है तो उसके साथ क्या होता है, अंग्रेजों के दिमाग में बत्ती जल जाती है। वो देखते हैं यार भारत में ये जो दुकान दुकान खेल रहे हैं ये बहुत हुआ, बंद करो मतदान, तुम्हारी जो सोच है बहुत ऊंची होने वाली है। इस तरह से उन्होंने मतदान वगैरह सब बंद कर दी, मतलब दुकान वगैरह सब बंद कर दी। और उन्होंने क्या शुरू कर दिया, उन्होंने कर दिया क्या, उन्होंने कर दिया क्या, भारतीय राजनीति में हस्तक्षेप करना शुरू कर दिया। इसी के तहत क्या होता है, बंगाल में प्रथम वो अपनी छल कपट और कूट कूटनीति का इस्तेमाल करते हुए प्रथम जो युद्ध करवाते हैं वो था प्लासी का युद्ध। प्लासी का युद्ध जो होता है उसमें करवाते हैं। प्लासी के युद्ध में क्या होता है आपका सत्रह सत्तावन प्लासी का युद्ध होता है। और उसके बाद भारत में वो अपना क्या होता है, निर्णायक युद्ध तो नहीं होता। उसके बाद सत्रह सौ अट्ठावन में एक बक्सर का युद्ध होता है, उसमें ये भारत में क्या होते हैं, ये कर्ता धर्ता बन जाते हैं। उसके बाद क्या होता है, सत्रह सौ अठारह सौ सत्तावन में भारत में क्रांति होती है। क्रांति होने के बाद ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से जो प्रशासन होता है, जो भी बागडोर होती है, कौन ले लेता है, अपने हाथों में ले लेती है। उसके बाद समय बीतता जाता है, संघर्ष होते हैं, बहुत सी चीज़ें होती हैं। उसके बाद हमारे जो स्वतंत्रता संघर्ष होता है, स्वतंत्रता संघर्ष में पहली बार 1934 में पहली बार संविधान की मांग रखने वाले जो व्यक्ति थे वो थे एम एन राय। उसके बाद 1946 में संविधान सभा का गठन किया जाता है, संविधान सभा का गठन किया जाता है। और संविधान सभा का जब गठन किया जाता है उसके बाद हमारा जो है संविधान लिखा जाता है। लिखने के बाद 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को पहली बार ये पढ़ा जाता है, अंतिम बार इसको पढ़ा जाता है। इसी दिन इसे संसद में उपस्थित दो सौ नवासी सदस्यों द्वारा हस्तांतरित, हस्तान, हस्ताक्षरित और इसे पारित कर दिया जाता है। और 26 जनवरी 1950 को इसे पूरे देश के द्वारा अपना लिया जाता है। आइए तो देखते हैं संवैधानिक विकास या कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट। यहाँ से शुरू होता है। INDIAN POLITY की वास्तविक शुरुआत यहीं से होती है, ठीक है। संवैधानिक विकास देखते हैं क्या है ये, ठीक है। यहाँ पे तो मैं आपको बता चुका था किस तरह से जो है भारत में भारत में अंग्रेज आते हैं, अंग्रेज राज करते हैं, उसके बाद फिर सीधे महारानी करने लगती हैं। आइए देखते हैं, समझते हैं। तो किसी भी देश का संविधान एक दिन में नहीं बनाया जा सकता, बल्कि यह एक ऐतिहासिक विकास का परिणाम माना जाता है। ऐतिहासिक प्रक्रिया के संपूर्ण ज्ञान के अभाव में संविधान को भली भांति अध्ययन नहीं किया जा सकता। भारत में संविधान परंपरा का विकास अंग्रेजों के आने के साथ ही शुरू हुआ माना जाता है। आधुनिक राजनीतिक संस्थाओं का उद्भव एवं विकास भी इन्हीं के काल में हुआ था। भारतीय संविधान के ऐतिहासिक विकास का काल 1600 ईस्वी से शुरू होता है। इसी वर्ष इंग्लैंड में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना भी हुई थी। स्वतंत्रता के बाद भारतीय संविधान का स्वदेशी स्वरूप सामने आता है। इसके निर्माण में उनके विद्वानों ने बहुत अधिक भूमिका निभाई। विश्व के विभिन्न देशों के विद्वानों ने उन प्रावधानों को भारतीय संविधान में शामिल किया गया जो भारत के सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक परिदृश्यों के अनुकूल थे। शुरू में ब्रिटिश शासकों द्वारा एवं स्वतंत्रता के बाद भारत सरकार के द्वारा संविधान का चरणबद्ध तरीके से क्या किया गया, विकास किया गया। सीधा सा मतलब यहाँ ये कहना है कि संविधान कहीं पर बैठ के किसी कोने में नहीं लिखा गया था, यानी कि ये ऐतिहासिक विकास का परिणाम है। और इस संविधान के निर्माण में या कहीं इस जो विकास है, यानी कि विकास में महत्वपूर्ण भूमिका जो निभाते हैं वो अंग्रेजों के आने से शुरू होता है। और अंग्रेजों के जो चार्टर थे, जो अधिनियम थे, जो उनके नियम कायदे थे, उनके आधार पर ही भारतीय संविधान का क्या है, प्रमुख रूप से विकास हुआ माना जाता है। ये क्या है, भारतीय जो आ, राजनीति थी, अंग्रेजों ने उसमें हस्तक्षेप किया, ठीक। तो भारत में संविधान का विकास कब से शुरू हुआ माना जाता है? अंग्रेजों के प्रवेश के साथ ही। कब से? 1600 से। और 1600 में क्या हुआ था, आपका ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना भी हुई थी, कहां पर? लंदन में, ठीक है। उसके बाद जब भारत देश क्या हो जाता है, स्वतंत्र हो जाता है, स्वतंत्र जब होता है तो अंग्रेजों के जो नियम कायदे थे उनमें कुछ बदलाव किए गए। बदलाव करने के साथ उसका क्या किया गया, स्वदेशीकरण किया गया। यानी कि जो ऐसे लग रहे थे कि जो सिर्फ और सिर्फ अंग्रेजों की लाभ के लिए हैं, यानी कि सिर्फ भारतीय लोग उसको पचा नहीं पाएंगे, तो उसको हटा दिया गया। और उसमें भारतीय जो विद्वान थे, जैसे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे, पालकी वाला थे, और भी बहुत से बारे बड़े बड़े विद्वान थे, उन लोगों ने क्या किया, इसमें क्या थी, बहुत अधिक भूमिका निभाई, ठीक है। और भी विश्व के कुछ प्रमुख संविधान थे, जैसे कि अमेरिका का, जर्मनी का, दक्षिण अफ्रीका का, जापान का, ऑस्ट्रेलिया का, या फिर मान लीजिए आयरलैंड का, ये कुछ देशों के प्रमुख संविधान थे। उनसे हम लोगों ने क्या किया, चोरी मतलब मतलब वहाँ से क्या किया हमने, उधार लिए कुछ प्रावधान जो कि भारत के लिए क्या, भारत के लिए सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक परिदृश्य के लिए क्या हो, अनुकूल हो, यानी कि उससे भारतीय राजनीति में भारतीय जो सामाजिक लोग हैं, यानी भारत के जो लोग हैं, उन्हें लाभ हो। शुरू में ब्रिटिश शासकों द्वारा, स्वतंत्रता के बाद भारत के लोगों के द्वारा संविधान का क्या किया गया, चरणबद्ध तरीके से विकास किया गया, ठीक है। अगर हम इसको दूसरे शब्दों में समझें तो इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि भारतीय संवैधानिक विकास, संवैधानिक व्यवस्था का निर्माण किसी निश्चित समय में नहीं हुआ, बल्कि यह क्रमिक विकास का परिणाम माना जाता है जो ब्रिटिश शासन के दौरान धीमी गति से हुआ है माना जाता है। और भारत के संवैधानिक विकास के इतिहास को हम दो भागों में बांटकर पढ़ सकते हैं। पहला वो जब सिर्फ और सिर्फ किसने शासन किया था, कंपनी ने शासन किया था, यानी कि अंग्रेज की जो कंपनी थी, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, उसके द्वारा भारत पर शासन किया गया। उसके बाद अठारह सौ अट्ठावन में जब अंग्रेजों से, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से भारत ब्रिटिश क्राउन के हाथों में चला जाता है तब, ठीक है। तो आइए देखते हैं, दो भागों में देखते हैं। यहाँ पर इस विकास को हम क्या कह सकते हैं, इस विकास को हम कुछ इस तरह से देख सकते हैं, जिसमें आपका सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट आता है, उसके बाद आता है चार्टर एक्ट, ठीक है, पिट्स इंडिया एक्ट आता है, चार्टर एक्ट 1813 का, भारत शासन अधिनियम 1935, चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन, चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन, चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस, भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस, भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन, भारत परिषद अधिनियम उन्नीस सौ नौ, भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ, भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे, भारत परिषद अधिनियम, इस तरह से कुछ यहाँ पर देख सकते हैं। इनको हम दो भागों में बांट सकते हैं। दो भाग कौन कौन से हैं, तो दो भाग जो हैं यहाँ पर सबसे पहला जो आता है वो है ईस्ट इंडिया कंपनी के अंतर्गत, यानी कि भारत में क्या था, मैंने बताया था कि इकतीस दिसंबर 1600 में भारत में क्या माना जाता है, संवैधानिक विकास की एक प्रक्रिया मानी जाती है, जिसमें क्या होता है, भारत में अंग्रेज प्रवेश करते हैं और इसी समय में क्या था, ब्रिटेन में भी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हो जाती है। ईस्ट इंडिया कंपनी क्या हो जाती है, स्थापना हो जाती है। ईस्ट इंडिया कंपनी क्या होती है, पहला जो रेगुलेटिंग एक्ट आता है वो आता है सत्रह सौ तिहत्तर में। उसके बाद बहुत सारे आते हैं और आखिर में अठारह सौ अट्ठावन तक, सत्तावन तक ये भारत में कौन करते हैं, आपके ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी राज करती है। उसके बाद ब्रिटिश क्राउन यानी सीधे सीधे कौन कर लेता है, अंग्रेज के जो मालिक थे, यानी कि पहले क्या करने आए थे यहाँ पे इनके बच्चे, यानी कि ब्रिटेन की जो महारानी थी उनके बच्चों के क्या नाम थे, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, तो वो यहाँ राज कर रहे थे। फिर सीधे सीधे कौन राज करने लगा था, ब्रिटिश क्राउन के अंतर्गत आ जाता है, यानी कि सीधे अब करता धरता कौन बन गया था, अंग्रेज की जो बॉस थे सम्राट या कहें महारानी ही इसकी कर्ता धर्ता बन गई थी। तो आइए देखते हैं किस तरह से विकास होता है ईस्ट इंडिया कंपनी के अंतर्गत कौन कौन से। सबसे पहले रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर का आता है ईस्ट इंडिया कंपनी के तहत। पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी में आता है, इसके बारे में चर्चा करेंगे। चार्टर एक्ट सत्रह सौ तिरानवे में, चार्टर एक्ट अठारह सौ तेरह का, चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस, चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन, ठीक है। उसके बाद ब्रिटिश क्राउन के अंतर्गत अगर बात करें तो भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन, भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन, भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ, भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे, भारत परिषद अधिनियम उन्नीस सौ नौ, भारत परिषद अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस, भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस, भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस। इस तरह से क्लियर हुआ ना कि किस तरह से एक भाग ये हो जाता है ये वाला समयकाल और दूसरा हो जाता है ब्रिटिश समयकाल, यानी कि ये संवैधानिक विकास का अलग दौर होता है और ये संवैधानिक विकास का अलग दौर होता है। क्लियर हुआ ना? तो चलिए एक एक करके देखते हैं ईस्ट इंडिया कंपनी वाला, फिर देखेंगे ब्रिटिश क्राउन के अंतर्गत वाला। आइए आइए देखते हैं सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट, ठीक है। तो इस एक्ट के द्वारा ब्रिटिश संसद का भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के कार्यों पर पहली बार नियंत्रण व हस्तक्षेप शुरू हो गया था। बंगाल का शासन गवर्नर, गवर्नर जनरल तथा चार सदस्यीय परिषद में निहित कर इनके निर्णय को बहुमत द्वारा दिए जाने की व्यवस्था कर दी गई थी। मद्रास व मुंबई प्रेसिडेंसी को बम्बई प्रेसिडेंसी के अधीन कर दिया गया था। तीन प्रेसिडेंसियों को बंगाल के गवर्नर जनरल के अधीन कर दिया गया था, जिसके तहत भारत का प्रथम गवर्नर जो था वो लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग बनता है। फिर से क्लियर करते हैं, होता क्या है, मैंने आपको बताया था कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो होती है इकतीस दिसंबर सोलह सौ में इसका क्या किया जाता है, इसकी स्थापना की जाती है। और महारानी एलिजाबेथ प्रथम जो होती हैं क्या करती हैं, इस समय भारत में व्यापार करने के लिए अंग्रेजों को एकाधिकार दे देते हैं। यानी कि सीधा मतलब ये था कि अंग्रेज की जो कंपनी है ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, जो कि 25 लोगों के द्वारा चलाई जाती थी, 25 लोगों का एक सदस्य था जिसमें 24 जो थे वो निदेशक थे, एक जो था गवर्नर था, उसके द्वारा पूरी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी चलाई जाती थी और उसका भारत देश पर क्या था, पूरी तरह से एकाधिकार था। ये लोग क्या कर रहे थे, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी वाले 1600 में यहाँ आ जाते हैं। उसके बाद 1608 में क्या करते हैं, जहांगीर के दरबार में भेजते हैं। जहांगीर के दरबार में भेजने के बाद 1613 में प्रथम फैक्ट्री खोलते हैं। उसके बाद 1615 में आ, मतलब विलियम हॉकिंस के बाद थॉमस रो आता है जहांगीर के दरबार में। और 1618 में पूरे भारत देश पे क्या होता है, मतलब मुगल साम्राज्य वाले क्षेत्र में क्या कर लेते हैं, ये व्यापार करने का इन्हें एक अधिकार मिल जाता है। जब अधिकार मिल जाता है तो अंग्रेजों के सामने और भी प्रतिद्वंदी थे, जैसे कि आपका फ्रांस था, ब्रिटेन, डच था, पुर्तगाल था, स्पेन था, डेनमार्क था, इनको भी हटाना था। तो इनसे क्या होती है, झड़पें होती हैं और इनको ये एक एक करके आउट कर देते हैं। ये आउट करने के बाद धीमे धीमे समय बीतता जाता है, बीतता जाता है और उसके बाद सत्रह सौ उनतालीस आ जाता है। आने के बाद भारत देश में ये राजनीति में भी हस्तक्षेप करने लगते हैं। भारत देश में जब राजनीति में हस्तक्षेप करने लगते हैं तो ये क्या करते हैं, ये भी पैसा कमाने लगते हैं। जब पैसा कमाने लगते हैं तो यहाँ पर ब्रिटेन की महारानी को खबर पहुँची, ब्रिटेन में खबर पहुँची कि ऐसी ऐसी बात है, सोलह सौ में इन्होंने जो कंपनी का जो बनाया था, व्यापार करने के लिए बनाया था, लेकिन यहाँ तो खूब माल कमा रहे हैं, झगड़ा करा रहे हैं दो राज्यों के बीच में। जैसे कि बक्सर का युद्ध होता है, वो प्लासी का युद्ध होता है, फिर बक्सर का युद्ध होता है। बक्सर के युद्ध में तो अथाह धन दौलत मिलती है इनको, इलाहाबाद की संधि भी होती है, द्वैत शासन की प्रक्रिया भी हो जाती है, दीवानी का अधिकार मिल जाता है, यानी कर वसूली का अधिकार। जब इन्हें अथाह दौलत जब मिल जाती है तो अंग्रेजों की बात संसद में बात हुई कि ऐसी बात है कि ब्रिटेन में, ब्रिटेन की जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी है जो कि भारत में क्या कर रही है, व्यापार कर रही है, एकाधिकार इसको मिला है, इस पर कुछ कंट्रोल वगैरह लगाया जाए। तो सत्रह सौ पैंसठ में जब ये दीवानी का अधिकार मिलता है, पैसे जब अच्छे खासे कमा रहे होते हैं, तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो है कंट्रोल से बाहर न चली जाए, इसके लिए ब्रिटेन की संसद के द्वारा पहली बार ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के कार्यों पर नियंत्रण व हस्तक्षेप करना शुरू किया। तो कब किया था? 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट, यानी कि कुछ रेगुलेशन, यानी कि कुछ नियम कायदे बनाए गए। पहले कोई नियम कायदे नहीं थे, क्योंकि उन्हें लगा कि केवल व्यापार करने जा रहे हैं। अब वहां पे क्या देख रहा है यार, दूसरे देश में जाके वहां पे कब्जा कर लिया आपने, तो राज जीतने लगे आप। कहाँ चूड़ी, सिंदूर, बिंदियां ये सब बेचते थे, अब क्या कर रहे हो आप, माल कमा रहे हो, सोना चांदी की डीलें हो रही हैं, समझ पा रहे ना आप इस तरह की। तो इन्होंने क्या किया, 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट लेकर आते हैं। इसके तहत क्या किया गया था, इसके तहत जो बंगाल वाला जो क्षेत्र था, बंगाल, बंबई, मद्रास, ठीक, बंबई, ये है बंबई वाला क्षेत्र, ये मद्रास वाला क्षेत्र। तो बंगाल, मद्रास, मद्रास और बंबई। तो बंगाल का गवर्नर जनरल, ठीक, बंगाल का गवर्नर जनरल चार सदस्यीय परिषद में निहित कर दिया गया था। इसके निर्णय को बहुमत के द्वारा लिया जाना था, यानी कि जो बंगाल का गवर्नर क्या कर दिया था, चार परिषद में चार सदस्यों की एक परिषद बना दी गई थी, उसमें सारी शक्तियां निहित कर दी गई थी और निर्णय बहुमत के द्वारा लिया गया था। मद्रास और बंबई प्रेसिडेंसी, ये मद्रास प्रेसिडेंसी और बंबई प्रेसिडेंसी, मद्रास और बंबई प्रेसिडेंसी को बंगाल के बंगाल प्रेसिडेंसी के अधीन कर दिया गया था और तीनों प्रेसिडेंसियों को बंगाल के गवर्नर जनरल के अधीन कर दिया गया था, यानी कि बंगाल, बंगाल, मुंबई और मद्रास को, तीनों प्रेसिडेंसियों को किसके अधीन कर दिया गया था? बंगाल के बंगाल के गवर्नर जनरल के अधीन कर दिया गया था। इसके तहत ही बंगाल का प्रथम गवर्नर जो बनता है वो कौन बनता है? लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग बनता है। फिर से बता दूं, बंगाल का प्रथम गवर्नर लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग को बनाया जाता है। पहली बार ब्रिटेन की संसद के द्वारा कब कंट्रोल किया गया था? 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा किया गया था। इस एक्ट के अंतर्गत यानी कि 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत 1774 में कोलकाता में एक उच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी। किसमें? कोलकाता में उच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी, जिसमें ए, जिसमें एक मुख्य न्यायाधीश तथा तीन अन्य न्यायाधीश थे, जिसमें सर एलिजा इम्पे, इन्हें हम आधे जीवन भर लड़की समझते थे, लेकिन हमें काफ़ी शोध के बाद पता चला है कि ये महिला नहीं पुरुष हैं। तो सर एलिजा इम्पे प्रथम मुख्य न्यायाधीश थे। कब? 1774 में कोलकाता उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश एलिजा इम्पे थे। ठीक, कंपनी अधिकारियों को निजी व्यापार करने और भारतीय लोगों से किसी भी प्रकार के उपहार के लेन देन पर प्रतिबंध लगा देती है 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत। पहले निजी व्यापार का क्या मतलब था? ये व्यापार था जैसे कि कंपनी क्या थी, पहले व्यापारिक कार्य कर रहे थे, कंपनी के लिए कार्य कर रहे थे, लेकिन कंपनी के कर्मचारी क्या कर रहे हैं, मान लीजिए मैं ट्रेन में मैं टीटी का काम करता हूँ, टीटी का काम करता हूँ, ट्रेन में क्या कर रहा हूँ मैं, टीटी तो सैलरी पा ही रहा हूँ सरकार की तरफ से, साथ में क्या कर रहा हूँ टिकट वगैरह देखना है, किसी का कुछ करना है तो ज़्यादा बिना टिकट के तो पकड़ने में आते नहीं, तो क्या कर ली हमने ऐसे करके ऐसे करके हमने एक थैला ले लिया, उसमें थोड़े से गुटखा रख ली, कमला पसंद, बिमल, राजश्री, गोल्ड मोहर, और थोड़ा सा गुटखा रख लिया, थोड़ी सी मूंगफली रख ली। तो हम टीटी का तो काम हमारा चल रहा है, ट्रेन में घूमना ही है, तो साथ में क्या कर रहे हैं, चाय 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 बेचते जा रहे हैं। तो ये निजी व्यापार हो गया। मतलब सरकार ने आपको क्या दिया है कि लोगों को देखो कोई बिना टिकट के तो नहीं चढ़ रहा है, कोई ऐसी दिक्कत तो नहीं आ रही है, कोई परेशानी तो नहीं है, लेकिन हम क्या कर रहे हैं, अपना सरकार का काम कर रहे हैं और साथ में चाय भी लेते जा रहे हैं, मूंगफली मूंगफली मूंगफली, गर्मा गर्म मूंगफली, पत गर्म नहीं जैसी भी होती है, मूंगफली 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 बेचते जा रहे हैं, कमला पसंद बेचते जा रहे हैं। तो ये जो निजी व्यापार था इस पर क्या लगा दिया था, प्रतिबंध लगा दिया था। यानी कि अगर आपको टीटी बनाया गया है तो आप केवल टीटी के कार्यों का क्या करें, कार्यान्वयन करें। आप इधर उधर के जो है निजी व्यापार नहीं करेंगे, मूंगफली नहीं बेचेंगे, कमला पसंद नहीं बेचेंगे। तो इस तरह से व्यापार पर क्या लगा दिया था इन्होंने, व्यापार पर क्या लगा दिया था, प्रतिबंध लगा दिया था। भारतीय लोगों से उपहार लेने पर भी प्रतिबंध लगा दिया था, ठीक है। चलिए, इस एक्ट के द्वारा ब्रिटिश सरकार का कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स के माध्यम से कंपनी पर नियंत्रण जो था सख्त हो गया। इसके, इससे भारत में राजस्व, नागरिक और सैन्य मामलों की जानकारी ब्रिटिश सरकार को देना क्या कर दिया था, आवश्यक कर दिया था। किसके तहत, 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत भारत में जो भी राजस्व, नागरिक और सैन्य मामलों की जानकारी ब्रिटिश सरकार को देना आवश्यक कर दिया था, ठीक है। चलिए, सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट, 1773 का जो रेगुलेटिंग एक्ट आया था उसमें कुछ कमियां वगैरह थी, उसमें सुधार के लिए ये बनाया गया था। तो इस एक्ट के तहत गवर्नर जनरल की परिषद मद्रास और मुंबई प्रेसिडेंसियों में क्या कर दी थी, स्थापित कर दी गई थी। कंपनी के भारतीय अधिकृत प्रेसिडेंटों को पहली बार ब्रिटिश अधिकृत भारतीय प्रदेश कहा गया। यानी कि पहले क्या था, कंपनी पहले क्या कहा जाता था, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के क्षेत्र कहा जाता था, यानी कि वे क्षेत्र जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के अधीन हुआ करते थे। लेकिन अब क्या कहा जाने लगा, उन क्षेत्रों को ब्रिटिश अधिकृत क्षेत्र कहा जाने लगा। गवर्नर जनरल की परिषद को 4 से कम करके 3 कर दिया गया, क्योंकि पिछले में 1773 के रेगुलेटर में एक गवर्नर जनरल, 4 सदस्यीय गवर्नर जनरल की एक परिषद बनाई थी, ठीक है। इन 3 में से एक जो है मुख्य सेनापति को दिया जाएगा। एक पद किसको दिया जाएगा, मुख्य सेनापति को दिया जाएगा। इसे युद्ध तथा संधि, राजस्व, सैन्य शक्ति और देशी रियासतों के आदि के अधीक्षण की शक्ति प्रदान की गई थी। भारत में अंग्रेजी अधिकृत क्षेत्र का पूरा अधिकार स्थापित करने के लिए बोर्ड ऑफ कंट्रोल की स्थापना की गई थी। इस प्रकार द्वैत शासन की व्यवस्था का क्या होता है, यहाँ पर शुभारंभ हो जाता है, ठीक है। चलिए <clears throat> तो नियंत्रक मंडल देख लेते हैं। बोर्ड ऑफ कंट्रोल या नियंत्रण मंडल 6 सदस्यीय थी। इसमें चांसलर ऑफ एक्सचेकर, एक राज्य सचिव, 4 सदस्यीय प्रिवी काउंसिल के, इन सभी की नियुक्ति एवं पदच्युति का अधिकार सम्राट को सौंपा गया था। इस प्रकार अब ब्रिटिश भारतीय उपनिवेश के 2 शासक थे, पहला कंपनी का निदेशक बोर्ड और दूसरा नियंत्रक मंडल के माध्यम से सम्राट। यह स्थिति 1858 तक बनी रहती है। तो यहाँ पर क्या होता है, द्वैत शासन। यहाँ पर कौन-कौन कंट्रोल कर रहा है, दो। पहला कंपनी का निदेशक बोर्ड, जिसके मैंने कितने बताए थे, 24 निदेशक थे और एक क्या था, एक गवर्नर था। दूसरा नियंत्रण मंडल के माध्यम से सम्राट, क्योंकि नियंत्रण मंडल ये किसके अंडर में था, ये सारा सम्राट कर रहा था इनकी नियुक्ति। चांसलर ऑफ एक्सचेकर, राज्य सचिव, ठीक है, चार सदस्य प्रिवी काउंसिल के, ठीक, प्रिवी काउंसिल के चार सदस्य, इन सभी की नियुक्ति कौन करते थे, पदच्युति का अधिकार किसको था, सम्राट को। समझ पा रहे ना। तो यहाँ पर क्या था, डुअल मतलब द्वैत शासन का व्यवस्था का शुभारंभ हो गया था। चलिए चलिए अठारह सौ तेरह का चार्टर एक्ट देख लेते हैं। इस एक्ट के द्वारा कंपनी के भारतीय व्यापार के एकाधिकार को क्या कर दिया गया था, समाप्त कर दिया गया। लेकिन चीन के साथ व्यापार एवं पूर्वी देशों के साथ चाय के व्यापार पर 20 साल के लिए एकाधिकार बना रहा। ईसाई धर्म के प्रसार के लिए मिशनरियों को भारत भेजा गया था। ब्रिटिश व्यापारियों एवं इंजीनियरों को भारत आने तथा यहाँ बसने की अनुमति प्रदान कर दी गई थी, लेकिन इसके लिए उन्हें संचालन बोर्ड या कहें नियंत्रण बोर्ड से लाइसेंस लेना आवश्यक था। सीधा सा मतलब ये था कि आपको पता होगा कि 31 दिसंबर को क्या था, 31 दिसंबर सन 1600 में क्या होता है आपका भारत ब्रिटेन में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना होती है और महारानी एलिजाबेथ प्रथम से क्या करते हैं, ये एक चार्टर या कहें एक अधिकार पत्र प्राप्त करते हैं, जिसमें क्या था, पूर्वी देशों में एकाधिकार प्राप्त था, यानी कि ब्रिटेन की कोई भी दूसरी कंपनी भारत में व्यापार नहीं कर सकती थी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के अलावा। लेकिन इस चार्टर के तहत क्या था कि इस चार्टर में वो एकाधिकार समाप्त कर दिया जाता है और केवल दो चीज़ों पे एकाधिकार रखा जाता है। पहला तो ये कि चाय का, चाय पर अभी भी अधिकार था, चाय के साथ व्यापार का 20 वर्षों के लिए एकाधिकार था, और चीन के साथ व्यापार, मैंने क्या बताया, चीन के साथ व्यापार और पूर्वी देशों के साथ चाय का व्यापार पर 20 वर्षों के लिए अभी भी एकाधिकार बना था। ठीक, ईसाई मिशनरियों के प्रसार के लिए भारत में, ईसाई धर्म का प्रसार करने के लिए भारत में ईसाइयों को भेजने का अधिकार इस चार्टर के तहत दे दिया गया था। ब्रिटिश व्यापारी तथा इंजीनियरों को भारत में आने तथा वहां बसने की अनुमति मिल जाती है, लेकिन उससे क्या करना होगा, नियंत्रण, वो जिस बोर्ड ऑफ कंट्रोल से क्या करना होगा, आपको एक लाइसेंस या फिर एक प्रमाण पत्र टाइप बनवाना पड़ेगा, तब आप यहाँ पर आ सकते थे। नेक्स्ट देखते हैं 1833 का चार्टर एक्ट। गवर्नर जनरल को संपूर्ण भारत का गवर्नर जनरल घोषित कर दिया गया था। इसके साथ ही लॉर्ड विलियम बेंटिक संपूर्ण भारत का पहला गवर्नर जनरल बना तथा उसे सैन्य और असैन्य शक्तियां प्रदान की गई। मैं फिर से बता दूं, 1833 का चार्टर एक्ट क्या प्रावधान करता है कि गवर्नर जनरल को संपूर्ण भारत का गवर्नर जनरल घोषित कर दिया गया था, क्योंकि 1773 का जो रेगुलेटिंग एक्ट आया था उसमें बंगाल का जो गवर्नर था वो क्या क्या कहा जाने लगा था, वो जो गवर्नर था वो उसे बंगाल का गवर्नर गवर्नर कहा जाने लगा। उसके बाद 1833 के चार्टर एक्ट के द्वारा पूरे भारत का, पूरे भारत का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा। ठीक है, इस, इसके साथ ही लॉर्ड विलियम बेंटिक क्या बनते हैं, भारत के प्रथम गवर्नर जनरल बनते हैं और इन्हें सैन्य और असैन्य शक्तियां प्रदान कर दी गई थी। देश में दास प्रथा तथा ठगी प्रथा का, अ, का जो है अंत कर दिया जाता है, यानी कि अवैध घोषित कर दिया जाता है। अंत तो नहीं कर पाते हैं, बहुत लंबी प्रक्रिया थी। किसके द्वारा? आपका लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा दास प्रथा का क्या कर दिया जाता है, अंत करवा दिया जाता है कानूनी रूप से 1833 के चार्टर एक्ट के द्वारा। इस एक्ट के तहत देश में प्रथम विधि आयोग की स्थापना की गई थी। किसके द्वारा? 1833 के द्वारा। किसकी? विधि आयोग की स्थापना की गई थी। गवर्नर जनरल की परिषद में एक विधि सदस्य यानी कि मैकाले को शामिल भी किया गया था। विधि आयोग की स्थापना की गई और गवर्नर जनरल की परिषद में एक विधि सदस्य यानी कि मैकाले को शामिल किया गया था। इस एक्ट के द्वारा सिविल सेवकों के चयन के लिए पहली बार खुली प्रतिस्पर्धा के आयोजन का प्रयास किया गया था। यानी कि इससे पहले क्या था कि जो सिविल सेवक जो चुने जाते थे, यानी कि जो परीक्षाएं होती थी उसमें केवल अंग्रेज यानी कि गोरी चमड़ी वाले ही भाग लेते थे। ठीक है, अब पहली बार क्या कर दिया गया था कि पहली बार सभी के लिए खोल दी गई थी सिविल सेवा के लिए, लेकिन उसके लिए क्या करना होगा, आपको टेस्ट देना होता था। ठीक है, चाय का व्यापार तथा चीन के साथ व्यापार के साथ, चीन के साथ व्यापार करने संबंधी कंपनी के अधिकार को भी समाप्त कर दिया जाता है। यानी कि जो कि सोलह सन सोलह सौ में आपको अंग्रेजों को ये अधिकार दिया जाता है कि भारत वाले क्षेत्र में और ये पूर्वी क्षेत्र में अकेला जो है क्या कर सकता था, केवल ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कर सकती थी, जिसको 1813 के चार्टर एक्ट के तहत केवल चीन और चाय, चीन और चाय के साथ, चीन के साथ और पूर्वी जो देश थे इनमें चाय के व्यापार के लिए केवल एकाधिकार रह गया था, बाकी का ख़त्म कर दिया जाता है। और यहाँ पर क्या होता है, 1833 के चार्टर एक्ट के तहत चीन के साथ एकाधिकार और इन क्षेत्रों में पूर्वी देश में चाय के व्यापार वाले को भी प्रावधान को भी समाप्त कर दिया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं 1853 का चार्टर एक्ट। इस एक्ट के द्वारा पहली बार गवर्नर जनरल की परिषद को विधायी एवं कार्यकारी शक्तियों को क्या किया जाता है, अलग-अलग कर दिया जाता है। इससे पहले क्या था, 1833 वाले जो चार्टर एक्ट था उसमें क्या था, गवर्नर जनरल को क्या थी, सारी शक्तियां दे दी जाती हैं। लेकिन 1853 के चार्टर एक्ट के तहत गवर्नर जनरल की, जनरल की परिषद की विधायी शक्तियां और कार्यकारी शक्तियां, विधान परिषद वाला यानी कार्यकारी शक्तियों को क्या कर दिया जाता है, अलग कर दिया जाता है। यानी विधायी शक्तियां अलग कर दी जाती हैं और कार्यकारी शक्तियां अलग कर दी जाती हैं। इस एक्ट के द्वारा सिविल सेवाओं को चुनने एवं भर्ती के लिए खुली प्रतिस्पर्धा प्रणाली की शुरुआत की गई थी। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, अठारह सौ चौवन में बनी मैकाले समिति की सिफारिशों के अनुसार पहली बार सिविल सेवा प्रतिस्पर्धा भारतीयों के लिए भी खोल दी गई थी। भारतीय केंद्रीय विधान परिषद में पहली बार स्थानीय प्रतिनिधित्व का प्रावधान किया गया, जिसके अंतर्गत गवर्नर जनरल की छह सदस्यों में से चार सदस्यों को मद्रास, मुंबई, बंगाल और आगरा की स्थानीय प्रांतीय सरकारों को चुना गया था। ठीक है, चलिए बात करते हैं भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ अठारह सौ अट्ठावन। ये पहला था जो कि ब्रिटिश क्राउन के या भारत सरकार अधिनियम या भारत परिषद के द्वारा ये पारित कराया गया था। ठीक है, आइए देखते हैं। तो भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का क्या होता है, शासन समाप्त हो जाता है तथा इसके बाद ब्रिटिश ताज यानी कि ब्रिटिश क्राउन का शासन क्या हो जाता है, लागू हो जाता है। यानी कि इससे पहले क्या था, अठारह सौ अट्ठावन से पहले क्या था, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी कर रही थी, लेकिन ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से क्या कर लेते हैं, जो सम्राट होते हैं वो छीन लेते हैं और किसके अंडर में आ जाता है, ब्रिटिश क्राउन के या ब्रिटिश ताज के अंडर में आ जाता है। और ब्रिटिश ताज के लिए इसको नियंत्रण करने के लिए भारत सचिव की नियुक्ति की गई थी और भारत सचिव की सहायता के लिए पंद्रह सदस्यीय भारत परिषद का गठन किया गया था। ठीक है, चलिए आइए देखते हैं। तो भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन समाप्त हो जाता था तथा ब्रिटिश ताज यानी कि ब्रिटिश क्राउन इस पर शासन करता है। सम्राट की साम्राज्य की सुरक्षा के लिए ब्रिटिश संसद ने कई नियम पारित किए जो भारत प्रशासन का क्या बनते हैं, भारतीय प्रशासन का आधार बनते हैं। भारत का शासन ब्रिटिश साम्राज्ञी की ओर से भारत सचिव को चलाना था। इसकी सहायता के लिए पंद्रह सदस्यीय भारत परिषद का गठन किया गया था। भारत के गवर्नर जनरल का नाम बदलकर वायसराय यानी कि क्राउन का प्रतिनिधि कर दिया गया था। उसे भारत सचिव की आज्ञा के अनुसार कार्य करने को भी बाध्य किया गया था। नियंत्रण बोर्ड और कोर्ट ऑफ निदेशक को समाप्त कर दिया जाता है और भारत में न्याय द्वैत शासन की जो प्रणाली होती है वो समाप्त हो जाती है। क्लियर हुआ? क्योंकि मैं आपको बता दूं यहाँ पे मैंने क्या बताया था, जिस तरह से सोलह सौ में क्या होती है, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना होती है, भारत में यह अपना व्यापार करने आती है। व्यापार करने के बाद सत्रह सौ चौंसठ में ये कर्ता धर्ता बन जाती है ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी। उसके बाद ये भारत पे राज करने लगती है। राज करने के साथ ही अठारह सौ सत्तावन में एक क्रांति होती है जिसको अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के नाम से जाना जाता है। उसके कारण जो भारत की स्थिति जो कंट्रोल से बाहर हो जाती है। जब कंट्रोल से बाहर हो जाती है तो ब्रिटेन की महारानी जो है ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के जो भी कर्ता धर्ता थे उनको बुलाते हैं और कहते हैं कि क्या कर रखा है आपने, जो ये कंट्रोल नहीं हो रहा है आप पे, इनसे कंट्रोल अपने हाथ में लीजिए। तो इसकी क्या होता है कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से कंट्रोल क्या करते हैं, महारानी अपने हाथों में ले लेती हैं और महारानी के लिए एक भारत सचिव का नियुक्ति की जाती है। भारत सचिव की मदद के लिए आपका पंद्रह सदस्य की क्या थी, एक सहायता के लिए पंद्रह सदस्य एक परिषद का गठन किया गया जिसे भारत परिषद कहा जाने लगा था। इसके बाद गवर्नर जनरल जो थे उनका नाम बदलकर क्या कर दिया जाता है, वायसराय कहा कर दिया जाता है। और वायसराय को क्या मतलब होता है, क्राउन का प्रतिनिधि, यानी कि वायसराय जो है किसका प्रतिनिधि, मतलब किसके लिए काम करेंगे, आपके ब्रिटिश क्राउन यानी कि सम्राट के लिए काम करेंगे। और सम्राट के लिए कौन काम कर रहा था? आपका भारत सचिव काम कर रहे थे। तो ये किसको खबर पहुंचाएंगे आपके लॉर्ड कैनिंग? भारत सचिव को खबर पहुंचाएंगे, ठीक है। इसके बाद नियंत्रण बोर्ड और निदेशक कोर्ट जो होता है वो दोनों समाप्त कर दिए जाते हैं, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि सब शुरुआत जो थी नियंत्रण बोर्ड जो थी जिसमें 24 सदस्य, वो निदेशक कोर्ट जो थी 24 सदस्य थी, 25 सदस्य थी, जिसमें 24 जो थे निदेशक थे और एक थे गवर्नर, ठीक है। यहाँ पर क्या था, नियंत्रण बोर्ड 6 सदस्यीय नियंत्रण बोर्ड की स्थापना की गई, इन दोनों को समाप्त कर दिया जाता है। चलिए बात करते हैं 1861 का भारत परिषद अधिनियम। इसमें क्या होता है, वायसराय को अपनी परिषद को विस्तृत करने के लिए यानी कि उसमें सदस्यों को बढ़ाने के लिए 3 भारतीयों को गैर अधिकृत रूप से मनोनीत करने की शक्ति मिल जाती है, जिसके तहत इनको अठारह सौ बासठ में लॉर्ड कैनिंग ने 3 भारतीयों को बनारस के राजा, पटियाला के महाराज और सर दिनकर राव को क्या कर दिया, अपनी परिषद में शामिल कर लिया था। यानी कि इसका ये मतलब था कि इससे पहले 1861 से पहले ये स्थिति नहीं थी कि भारतीय जो उनकी लॉर्ड वायसराय की जो परिषद थी उसमें किसी भारतीय को नहीं रखा जाता था, लेकिन आपका इस 1861 के अधिनियम के तहत आपको भारतीयों को भी जगह मिलनी शुरू हो गई थी गैर अधिकृत रूप से, यानी कि उसमें केवल शामिल कर लिया जाता था, उसमें कोई खास प्रावधान नहीं था, उन्हें कोई खास अधिकार नहीं मिले थे, कोई भी अधिकार नहीं, बस ऐसे ही कर लिया था। तो जाहिर सी बात है, अब चोर, जैसे मैं चोर हूँ तो चोर क्या करेगा, अगर 3 लोगों को शामिल करना है तो जाहिर सी बात है चोरों को ही करेगा। तो ये वो, वो लोग थे जो इनके अंग्रेजों के क्या थे, बहुत ज़्यादा वफादार हुआ करते थे, उन लोगों को इन्होंने शामिल कर लिया, ठीक है। तो ये वैसे लोग थे, ये क्या थे, इंग्लिश इंग्लिश ये जानते तो थे नहीं, ये बस ये इन्हें बुला लिया था कि यह परिषद में जगह मिल गई है, इन्हें लगा बहुत बड़ा वो हो गया है। वहाँ पर जब भीड़ भाड़ होती थी, जब मीटिंग वगैरह हो रही है, सारे अंग्रेज बैठे हुए हैं, तो ये कुछ नहीं होते थे, ऐसी इनके चापलूस होते थे, ज़्यादा इन्हें कुछ ज्ञान होता नहीं था, इंग्लिश का ज्ञान होता नहीं था, वहाँ पे जो बातें हो रही थी इन्हें समझ में आती नहीं थी। बस एकदम जैसे ही अंग्रेज सारे बोलते तो क्या करना है कि सर हमको शामिल तो कर लिया, सर हमको करना क्या है, कि कुछ नहीं, आपको केवल हाथ उठा देना है। तो हाथ उठाने का मतलब क्या था कि इनसे पूछा जाएगा कि आपको अच्छा लगा, वो कहेंगे यस सर यस सर, बस केवल यस सर करने के लिए रखा गया था और कुछ नहीं। उसके बाद मतलब इन्हें एक तरह से मान लीजिए पालतू होते हैं, एकदम पीछे से आवाज आई, हाँ जी हाँ जी सर बताइए, हेलो आवाज दिया, टॉमी टॉमी, हाँ टॉमी टॉमी एकदम दौड़ के आए। टॉमी को क्या कर दिया, क्या करना है, केवल हाथ उठा दिया, कुछ समझ में आए या ना आए, हाथ ऊपर करो, हाथ ऊपर कर दिया। तो इस तरह से बस शामिल कर लिया था, कोई अधिकार वगैरह नहीं था, ठीक है। तो ये कौन थे, बनारस के राजा, पटियाला के महाराज सर दिनकर राव। चलिए, इस अधिनियम के तहत बंगाल में अठारह सौ सत्तानवे, north, north west frontier province में अठारह सौ छियासठ में तथा पंजाब में अठारह सौ सत्तानवे में विधान परिषद के गठन का प्रावधान किया गया था। 1 जनवरी अठारह सौ चौहत्तर को ईस्ट इंडिया कंपनी को क्या कर दिया जाता है, भंग कर दिया जाता है, ठीक है। बंगाल आपका दिखा दूं, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर आपको, ये आपका बंगाल दिख जाएगा, ये है नॉर्थ वेस्ट वाला, ये बंगाल, और यहाँ पर ये है पंजाब वाला क्षेत्र, ठीक। चलिए, आइए देखते हैं भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे। इसके तहत क्या था, इस एक्ट के तहत प्रांतीय विधान परिषदों में गैर अधिकृत सदस्यों की संख्या को बढ़ा दिया जाता है। इसमें विधान परिषद के कार्यों को बढ़ाते हुए बजट पर बहस करने तथा सरकार से प्रश्न पूछने की शक्ति दे दी जाती है। इस अधिनियम के द्वारा सर सर्वप्रथम अप्रत्यक्ष रूप से केंद्रीय प्रांतीय विधान परिषद में निर्वाचन की व्यवस्था की जाती है। यानी कि जो कि अठारह सौ इकसठ वाले की बात करें, अठारह सौ इकसठ में जो आपका तीन भारतीय सदस्यों को जगह मिलती है, उसमें पटियाला के राजा थे, आपके बनारस के राजा थे और सर दिनकर राव जो थे, इन्हें जब जिस तरह से रख लिया जाता है तो इसमें क्या था, दूसरे जो बानवे में होता है क्या होता है, इसमें सदस्यों की संख्या और बढ़ा दी जाती है। इसके साथ ही बजट पर बहस करने और सरकार से प्रश्न पूछने का क्या किया जाता है, अधिकार दिया जाता है। लेकिन वो दिया जाता था, लिखित में होता है, ऐसा कुछ नहीं होता था क्योंकि मानी जाती नहीं थी। आप ये जाहिर सी बात है, आप परिषद में किन को रखोगे, जाहिर सी बात है उन्हीं लोगों को रखोगे जो प्रश्न न पूछें। हम तो, हमें जब अधिकार दिया गया तो हम तो अपने पालतुओं को रखेंगे। तो इस तरह से ये केवल नाम मात्र के लिए था, कोई बजट वजट पर बस पूछा जाता है कि बजट पर बहस करने का अधिकार कब मिला था, तो अठारह सौ बानवे में। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, उन्नीस सौ नौ का मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम, ठीक है, सर अरुंडेल कमेटी की रिपोर्ट के आधार पर फरवरी उन्नीस सौ नौ में, नौ में नया अधिनियम पारित किया गया था, जिसे भारत परिषद अधिनियम उन्नीस सौ नौ या मार्ले मिंटो सुधार के नाम से जाना गया था। इस, इस, इसने केंद्रीय और प्रांतीय विधान, विधान परिषदों में काफ़ी वृद्धि की थी। केंद्रीय परिषद में इनकी संख्या सोलह से साठ कर दी गई थी। पहली बात, पृथक निर्वाचन मंडल की व्यवस्था की गई थी, यानी कि मुसलमानों को अलग से वोट डालने का अधिकार, यानी कि अलग से अपना प्रतिनिधित्व चुनने का अधिकार इसमें दे दिया गया था, यानी कि मुसलमानों को प्रतिनिधित्व में विशेष छूट दी गई थी। उन्हें केंद्रीय तथा प्रांतीय विधान परिषदों में अनुपात से अधिक प्रतिनिधि भेजने का अधिकार मिल जाता है। गवर्नर जनरल की कार्यकारिणी में एक भारतीय सदस्य को नियुक्त करने की व्यवस्था भी की गई थी। प्रथम भारतीय सदस्य के रूप में सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा की नियुक्ति की जाती है। सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व, कम्युनल रिप्रेजेंटेटिव या कम्युनल अवार्ड का प्रावधान इस अधिनियम की प्रमुख विशेषता थी। इसी कारण लॉर्ड मिंटो को सांप्रदायिक निर्वाचन का जनक यानी कि पापा कहा जाता है। इसने presidency corporation, chamber of commerce, विश्वविद्यालय और जमींदारों के लिए अलग प्रतिनिधित्व का प्रावधान किया गया था। यानी कि सीधा सा मतलब था सर अरुंडेल की, सर अरुंडेल कमेटी की रिपोर्ट के आधार पर उन्नीस सौ नौ का मार्ले मिंटो सुधार जो था आपका क्या किया जाता है, लागू किया जाता है। यहाँ पर मिंटो जो थे वायसराय थे और मार्ले जो थे क्या थे यहाँ पे इस समय वर्तमान में, मतलब उस समय क्या थे आपके सचिव थे, ठीक है, क्या थे, सचिव थे। तो इसी के, के नाम पर कभी कभी ना कहा जाता है मार्ले मिंटो सुधार। इस, इस उन्नीस सौ नौ के अधिनियम में आपका पृथक निर्वाचन मंडल की व्यवस्था कर दी जाती है, जिसके कारण क्या होता है, सांप्रदायिक क्या हो जाता है, कम्युनल अवार्ड इसे कहा जाता है। क्या कहा जाता है, कम्युनल अवार्ड। इस, इस अधिनियम की प्रमुख विशेषता थी। इसलिए आपके लॉर्ड मिंटो को, लॉर्ड मिंटो को सांप्रदायिक निर्वाचन का क्या माना जाता है, जनक या पापा या फादर ऑफ कम्युनल अवार्ड माना जाता है इनको, ठीक है। मुसलमानों को अलग से दे दिया जाता था इसमें, ठीक, क्लियर हुआ ना। चलिए भारत सरकार अधिनियम 1919 देख लेते हैं इसको। इस अधिनियम को मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार भी कहा जाता है। मॉन्टेग्यू भारत के सचिव थे जबकि चेम्सफोर्ड भारत के वायसराय थे। इसमें इस इस 1919 के अधिनियम के तहत इसमें द्विसदनात्मक विधायिका यानी कि दो सदन वाली विधायिका की व्यवस्था की गई थी, जिसके अंतर्गत प्रथम सदन जो कहलाता था राज परिषद तथा दूसरा सदन जो कहलाता था केंद्रीय विधानसभा के नाम से जाना जाता था। सबसे प्रथम सबसे पहले यानी कि यहाँ पर प्रत्यक्ष रूप से विधायिका के सदस्यों के चुनाव का प्रावधान किया गया था, यानी कि 1919 के तहत ही सबसे पहले विधायिका के सदस्यों का चुनाव प्रत्यक्ष रूप से किया गया था, जो कि प्रांतीय विधान परिषद के संदर्भ में था। भारत में पहली बार महिलाओं के मतदान का अधिकार मिल जाता है। 1926 में सिविल सेवाओं सेवकों के चयन के लिए केंद्रीय लोक सेवा आयोग का भी गठन किया जाता है। चलिए चलिए साइमन आयोग के बारे में बात कर लेते हैं। साइमन कमीशन या साइमन आयोग, तो सर जॉन साइमन की अध्यक्षता वाली सात सदस्यीय कमीशन का गठन किया जाता है। आयोग के सभी सदस्य जो थे ब्रिटिश जन थे, यानी कि ब्रिटिश थे, इसलिए इस इसका विरोध सभी भारतीयों द्वारा किया जाता है। इसने अपनी रिपोर्ट 1930 में पेश की थी। इसके अंतर्गत द्वैत शासन, सांप्रदायिक मतदान व्यवस्था, सरकार का ब्रिटिश भारत तथा देसी रियासतों में विस्तार आदि की सिफारिश इसमें शामिल की थी। होता क्या है कि आपका आपको पता है कि जो अधिनियम लाए जाते थे, जैसे 1909 का मान लीजिए, 1919 का मान लीजिए, तो जो अधिनियम होते थे, जो भी नियम कायदे ये जो बनाते थे, उनका हर 10 साल में किया जाता था, समीक्षा की जाती थी। यानी कि उनका क्या होती थी, हर 10 साल में क्या होती थी, उनकी समीक्षा होती थी। तो होता क्या है कि 1919 वाला जो अधिनियम था उसकी 1929 में क्या करनी थी, उसकी जांच करनी थी। जांच करने के बाद उसमें मतलब समीक्षा करनी थी और उसमें क्या करना था, सुधार करने के बाद 1929 का एक अधिनियम आना था। लेकिन होता क्या है, 1919 का अधिनियम आता है, लेकिन होता क्या है आपका ब्रिटेन में होने वाले तो चुनाव चुनाव में होने की वजह से जो सत्तारूढ़ पार्टी थी उसे लगा कि यार अभी अगर चुनाव आते हैं और चुनाव होने के बाद कहीं हमारी सरकार ना आई तो कहीं ऐसा तो नहीं दूसरी पार्टी जो है वो क्या कर दे, दूसरी पार्टी जो है भारत को कहीं आज़ाद ना कर दे। इसलिए क्या किया उसने पहले से ही गुणाभाग करने के लिए, क्योंकि मलाई बहुत ज़्यादा मिल रही थी भारत से खाने को, इसलिए उन लोगों ने क्या किया कि सर जॉन साइमन की अध्यक्षता में दो साल पहले यानी कि उन्नीस सौ उनतीस में जो होना था, दो साल पहले क्या कर दिया जाता है, एक कमीशन का गठन किया जाता है और भारत में इसको भेजा जाता है। भारत में भेजने के बाद होता क्या है कि आपका इस कमीशन का विरोध किया जाता है। कमीशन का विरोध करने का सबसे प्रमुख कारण ये था कि जितने भी सदस्य सर जॉन साइमन की अध्यक्षता में जो भी कमेटी बनाई जाती है, इसमें जितने भी सदस्य थे वो सारे कौन से थे, सब के सब गोरे लोग थे, सिर्फ एक व्यक्ति को छोड़ के जिनका नाम था डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, ठीक है। तो उनमें क्या था कि सारे सदस्य जो थे गोरे थे, इस कारण क्या था, इस कमीशन का विरोध किया जाता है। आपको पता है कि इस कमीशन का जब विरोध कर रहे होते हैं हमारे लाला लाजपत राय, तो लाला लाजपत राय पर क्या होता है, लाठी चार्ज कर दिया जाता है और यहीं पर लाला लाजपत राय की कुछ समय बाद क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। उसके बाद लाला लाजपत राय की मृत्यु के जब हो जाती है, उनकी हत्या एक तरह से कराई जाती है। हत्या करने के बाद जब उनको उनका बदला जो थे सरदार भगत सिंह लेते हैं और उसके बाद की आगे कहानी जो है आपने इतिहास में पढ़ी होगी, समझ गए ना। तो किस तरह से होता है आपका उन्नीस सौ उनतीस में होना था, लेकिन सत्तारूढ़ पार्टी जो होती है उसमें चुनाव होने थे ब्रिटेन में, कहीं वो आज़ाद ना कर दे, इसलिए दो साल पहले ही कर दिया जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं भारत शासन अधिनियम 1935 के बारे में। यह अधिनियम जो था बहुत बड़ा था। इस यह अधिनियम भारत में पूर्ण उत्तरदायी सरकार के गठन में एक मील का पत्थर साबित हुआ था। यह एक लंबा और विस्तृत दस्तावेज था। इस अधिनियम में दो सौ तीन सौ इक्कीस धाराएं तथा दस अनुसूचियां थीं। इसके कुछ प्रावधान देख लेते हैं। प्रांतों में द्वैत शासन की समाप्ति कर दी जाती है। प्रांतों में उत्तरदायी सरकार की स्थापना की जाती है। आपका भारत सरकार अधिनियम है, भारत शासन अधिनियम के तहत अखिल भारतीय संघ की स्थापना की जाती है, जो कि एक चोचला था, यानी कि सिर्फ एक मूर्त रूप इसको दे नहीं पाए थे, बस इसमें प्रावधान कर दिया था उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम में। तो केंद्र एवं राज्य इकाइयों के बीच तीन सूचियां बनाई गई थी, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची के माध्यम से शक्तियों का क्या कर दिया जाता है, बंटवारा कर दिया जाता है और अवशिष्ट विषयों पर विधि बनाने का अधिकार वायसराय को दे दिया जाता है। भारत के प्रांतों में चीफ कमिश्नर प्रांतों में देसी रियासतों को मिलाकर एक अखिल भारतीय संघ की स्थापना का प्रावधान किया गया था, लेकिन यह व्यवस्था कभी अस्तित्व में नहीं आ सकी थी। बर्मा को भारत से अलग कर दिया जाता है, इसके बारे में हम थोड़ा सा देख भी लेंगे। बर्मा मतलब इसको वर्तमान में म्यांमार के नाम से जाना जाता है। ग्यारह राज्यों में से छह में द्विसदनीय व्यवस्था का प्रारंभ कर दिया गया था। बंगाल, बम्बई या मुंबई, मद्रास, बिहार, संयुक्त प्रांत और असम में क्या कर दिया गया था, छह सदनों में द्विसदनीय व्यवस्था का क्या कर दिया गया था, प्रारंभ कर दिया गया था। इंग्लैंड में भारत परिषद की क्या कर दी जाती है, समाप्ति कर दी जाती है। भारत शासन अधिनियम के तहत भारत सचिव को सलाहकार की एक टीम दे दी जाती है। अठारह उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम के तहत आपका रिजर्व बैंक की स्थापना की जाती है। देश की मुद्रा एवं साख नियंत्रण के उद्देश्य से आपकी रिजर्व बैंक की स्थापना की जाती है। केंद्र में द्वैत शासन प्रणाली की शुरुआत होती है। संघीय विषयों पर स्थानांतरित एवं आरक्षित विषयों के रूप में विभाजन कर दिया जाता है। सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व का विस्तार किया जाता है, जिसमें दलितों, दलित जातियों, मजदूरों और महिलाओं को पहली बार निर्वाचन का अधिकार का व्यवस्था कर दिया जाता है। इसमें लोक सेवा आयोग की स्थापना की जाती है। संघ केंद्र में संघ लोक सेवा आयोग, राज्य में राज्य लोक सेवा आयोग और दो या दो से अधिक राज्यों के लिए संयुक्त सेवा आयोग का गठन किया गया था। संघीय न्यायालय का प्रावधान इसी अधिनियम के तहत किया गया था और इसके तहत उन्नीस सौ सैंतीस में संघीय न्यायालय की स्थापना की जाती है। इसके प्रथम मुख्य न्यायाधीश जो बनते हैं वो थे सर मॉरिस गिवेयर। ठीक है, आइए एक एक करके थोड़ा सा पॉइंट और देख लेते हैं, क्लियर करते हैं।
भारत सरकार अधिनियम 1935, भारत सरकार अधिनियम के तहत 1935 के भारत सरकार अधिनियम में 321 अनुच्छेद और 10 अनुसूचियां थीं। इस अधिनियम द्वारा अखिल भारतीय संघ यानी कि ऑल इंडिया यूनियन का प्रावधान किया गया था, जिसमें आपका इस तरह से ये पूरा जो क्षेत्र था आपका पश्चिम बंगाल वाला, आपका ये पाकिस्तान वाला, इस पूरे क्षेत्र को मिलाकर एक अखिल भारतीय संघ की स्थापना का प्रावधान किया गया था, जो कि मूर्त रूप में नहीं आ, ले, मूर्त रूप नहीं ले सका था। इस संघ में ब्रिटिश प्रांतों को शामिल करना अनिवार्य था, लेकिन देशी रियासतों का शामिल होना राजाओं की इच्छा पर निर्भर था। ठीक है, इस एक्ट द्वारा संघ तथा राज्य के बीच शक्तियों का विभाजन कर दिया गया था। विभिन्न विषयों की तीन सूचियां बना दी गई, जिसमें संघीय सूची यानी कि यूनियन लिस्ट, प्रांतीय सूची यानी कि स्टेट लिस्ट, समवर्ती सूची यानी कंकरेंट लिस्ट जो थी, तीन सूचियां बना दी जाती हैं। उन्नीस सौ उनतीस के अधिनियम द्वारा जो द्वैत शासन प्रांतों में लागू कर दिया गया था, उसे केंद्र में अब लागू कर दिया गया था। केंद्रीय सरकार के विषयों को दो भागों में विभाजित कर दिया था यानी बांट दिया था, संरक्षित विषय और हस्तांतरित विषय। संरक्षित विषय की अगर बात करें, संरक्षित विषय की बात करें तो गवर्नर को अधिकार, गवर्नर के अधिकार क्षेत्र में थे कि कुछ ऐसे संरक्षित विषय थे जिस पे सिर्फ और सिर्फ क्या कर सकता था, गवर्नर कानून बना सकता था। बाकी जो भी विषय बचे थे हस्तांतरित विषयों का शासन मंत्री परिषद को सौंप दिया गया था। केंद्र में जिस सदनात्मक विधायिका की स्थापना की गई थी, जिसमें राज्य परिषद, उच्च सदन तथा केंद्रीय विधानसभा निम्न सदन के रूप में जाना जाता था। प्रांतों में द्वैत शासन को समाप्त कर स्वायत्त प्रांतीय स्वायत्तता यानी कि सेल्फ GOVERNANCE के सिद्धांत को स्वीकार कर लिया गया था। प्रांतीय विधायिका को प्रांतीय सूची तथा समवर्ती सूची पर कानून बनाने का अधिकार दे दिया गया था। मंत्री परिषद को विधान मंडल के प्रति जिम्मेदार यानी कि अकाउंटेबल बना दिया गया था और वह एक अविश्वास प्रस्ताव यानी कि नॉन कॉन्फिडेंस मोशन पारित कर उसे पदच्युत यानी हटा सकता था। इस अधिनियम के तहत आपका जो बर्मा था, इस अधिनियम के अधीन बर्मा को भारत से अलग कर दिया गया था और उड़ीसा तथा सिंध नाम के दो नए प्रांत बना दिए जाते हैं। यानी कि इससे पहले जो म्यांमार वाला जो क्षेत्र था ये क्या था, पहले भारत में ही शामिल था। ये इस तरह से म्यांमार वाला जो कि बर्मा के नाम से जाना जाता था उस समय, तो क्या था, भारत में ही शामिल था। तो ये क्या था आपका 1935 के अधिनियम के तहत आपका बर्मा को भारत से क्या कर दिया जाता है, अलग कर दिया जाता है। उसके बाद उड़ीसा, यहाँ पर उड़ीसा देखने को मिल जाएगा और सिंध नाम के दो अलग प्रांत बना दिए जाते हैं, जिसकी काफ़ी समय से मांग चल रही थी। इस अधिनियम को भारत के मिनी संविधान का दर्जा दिया जाता है। इस अधिनियम के तहत देश की मुद्रा और साख नियंत्रण के लिए भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना की गई थी। इसके अंतर्गत प्रांतीय सेवा आयोग प्रांतीय सेवा आयोग और दो या दो से अधिक राज्यों के लिए संयुक्त लोक सेवा आयोग की स्थापना का प्रावधान किया गया था। इसके तहत उन्नीस सौ सैंतीस में संघीय न्यायालय की स्थापना की गई थी, यानी कि दिल्ली का जो सुप्रीम कोर्ट है उसकी स्थापना का प्रावधान किया गया था। ठीक है, चलिए भारत स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस के बारे में बात करते हैं। ठीक है, भारत स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस बीस फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को ब्रिटिश प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली द्वारा यह घोषणा की गई थी कि ब्रिटिश शासन भारत में तीस जून उन्नीस सौ अड़तालीस तक क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा और सत्ता जो है भारतीयों को सौंप दी जाएगी। इस, इसके बाद ब्रिटिश भारत के दो भाग भागों भारत तथा पाकिस्तान में विभाजन के लिए वायसराय लॉर्ड माउंटबेटन योजना तैयार की गई थी। कांग्रेस तथा मुस्लिम लीग ने इस योजना को क्या कर लिया था, स्वीकार कर लिया था। इस अधिनियम के तहत वायसराय पद को समाप्त कर दिया जाता है और इसके तहत प्रत्येक प्रांत के लिए गवर्नर जनरल की नियुक्ति का प्रावधान कर दिया जाता है। ठीक है, इस अधिनियम के अधीन भारत डोमिनियन को सिंधु, कहाँ पर था ये सिंधु वाला क्षेत्र में आप साथ साथ दिखाता था, सिंधु, सिंधु और सिंधु, बलूचिस्तान, ठीक, पश्चिमी पंजाब, पूर्वी पश्चिमी बंगाल, वो पूर्वी बंगाल, ठीक, पूर्वी यानी कि ये वाला जो क्षेत्र है इसको पश्चिमी बंगाल के नाम से जाना गया, और असम वाला जो क्षेत्र था, असम का सिलहट जिले को छोड़कर भारत का जितना भी क्षेत्र था वो भारत को दे दिया जाता है। यानी कि इस अधिनियम के अधीन डोमिनियन को सिंधु, बलूचिस्तान, पश्चिमी पंजाब, पूर्वी बंगाल और पश्चिमी सीमांत प्रांत और असम के सिलहट जिले को छोड़कर भारत के शेष राज्य क्षेत्र भारत में मिला दिए गए थे। इस अधिनियम ने भारत में ब्रिटिश राज्य समाप्त कर दिया था और पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को इस, इसे स्वतंत्र और संप्रभु राष्ट्र घोषित कर दिया था। चौदह और पंद्रह अगस्त की उन्नीस सौ सैंतालीस की मध्यरात्रि में केंद्रीय असेंबली में इंकलाब का गीत हिंदुस्तान हमारा तथा जन गण मन एम, एम एस सुब्बालक्ष्मी द्वारा गाया गया था। स्वतंत्रता के समय कांग्रेस के अध्यक्ष जो थे जे बी कृपलानी थे, यानी कि जब पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को जब भारत देश आज़ाद हो रहा था तब क्या था आपके जे बी कृपलानी यानी जीवट राम भगवान दास कृपलानी क्या थे, इस समय कांग्रेस के अध्यक्ष थे। नेक्स्ट देखते हैं इसी में ही संविधान सभा और भारतीय संविधान का निर्माण के बारे में बात कर लेते हैं। ऐतिहासिक पृष्ठभूमि देख ली, संविधान का विकास देख लिया। अब हम बात करते हैं संविधान सभा और भारतीय संविधान का निर्माण कैसे किया गया था। कोई दिव्य पुरुष उतरा था ऊपर से लेके आया था, ऐसा नहीं, सब लोगों ने मिलकर इसमें सभी का सहयोग था। ठीक है, कुछ लोग अफवाह उड़ा देते हैं ना कि दिव्य पुरुष ने जो है प्रकट किया था। संविधान सभा और भारतीय संविधान सभा का निर्माण में अगर देखें तो संविधान निर्माण के लिए गठित प्रतिनिधि सभा को संविधान सभा की संज्ञा दी गई थी। क्या दी गई थी? संज्ञा दी गई थी। किसको? संविधान सभा के लिए जो एक प्रतिनिधि मंडल जिसका गठन किया गया था, प्रतिनिधि सभा का जिसको गठन किया गया था उसको क्या कहा गया? संविधान सभा कहा गया। उन्नीस सौ बाईस में हमारे जो महात्मा गांधी जी थे, उन गांधी जी के उद्गार या उनके जो विचार थे वो ये थे कि संविधान जो थी भारतीयों की इच्छा के अनुसार होना चाहिए। इसके लिए भारतीय की इच्छा के लिए संविधान बनाने के लिए संविधान सभा का गठन किया गया था। जनवरी 1925 में कॉमनवेल्थ ऑफ इंडिया बिल के रूप में संवैधानिक प्रणाली की रूपरेखा प्रस्तुतिकरण का भारत द्वारा प्रथम प्रयास किया गया था। कब? जनवरी 1925 में। मई उन्नीस उन्नीस सौ पच्चीस को बंबई में आयोजित सर्वदलीय सम्मेलन में भारत के संविधान के सिद्धांत निर्धारण करने के लिए मोतीलाल नेहरू के सभापतित्व में एक समिति का भी गठन किया गया था। ठीक है, चलिए 28 अगस्त 1928 को लखनऊ अधिवेशन में प्रस्तुत की गई इस समिति की रिपोर्ट को नेहरू रिपोर्ट के नाम से भी जाना गया था। अगस्त 1940 के प्रस्ताव में ब्रिटिश सरकार ने कहा कि भारत का संविधान स्वयं भारतवासी ही तैयार करेंगे। कैबिनेट मिशन योजना के अनुसार संविधान सभा की कुल प्रस्तावित संख्या जो थी, संविधान सभा की कुल प्रस्तावित जो संख्या थी तीन सौ नवासी थी, जिसमें से दो सौ बानवे विभिन्न प्रांतों से, तिरानवे देसी रियासतों से तथा चार मुख्य कमीशनी वाले प्रांतों से आने थे। यानी कि पूरे भारत से कितने आने थे? तीन सौ नवासी आने थे, यानी कि 389 जो थे आने थे, जिसमें से दो सौ बानवे क्या थे? दो सौ बानवे जितने भी प्रांत थे उनसे आने थे, ब्रिटिश प्रांत से थे, बाकी के देसी रियासतों से आने थे, और चार जो थे मुख्य कमिश्नरी से आने थे। ठीक, चलिए पुनर्गठन के फलस्वरूप उन वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत की संविधान सभा में 324 सदस्य थे, जो बाद में केवल क्या था दो सौ निन्यानवे ही रह जाते हैं। भारत की संविधान सभा की प्रथम बैठक 31 अक्टूबर 1947 में होती है। संविधान सभा में महिलाओं सदस्यों की अगर बात की जाए तो 15 थी। ठीक है, महिलाओं की संख्या कितनी थी? 15 थी। अनुसूचित जाति और जनजातियों की संख्या की अगर बात करें तो कितनी थी? 26 थी। ठीक है, अनुसूचित जातियों की 26 थी। अनुसूचित जनजातियों की अगर बात की जाए तो कितनी थी? 33 थी। हैदराबाद एक ऐसा रियासत है जिस जिसके प्रतिनिधित्व संविधान जिसके प्रतिनिधि संविधान सभा में शामिल नहीं हुए थे। यानी कि हैदराबाद अकेला ऐसा राज्य था जिसमें कोई भी भाग लेने नहीं गया था संविधान सभा में। ठीक है, तो इसमें क्या मैंने बताया था कि 324 सदस्य बाद में क्या था, केवल 299 ही रह जाते हैं। कैसे रह जाते हैं उनके बारे में बाद में बात करेंगे। भारत के संविधान की रचना के लिए संविधान सभा का विचार सबसे पहले स्वराज पार्टी ने उन्नीस सौ चौबीस चौंतीस में प्रस्तुत किया था। स्वराज पार्टी ने किसने किया था? चित्तरंजन दास की जो स्वराज पार्टी थी उसने क्या किया था, आपकी संविधान सभा का विचार सबसे पहले दिया था। मार्च 1942 में सर स्टेफोर्ड क्रिप्स की अध्यक्षता में क्रिप्स मिशन भारत आता है। 1942 में क्रिप्स मिशन की योजना में वयस्क मताधिकार के आधार पर संविधान सभा के गठन की मांग की गई थी। 1942 में क्रिप्स योजना की कि जो भी शर्तें थी या कहें जो भी प्रावधान थे इसमें, उसे भारतीय क्या कर देते हैं, अस्वीकार कर देते हैं। उसके बाद 24 मार्च 1946 को लॉर्ड पैथिक लॉरेंस लॉरेंस की अध्यक्षता में कैबिनेट मिशन सत्ता हस्तांतरण के लिए संवैधानिक व्यवस्था क्या करते हैं, तैयार करने के लिए भारत में आते हैं। यानी कि जो सर लॉर्ड पैथिक लॉरेंस की अध्यक्षता में जो कैबिनेट मिशन भारत में आता है वो क्या होता है, संविधान की व्यवस्था करने के लिए और सस्ता स्थानांतरण करने के लिए इसमें प्रधान प्रावधान करने के साथ ये भारत में आते हैं। कैबिनेट मिशन में तीन प्रमुख जो लोग थे, स्टैफर्ड क्रिप्स और लॉर्ड पैथिक लॉरेंस इसके क्या थे, सदस्य थे। नेक्स्ट देखते हैं, कैबिनेट मिशन योजना में भारतीय संविधान सभा के प्रस्ताव को क्या करते थे, स्वीकार कर इसे व्यवहारिक रूप प्रदान करना शुरू कर देते हैं। 1946 में गठित अंतरिम सरकार या कैबिनेट, अंतरिम कैबिनेट या इंटरिम कैबिनेट की अध्यक्षता नेहरू के द्वारा की गई थी, यानी पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा की गई थी। संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन जो था 9 दिसंबर 1946 को सच्चिदानंद सिन्हा की अध्यक्षता में होता है, यानी कि जब संविधान सभा का गठन हो जाता है उसके बाद इसकी प्रथम जब बैठक होती है, यानी कि प्रथम जब आ, सब लोग इकट्ठे होकर जब पहली बार जब बैठक होती है तो उसमें अस्थायी रूप से जो सदस्य चुने जाते हैं वो कौन थे, आपके सच्चिदानंद सिन्हा को चुना जाता है। उसके बाद उसके बाद संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष जो थे 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को चुन लिया जाता है। संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार वी एन राव थे। 13 दिसंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया था, जिसे 22 जनवरी 1947 को क्या कर लिया जाता है, पारित कर दिया जाता है। उसके बाद जो उद्देश्य प्रस्ताव होता है भारतीय संविधान की प्रस्तावना या कहें प्रियम्बल ऑफ INDIAN CONSTITUTION बनती है। 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान सभा के लिए प्रारूप समिति का गठन किया जाता है। कब? 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। लॉर्ड माउंटबेटन ने 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत को दो भागों में बांटने की घोषणा कर दी गई थी, जिसे लॉर्ड माउंटबेटन योजना के नाम से जाना जाता है। संविधान सभा के विचार का औपचारिक रूप से प्रतिपादन एम एन राय के द्वारा किया गया था, यानी सबसे पहले संविधान सभा का औपचारिक रूप से किसके द्वारा किया गया था, तो एम एन राय के द्वारा। संविधान सभा में शक्ति के केंद्र बिंदु जो थे वो थे आपके पंडित जवाहरलाल पंडित जवाहरलाल नेहरू और सरदार वल्लभ भाई पटेल। परामर्श समिति ने संविधान का पहला प्रारूप यानी कि ड्राफ्टिंग जो थी अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस में क्या कर लिया था, तैयार कर लिया था। फरवरी 1948 में प्रारूप समिति ने संविधान का प्रारूप तैयार कर संविधान सभा के अध्यक्ष को सौंप दिया जाता है। 4 नवंबर 1948 को संविधान जो था अंतिम रूप से पेश किया जाता है, यानी कि इसे सबसे पहले या कहें इसका जब शुरुआत जो होती है, इसका ड्राफ्टिंग जो था पहला प्रारूप जो था उन्नीस सौ सैंतालीस अक्टूबर में जब इसका हो जाता है, उसके बाद तैयारी जो है एकदम धकाधक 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 तैयारी जब उसकी चल रही होती है तो फरवरी में प्रारूप समिति ने संविधान का जो प्रारूप था तैयार करके सौंप दिया जाता है अध्यक्ष को, कौन थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। उसके बाद चार नवंबर उन्नीस सौ अड़तालीस को संविधान जो था अंतिम रूप से पेश किया जाता है, यानी कि वो बनकर तैयार हो जाता है। उसके बाद फिर प्रथम वाचन होता है। प्रथम वाचन यानी कि जब इसको पढ़ा जाता है प्रथम बार पूरे संविधान को, तो इसको प्रथम वाचन कहा जाता है। तो दूसरा वाचन 15 नवंबर 1948 तथा तीसरा वाचन सात सत्रह नवंबर उन्नीस सौ उनचास को होता है। 15 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा में क्या होता है, संविधान पारित कर लिया जाता है, यानी कि पारित किया जाता है, पारित कर लिया जाता है, और जिसे 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत, अधिनियमित व आत्मार्पित कर लिया जाता है। यानी कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को यह पूरे देश में क्या मान लिया जाता है, अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित आत्मार्पित हुआ माना जाता है। और 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही इसमें बहुत सारे ऐसे प्रावधान थे जो अपने आप ही लागू हो जाते हैं, यानी कि पूर्ण रूप से पूरे भारत देश में 26 जनवरी 1950 को लागू होता है, लेकिन इसके कुछ अधिनियम जो थे 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही हो जाते हैं, क्योंकि 26 जनवरी का ऐतिहासिक महत्व रहा है, इसलिए इन लोगों ने किया था। उसके बाद जब संविधान सभा पे आखिरी बार जब हस्ताक्षर किए जा रहे थे, दो सौ चौरासी सदस्यों ने इस पर क्या किए थे, हस्ताक्षर किए थे, क्योंकि जब आपको मैंने बताया था तीन सौ नवासी इसमें शुरुआत होती है तो ये बाकी कहाँ रह जाते हैं। तो जब पाकिस्तान का बंटवारा होता है, पाकिस्तान जब अलग होता है, पूर्वी पाकिस्तान और पश्चिमी पाकिस्तान के रूप में जब पाकिस्तान बनता है, तो क्या होता है, कुछ सदस्य जो थे संविधान सभा के जो सदस्य थे वो पाकिस्तान में चले जाते हैं, कुछ की जो होती है मृत्यु हो जाती है, इस कारण लास्ट में जो रह जाते हैं वो हमारे दो सौ नवासी ही सदस्य इस पर रह जाते हैं और इस पर हस्ताक्षर करते हैं, यानी कि साइन करते हैं। छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को संविधान जो था पूरे देश में पूरी तरह से लागू हो जाता है। संविधान निर्माण में दो वर्ष ग्यारह महीने और अठारह दिन लगते हैं। प्रथम आम चुनाव उन्नीस सौ बावन में होता है संविधान निर्माण के बाद। उनतीस मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान सभा ने प्रारूप समिति यानी ड्राफ्टिंग कमेटी की क्या की थी, नियुक्ति की थी। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर प्रारूप समिति के क्या होते हैं, प्रारूप समिति के क्या बनते हैं, आपके अध्यक्ष बनाए जाते हैं। संविधान सभा के अंतिम दिन चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को संविधान की तीन प्रतियां क्या थी, सभा पटल पर रखी जाती हैं। सभी सदस्यों ने इस पर क्या किए, हस्ताक्षर किए। उसके बाद जनवरी उन्नीस सौ पचास को इसका भारतीय भारतीय गणराज्य की संसद के रूप में क्या किया, आविर्भाव आविर्भाव यानी कि भारतीय संसद के रूप में इसकी क्या होती है, शुरुआत होती है। सबसे अंतिम रूप से संविधान में, सबसे अंतिम रूप में जब संविधान बनकर तैयार हो जाता है तो सबसे पहले उन्नीस छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास की अगर बात करें तो तीन सौ पचानवे अनुच्छेद, आठ अनुसूचियां इसमें थीं। संविधान के कुछ अनुच्छेद छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास के दिन में ही लागू हो जाते हैं। यह शेष संविधान के जो भी अनुच्छेद होता है यानी बचा हुआ जितना भी संविधान था वह छब्बीस जनवरी के दिन ऐतिहासिक महत्व के कारण छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को लागू किया जाता है। तो ये हो गया संविधान, भारतीय संविधान और भारतीय संविधान सभा और भारतीय संविधान का निर्माण के बारे में हल्की सी जानकारी। चलिए आगे बात करते हैं। चलिए साथियों बात करते हैं आगे भारतीय संविधान निर्मात्री समिति एवं उसके अध्यक्ष के बारे में बात कर लेते हैं, क्लियर करते हैं और समझते हैं पॉइंट टू पॉइंट।
संविधान निर्मात्री समिति जो बनती है, ठीक है, उसके अध्यक्ष। सबसे पहले देखते हैं जब संविधान सभा का गठन होता है उसमें क्या है, संविधान निर्मात्री के कुछ क्या थे, प्रमुख समितियां थीं। तो उसमें सबसे पहले अगर बात करें तो प्रारूप समिति की बात अगर करते हैं तो प्रारूप समिति के अध्यक्ष जो थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। संघ संविधान समिति डॉक्टर जवा-, पंडित जवाहरलाल नेहरू, प्रांतीय संविधान समिति सरदार वल्लभ भाई पटेल, मूल अधिकार, अधिकार एवं अल्पसंख्यक समिति सरदार वल्लभ भाई पटेल, झंडा समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, रियासत समिति देसी रियासतों से बातचीत करने के लिए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के अध्यक्षता में एक समिति बनाई गई थी। देसी रियासत समझौता समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, संचालन समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, नियम समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, संघ शक्ति समिति डॉक्टर पंडित जवाहरलाल नेहरू, कार्य संचालन समिति के एम मुंशी, मूल अधिकार संबंधी उप समिति जे वी कृपलानी, अल्पसंख्यक उप समिति आपका एच सी मुखर्जी, सर्वोच्च न्यायालय समिति आपका एच वरदाचार्य, ठीक, अल्प सर्वोच्च न्यायालय समिति आपका एस वरदाचार्य, राज्य समिति पंडित जवाहरलाल नेहरू, संविधान सभा के कार्यक्रम संबंधी समिति जी बी मावलंकर, आवास समिति पी बी पट्टाभी सीतारमैया, ठीक है, प्रत्यक्ष पत्र संबंधी समिति अल्लादी कृष्णा स्वामी अय्यरा, अल्पसंख्यक उप समिति एच सी मुखर्जी, ये कुछ प्रमुख आपके अध्यक्ष थे, ठीक है। यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो है प्रारूप समिति। प्रारूप समिति के सदस्य की अगर बात की जाए तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर इसके अध्यक्ष थे, राम गोपाला स्वामी अयंगर इसके दू-, दूसरे सदस्य थे, अल्लादी कृष्णा स्वामी अय्यर, के एम मुंशी, सैयद मोहम्मद सादुल्ला, एन माधवा राव, डीपी खेतान की मृत्यु के बाद कृष्णमाचारी इसके क्या हो जाते हैं, सदस्य बन जाते हैं। चलिए भारत में स्वतंत्रता के पश्चात गठित अंतरिम मंत्रिमंडल के बारे में बात करते हैं। स्वतंत्रता पश्चात गठित अंतरिम मंत्रिमंडल, आइए देखते हैं थोड़ा सा। स्वतंत्रता पश्चात गठित अंतरिम मंत्रिमंडल या इंटरिम कैबिनेट के बारे में बात करते हैं। इसमें कुछ जो थे विभाग थे उनको किस किस को दिया जाता है। सबसे पहले बात करते हैं अंतरिम मंत्रिमंडल का जो अध्यक्ष की बात करें तो चक्रवर्ती राजगोपालाचारी जो थे अध्यक्ष थे। पंडित जवाहरलाल नेहरू इनको उपाध्यक्ष बनाया गया था, प्रधानमंत्री भी थे, विदेश कॉमनवेल्थ संबंध तथा वैज्ञानिक शोध इन्हीं के पास थे, ठीक है। सरदार वल्लभ भाई पटेल गृह मंत्री और सूचना प्रसारण मंत्री बनाए जाते हैं। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विधि मंत्री बनते हैं। सरदार बलदेव सिंह रक्षा मंत्री बनते हैं, ठीक है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद आपके खाद्य तथा कृषि मंत्री बनते हैं। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद आपके शिक्षा मंत्री बनाए जाते हैं। जॉन मथाई जो थे रेल मंत्री तथा परिवहन मंत्री बनाए जाते हैं। बाबू जगजीवन राम जो थे आपके श्रम मंत्री बनते हैं। सी एच भाभा जो थे आपके वाणिज्य मंत्री बन जाते हैं। इसके बाद रफ़ी अहमद किदवई जो थे संचार मंत्री बनते हैं।
राजकुमार, राजकुमारी अमृत कौर जो थी आपकी क्या बनती हैं, स्वास्थ्य मंत्री बनती हैं। आर के सन्मुख चेट्टी, आर के सन्मुख चेट्टी जो थे आपके वित्त मंत्री बनाए जाते हैं। डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी जो थे उद्योग तथा आपूर्ति मंत्री बनते हैं। एन वी गॉडविल जो थे कार्य खदान एवं ऊर्जा मंत्री बनाए जाते हैं। ठीक है, तो कार्यकारी परिषद के जो अध्यक्ष जो थे, अध्यक्ष की अगर बात करें, लॉर्ड माउंटबेटन सिर्फ 15 अगस्त 1947 से लेकर 20 जून 1948 तक रहते हैं। इसके बाद कार्यकारी परिषद के जो अध्यक्ष जो होते हैं राजगोपालाचारी बन जाते हैं, क्योंकि भारत देश जब आज़ाद नहीं हुआ था तो जब उससे पहले क्या थे आपके, ये क्या थे, वॉयसराय थे। वॉयसराय होने के बाद जब अंतरिम उसका संविधान सभा का जब गठन होता है, गठन होने के साथ ही ये क्या होते हैं आपके भारत देश जब आज़ाद होता है, आज़ाद होने के बाद क्या होता है, जब ये वो बनते हैं, क्या बोलते हैं उसको, अंतरिम सरकार का जब गठन होता है तो इसमें अध्यक्ष शुरू में आपके ये रहते हैं, फिर राजगोपालाचारी आपके बनते हैं। उसके बाद फिर ये समाप्त ही कर दिया जाता है पद। ठीक, चलिए, भारतीय संविधान के देशी तथा विदेशी स्रोत। भारतीय जो संविधान है कहाँ कहाँ से चुरा, सॉरी, कहाँ कहाँ से उधार लिया गया, चुराना नहीं बोलते, कहाँ कहाँ से उधार लिए गए, कौन कौन से प्रावधान, तो उनको देखते हैं। जैसे कि भारत देश में जो संविधान था उसमें कुछ प्रावधान किए गए थे, जैसे कि 1935 का जो अधिनियम था उससे लिया गया, कुछ भारत के अमेरिका के संविधान से लिया गया, कुछ ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया है, कुछ पश्चिम वो क्या बोलते हैं दक्षिण अफ्रीका के संविधान से लिया गया है, कुछ जो है सोवियत से लिया गया है। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं हम अमेरिका के संविधान के बारे में। अमेरिका के संविधान से क्या क्या लिया गया है, आइए देखते हैं। भारतीय संविधान के स्रोत अमेरिका के संविधान से स्वतंत्र न्यायपालिका, यानी कि न्यायपालिका अपना एक अपना स्वतंत्र जो है महत्व रखती है, उसमें कार्यपालिका हस्तक्षेप नहीं करेगी। उपराष्ट्रपति का पद, न्यायिक पुनर्वलोकन। न्यायिक पुनर्वलोकन क्या होता है, आपने कोई फैसला सुना दिया है तो अपने फैसले को मान लीजिए ऐसा लगता है कि कोई त्रुटि हो रही है, कोई कमी लग रही है, तो उसका फिर से पुनर्वलोकन किया जा सकता है, यानी कि फिर से उस पर विचार किया जा सकता है। मूल अधिकार अमेरिका से, प्रस्तावना के शब्द हम भारत के लोग, ये आपके अमेरिका से। सर्वोच्च न्यायालय में उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को पद से हटाए जाने की प्रक्रिया अमेरिका से। राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया अमेरिका से। लोक जन याचिका, जनहित याचिका पीआईएल अमेरिका से। न्यायिक पुनर्वलोकन की प्रणाली आपका अमेरिका से लिया गया है। ब्रिटेन का संविधान से क्या क्या लिया गया है, विधि का शासन, यानी कि कानून ही सर्वोच्च होगा। ठीक है, एकल नागरिकता, द्विसदनीय व्यवस्था, विधि निर्माण प्रक्रिया और सर्वाधिक मत के आधार पर चुनाव जीत का निर्णय, ये आपका ब्रिटेन से ही लिया गया है। ठीक है, विधायिका में अध्यक्ष पद की भूमिका आपके ब्रिटेन से लिया गया है। संसदीय विशेषाधिकार यानी कि जो संसद के सदस्य होते हैं उनको कुछ विशेषाधिकार दिए जाते हैं, वो भी प्रावधान आपका ब्रिटेन के संविधान से लिया गया है। लेकिन संविधान नहीं है वहाँ, फिर भी वहाँ पे परंपराओं के आधार पर चलता है। संसदीय शासन प्रणाली आपका ब्रिटेन से ही लिया गया है। चलिए कनाडा के संविधान के बारे में बात करते हैं। कनाडा के संविधान से क्या क्या लिया गया है? संघीय संघ के वो सशक्त केंद्र के साथ संघीय व्यवस्था कनाडा के संविधान से, संघात्मक विशेषता कनाडा के संविधान से, राज्यों में राज्यपाल की नियुक्ति केंद्र के द्वारा किया जाना कनाडा के संविधान से, शक्तियों का वितरण तथा अवशिष्ट शक्तियों का केंद्र में निहित होना कनाडा के संविधान से, उच्च न्यायालय का परामर्शी न्यायिक निर्णयन का होना आपका कनाडा के संविधान से। ठीक है, चलिए भारतीय संविधान के और देख लेते हैं अन्य देशों से। जापान के बारे में अगर बात करें तो जापान से आपका विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया। रूस की अगर बात करें तो रूस के संविधान से मूल कर्तव्य, प्रस्तावना में न्यायिक आदर्श। फ्रांस की अगर बात कर लें तो स्वतंत्रता, समानता एवं बंधुत्व का सिद्धांत, गणतंत्रात्मक व्यवस्था। आयरलैंड के संविधान से संविधान का संविधान, राष्ट्रपति की निर्वाचन पद्धति, राज्यसभा में सदस्यों का नामांकन, राज्य के नीति निदेशक तत्वों को लिया गया आयरलैंड के संविधान से। जर्मनी के संविधान से आपातकालीन उपबंध, ऑस्ट्रेलिया के संविधान से समवर्ती सूची, व्यापार वाणिज्य एवं समागम की स्वतंत्रता संबंधी प्रावधान आपके ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिए गए हैं। आइए यहाँ पे मैंने सारे लिख दिए हैं भारतीय संविधान के स्रोत, जापान के, जर्मनी के, रूस के, फ्रांस के, आयरलैंड के, ऑस्ट्रेलिया के, कनाडा के, दक्षिण अफ्रीका के, ब्रिटेन के और अमेरिका के संविधान से क्या क्या लिया गया है। आइए एक एक पॉइंट क्लियर करते हैं आगे। भारतीय संविधान के देसी या भारतीय स्रोत देख लेते हैं कि भारतीय संविधान में भारत से भी कुछ लिया गया है कि नहीं। वो भी भारत से जो लिया गया वो भी विदेशियों के ही देन था, जैसे कि 1928 की नेहरू रिपोर्ट, नेहरू रिपोर्ट जो पेश की गई थी, 1935 का भारत शासन अधिनियम, ये प्रमुख एक है, क्योंकि भारत शासन अधिनियम में अगर मोटा मोटी देखे जाएं तो 50 से 75% आपका भारत शासन अधिनियम से ही लिया गया है। भारतीय संविधान में विकास संबंधी कुछ स्रोत, संविधियां, नियम और अध्यादेश, अभिसमय और परंपराएं, संवैधानिक संशोधन, न्यायिक पुनरावलोकन या न्यायिक निर्णय, संवैधानिक टीकाएं और संवैधानिक विशेषज्ञों के विचार, ये कुछ ऐसे प्रमुख स्रोत थे जो कि हमारे भारतीय संविधान में जोड़े गए थे। आइए नेक्स्ट बात करते हैं।
एक नज़र डाल लेते हैं, मैप के साथ थोड़ा सा देख लेते हैं। संविधान के स्रोत एक नज़र में, तो भारतीय संविधान के प्रावधानों को लगभग दो तिहाई भाग जो है भारत शासन अधिनियम यानी कि 1935 से लिया गया है। इसके अलावा विभिन्न देशों के संविधान से भी भारतीय संविधान में क्या किए गए हैं, कुछ प्रावधान किए गए हैं। सबसे पहले जो है जर्मनी की बात करें तो भारत शासन अधिनियम से क्या लिया गया है, भारत शासन अधिनियम 1935 से क्या लिया गया है, तो संघात्मक व्यवस्था, न्यायपालिका की शक्ति, राजना राजनीति की आधारभूत संरचना और लोक सेवा आयोग आपके 1935 के भारत शासन अधिनियम से लिया गया है। ठीक है, जर्मनी की बात करें यहाँ पर जर्मनी आपको देखने को मिल जाएगा, ये है आपको जूम करके दिखा दूँ इटली, इटली के ऊपर थोड़ा सा बढ़ेंगे तो यहाँ पे जर्मनी देखने को मिल जाएगा। तो जर्मनी से क्या लिया गया है, जर्मनी से आपके आपातकालीन उपबंध लिए गए हैं। उसके बाद पूर्व सोवियत संघ या वर्तमान में रूस से अगर बात करें तो मूल कर्तव्य लिए गए। रूस आपको ये पूरा जो क्षेत्र है रूस वाला देखने को मिल जाएगा। रूस से मूल कर्तव्य, प्रस्तावना यानी कि उद्देशिका में दिया गया न्याय, सामाजिक, आर्थिक और राजनीति, ठीक है, यानी कि सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय के बारे में जो दिया गया है प्रस्तावना में वो आपका यहीं से लिया गया है। नेक्स्ट देखते हैं अमेरिका के संविधान से। अमेरिका कहाँ है, आपको अमेरिका दिखा देते हैं। यह है उत्तरी अमेरिका महाद्वीप, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, यहाँ पे अलास्का तक फैला हुआ है ये इस तरह से रेड कलर का। ठीक, मौलिक अधिकार, सर्वोच्च न्यायालय, न्यायिक पुनर्वलोकन में न्याय का न्यायपालिका की स्वतंत्रता, संविधान की सर्वोच्चता, राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया, उपराष्ट्रपति पद एवं राज्यसभा में पदेन सभापति का होना, उपराष्ट्रपति उच्चतम व उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाने की प्रक्रिया, राष्ट्रपति में संघ की कार्यपालिका शक्ति का निहित होना, राष्ट्रपति का संघ के रक्षा बलों का सर्वोच्च पराम समादेश होना, विधि का समान संरक्षण, वित्तीय आपात आपका राष्ट्र अमेरिका के संविधान से लिया गया है। नेक्स्ट देखते हैं ब्रिटेन कहाँ है आपका, यहाँ पर चले जाएंगे यूरोप, यूरोप महाद्वीप में यहाँ पर इस तरह से देखेंगे तो यहाँ पर ये ब्रिटेन देखने को मिल जाएगा। ब्रिटेन से आपका संसदीय प्रणाली यानी मंत्रिमंडल प्रणाली, विधि के समक्ष समानता, एकल नागरिकता, विधि का शासन, विधि निर्माण की प्रक्रिया, संसदीय विशेषाधिकार, द्विसदनात्मक व्यवस्था, चुनाव में सर्वाधिक मत के आधार पर जीत की प्रक्रिया आपके ब्रिटेन से लिया गया है। दक्षिण अफ्रीका की अगर बात करें तो दक्षिण अफ्रीका यह अफ्रीका महाद्वीप, अफ्रीका महाद्वीप के सबसे दक्षिण में आएंगे तो यहाँ पर ये आप देखने को मिल जाएगा अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका। ठीक है, संविधान संशोधन की प्रक्रिया और राज्यसभा में सदस्यों का निर्वाचन कहाँ से आपका, यहाँ से। आयरलैंड के बारे में अगर बात करें तो आयरलैंड यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। यह है ब्रिटेन, ब्रिटेन के पूर्व पश्चिमी क्षेत्र में जाएंगे तो यहाँ पर दक्षिण पश्चिमी क्षेत्र में आपको देखने को मिल जाएगा आयरलैंड। तो आयरलैंड से जो लिया गया राज्य के नीति निदेशक तत्व, राष्ट्रपति का निर्वाचन मंडल और निर्वाचन की पद्धति, राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में समाज सेवा, साहित्य, कला एवं विज्ञान के क्षेत्र में ख्याति प्राप्त व्यक्तियों का मनोनयन, ये आपका कहाँ से लिया गया है, आपका आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। जापान की अगर बात करें तो यहाँ पर जाएंगे, ये है चीन। चीन के पूर्व में अगर देखें तो यहाँ पर जापान एक द्वीप के रूप में फैला हुआ है। तो जापान से क्या लिया गया है आपका, जापान से विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया। ऑस्ट्रेलिया आपका यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में आपको एक देश मिल जाएगा जिसको कहते हैं ऑस्ट्रेलिया। तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा सातवीं अनुसूची की समवर्ती सूची, प्रस्तावना की भाषा, केंद्र तथा राज्य संबंध, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक आपका ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। कनाडा की अगर बात करें, यहाँ पर कनाडा देखने को मिल जाएगा। कनाडा जो है उत्तरी अमेरिका महाद्वीप का ये उत्तर वाला क्षेत्र ब्लू कलर में, तो ये कनाडा देखने को मिल जाएगा। सरकार की संघीय व्यवस्था, केंद्र के पास सर्वश्रेष्ठ शक्तियों का होना, संघ तथा राज्य के बीच शक्तियों का वितरण, राज्य में राज्यपाल की नियुक्ति का प्रावधान। फ्रांस की अगर बात करें तो यहाँ पर आपको जूम करने को देख, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा फ्रांस। तो फ्रांस जो है आपका गणतंत्रात्मक शब्द, प्रस्तावना में दिए गए शब्द स्वतंत्रता, समानता और बंधुता, ये कहाँ से लिए गए हैं? आपके फ्रांस के संविधान से लिए गए। तो ये कुछ हो गए देशी और विदेशी स्रोत। चलिए चलिए तो समझते हैं टॉपिक भारतीय संविधान की प्रस्तावना या प्रियम्बल ऑफ INDIAN CONSTITUTION. इसको हम उद्देशिका के नाम से भी जानते हैं। उद्देशिका भी आपको मिल जाएगा कहीं ना कहीं ये। तो उद्देशिका या प्रियम्बल या फिर इसको हम कहते हैं प्रस्तावना। तो इसमें कुछ हल्के से टॉपिक समझ लेते हैं। उद्देश्य प्रस्ताव जो होता है आने वाले समय में क्या बनता है, उद्देशिका या हमारा प्रियम्बल या फिर प्रस्तावना बनता है। तो 13 दिसंबर 1946 को नेहरू जी द्वारा पेश किया गया उद्देशिका, उद्देश्य प्रस्ताव आगे चलकर क्या बनता है, आपका उद्देशिका बनता है। संविधान का अंग, संविधान का अंग है कि नहीं है, तो 1950 का गोपालन बाद में ये दिया जाता है कि यह संविधान का भाग नहीं है, न्यायालय द्वारा प्रवर्तनीय भी नहीं है और शक्ति का एकमात्र स्रोत भी नहीं है। कौन, किस बाद में, 1950 में। दूसरा आता है बेरूबारी मामले में 1960 में कहा जाता है कि मार्गदर्शन सिद्धांत पर संविधान का भाग नहीं है। ठीक है, यहाँ पर भी ये कह दिया जाता है कि ये जो है संविधान का भाग नहीं है। 1973 में केशवानंद भारती बनाम बाद में ये फैसला दिया जाता है कि संविधान के भाग के रूप में स्वीकार कर लिया जाता है 1973 में। ठीक है, एलआईसी मामले में इस प्रस्तावना संविधान का आंतरिक हिस्सा है, हिस्सा है, यानी कि ये बात तय हो जाती है कि संविधान का भाग है कि नहीं है, तो संविधान का भाग है। उद्देशिका में संशोधन किया जा सकता है कि नहीं, तो 1973 में केशवानंद भारती बनाम बाद में ये फैसला लिया जाता है कि प्रस्तावना को संविधान का भाग मानते हुए कहा कि अनुच्छेद 368 के अधीन संविधान की प्रस्तावना में भी संशोधन किया जा सकता है, पर ऐसा संशोधन मूलभूत ढांचे का उल्लंघन करने वाला नहीं होगा। यानी कि जो संशोधन है प्रस्तावना में या फिर उद्देशिका में या फिर प्रियम्बल में किया तो जा सकता है, लेकिन उसका मूलभूत जो ढांचा है, जो उसकी प्रकृति है, उसको बदला नहीं जा सकता। उसमें कुछ बढ़ोतरी की जाती है, उसमें सुधार किया जा सकता है। उनके गुणों में क्या नहीं किया जा सकता, उनके गुणों में कमी नहीं ला जा सक, लाई जा सकती। यानी कि सीधा सा मतलब यह है कि आप कोई काम <coughs> मान ली <coughs> सॉरी, अब मान लीजिए कि मैंने वीडियो बनाया, यूट्यूब पर डाल दिया, और डालने के बाद मैंने क्या किया कि जब दूसरा वीडियो डाला तो जाहिर सी बात है जो क्वालिटी है वो दूसरे <coughs> सॉरी क्वालिटी जो है यानी कि हम दोबारा से जब उसी वीडियो को डालेंगे संशोधन करके तो उसमें क्या है कि कमी नहीं बढ़ा सकते हैं, पहले जितना पढ़ाया था उससे कम नहीं किया जा सकता। वैसे ही उद्देश्य का जो है संशोधन तो किया जा सकता है, लेकिन संशोधन क्या है कि अच्छा ही जोड़ा जाएगा, उसमें कोई कमी नहीं लाई जाएगी। बयालीसवां संविधान संशोधन देखते हैं तो बयालीसवां संविधान संशोधन में क्या होता है, संविधान संशोधन बयालीसवें में क्या होता है, उन्नीस सौ तिहत्तर का केशवानंद भारती बनाम में क्या होता है, प्रस्तावना में उन बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत आपका समाजवाद यानी कि सोशलिस्ट, पंथ निरपेक्ष, पंथ निरपेक्ष यानी सेक्युलर और अखंडता यानी कि इंटीग्रिटी शब्द को जोड़ा जाता है, जो तीन जनवरी उन्नीस सौ सतहत्तर को प्रभावी भी हो जाता है। महत्व के बारे में बात करते हैं, प्रस्तावना का महत्व थोड़ा सा देख लेते हैं। तो यहाँ पर एक व्यक्ति हैं जिनका नाम है बेरूबारी। तो उन्नीस सौ साठ का बेरूबारी मामले में ये कहा जाता है कि जब संविधान के मूल उपबंध अस्पष्ट हों, यानी कि हमें ये समझ में नहीं आ रहा हो कि संविधान का कोई उपबंध है वो हमें समझ नहीं आ रहा हो, तो उसकी व्याख्या करने के लिए हम प्रस्तावना की सहायता ले सकते हैं, क्योंकि संविधान के अन्य सभी उपबंधों को अधिनियमित किए जाने के बाद उद्देशिका को अलग से पारित किया गया था। किसको पारित किया गया था? अलग से पारित किया गया था। उसके बाद उन्नीस सौ तिहत्तर के केशवानंद भारती बनाम बाद में मार्गदर्शन सिद्धांत के रूप में प्रस्तावना को स्वीकार कर लिया जाता है। ठीक है, चलिए आइए प्रस्तावना को थोड़ा सा और देखते हैं। प्रस्तावना को थोड़ी सी यहाँ पर एक नज़र डाल लेते हैं कि किस तरह से प्रस्तावना जो है हमारी दी गई है संविधान में। तो आइए देख लेते हैं हमारे संविधान की प्रस्तावना को, यानी प्रियम्बल ऑफ INDIAN CONSTITUTION. इसी तरह से संविधान में लिखी गई और पूछा भी जाता है कि हमारा जो संविधान की प्रस्तावना है या कि हमारा संविधान की शुरुआत कैसे होती है, तो सबसे पहले जो शुरू होता है हम भारत के लोग, यानी कि we the people of India, या हमारी यहाँ से शुरू होती है कि हमारा जो भारतीय संविधान की केंद्र शक्ति या कहें केंद्र बिंदु क्या है, तो भारत के लोगों को केंद्र बिंदु माना गया है। ठीक है, तो आइए देखते हैं। तो we the people of India having solemnly resolve to constitute India into a sovereign, socialist and secular democratic republic and to secure to all the citizens justice, social, economic and political liberty of thought, expressions, belief, faith and worship, equality of the status, status and of opportunity, and to the promoted among them all fraternity, assuring the dignity of the individual and the unity and integrity of nation in our constituent assembly this twenty-sixth day of November nineteen forty-nine to hereby the adopt, enact and give to the ourselves This constitution. सीधा सा मतलब ये था कि हमारा जो भारतीय संविधान है उसको क्या कहा जाता है, केंद्र बिंदु किसको मान लिया जाता है, भारत के लोगों को। तो इस भारतीय संविधान में बयालीसवें भारतीय संविधान में बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा समाजवाद, पंथ निरपेक्ष और अखंडता शब्द को जोड़ा गया था। तो यहाँ पर भारतीय भाषा में लिखी है प्रियम्बल या फिर प्रस्तावना या उद्देश्य का, तो है हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास और धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त करने के लिए तथा उन सब में तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता, अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी इस संविधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास मिति मार्गशीर्ष शुक्ल पक्ष सप्तमी संवत 2006 विक्रमी को एतव एतद द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं। तो ये हमारी हो गई प्रस्तावना, ठीक है। आइए अब हम इसकी थोड़े से जानकारी लेते हैं। तो उद्देश्य प्रस्ताव के बारे में थोड़ा सा समझते हैं। तो संविधान द्वारा 13 दिसंबर 1916 को, 13 दिसंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू के उद्देश्य प्रस्ताव, उद्देश्य प्रस्ताव या ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन से हमारी प्रस्तावना का क्या हुआ है, निर्माण हुआ है। यही उद्देश्य प्रस्ताव हमारे वर्तमान के संविधान की क्या बनती है, रूपरेखा बनती है। इस उद्देश्य प्रस्ताव में कुल 8 अनुच्छेद शामिल थे। नेहरू जी के द्वारा उद्देश्य प्रस्ताव में भारतीय संविधान के मुख्य लक्षण जैसे कि आपके समाजवादी, आर्थिक एवं राजनीतिक न्याय, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, विश्वास व उपासना का अधिकार आदि शामिल थे। समाज के पिछड़े वर्गों में, जिसमें आपके अनुसूचित जनजातियां तथा जातियों और अल्पसंख्यकों के हितों की रक्षा के लिए घोषणा भी की गई थी। इसी उद्देश्य प्रस्ताव में भारत को संप्रभु राज्य के रूप में पहचाना गया तथा विश्व शांति पर बल भी प्रदान किया गया। नेहरू के इस उद्देश्य प्रस्ताव को 22 जनवरी 1946 को सर्वसम्मति से क्या कर लिया जाता है, स्वीकार कर लिया जाता है। और इससे संविधान के स्वरूप को काफ़ी हद तक इसने हमारी जो उद्देश्य प्रस्ताव था या फिर ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन था, इसने हमारे संविधान को काफ़ी हद तक क्या किया था, प्रभावित किया था। बाद में इसी उद्देश्य प्रस्ताव के परिवर्तित रूप को संविधान की प्रस्तावना में शामिल कर लिया जाता है, यानी संविधान की प्रस्तावना के रूप में शामिल कर लिया जाता है। किसको, उद्देश्य प्रस्ताव को कुछ सुधार या कर परिवर्तन के साथ। ठीक, चलिए संविधान की उद्देश्य का प्रस्तावना, प्रियम्बल ऑफ INDIAN CONSTITUTION, तो प्रख्यात हमारे न्यायविद जो न्यायविद व संवैधानिक विशेषज्ञ एन ए पालकीवाला ने प्रस्तावना को संविधान का परिचय पत्र कहा है। नेहरू जी द्वारा उद्देश्य संकल्प में जो आदर्श प्रस्तुत किए गए थे संविधान की उद्देशिका में क्या कर लिए जाते हैं, शामिल कर लिए जाते हैं। और संविधान के बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ छिहत्तर में क्या किया जाता है, संविधान में संशोधन किया जाता है। किसमें, संविधान की उद्देशिका में संशोधन किया जाता है, जिसके द्वारा संविधान की उद्देशिका में समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता शब्द को जोड़ लिया जाता है। प्रस्तावना की कुछ प्रमुख बातों में अगर देखें तो संविधान की प्रस्तावना को संविधान की कुंजी माना जाता है, यानी कि की ऑफ INDIAN CONSTITUTION माना जाता है। प्रस्तावना के अनुसार संविधान के अधीन समस्त शक्तियों का केंद्र बिंदु तथा स्रोत या कहें समस्त शक्तियों का केंद्र बिंदु या शक्तियों का स्रोत जो है भारत के लोगों को माना जाता है, क्योंकि हमारे संविधान की शुरुआत जो होती है वी द बी, हाँ बी नहीं, हम भारत के लोगों से शुरू होता है। ठीक है, किससे शुरू होता है, हम भारत के लोग। प्रस्तावना को कोर्ट में परिवर्तित नहीं किया जा सकता। यह निर्णय यूनियन ऑफ इंडिया बनाम मदन गोपाल उन्नीस सौ सत्तावन के निर्णय में घोषित किया गया था। प्रस्तावना में लिखित शब्द लिखित शब्द हम भारत के लोग इस संविधान के अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मा आत्मार्पित करते हैं, क्योंकि हम शुरुआत हमारे प्रस्तावना की कहाँ से होती है, हम भारत के लोगों से। तो यहाँ पे केंद्र बिंदु हम भारत के लोग, यानी कि जितने भी भारत के लोग हैं उनको मान लिया जाता है, उन्हीं के ऊपर ही सारी टिप्पणियाँ कि हम भारत के लोग, कि हम भारत के लोग क्या नहीं कर सकते, ये नहीं कर सकते, वो नहीं कर सकते। तो सब केंद्र बिंदु किसको माना गया है, आपका भारतीय लोगों को माना गया है। तो मैंने क्या बताया, हम भारत के लोग शब्द, भारत के लोग जो शब्द है इस संविधान को अंगीकृत करते हैं, अधिनियमित करते हैं और आत्मार्पित करते हैं। लोगों की सर्वोच्च संप्रभुता का क्या करते हैं, उद्घोष भी करते हैं। बेरूबारी यूनियन बाद 1960 में कोर्ट ने यह निर्णय लिया कि जहां संविधान की भाषा संदिग्ध हो या फिर अस्पष्ट हो, हमें समझ नहीं आ रही हो, वहां प्रस्तावना विदित निर्वाचन में क्या करेगी, सहायता करेगी। फिर से बता दूं, बेरूबारी मामले में यह कहा जाता है कि जहां पर संविधान की भाषा कोई है, शब्द या फिर कोई शब्द स्पष्ट नहीं हो पा रहा है, तो उसके लिए हमें प्रस्तावना की जरूरत पड़ेगी। प्रस्तावना में दिए गए शब्दों का इस्तेमाल करके हम उससे क्या कर सकते हैं, उसका निर्णय मतलब उस अस्पष्ट शब्द को स्पष्ट रूप से समझ सकते हैं। बेरूबारी वाद मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने प्रस्तावना को संविधान का अंग नहीं माना था, इसलिए विधायिका प्रस्तावना में संशोधन भी नहीं कर सकती, क्योंकि विधायिका जो संशोधन कर सकती है किसका करेगी, संविधान का संशोधन कर सकती है। तो जब अंग ही नहीं माना तो इसमें क्या नहीं कर सकती, ये माना था। किस बात में बता रहा हूं, 1960 के बाद में। इसके बाद सर्वोच्च न्यायालय ने केशवानंद भारती बनाम, उसके कुछ समय बाद सर्वोच्च न्यायालय ने केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य में 1973 के बाद में या मुकदमे में कहा कि प्रस्तावना संविधान का अंग है, अतः विधायिका यानी कि संसद उद्देशिका में संशोधन भी कर सकती है। केशवानंद भारती बनाम के बाद में या मुकदमे में सर्वोच्च न्यायालय में मैं, मैं मूल ढांचे का सिद्धांत या तथा प्रस्तावना को संविधान का मूल ढांचा भी माना गया। इसके बाद मूल ढांचे के सिद्धांत में उच्च न्यायालय ने कहा कि विधायिका संविधान में विधायिका संविधान में कहीं भी संशोधन कर सकती है, लेकिन इसके मूल ढांचे में परिवर्तन नहीं कर सकती। यानी कि संविधान संशोधन के मूल ढांचे में नकारात्मक संशोधन नहीं कर सकती। सीधे सीधे अगर शब्दों में समझें तो हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि संसद वैसा कोई संविधान संशोधन नहीं करेगी उद्देशिका में जिससे संविधान की प्रस्तावना में मूल ढांचे का विस्तार, वो मूल ढांचे का क्या हो रहा हो, यानी कि उसमें नकारात्मकता आ रही हो या कहें उसके मूल ढांचे का विस्तार ना होकर क्या हो रही हो, उसमें कमी आ रही हो। तो संविधान ऐसा इसमें संशोधन कर सकती है जिससे मूल ढांचे का विस्तार हो रहा हो और भारतीय संविधान या कहें भारतीय लोगों के लिए या कहें प्रस्तावना में मजबूती कड़ हो रहा हो। ठीक है, तो बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा हम इसमें यानी कि संविधान की प्रस्तावना में समाजवाद, पंथ निरपेक्ष और राष्ट्र की अखंडता शब्द जोड़े गए थे। हमारी प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व के आदर्शों को फ्रांस की क्रांति से लिया गया था। भारतीय संविधान में भारतीय संविधान में रखी गई उद्देशिका संविधान के निर्माण में महत्वपूर्ण निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है या कहें भारतीय संविधान के निर्माण में महत्वपूर्ण इसका स्थान रहता है। उद्देशिका में उन आधारभूत दर्शन तथा राजनीतिक, धार्मिक व नैतिक मूल्यों के बारे में लिखा हुआ है जो हमारे संविधान के आधार स्तंभ हैं। उद्देशिका में जनता की भावनाएं तथा आकांक्षाएं सूक्ष्म रूप से क्या है, शामिल हैं। संविधान विदों में यानी कि जो संविधान के ज्ञाता, विख्याता और जो जानकार थे उन्होंने उद्देशिका को संविधान की आत्मा के समान माना है। संविधान निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले संविधान सभा के सदस्य सर अल्लादी कृष्णा स्वामी अय्यर के अनुसार संविधान को संविधान की प्रस्तावना हमारे दीर्घकालिक सपनों का क्या है विचार इन्होंने माना। किसने? सर अल्लादी कृष्णा स्वामी अय्यर के द्वारा। चलिए बात करते हैं संविधान की विशेषताओं के बारे में, थोड़ा सा जानकारी ले लेते हैं। संविधान, भारतीय संविधान की विशेषता कौन कौन सी वो संविधान की विशेषताएं हैं जो भारतीय संविधान को अन्य देशों के संविधान से विशेष बनाते हैं। तो आइए समझते हैं, एक एक करके पॉइंट क्लियर करते हैं। संविधान की विशेषताओं की अगर बात की जाए तो पहले विशेषता से समझने से पहले पहले ये देख लेते हैं कि भारत के संविधान में है क्या, संविधान में क्या है। तो एक प्रस्तावना दी गई है, प्रियम्बल ऑफ INDIAN CONSTITUTION की संख्या कितनी है, एक। भाग कितने हैं, एक से लेकर बाईस तक भाग हैं। अनुच्छेद एक से लेकर तीन सौ पचानवे तक अनुच्छेद हैं। अनुसूची एक से लेकर बारह तक अनुसूची दी गई है। परिशिष्ट एक से लेकर दस तक परिशिष्ट है। ठीक है, <coughs> समझ गया ना। चलिए क्लियर हुआ, ये इतने संविधान में दिए गए हैं।
तो भारतीय संविधान की अनेक ऐसी विशेषताएं हैं जो विश्व के संविधान से भारतीय संविधान को क्या करता है, अलग करता है या क्या विशेष बनाता है। तो वो कौन कौन सी हैं, तो इनको हम आगे करेंगे। पहले यहाँ का यहाँ क्या लिखा है मैंने, इसमें भाग कितने हैं, बाईस भाग हैं, तीन सौ पचानवे अनुच्छेद हैं, बारह अनुसूचियां हैं। मूल कर्तव्यों को बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था। धर्मनिरपेक्ष एवं समाजवादी राज्य की व्याख्या करता है भारतीय संविधान। भारतीय भारत राज्यों का संघ है भारतीय संविधान, ये इसमें व्याख्या करता है। व्हाट्सएप नंबर की व्याख्या जो है और जानना चाहते हो तो हमें व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। द्विसदनात्मक व्यवस्था के बारे में हमारा भारतीय संविधान क्या करता है, व्याख्या करता है। प्रभु सम, प्रभुत्व संपन्न, लोकतंत्रात्मक, धर्मनिरपेक्ष, समाजवादी गणराज्य, केंद्राभिमुख संविधान, एकल नागरिकता का प्रावधान भारतीय संविधान करता है। धर्मनिरपेक्ष एवं समाजवादी राज्य की एक सौ चार संशोधन अभी तक दो हज़ार इक्कीस तक एक सौ चार संशोधन भारतीय संविधान में हो चुके हैं। इसकी व्याख्या हम आ, मैं करूंगा, ठीक है। विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान है। भारत के नीति निर्देशक तत्वों का समावेश किया गया है, ठीक है। वकीलों का स्वर्ग कहा जाता है, क्यों कहा जाता है, इसके बारे में हम इसी में जानेंगे। इसकी एक खासकर विशेषता है, संप्रभुता संपन्न राज्य की विशेषता करता है। संविधान की प्रस्तावना इसमें एक दी गई है, लिखित एवं विस्तृत संविधान है इसके बारे में। इसके बाद इसकी ये जो यहाँ पेज जो बनाया गया है इसकी व्याख्या कौन करता है, तो अंदर रियल स्टडी पॉइंट पे अनुराग मिश्रा कर रहा है। इसके बारे में संविधान में नहीं लिखा गया, अगर आप चाहते हैं तो हो सकता है। चलिए आइए देखते हैं, क्लियर करते हैं पॉइंट। संविधान की विशेषताएं, लिखित एवं विस्तृत संविधान, आइए देखते हैं। भारतीय संविधान एक विशेष संविधान सभा द्वारा निर्मित एक लिखित संविधान है। इस दृष्टिकोण से भारतीय संविधान अमेरिकी संविधान के समतुल्य है। मुख्य संविधान में, मूल संविधान में एक प्रस्तावना दी गई थी, तीन सौ पचानवे अनुच्छेद हैं, बाईस भाग हैं और आठ अनुसूचियां थीं। वर्तमान में इसमें एक प्रस्तावना है, अनुच्छेद चार सौ पैंसठ दिए गए हैं, लेकिन मूल रूप से संख्या इनकी जो है नौ तीन सौ पचानवे ही है। लेकिन तीन सौ पचानवे, लेकिन ये चार सौ पैंसठ कैसे होते हैं, चार सौ पैंसठ वो कैसे हो जाते हैं? तो जैसे तीन सौ पचानवे वो है अनुच्छेद, तो इनको क्या हो रहा है कि जैसे हमने मान लिया एक ए, एक तो सब, एक तो अनुच्छेद हो गया एक का ही एक ए, संविधान का अनुच्छेद पिचहत्तर का, ये भी एक संविधान का अनुच्छेद बना, अठहत्तर यानी कि अस्सी ए, यानी कि मूल कितना है अस्सी है संविधान, उसी में से ये अस्सी ए निकल आया। तो ये क्या समझ में आ रहा है कि इनकी संख्या तो तीन सौ पचानवे है, बस संविधान का जो अनुच्छेद है का खा गा घा ऐसे बांट दिए गए हैं।
भाग 25 इसमें दिए गए हैं, संख्या आज भी 22 ही है, 12 अनुसूचियां हैं। विश्व में किसी भी देश का संविधान इतना विस्तृत नहीं है। भारतीय संविधान की जटिलता के कारण ही कुछ लोगों ने इसे वकीलों का स्वर्ग यानी लॉयर्स पैराडाइज कहा है, क्योंकि संविधान की विशेषता ऐसी है कि इसमें सबसे बात यहाँ आती है कि भारतीय संविधान में ऐसे ऐसे शब्द जो हैं इस्तेमाल किए गए हैं, मतलब एक से एक धुरंधर लोगों के द्वारा, क्योंकि सारे जो थे पढ़े लिखे लोग इकट्ठे हो गए थे, आम जनता को शामिल किया नहीं गया था। जब संविधान सभा में जब बन रही थी तो आम लोगों को तो शामिल किया गया नहीं था। कौन थे बड़े बड़े धुरंधर, कोई कहीं से पढ़ के आया है, कोई अमेरिका से, कोई इटली से, कोई इंग्लैंड से, ऐसे लोगों को शामिल किया गया था। तो इसकी जो भाषा जो है बहुत जटिल है। भारतीय संविधान की जटिलता के कारण इन्हें वकीलों का स्वर्ग भी कहा जाता है। संविधान की प्रस्तावना की अगर बात करें हल्की, तो भारतीय संविधान का प्रारंभ एक उत्कृष्ट प्रस्तावना यानी कि प्रियम्बल से होता है, जिसमें जनता की भावना और आकांक्षाएं मुख्य रूप से शामिल की गई हैं। संविधान निर्माताओं के विचारों को विचारों को जानने के लिए प्रस्तावना एक प्रमुख कुंजी की तरह कार्य करती है। यानी कि संविधान की प्रस्तावना मैंने क्या बताया, एक धमाकेदार एंट्री के साथ भारतीय संविधान की क्या करती है, एकदम व्याख्या करती है। तो शुरुआत होती है हम भारत के लोग, एकदम जोश में शुरू होता है हम भारत के लोग, तो बड़ा प्यारा लगता है, ठीक है। संप्रभुता संपन्न राज्य की क्या करता है, ये इस, स्थापना करता है। संप्रभुता संपन्न राज्य उसे कहते हैं जो अपनी आंतरिक तथा वैदेशिक नीतियों को स्वयं निर्धारित करता है तथा बाहरी नियंत्रण से पूरी तरह से मुक्त हो, और इस संबंध में भारत जो है पूरी तरह से स्वतंत्र है। तो क्या करता है, संप्रभुता संपन्न राज्य की क्या करता है, व्याख्या करता है कौन, भारतीय संविधान। और इसमें संप्रभुता का मतलब यह है, यानी कि सोवरेनिटी का मतलब क्या होता है, सीधा सा मतलब यह है कि हमारी आंतरिक तथा वैदेशिक नीतियों को हम स्वयं यानी कि हम भारत के लोग ही करते हैं। ये तो है नहीं पाकिस्तान हमारा ये करता हो कि हमें कौन से देश से संपर्क करना है, कौन से देश से बात करनी है, कौन से देश को क्या देना है, कोरोना वैक्सीन किसको देनी है, ऑस्ट्रेलिया को, अमेरिका को, या फिर किसको देनी है। तो ये तो है नहीं कि अमेरिका इसको कंट्रोल करता है, कोई कंट्रोल नहीं करता। कौन करता है, हम अपने स्वयं में सक्षम हैं कि हम अपनी वैदेशिक तथा आंतरिक नीतियों को बना बना सकें, ठीक। जैसे मान लीजिए धारा 370 है, अब धारा 370 है तो क्या पाकिस्तान से पूछ के करेंगे? नहीं ना, हम अपने आप में अपनी आंतरिक जो सुरक्षा का मामला है, हम अपनी आंतरिक अपनी अंतरात्मा से पूछेंगे कि धारा 370 खत्म होनी चाहिए। तो हम क्या है, संप्रभु देश के रूप में माने जाते हैं, यानी संप्रभु राज्य की स्थापना करता है कौन, हमारा भारतीय संविधान, ठीक। चलिए सम हाँ, भारत के मूल संविधान में क्या था, 22 भाग थे, तीन सौ पचानवे अनुच्छेद थे और 8 अनुसूचियां थी, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं।
भारतीय संविधान की विशेषताओं में देखते हैं तो भारतीय संविधान विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान है। भारतीय संविधान में लचीलेपन तथा कठोरता का समावेश मिलता है, यानी कि भारतीय संविधान में कुछ ऐसे अनुच्छेद हैं मान लीजिए जिनमें साधारण बहुमत से हो सकता है संशोधन, कुछ ऐसे भी अनुच्छेद हैं जिनका बहुत अधिक आधे से अधिक राज्य की विधानसभाओं का चाहिए होता है, यानी कि बहुत ज़्यादा कठोर उसमें संशोधन करना क्या है, बहुत कठोर हो जाता है, यानी कि बहुत मुश्किल हो जाता है। तो क्या है, लचीलेपन तथा कठोरता का क्या मिलता है, समावेश या फिर मेल मिलता है। भारत के मूल संविधान में 22 भाग और तीन सौ पचानवे अनुच्छेद और 8 अनुसूचियां थीं। वर्तमान में तीन सौ पचानवे अनुच्छेद और मोटा मोटी हम इसको 460, 65 या 68 तक मान सकते हैं, क्योंकि रहेगा वही भाग, यानी कि तीन है, तीन ही रहेगा ये अनुच्छेद, लेकिन इसके और भी भाग हो जाएंगे तो उसको भी एक अनुच्छेद माने, तीन ए तीन बी ऐसी तरह। तो भारत के मूल संविधान में बाईस भाग और तीन सौ पचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियां हैं। वर्तमान में तीन सौ पचानवे अनुच्छेद और बारह अनुसूचियां हो गए हो जाती हैं। मूल कर्तव्य जो थे बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा जोड़े जाते हैं। भारतीय संविधान की विशेषताओं में संसदा संसदात्मक पद्धति की सरकार एवं विधि के शासन की स्थापना करता है, धर्मनिरपेक्ष एवं समाजवादी राज्य की घोषणा करता है, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का समावेश आपके भारतीय संविधान में किया गया है। केंद्राभिमुख संविधान है, यानी कि जो केंद्र है वह क्या होता है, केंद्र भारतीय संविधान है केंद्र को अधिक शक्ति देता है। जैसे कि आपातकाल की स्थिति में भारत का संविधान एकात्मक और केंद्राभिमुख हो जाता है, क्योंकि अगर मान लीजिए केंद्र में नरेंद्र मोदी की सरकार है और किसी कारण से मान लीजिए समाजवादी पार्टी की सरकार है उत्तर प्रदेश में, तो अगर उत्तर प्रदेश में क्या कर दिया जाए, आपातकाल अगर लगा दिया जाए तो सारे कंट्रोल किसके अंडर में हो जाएंगे, सारा का सारा कंट्रोल जो हो जाएगा केंद्र के अंडर में आ जाएगा और जहाँ पे नियंत्रण जो है राज्य का वो समाप्त हो जाएगा आपातकाल की स्थिति में। ठीक है, एकल नागरिकता का प्रभाव प्रावधान करता है। एकल नागरिकता का सीधा मतलब है कि एक ही नागरिकता, ये नहीं कि उत्तर प्रदेश की अलग होगी, पाक मतलब पश्चिम बंगाल की अलग होगी, पंजाब की अलग होगी, नहीं, एक ही नागरिकता, एकल नागरिकता का प्रावधान करता है। राज्य, भारत राज्यों का एक संघ है, मैं बता चुका हूं किस तरह से संघ है। सारे जितने भी राज्य मिलाकर भारत देश का क्या करते हैं, एक संघ का निर्माण करते हैं। द्विसदनात्मक व्यवस्था दी गई राज्यसभा, केंद्र सभा, राज्यसभा और लोकसभा की तरह। द्विसदनात्मक व्यवस्था दी गई है। न्यायालय की सर्वोच्चता, यानी कि भारत में संविधान जो है क्या व्याख्या करता है, न्यायालय जो है सर्वोच्च शिखर पर होगा। किसके लिए, संविधान के लिए। संविधान की व्याख्या कौन करेगा, आपका न्यायालय ही करेगा। संविधान में भारत को क्या कहा गया है, प्रभुत्व संपन्न, बाहरी नियंत्रण से पूरी तरह से मुक्त, लोकतंत्रात्मक समूचा प्राधिकार जो है जनता के हाथों में होगा, धर्मनिरपेक्ष सभी धर्मों के साथ समान व्यवहार किया जाएगा और समाजवादी गणराज्य कहा गया है। किसमें, भारतीय संविधान में।
चलिए बात करते हैं भारतीय संघ तथा इसके राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेश, union, union of Indian its states and union territories. आइए क्लियर करते हैं, देखते हैं भारतीय संघ तथा इसके राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेश, जिसमें कुछ हम प्रमुख टॉपिक देखेंगे, जैसे कि भाषाई आधार पर एक अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को सर्वप्रथम आंध्र प्रदेश जो होता है अलग होता है, नागालैंड, गुजरात अनुच्छेद तीन सौ सत्तर खत्म कर दिया गया था, हरियाणा राज्य पुनर्गठन आयोग को गठित किया गया था, मणिपुर, त्रिपुरा, मेघालय, मिजोरम सातवां संविधान संशोधन। तो आइए देखते हैं, क्लियर करते हैं हमारा यहाँ पर। आइए क्लियर करते हैं। संविधान के भाग एक में अनुच्छेद एक से लेकर चार तक भारत एवं इसके क्षेत्रों से संबंधित प्रावधान किए गए हैं। ठीक है, तो आइए देखते हैं अनुच्छेद एक क्या कहता है। अनुच्छेद एक के अनुसार भारत यानी कि इंडिया राज्यों का एक संघ होगा, यानी कि सभी राज्यों को मिलाकर क्या बनेगा, भारत संघ का निर्माण होगा, जिसमें सारे जो राज्य हैं आपका जम्मू कश्मीर, आपका केंद्र लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश, आपका जम्मू कश्मीर, आपका हिमाचल प्रदेश, पंजाब, उत्तराखंड, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, ठीक है, ये सारे जो राज्य हैं, राज्य केंद्र शासित प्रदेश जो है मिलकर क्या कर रहे हैं, भारत संघ का निर्माण कर रहे हैं। ठीक है, और ऐसा है भी क्योंकि संविधान की संरचना जो है संघात्मक है, लेकिन प्रारूप समिति ने संघ शब्द का प्रयोग करने के पीछे दो स्पष्ट कारण बताए। पहला कारण ये था कि भारत जो है विभिन्न राज्यों के मध्य किसी अनुबंध या कॉन्ट्रैक्ट का परिणाम नहीं है, किसी भी राज्य को संघ से अलग होने का अधिकार नहीं है। ये नहीं कि जो आपका क्या बोलते हैं जम्मू कश्मीर है ये कहे कि हम अलग रहना चाहते हैं, पाकिस्तान में मिलना चाहते हैं, ऐसा भी नहीं। भारत देश के किसी भी संघ को अलग होने का अधिकार नहीं है। वहाँ के लोग कितना भी चिल्लाएं वहाँ किसी बात का इससे फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि भारत देश जो है वो क्या है, संघों का एक समूह है, या कहें राज्यों, वो सॉरी राज्यों का एक संघ है, यानी कि सभी राज्यों से मिलकर क्या बनता है, भारत संघ का निर्माण होता है। अनुच्छेद एक दो में क्या उपबंध किया गया है, तो अनुच्छेद एक दो का संबंध राज्य और उसके राज्य क्षेत्र से है, जिसके लिए पहली अनुसूची में जानकारी दी गई है। ठीक है, अनुच्छेद एक तीन भारत के राज्य क्षेत्रों में निम्न क्षेत्र शामिल किए जाएंगे। अनुच्छेद एक तीन में ये प्रावधान किया गया है कि भारत के राज्य क्षेत्र में कुछ निम्न क्षेत्र शामिल किए जाएंगे। सबसे पहला कौन सा है, राज्य राज्यों के राज्य क्षेत्र, यानी कि जो राज्य हैं उनके तो किए जाएंगे, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, तमिलनाडु, केरल वगैरह, ये सब। संघ राज्य क्षेत्र आपका दादर नगर हवेली, लक्षद्वीप और दादर नगर हवेली आपका, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, दिल्ली वाला क्षेत्र आपका, लद्दाख वाला क्षेत्र आपका, जम्मू कश्मीर संघ राज्य क्षेत्र। ऐसे अन्य राज्य जो ऐसे अन्य राज्य क्षेत्र जो अर्जित किए जाएं, जैसे कि मान लीजिए कोई भी क्षेत्र है, यहाँ पे मान लीजिए कोई क्षेत्र जो कि क्या है भारत में शामिल होना चाहता है, या फिर मान लीजिए पाकिस्तान का कोई राज्य है वो भारत देश में शामिल होना चाहता है, तो वो भी भारत में क्या हो जाएंगे, इसमें शामिल कर लिए जाएंगे। वर्तमान में वर्तमान में इस अनुसूची में, किसमें, अनुसूची एक में अट्ठाईस राज्य तथा आठ केंद्र शासित प्रदेश शामिल किए गए हैं। चलिए आइए देखते हैं कि करके पॉइंट।
भाषाई आधार पर 1 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को सबसे पहले आंध्र प्रदेश राज्य का क्या किया गया था, गठन किया गया था। उन्नीस सौ तिरपन में फजल अली, अन्य सदस्य के एम पन्निकर तथा एच एन कुंजरू। तो उन्नीस सौ तिरपन में फजल अली की अध्यक्षता में राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन किया गया था और राज्य पुनर्गठन आयोग उन्नीस सौ छप्पन द्वारा चौदह राज्य तथा पाँच संघ शासित प्रदेशों का क्या किया गया, गठन किया गया था। इसके लिए सातवां संविधान संशोधन भी किया गया जो कि आपका राज्य पुनर्गठन से संबंधित था। कौन सा? आपका सातवां संविधान संशोधन। इस समझौते द्वारा अर्जित फ्रांसीसी उपनिषेधों उप, उप उपनिवेशों से उन्नीस सौ बासठ में पांडिचेरी संघ शासित राज्य गठित भी किया गया था। वर्तमान में 28 राज्य तथा 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। अगर हम बात करें केंद्र शासित प्रदेशों की तो 2019 से 19 की अगर बात करें अगस्त से पहले की, तो भारत में उनतीस राज्य और सात केंद्र शासित प्रदेश हुआ करते थे। लेकिन अगस्त में क्या होता है, धारा तीन सौ सत्तर जब हट जाती है तो जम्मू कश्मीर राज्य जो होता है वो क्या हो जाता है, धारा तीन सौ सत्तर के तहत ये राज्य का दर्जा इसका समाप्त हो जाता है और अट्ठाईस राज्य रह जाते हैं। और इसके बाद ही ये दो केंद्र शासित प्रदेशों में बांट दिया जाता है, लद्दाख और जम्मू कश्मीर के नाम से। तो पहले नौ थे, सात थे, प्लस क्या हो जाते हैं, सात प्लस दो कितने हो जाते हैं, नौ केंद्र शासित प्रदेश हो जाते हैं, यानी अट्ठाईस राज्य और नौ केंद्र शासित प्रदेश हो जाते हैं। इसके बाद क्या होता है, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा दादर नगर हवेली एवं दमन दीव। दादर नगर हवेली अलग हुआ करता केंद्र शासित प्रदेश और दमन दीव अलग हुआ करता था। दादर नगर हवेली और दमन दीव को एक ही केंद्र शासित प्रदेश बना दिया जाता है। इसके तहत क्या होते हैं, जो केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या होती है अट्ठाईस राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेश हो जाते हैं। आइए समझते हैं। गुजरात में, गुजरात को पंद्रहवें राज्य के रूप में उन्नीस सौ साठ में महाराष्ट्र से पृथक करके अलग किया जाता है, यानी कि पृथक करके इसको बनाया जाता है। यानी कि यह है महाराष्ट्र वाला क्षेत्र, यहाँ से इस तरह से ये है महाराष्ट्र वाला क्षेत्र। महाराष्ट्र क्या था, यहाँ से महाराष्ट्र वाला ये जो, जो क्षेत्र था इस तरह से, इस तरह से, ये इस तरह से, ये महाराष्ट्र में पहले क्या था, गुजरात भी शामिल किया जाता था, लेकिन क्या है उन्नीस सौ साठ में महाराष्ट्र से गुजरात को निकालकर अलग, गुजरात को निकालकर एक अलग राज्य का दर्जा दे दिया जाता है। वर्तमान, वर्तमान में यानी कि दो हज़ार इक्कीस में अट्ठाईस राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेश और राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में बांटा गया है। सभी राज्यों को अपनी सर, सभी राज्यों की अपनी सरकार है, जबकि संघ शासित प्रदेश केंद्र सरकार द्वारा शासित होते हैं। फिर भी पुदुचेरी जो है एक केंद्र शासित होने के साथ ही अपनी सरकार रखता है। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली एक विशेष क्षेत्र है जिसके पास अपनी एक निर्वाचित सरकार है और एक राज्य तथा संघ क्षेत्र के बीच का इसको दर्जा दिया गया। कहाँ पर है? यह है आपका पुडुचेरी। पुडुचेरी जो है यनम, पुदुचेरी, माहे और कराईकल के नाम से तीन जिलों तीन जिलों के रूप में, वो चार जिलों के रूप में तीन राज्यों में फैला हुआ है, केरल में, आंध्र प्रदेश में और तमिलनाडु में। तो दिल्ली यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, ये है दिल्ली, दिल वालों की दिल्ली है। चलिए, छः अगस्त 2019 से पहले भारत में उनतीस राज्य तथा केंद्र शासित प्रदेश सात हुआ करते थे, लेकिन अनुच्छेद या कहें धारा 370 को खत्म होते ही जम्मू कश्मीर राज्य से राज्य का दर्जा खत्म करके उसे दो केंद्र शासित प्रदेशों में बांट दिया जाता है। इसके बाद 28 राज्य तथा 9 केंद्र शासित प्रदेश बन जाते हैं, लेकिन नवंबर 2019 को क्या होता है, दादर नगर हवेली तथा दमन दीव को एक केंद्र शासित प्रदेश बना दिया जाता है, जिससे 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश बन जाते हैं। आइए राज्य और केंद्र शासित प्रदेश देख लेते हैं, भारत के संघ राज्य क्षेत्रों के नाम, ठीक है। और ये सबसे पहले यहाँ स्टेट्स यानी कि इसको हम कह सकते हैं राज्य के बारे में चर्चा कर लेते हैं। राज्य हमारा आंध्र प्रदेश, मैं मैं भी दिखा दूंगा, अरुणाचल प्रदेश, असम, बिहार, छत्तीसगढ़, गोवा, गुजरात, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, झारखंड, ठीक है, कर्नाटक, केरल, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, उड़ीसा, पंजाब, राजस्थान, सिक्किम, तमिलनाडु, तेलंगाना, त्रिपुरा, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और वेस्ट बंगाल, पश्चिम बंगाल। यहाँ पर देखते हैं राज्यों के बारे में, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, उत्तराखंड, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक, गोवा, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, झारखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा, ठीक है। केंद्र शासित प्रदेशों की बात करें तो जम्मू कश्मीर, लद्दाख, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, लक्षद्वीप, दिल्ली, चंडीगढ़, दादर नगर हवेली। तो सबसे पहले देखते हैं यहाँ पर लद्दाख, जम्मू कश्मीर, चंडीगढ़, दिल्ली केंद्र शासित प्रदेश है, दादर नगर हवेली एवं दमन दीव, लक्षद्वीप और ये है आपका अंडमान निकोबार द्वीप समूह, ठीक है। आइए तो यहाँ क्या हो गया, बिफोर अगस्त सिक्स टू थाउजेंड नाइनटीन, अगस्त 2019 से पहले क्या था, उनतीस राज्य सात केंद्र शासित प्रदेश। After August six two thousand nineteen twenty eight states and nine union territories. उसके बाद अगस्त दो हज़ार वो अगस्त वो छब्बीस जनवरी 2020 के बाद 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश बन जाते हैं। आइए समझते हैं आगे।
भारत के नवगठित राज्य 1960 में आपका गुजरात बनता है बम्बई से अलग करके, ठीक है। उन्नीस में नागालैंड से आपका असम से अलग करके, ठीक है। उन्नीस सौ छियासठ में हरियाणा बनता है पंजाब से निकालकर। उन्नीस सौ उनहत्तर में मेघालय राज्य बनता है आपका असम से निकालकर। उन्नीस सौ इकहत्तर में हिमाचल प्रदेश बनाया जाता है, हिमाचल प्रदेश पहले संघ शासित प्रदेश था। उन्नीस सौ बहत्तर में मणिपुर को बनाया जाता है एक नया राज्य, पहले मणिपुर एक संघ शासित प्रदेश था। उन्नीस सौ बहत्तर में त्रिपुरा बनता है, त्रिपुरा संघ राज्य क्षेत्र बनाया था पहले। उन्नीस सौ सतासी सिक्किम जो था उन्नीस सौ बहत्तर में आपका बनाया जाता राज्य, सिक्किम पहले सहयोगी राज्य हुआ करता था। उन्नीस सौ सतासी में मिजोरम बनाया जाता है, मिजोरम संघ राज्य क्षेत्र था। उन्नीस सौ सतासी में अरुणाचल प्रदेश बनाया जाता है, अरुणाचल प्रदेश पहले संघ राज्य क्षेत्र था। उन्नीस सौ सतासी में गोवा जो था संघ राज्य क्षेत्र था, लेकिन फिर राज्य बना दिया जाता है। सन 2000 की बात करें तो छत्तीसगढ़ राज्य का निर्माण होता है मध्य प्रदेश से अलग करके। सन 2000 की बात करें तो उत्तराखंड राज्य का निर्माण होता है उत्तर प्रदेश से निकालकर। सन 2000 की बात करें तो झारखंड का निर्माण होता है बिहार से निकालकर। सन 2014 की बात करें तो तेलंगाना राज्य का निर्माण होता है आंध्र प्रदेश से निकालकर। सन 2019 की बात करें तो आपका लद्दाख और जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश बनाए जाते हैं आपके जम्मू कश्मीर राज्य के टुकड़े करके, ठीक है। चलिए बात करते हैं भारतीय नागरिकता के बारे में या फिर सिटीजनशिप के बारे में। इसमें हम देखेंगे नागरिक क्या होता है, सिटीजन क्या होता है, सिटीजनशिप क्या होती है। इसके बाद इसी में ही हम बात करेंगे सीएए के बारे में, थोड़ी सी इतनी सी जानकारी लेंगे। एनआरसी के बारे में इतनी सी ही जानकारी लेंगे, सीएबी क्या था इसके बारे में थोड़ा सा जान लेंगे, और एनआरसी, सी सी ए बी ये और सीएए क्या हुआ इनका, ठीक है। भारतीय संविधान में प्रावधान किया गया हमारी भारतीय नागरिकता के बारे में। आइए देखते हैं, समझते हैं। राज्य में, राज्य मतलब भारत देश की यहाँ पर बात हो रही है। राज्य में निवास करने वाला वह व्यक्ति जिसे राज्य की पूर्ण सदस्यता प्राप्त है तथा वह अपने राज्य और संविधान के प्रति क्या रखता है, पूर्ण आस्था रखता है, साथ ही नाग वह क्या कहलाता है, इसके कारण वो नागरिक कहलाता है। यानी कि भारत देश में रहने वाला कोई व्यक्ति है और भारत देश के संविधान के प्रति वह क्या रखता है, आस्था रखता है, आस्था भाव रखता है या का आस्था रखता है, यानी कि उसको मानता है, तो वह उस देश का या कहें भारत देश का वो नागरिक कहलाएगा। नागरिकता की अगर बात की जाए, वो तो नागरिक हो गया। अब नागरिकता की बात करें तो नागरिकता या सिटीजनशिप किसी व्यक्ति की वह स्थिति होती है जिसमें उसे नागरिक के रूप में वे समस्त अधिकार प्राप्त होते हैं जो संविधान द्वारा उसे निर्धारित किए गए हों। ये अधिकार किसी विदेशी व्यक्ति को प्राप्त नहीं होते हैं। कौन से नागरिकता अगर किसी व्यक्ति को मिली हुई है तो जाहिर सी बात है संविधान में कुछ अधिकार लिखे गए हैं, कुछ नियम, कुछ कायदे लिखे गए हैं, कुछ सेवाएं हैं जो कि आपको नागरिकता के आधार पे मिलते हैं। यानी कि अब आपको भारतीय नागरिकता यदि प्राप्त है तो आपके भारतीय संविधान में जो भी कुछ ऐसे विशेष अधिकार होंगे जो सिर्फ और सिर्फ किसको दिए जाते हैं, भारतीय नागरिकों यानी भारत में रहने वाला व्यक्ति उसको प्राप्त होंगे, जो कि क्या है, भारत का नागरिक है, उसको संविधान में लिखे गए जो अधिकार हैं उसको वो प्राप्त करने का अधिकारी या कहें वो ग्रहण करने की स्थिति में आ जाता है। ठीक है, ग्रहण करने की स्थिति में आ जाता है। चलिए आगे समझते हैं। तो भारतीय संविधान के भाग दो में, भारतीय संविधान के भाग दो में नागरिकता शीर्षक के साथ अनुच्छेद पाँच से लेकर ग्यारह में यह बताया गया है कि संविधान के लागू होने के समय किन किन व्यक्तियों को भारत में भारत का नागरिक माना जाएगा। फिर से बता दूं मैंने क्या बताया, भारतीय संविधान के भाग दो में नागरिकता शीर्षक के साथ अनुच्छेद पाँच से लेकर ग्यारह में यह बताया गया है कि संविधान के लागू होने के समय किन व्यक्तियों को भारत का नागरिक माना जाएगा। अनुच्छेद पाँच से अनुच्छेद आठ तक नागरिकों के चार वर्गों का उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद नौ में प्रावधान है कि किसी विदेशी राज्य की नागरिकता स्वीकार करने पर कोई व्यक्ति भारत का नागरिक नहीं रहेगा। तो भारतीय संविधान में अनुच्छेद दस और ग्यारह में संसद की नागरिकता से संबंधित विधि बनाने की क्या है, संसद को नागरिकता से संबंधित विधि बनाने की शक्ति प्रदान की गई। किसमें? अनुच्छेद ग्यारह और बारह में, वो दस और ग्यारह में। ठीक है, भारतीय नागरिकता को किस प्रकार से प्राप्त किया जा सकता है? तो भारतीय नागरिकता को पांच प्रकार से प्राप्त किया जा सकता है। यहाँ पर अंग्रेजों की भाषा में लिखा है। ठीक है, ठीक है, आइए देखते हैं कौन कौन से वो पांच प्रकार हैं। सबसे पहला पंजीकरण के द्वारा आप जाएंगे, भारतीय नागरिकता के लिए पंजीकरण कराएंगे, यानी कि रजिस्ट्रेशन के द्वारा। दूसरा, विदेशी भूमि के अधिग्रहण के द्वारा। सीधा सा मतलब यह है कि मान लीजिए कोई दूसरा देश है या फिर मान लीजिए बाहर पाकिस्तान का कोई देश है, वो पाकिस्तान का कोई राज्य है, वो क्या है कि भारत देश में आ जाता है, तो उसके जितने भी लोग हैं वो भारत के नागरिक कहलाएंगे। वंशाधिकार द्वारा, देशीकरण द्वारा, जन्म से, यानी कि यदि पैदा आप भारत देश में होते हैं तो आप भारत देश के नागरिक माने जाएंगे, यानी कि माता पिता कोई भी यहाँ पर रहना चाहिए। आइए समझते हैं और क्लियर करते हैं इनको पॉइंट टू पॉइंट। भारतीय नागरिकता में ही देखते हैं। भारत का संविधान पूरे भारतवर्ष के लिए एकल नागरिकता की व्यवस्था करता है, यानी कि ये नहीं कि उत्तर प्रदेश की अलग नागरिकता है और भारत की अलग नागरिकता लेनी पड़ेगी, एकल नागरिकता की व्यवस्था करता है। प्रत्येक व्यक्ति को जो संविधान लागू होने के समय यानी कि छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास के समय भारत के अधिकार क्षेत्र में, जिस क्षेत्र में भारत का अधिकार था उस क्षेत्र में निवास करता था जिसका जन्म छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास के बाद हुआ हो, ठीक है, भारत देश में उसके माता पिता में से कोई एक भारत में जन्म लिया हो, जो कम से कम पाँच वर्षों तक साधारणतः भारत में रह रहा है, वह भारत का नागरिक होगा। नागरिकता अधिनियम उन्नीस सौ पचपन संविधान लागू होने के बाद भारतीय नागरिकता की प्राप्ति, निर्धारण और रद्द करने से संबंधित है। ठीक है, कौन सा? नागरिकता संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ पचपन।
मार्च 2015 में प्रथम सप्ताह के विदेश में रहने वाले भारतीय मूल के लोगों को भारतीय नागरिकता जैसी सुविधाएं देने के उद्देश्य से नागरिकता संशोधन विधेयक 2015 को लोकसभा में पारित किया गया था। प्रवासी भारतीय दिवस से पहले भारत सरकार ने सिटीजनशिप एक्ट के एक्ट में संशोधन कर एक अध्यादेश लागू किया। इसके तहत भारतीय मूल के व्यक्ति पीआईओ और भारत के विदेशी नागरिकों ओसीआई योजना का विलय कर दिया जाता है। पीआईओ वीजा पहले पंद्रह साल के लिए दिया जाता था, अब यह आजीवन हो गया है। पीआईओ वीजा हासिल करने वाले को भारत में छः महीने से अधिक रहने पर पुलिस स्टेशन जाकर रिपोर्ट दर्ज करानी होती थी और हर छः महीने पर वापस भारत लौटने के बाद उन्हें पुलिस स्टेशन का चक्कर लगाना पड़ता था। अब यह व्यवस्था जो है पुलिस स्टेशन का चक्कर लगाने वाली व्यवस्था की अब जरूरत नहीं पड़ेगी। ओसीआई कार्ड रखने वालों को इनमें से पहले इन इस तरह की पहले से ही छूट मिली थी। तो पीआईओ और ओसीआई वालों का क्या कर लिया जाता है, विलय कर लिया जाता है। ठीक है, पीआईओ कार्ड धारक भी अब भारत में जमीन जायदाद खरीद सकते हैं, उसी तरह जैसे ओसीआई कार्ड धारी का, कार्ड रखने वाले खरीद सकते थे। वह धारा खत्म कर दी गई जिसके तहत भारतीय नागरिकों से शादी करने वाले विदेशी नागरिकों के लिए भारतीय नागरिकता हासिल करने के लिए कम से कम लगातार एक साल भारत में रहना जरूरी था। अब उन्हें इस एक साल में तीस दिन के लिए विदेश जाने की इजाज़त होगी। एक साल में से तीस दिन के लिए विदेश में जाने की भी अनुमति दे दी गई थी। पीआईओ या पीआईओ और ओसीआई के विलय के बाद भारतीय मूल के लोगों को हमेशा भारत में रहने की इजाज़त होगी। उन्हें भारत उन्हें आम नागरिकों के सभी अधिकार प्राप्त होंगे, बस उन्हें वोट या फिर चुनाव में भाग लेने और वोट देने की अनुमति नहीं है। कैसे? पीआईओ और ओसीआई को। ठीक है, चलिए बात करते हैं नागरिकों के मौलिक अधिकारों के बारे में, यानी कि फंडामेंटल राइट्स ऑफ सिटीजन। जो हमारे फंडामेंटल राइट्स जो हैं छः भागों में बांट के इनको हम देखते हैं। ठीक है, तो जैसे कि आपका समता का अधिकार हो जाता है अनुच्छेद चौदह से अठारह, स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद उन्नीस सौ बाईस, उन्नीस से लेकर बाईस, उन्नीस सौ बाईस नहीं, शोषण के विरुद्ध अधिकार अनुच्छेद तेईस से चौबीस, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद पच्चीस से अट्ठाईस, संस्कृत और शिक्षा संबंधी अधिकार अनुच्छेद उनतीस से तीस, संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद बत्तीस में। ठीक है, आइए एक एक करके पॉइंट क्लियर करते हैं। किसी भी संप्रभु जो होता है, संप्रभु मैं आपको बता चुका था कि अबाध रूप से आंतरिक और बाहरी जो है अपनी नीतियों का क्या कर सके, क्रियान्वयन कर सके, वो एक संप्रभु राष्ट्र होता है। ठीक है, तो किसी भी संप्रभु राष्ट्र में राज्य की ओर से अपने नागरिकों को ऐसे अधिकार प्रदान किए जाते हैं जो कि विदेशी राज्य को या कहें विदेशियों को प्राप्त नहीं किए जाते। जैसे कि आपके अनुच्छेद हो गया, अनुच्छेद पंद्रह में केवल धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग, जन्मस्थान आदि के आधार पर विभेद का प्रतिषेध, इसको मैं क्लियर कराऊंगा, अभी बोल दे रहा हूँ। अनुच्छेद सोलह में लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता, अनुच्छेद उन्नीस में विचार, अभिव्यक्ति, शांतिपूर्ण एवं निरायुध सम्मेलन, निर्बाध विचरण और निवास एवं संघ बनाने की स्वतंत्रता, आगे क्लियर करूंगा इसको। अनुच्छेद उनतीस में अल्पसंख्यकों को शिक्षा एवं संस्कृति संबंधी अधिकार, अनुच्छेद तीस में अल्पसंख्यकों को अपनी संस्कृति के संरक्षण हेतु रुचि की और शैक्षणिक संस्थाओं की स्थापना एवं प्रबंधन का अधिकार, संसद की सदस्य अनुच्छेद चौरासी तथा राज्य विधानमंडलों की सदस्य अनुच्छेद एक सौ इक्यावन की अर्हता, जो कि भारतीयों के लिए एक अधिकार दिए गए हैं। लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 के तहत मतदान करने का अधिकार भी क्या है, भारतीयों को ही यानी कि मूल अधिकार के रूप में देखने को मिल जाते हैं एक तरह से। ठीक है, आइए देखते हैं, क्लियर थोड़ा सा करते हैं, समझते हैं नागरिकों के मूल अधिकार। तो हमारा जो भारतीय संविधान था, भारतीय संविधान जो है, भारतीय संविधान सभी नागरिकों के लिए व्यक्तिगत और सामूहिक रूप से कुछ बुनियादी अधिकार देता है और इन मौलिक अधिकारों को छह श्रेणियों में या छह व्यापक श्रेणियों में बांटकर यहाँ पर पढ़ सकते हैं, या हम बांटकर क्या पढ़ सकते हैं, संविधान में ही छह श्रेणियों में रखा गया। तो मैंने क्या बताया, भारतीय संविधान सभी नागरिकों के लिए व्यक्तिगत और सामूहिक रूप से कुछ बुनियादी अधिकार देता है। इन मौलिक अधिकारों को छह व्यापक श्रेणियों के रूप में संविधान में गारंटी दी जाती है, जो न्यायोचित और न्यायालय में वाद योग्य है। वाद योग्य का मतलब यह है कि यदि आपके इन मौलिक अधिकारों का या मूल अधिकारों का क्या होता है, उल्लंघन होता है, तो आप न्यायालय में चुनौती दे सकते हैं कि हमारे फलाना फलाना मूल अधिकार का क्या हुआ है, हमारे मूल अधिकार के क्या हुआ है, उसका मतलब उस मूल अधिकार का शोषण हुआ है, या फिर हमें ये वाला जो अधिकार देता है संविधान वो हमारी पूर्ति नहीं हो पा रही है, या फिर हमें उस अधिकार को पूर्ति करने में क्या हो रही है, बाधा हो रही है, तो हम न्यायालय में जा सकते हैं और उस पर क्या कर सकते हैं, हम जाकर क्या कर सकते हैं, न्यायालय में वादी बन सकते हैं, मतलब सॉरी न्यायालय में जाके क्या कर सकते हैं, मुकदमा डाल सकते हैं कि ऐसे ऐसे करके हमें जो है ये मान लीजिए स्वतंत्रता का अधिकार है, हमें बोलने का अधिकार नहीं दिया जा रहा है, हमें मान लीजिए कहीं पर रहने से रोका जा रहा है, मान लीजिए हम भारत में उत्तर प्रदेश में वासी हैं और महाराष्ट्र में हम प्लॉट खरीदना चाहते हैं, लेकिन किसी कारण से हमें रोका जाए तो हमारा क्या है, ये मौलिक अधिकार का जो क्या हो रहा है, हनन हो रहा है, तो उस हनन को रोकने के लिए हम न्यायालय की शरण में भी जा सकते हैं। फिर से बता दूं कि इस छह व्यापक श्रेणियों में बांटा गया है और संविधान में इनकी गारंटी दी जाती है जो कि न्यायोचित और वाद योग्य है। ठीक है, संविधान के भाग तीन को संविधान के भाग तीन को भारत का मैग्ना कार्टा की संज्ञा दी जाती है और ऐसा कहना बहुत सही भी है, क्योंकि ऐसा इसलिए क्योंकि मौलिक अधिकारों के विचार की उत्पत्ति जो है सन 1215 में मैग्ना कार्टा से हुई मानी जाती है। संविधान के भाग तीन में अनुच्छेद बारह से लेकर पैंतीस तक मौलिक अधिकारों के संबंध में जानकारी दी गई है। हालांकि संपत्ति का अधिकार जो है मौलिक अधिकार के तहत आया करता था, जो कि चवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1978 द्वारा मूल अधिकारों की सूची से क्या कर दिया जाता है, हटा दिया जाता है और इसे संविधान के भाग बारह में 300 का के तहत कानूनी अधिकार बना दिया गया। पहले क्या था, आपका संपत्ति का अधिकार ही मूल अधिकार था, यानी कि हर किसी को मकान, हर किसी को प्लॉट की आवश्यकता या क्या देना अनिवार्य था, लेकिन फिर बाद में इसको खत्म कर दिया गया। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पर पहला भाग देख लेते हैं, समानता का अधिकार, अनुच्छेद चौदह से लेकर अठारह तक, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह और अठारह, पांच अनुच्छेद आते हैं जो कि आपका समानता का अधिकार को क्या करते हैं, समानता के अधिकार की व्याख्या करते हैं। अनुच्छेद चौदह जो है विधि के समक्ष समानता, विधि मतलब कानून, कानून के प्रति सभी नागरिकों को समान रूप से क्या है, समानता दी गई है। यानी कि सीधा सा मतलब यह है कि मान लीजिए मैं हूं, मेरे लिए जो कानून है वही प्रधानमंत्री के चचा के भतीजे, चाचा के भतीजे के लिए कानून होगा। मान लीजिए कोई किसी के पास ज़्यादा पैसा है तो इसका मतलब ये नहीं कि उसके लिए कानून अलग हो जाएगा। मान लीजिए कोई पुलिस में है, मान लीजिए कोई हमारे पड़ोस में है, कोई अंकल पैसा वाले हैं, मान लीजिए हम पंडित जी हैं, वो ठाकुर साहब हैं तो पंडित जी के लिए अलग कानून होंगे, या फिर ठाकुर साहब के लिए अलग कानून होंगे, या फिर मान लीजिए वो मुल्ला जी हैं, मुल्ला जी के लिए अलग कानून होंगे। तो इसमें क्या है, सीधा सा मतलब ये है कि विधि के समक्ष समानता, आप पैसे वाले हैं, गरीब हैं, कमज़ोर हैं, उससे कोई मतलब नहीं है, सभी के लिए समान कानूनी संहिता का क्या किया गया है, क्या किया गया है, सभी के लिए समान कानूनी संहिता का क्या किया गया है, प्रावधान किया गया है। क्योंकि आप लोगों को पता होना चाहिए कि सी ए ए और एन आर सी वाला जो बिल था वो इसी कारण से क्या कर दिया जाता है, असंवैधानिक घोषित कर दिया जाता है कि उसमें केवल मुसलमानों को ही क्या करने थे, कागज दिखाने थे उनको ही। तो इस तरह से वो क्या था कि वहां पर क्या था, अनुच्छेद चौदह का क्या हो रहा था, उल्लंघन हो रहा था, यानी सम, विधि के समक्ष समानता नहीं हो पा रही थी, यानी कि वहां पर क्या किया जा रहा था, केवल विशेष रूप से मुसलमानों को किया जा रहा था, इसलिए वहां पर क्या था, विधि के समक्ष समानता नहीं थी। मान लीजिए मैं हिंदू हूं तो मेरे लिए भी वही कानून होंगे लागू, मुसलमान है तो उनके लिए भी वही कानून होंगे, सिख है तो उनके लिए भी, कोई कम पैसे वाला तो उसके लिए, ज़्यादा पैसे वाला तो उसके लिए, मान लीजिए कोई भी है, विधि के समक्ष समानता का अधिकार दिया गया है अनुच्छेद चौदह में। ठीक, अनुच्छेद पंद्रह, धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग एवं जन्म स्थान के आधार पर विभेद का प्रतिषेध, यानी कि धर्म, यानी कि आप मुल्ला जी हैं, आप हिंदू हैं, आप सिख हैं, ईसाई हैं, जैन हैं, फारसी हैं, कुछ भी हैं, आपके धर्म के आधार पे आपके साथ विभेद नहीं किया जाएगा। विभेद के लिए मैं एक कहानी सुना देता हूँ। मैं जा रहा था बस में बैठकर, बस में बैठकर जा रहा था और बस में बैठकर पीछे हमारे एक मुल्ला जी बैठे हुए थे, वहाँ पर बैठे हुए थे और मेरी चोटी जो थी काफ़ी लंबी लटक रही थी और लटक रही थी काफ़ी देर तक चलते चलते बस में बैठा था और जैसी ब्रेक लगा करती थी, ब्रेक जैसी लगा करती थी, तो वहाँ पर वो क्या करते थे, मैं जो, जो मुल्ला जी थे पीछे, वो मेरी चोटी पकड़ लिया करते थे यार बार बार। मैंने कहा यार एक बार हुआ, उन्होंने कोई बात नहीं, चलता है। दोबारा से फिर बस जैसी ब्रेक लगी वैसी उन्होंने मेरी फिर से चोटी पकड़ ली।
यार दो बार हो गया, फिर तीसरी बार फिर से चोट, बस का जैसी ब्रेक लगी वैसे ही उन्होंने फिर से मेरी चोटी पकड़ ली। मैंने कहा यार ये तो हद हो गई, पंडित जी हूँ यार, वो चोटी रखना हमारा मतलब हम अबाध रूप से मान सकते हैं, हमारा ये अधिकार है, मौलिक अधिकार है, हम किसी भी तरह से कुछ भी करें, लेकिन पंडित जी हमारे पंडित जी होने के नाते वो हमारी बार बार चोटी पकड़ लिया करें। तो जैसे ही चौथी से पांचवी बार हुआ, मैंने कि इस बार बस रुकेगी, मैं मुल्ला जी तो कुछ ना कुछ क्या डालूंगा, तो कुछ बात नहीं। जैसी बस रुकी वैसे मैंने पीछे मुड़ के देखा और मुल्ला जी की दाढ़ी ली पकड़। अब जैसे ही दाढ़ी पकड़ी मुल्ला जी बोले ये क्या कर रहे हो बे, ये तो अल्लाह का नूर है। अब हमने कहा साले ये अल्लाह का नूर है तो ये क्या कुतिया की पूंछ है जो आप बार बार पकड़ रहे हो। तो यहाँ पे समझ पा रहे हो ना कि आप धर्म, मूल वंश, जात, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर आपके बीच में क्या नहीं किया जाएगा, विभेद नहीं किया जाएगा। यानी कि आप मान लीजिए कहीं पर जा रहे हैं, कोई काम कर रहे हैं, मान लीजिए कहीं नौकरी के लिए जा रहे हैं या फिर कुछ भी, तो आपके साथ ऐसा नहीं किया जाएगा कि आप मुसलमान हैं या फिर हिंदू हैं इसलिए आपके साथ भेदभाव किया जाए। मूल वंश, मान लीजिए आप किसी मूल वंश के हैं, आपका मान लीजिए कोई विशेष समुदाय से आप ताल्लुक़ रखते हैं तो आपके साथ भेद नहीं किया जाएगा। आप मान लीजिए कोई जात से रखते हैं कि पंडित जी जैसे हैं, पंडित जी जैसे हैं, मान लीजिए कोई अन्य जात का है तो उसके साथ क्या करेगा कि मान लीजिए नौकरी के लिए हम जा रहे हैं या फिर मान लीजिए कोई हमें कुछ काम करना है तो हमारे साथ इसलिए भेद हो रहा है कि वो हमारी बिरादरी का नहीं है। या फिर मान लीजिए बहुत सारे जो हैं एक जाति के इकट्ठे हो, एक जाति का मतलब ये नहीं पंडित जी सारे इकट्ठे हो रहे हैं, मान लीजिए कोई एससी वाले लोग सारे इकट्ठे हैं और वहां पे एक गलती से पंडित जी फंस जाए तो समझ जाना कि पंडित जी की ले ली जाएगी क्या के। अब मान लीजिए बहुत सारे पंडित जी बैठे हुए हैं तो वहां पर तो इस तरह से क्या है कि आपके साथ भेद नहीं किया जाएगा जात के आधार पर। लिंग की अगर बात करें तो लिंग का मतलब हमेशा पुल्लिंग ही नहीं होता है, जो मतलब पुरुषों वाला लिंग नहीं होता है हमेशा। लिंग का मतलब होता है दोनों लिंग, यानी कि पुरुष और महिला, स्त्री लिंग और पुल्लिंग, दोनों लिंग की बात होती है। तो लिंग के आधार पर आप विभेद नहीं करेंगे। लिंग का मतलब आप लड़की हैं तो ये नहीं कहेंगे भाई साहब अब तुमसे ना हो पाएगा। आप मान लीजिए कहीं किसी काम को करने जा रहे हैं तो आपके साथ इस बात पर भेद नहीं किया जाएगा कि आप लड़की हैं या फिर लड़का है, आपके साथ लिंग के आधार पर विभेद नहीं किया जाएगा। जन्म स्थान के आधार की अगर बात करें तो जन्म स्थान के आधार पर आप पे विभेद नहीं किया जाएगा। मान लीजिए आप जो है 1950 की बात करें, जब 1947 में आपका देश आज़ाद हुआ, देश आज़ाद होने के बाद कुछ पाकिस्तान के लोग भारत में आए, कुछ भारत में आए। अब वो मुस्लिम है या फिर कोई भी है, भारत में आके रुकते हैं और रुकने के बाद वो क्या करते हैं कि भाई साहब ऐसी बात है कि रुकने के बाद वो यहाँ पर रुकते हैं, हम कहते हैं अरे तो पाकिस्तानी है, तो पाकिस्तान से आया है तो, तो वहीं चला जा। या फिर मान लीजिए बिहार का कोई रहने वाला है, बिहार का रहने वाला है, काम करने बेचारा जाता है कहाँ पर, आप मान लीजिए वो जाता है गुजरात में या मान लीजिए महाराष्ट्र में जाता है, तो उसके इसलिए विभेद नहीं किया जाएगा कि वो बिहार का है या फिर हमारे इसका नहीं है, मतलब उनके साथ किसी भी तरह का विभेद का क्या किया गया, इसमें प्रतिषेध किया गया है, यानी कि मनाही की गई है जन्म के आधार पर, धर्म के आधार पर, मूल वंश के आधार पर, जाति के, लिंग के और जन्म स्थान के आधार पर। ठीक है, नंबर सोलह, अनुच्छेद सोलह लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता, यानी कि सभी को अवसर की समानता दी जाएगी। यानी कि मान लीजिए कोई मुझे अपना जी जीविकोपार्जन करना है, यानी कि मुझे अपनी बच्चों को पालना है तो उसके लिए मुझे काम करना है, तो मेरे साथ किसी भी तरह का भेदभाव नहीं किया जाएगा, सबको अवसर की समानता मिलेगी। ठीक, अस्पृश्यता का अंत, यानी कि अनुच्छेद सत्रह क्या कहता है, अस्पृश्यता या फिर छुआछूत का अंत करता है, यानी कि मेरे साथ जाति के आधार पर या फिर किसी अन्य के आधार पर मेरे साथ छुआछूत का जो भाव है वो नहीं रखा जाएगा। वैसे ये तो अब खत्म हो गया है, अब कोई मतलब नहीं है, कोई छुआछूत नहीं मानता है। अभी भी कुछ क्षेत्र रह गए हैं तो वो मानते होंगे कहीं कहीं, लेकिन हमारे क्षेत्र में हमें तो याद नहीं कि हमारे हमारे माता पिता ने या फिर कभी ऐसा कुछ सिखाया होगा। जब जितने पढ़ लिख जाते हैं, पढ़ने लिखने की बात करें, अगर पढ़े लिखे लोगों की बात करें तो आज से दो सौ साल पहले भी चले जाइए, चाहे आज से कहीं पर भी चले जाए, राजा राममोहन राय को ले लीजिए, चाहे फिर किसी को ले लीजिए, पढ़े लिखे लोगों का ये सब चीज़ें नहीं होती है, वो छुआछूत या फिर इस तरह की चीज़ें नहीं मानते हैं। तो अनुच्छेद सत्रह में अस्पृश्यता का अंत या छुआछूत का अंत, ये मौलिक अधिकार है। अनुच्छेद अठारह जो है उपाधियों का अंत कर दिया गया था, जैसे कि राजकुमारी अमृत कौर थी, या फिर मान लीजिए महामहिम तमराज किलबे, सॉरी महामहिम हमारे मोहम्मद अली जिन्ना, यानी कि जो भी उपाधियां थी, कैसर हिंद या फिर जिल्ले लाही, या फिर मान लीजिए नायक की उपाधि या नाइट की उपाधि, इस तरह की जो उपाधियां थी उन उपाधियों का अंत कर दिया गया था। ये समानता, क्योंकि उपाधि आपको दे रहा है, आपको राजनी बुला रहे हैं, आपको महाराज बुला रहे हैं, आपको नाइट बुला रहे हैं, आपको तीस मार खान बुला रहे हैं, मतलब तीस बार आपको हम नवाब बहादुर तोपची बुला रहे हैं। मतलब यहाँ पे क्या है कि उन्हें एक उपाधि दे दी, उपाधि से मतलब आप भैया उपाधि मिली हुई है, पदवी मिली हुई है, आप भाई साहब क्या है, ये चीजें हैं। लेकिन यहाँ पे कुछ चीजें अभी आती हैं, कुछ जैसे कि बड़े बड़े जो रत्न दिए जाते हैं, भारत रत्न, इनके बारे में यहाँ बात नहीं हो रही है। उपाधियों का अंत जैसे कोई किसी को दे देता था, यहाँ विधि के समक्ष समानता में भी ये नहीं कि आप प्रधानमंत्री के लिए कहें कि प्रधानमंत्री के कानून तो है समान, लेकिन कुछ बड़े लोग जैसे राज्यपाल है, राष्ट्रपति है, उनके लिए कुछ जो है इसमें वो लागू नहीं होते हैं कुछ हद तक। ठीक है, तो उपाधियों का अंत इसमें कर दिया गया अनुच्छेद अठारह में। अनुच्छेद उन्नीस देखें तो अनुच्छेद उन्नीस के अंतर्गत छह स्वतंत्रताएं दी गई हैं। अनुच्छेद उन्नीस के अंतर्गत, अनुच्छेद उन्नीस के अंतर्गत अगर बात की जाए तो शांतिपूर्ण हथियार रहित सम्मेलन का अधिकार अनुच्छेद उन्नीस ए में, वो अनुच्छेद उन्नीस बी में, वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता अनुच्छेद उन्नीस ए एक में, वो एक बी ए में, संगम या संघ या सहकारी समिति बनाने का अधिकार अनुच्छेद उन्नीस एक सी में, भारत के राज्य क्षेत्र में अबाध संचरण का अधिकार अनुच्छेद उन्नीस ए एक डी में, कोई वृत्ति आजीविका या व्यवसाय या फिर व्यापार करने का अधिकार अनुच्छेद उन्नीस ए जी में, भारत के किसी भाग में निवास करने व बसने का अधिकार अनुच्छेद वन ई में, उन्नीस वन ई में। ठीक है, तो आइए देख लेते हैं छह के छह भी।
वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता अनुच्छेद एक उन्नीस एक ए में। वाक एवं वाक मतलब बोलने का, बोलने का अधिकार दिया गया। अनुच्छेद जो 19 है वो इस बात का अधिकार देता है कि आप अपनी बात को बिना किसी रोक टोक के रख सकें। बस ध्यान ये रहे कि आप जो बात बोल रहे हैं वो किसी व्यक्ति को ठेस तो नहीं पहुंचाती, किसी धर्म के व्यक्ति को ठेस तो नहीं पहुंचाती, किसी महापुरुष को गाली तो नहीं दे रहे हैं, किसी ऐसे व्यक्ति की भावनाओं को ठेस तो नहीं पहुंचा रहे हैं जो नहीं पहुंचानी चाहिए। वाक अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, आप बात अपनी रखिए, अपनी बोलिए बात, आप मतलब अबाध रूप से आपको स्वतंत्रता दी गई है, बोल बात रखने का है, भौंकने का अधिकार नहीं है, बोलने का अधिकार है, भौंकने का अधिकार नहीं दिया गया। किसमें? वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता अनुच्छेद उन्नीस एक ए में दिया गया है कि आप अबाध रूप से यानी कि बिना रोक टोक के आप अपनी बात को रख सकते हैं। बस शर्त ये होगी कि आप किसी को इससे ठेस नहीं पहुंचाएंगे, उसकी भावनाओं को ठेस आहत नहीं करेंगे, ठीक है। देशद्रोही भाषण नहीं देंगे आप। गद्दार जैसे कुछ गद्दार लोग हैं वो देशद्रोही भाषण देते हैं कि हमारा तो बोलने का अधिकार है, बोलने का अधिकार नहीं, आप देशद्रोही भाषण नहीं देंगे, भारत के खिलाफ नहीं होंगे, भारत के संविधान के खिलाफ नहीं बोलेंगे, आप भारत के महापुरुषों के खिलाफ नहीं बोलेंगे, महात्मा गांधी हैं, आपके नेताजी सुभाष चंद्र बोस हैं, मतलब आप घटिया बातें नहीं करेंगे। बोलने का अधिकार है, किसी को ठेस पहुंचाने का अधिकार नहीं। अनुच्छेद उन्नीस ए वन बी शांतिपूर्ण हथियार रहित सम्मेलन का अधिकार दिया गया है, यानी कि आप सम्मेलन करना चाहते हैं, मान लीजिए किसान का जो बिल पारित हुआ था, किसानों के लिए आप क्या कर, कर सकते थे, आप सम्मेलन कर सकते थे, यानी कि विरोध कर सकते थे, लेकिन हथियार रहित, जैसे कि आपके सिख जो लोग थे तलवार से किसी का हाथ काट रहे हैं, किसी के पेट में घोंप रहे हैं, कहीं ट्रैक्टर चढ़ा रहे हैं किसी को, तो ये क्या है, शांतिपूर्ण क्या नहीं है, शांतिपूर्ण ये सम्मेलन नहीं है, शांतिपूर्ण क्या है नहीं है, ये कोई विरोध प्रदर्शन नहीं है, ठीक है। कोई वृत्ति, आजीविका, व्यवसाय व व्यापार करने का अधिकार, यानी कि हम कुछ भी कर सकते हैं, कोई भी आजीविका के लिए, अपना पेट भरने के लिए कोई भी काम कर सकते हैं, मेरी मर्जी, उसको उसके लिए हमें कोई रोकेगा नहीं, टोकेगा नहीं, ठीक है। तो कोई वृत्ति, आजीविका, व्यवसाय या फिर व्यापार करने का अधिकार अनुच्छेद वन जी में। भारत के किसी भाग में निवास करने व बसने का अधिकार अनुच्छेद उन्नीस एक ई में दिया गया है, यानी कि आप भारत के किसी क्षेत्र में, आप भारत में उत्तर प्रदेश में रहने वाले हैं, आप कानपुर में रहिए, वो सॉरी, आप बिहार में रहिए, तमिलनाडु में रहिए, केरल में रहिए, कर्नाटक में रहिए, गोवा में रहिए, कहीं पर भी रहिए, बस बसने का अधिकार तो दिया है, कुछ कुछ क्षेत्रों को छोड़कर, जैसे कि अनुसूचित क्षेत्र, अनुसूचित जाति, वो अनुसूचित जनजातियों वाला क्षेत्र जैसे है, मान लीजिए दादर नगर, वो सॉरी अंडमान निकोबार द्वीप समूह है। अब वहाँ क्यों? क्योंकि हमें उनका संरक्षण करना है। केंद्र शासित प्रदेश तो वहां पे क्या है, संरक्षण करना है उनका। किससे? किससे? जनजातियों का संरक्षण करना है, उन्हें आपके प्रकोप से बचाना है। जैसे कि आप मान लीजिए, अब जनजातियों की भाषा तो आप जान नहीं रहे, भाई साहब बोल रहे हैं कि हमको तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में रहना है जाके, हम मना करते जा रहे हैं कि नहीं नहीं, ना ना जाइबो ना जाइबो ना जाइबो परदेश, लेकिन मान ही नहीं रहा है भाई, नहीं मान रहा है तो ठीक है, जाना चाहता है, चलिए कोई बात नहीं, लड़के को हमने भेज दिया अंडमान निकोबार द्वीप समूह। कुछ दिन तो भैया वहाँ पहुँचा, और पहुँचने के बाद हम भी पहुँचे पीछे पीछे कि हमारा लड़का आया नहीं, आया नहीं, पहुँचा नहीं। तो पता चला कि भाई लड़का हमारा कहाँ है, कि लड़का जो है वह नाश्ता कर रहा है। कहाँ पे नाश्ता कर रहा है? अरे वहाँ चार पांच लोग बैठे हैं। वहाँ देखा कि वहाँ पे जनजातीय लोग उसकी बात तो समझ नहीं पा रहे थे, वहाँ पे उसका बेचारे को मार काट के और उसका बना के कीमा और खा गए। अब जैसे कि अब वो समझ नहीं रहे बात आपकी, अब रहने की कैसे बात करते हैं, क्योंकि वहाँ पे क्या है, आप मान लीजिए कि जनजातीय क्षेत्र के जो लोग हैं आपको नहीं जानते हैं, अब मान लीजिए आपको वो नुकसान नहीं पहुंचाते, हो सकता है आप नुकसान पहुंचाएं क्योंकि आप चालाक हैं, एक तरह से वो तो भोले वाले लोग हैं, आपकी भाषा नहीं जानते। एक बार की बात थी कि जनजाति क्षेत्र में आप जा रहे हैं, बच्चा वहाँ का खेल रहा है, वहाँ रोटी का आप टुकड़ा ले रहे हैं, और जिस तरह कुत्ते को फेंकते हैं ऐसे कुत्ते को जिस तरह से फेंक के रोटी दे रहे हैं कि पकड़ के ले आ टॉमी, जा लेके आ लेके आ, तो आप बेइज्जती कर रहे थे। इस तरह का एक वीडियो देखने को मिला था। तो इस तरह से तो कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पर आपको निवास करने से रोका जा सकता है, क्योंकि वहाँ पर आपसे खतरा है या फिर उन्हें आपसे खतरा हो सकता है, ठीक है, या आपको उनसे खतरा हो सकता है, इसलिए तो समझ में आया, भारत के किसी भाग में निवास करने का अधिकार कुछ विशेष क्षेत्रों को छोड़कर। संगम या फिर संघ या सहकारी समिति बनाने का अधिकार, आप किसी भी तरह का कोई भी संगठन बना सकते हैं। अखिल भारतीय पंडित जी समिति, अखिल भारतीय जाटव समिति, अखिल भारतीय ठाकुर साहब समिति, अखिल भारतीय फलाना समिति, कोई सी भी कितनी भी समितियां बनाइए, आपको संघ बनाने का, समिति बनाने का, संगम या सहकारी समिति बनाने का अधिकार दिया गया है अनुच्छेद वन सी में, ठीक है। चलिए अनुच्छेद 19 में ही कुछ अधिकार और दिए गए हैं। शांति का अधिकार है, प्रेस की स्वतंत्रता का अधिकार आपका अनुच्छेद 19 में ही दिया गया है, व्यावसायिक विज्ञापनों की स्वतंत्रता, फोन टेपिंग के विरुद्ध अधिकार आपको दिया गया है, ठीक है। अपने आप फिर अन्य किसी विचारों को प्रसारित करने का अधिकार दिया गया है। प्रसारित करने पर अधिकार अर्थात सरकार का इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर एकाधिकार नहीं है। राजनीतिक दल का संगठन द्वारा आयोजन बंद के विरुद्ध भी अधिकार दिया गया है, यानी कि राजनीतिक दल या संगठन द्वारा आयोजन आयोजित बंद के विरुद्ध भी अधिकार आपको दिया गया है, ठीक है। ये कुछ प्रमुख अधिकार हुए। आइए देखते हैं आगे, नेक्स्ट देखते हैं स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 19 से लेकर 22 तक। अनुच्छेद 19 में जो है वाक स्वतंत्रता आदि विषय कुछ अधिकारों का संरक्षण, इकट्ठा होने का अधिकार, संघ या यूनियन बनाने का अधिकार, आने जाने का अधिकार, निवास करने और कोई भी जीव को उपार्जन या व्यवसाय करने की स्वतंत्रता का भी आपको अधिकार दिया गया अनुच्छेद 19 में। अनुच्छेद 20 में अधिक अपराधों के लिए दोष सिद्ध के संबंध में संरक्षण, जैसे कि मान लीजिए पुलिस का काम होता है ज़्यादातर फर्जी फंसाना, चोर डकैत बदमाश जो होते हैं उन्हें वो पकड़ नहीं पाती है क्योंकि वो जो होती है उनसे डरती है। शरीफ लोग पुलिस से डरते हैं और जो चोर डकैत बदमाश होते हैं उन्हें पुलिस का डर नहीं लगता है, क्योंकि शरीफ लोगों का ही काम होता है पुलिस से डरना। तो मान लीजिए पुलिस तो हमेशा फंसाने की कोशिश करती है, तो उसने फंसा दिया, अब फंसा दिया तो पुलिस अगर करे तो पुलिस तो हर किसी को फांसी दिलवा दे, क्योंकि वो पैसे को ज़्यादा पहचानती है। ऐसे कुत्ते होते हैं ना, सूंघ लेते हैं पैसे, ऐसे वो पैसे को सूंघ लेती है। वो मैं जानता हूँ, हमारे साथ कई बार ऐसा हुआ है, मौका मिला है हमारे साथ, एक बार नहीं कई बार की बात है। हमेशा पैसे की वजह से पुलिस से झड़प होती है, जब भी बहस हुई है तो पैसे की वजह से हुई है, कुछ ना कुछ कारण से। हमेशा कोशिश करती है कि किसी मामले को इतना तेज खींचा जाए, उससे पैसा ज़्यादा कमाया जाए। तो आप अपराधों के लिए दोष सिद्ध के संबंध में संरक्षण आपको अनुच्छेद बीस देता है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि मान लीजिए आप के ऊपर किसी ने या फिर कोई आरोप लगा दिया, तो आरोप लगा देना कोई बड़ी बात नहीं है। आप पे मान लीजिए कोई रेप लगा देता है, आप पे मान लीजिए कुछ भी कोई कर देता है, आरोप लगाना कोई बड़ी बात नहीं है। दोष सिद्धि यानी कि दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण है, यानी कि जब तक आप अपराधी नहीं माने जाएंगे, जब तक दोष सिद्ध नहीं हो जाता, तो उसके लिए हमें दिया गया है, क्या दिया गया है, हमें अनुच्छेद में दिया गया है, ये हमारा अधिकार है, ठीक, समझ पा रहे हैं ना, अधिकार है। जैसे मेरे ऊपर कोई केस लग जाता है तो मैं अभी अपराधी नहीं हूं, जब तक कि दोष सिद्धि हमारी नहीं हो जाए तब तक मुझे चोर नहीं बोला जाएगा, ठीक है। भले ही हमें चोरी करते हुए कोई पकड़ ले, मतलब भीड़ ने खूब पीटा, लेकिन हमें जब तक न्यायालय हमें चोर नहीं बोलेगी, जब तक दोष सिद्ध नहीं हो जाए तब तक नहीं माना जाएगा, ठीक है। अनुच्छेद उन्नीस, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण। प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण का मतलब कि आपको जीवित रहने का अधिकार है, जीवित रहने का अधिकार के साथ ही दैहिक स्वतंत्रता का मतलब है, दैहिक स्वतंत्रता का मतलब है, दैहिक मतलब देह मतलब देह बोलते हैं, देह मतलब शरीर, काया, बॉडी। तो हमारा जो शरीर है, दैहिक स्वतंत्रता का भी हमें अधिकार है। जैसे हमारे ऊपर ये नहीं कि हमें जिंदा तो रखा जा रहा है, लेकिन हमें क्या किया जा रहा है, हमें कहीं बेड़ियों में बांध कर डाल दिया, किसी कमरे में बंद कर दिया, ऐसा नहीं। आपको पूरी तरह से प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का आपको संरक्षण मिला हुआ है, यानी कि जीवित तो रह ही सकते हैं, साथ ही साथ आप पूरी तरह से आज़ाद रहने का अधिकार है। यानी कि आप अगर अपराधी नहीं, अब आज़ाद रहने की बात कर रहे हैं, आप किसी की गोली मार रहे हैं और बात कर रहे हैं आज़ाद रहने की, तो ऐसा नहीं, मतलब आप अपराधी नहीं है, कोई क्रिमिनल नहीं है, तो आपको प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का पूरी तरह संरक्षण दिया गया है। अनुच्छेद इक्कीस का की अगर बात करें तो शिक्षा का अधिकार दिया गया है। अनुच्छेद बाईस, कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और निरोध से संबंधित संरक्षण, ठीक। इनमें से कुछ अधिकार जो हैं, राज्य की सुरक्षा, विदेशी राष्ट्रों के साथ भिन्नतापूर्ण संबंध, सार्वजनिक व्यवस्था, शालीनता और नैतिकता के अधीन दिए जाते हैं। चलिए आगे समझते हैं। चलिए शोषण के विरुद्ध अधिकार देख लेते हैं अनुच्छेद तेईस से चौबीस तक, ठीक है। अनुच्छेद तेईस में मानव और दुर्व्यापार और बलात्श्रम का प्रतिषेध। बलात्श्रम मतलब बलपूर्वक होता है, बलात् का मतलब बलात् ठीक है, बलात् का मतलब होता है बलपूर्वक, यानी कि आपकी बिना मर्जी के, यानी कि जबरदस्ती, वो वाला जबरदस्ती नहीं, बलात् श्रम यहाँ बात हो रही है, यानी कि बलपूर्वक आपसे श्रम यानी कि काम कराया जाना, काम वो वाला भी काम नहीं, मतलब वर्किंग वाला काम, ठीक है। तो मानव और दुर्व्यापार, मानव दुर्व्यापार का मतलब यह है कि आपको शोषण के विरुद्ध अधिकार दिया गया है कि आपके साथ कोई दुर्व्यापार न करे। दुर्व्यापार का मतलब आपसे कोई ज़बरदस्ती काम न कराए, आपके साथ कोई मारपीट ना करे, आपके मान लीजिए यहाँ से क्या कर रहे हैं, आपको नौकरी लगाने का झांसा देकर आपको मान लीजिए सऊदी अरब भेज दिया जाए, तो आपके साथ ये सब नहीं किया जाएगा। यानी सऊदी अरब भेज दिया जाए, सऊदी अरब में क्या किया जाए, आपका पासपोर्ट वगैरह जब्त कर लिया जाए और वहाँ पे आपसे ज़बरदस्ती काम कराया जाए, तो वो यहाँ के व्यक्ति के द्वारा करवाया गया है ना, तो इसके विरुद्ध क्या किया गया है, आपको अधिकार दिया गया है कि आपके साथ बलात्श्रम ना हो, यानी कि ज़बरदस्ती कोई, आप मान लीजिए मेरे घर में कोई काम करता है, मैं उससे ज़बरदस्ती काम करवाऊँ, मारूँ पीटूँ, इस तरह से नहीं। आप बलात्श्रम के प्रति से बलात्श्रम का प्रतिषेध करता है अनुच्छेद तेईस। अनुच्छेद चौबीस में जो है कारखानों आदि में बालकों के नियोजन का प्रतिषेध, यानी कि कारखाने हैं वहाँ चौदह वर्ष से कम उम्र के जो बच्चे हैं उनमें खतरनाक कारखाने खदानों में चौदह से चौदह से कम उम्र के बच्चों के साथ आप बच्चों को काम में नहीं लगाएंगे, यानी कि बलात्श्रम में ये आ जाता है, सॉरी ये अनुच्छेद चौबीस के विरुद्ध हो जाता है, बालकों के नियोजन का प्रतिषेध होता है, ठीक है। चलिए, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 25 से लेकर 28 तक। धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 25 में जो अंतःकरण की और धर्म की अबाध रूप से मानने, आचरण करने और प्रचार करने की स्वतंत्रता, ठीक है। फिर से बता दूं, अंतःकरण की और धर्म की अबाध रूप से मानने, आचरण करने और विचार करने की, वो प्रचार करने की स्वतंत्रता दी गई है अनुच्छेद 25 में। यानी कि मान लीजिए आप हिंदू धर्म को मानने वाले हैं तो आप अपने धर्म को मानते हैं, अंतःकरण करने का मतलब हम महसूस करते हैं हिंदू धर्म को, यानी कि सनातन धर्म का जय हो, वैदिक धर्म की, तो इस तरह से हम अंदर से महसूस करते हैं कि हम ईश्वर को जो है महसूस करते हैं, यानी कि आपके अंतःकरण की, यानी कि अंदर जो महसूस करते हैं उसकी स्वतंत्रता। धर्म की अबाध रूप से मानने की स्वतंत्रता, यानी कि हम भोले के भक्त हैं तो भोले के भक्त हैं, कोई मुल्ला जी या फिर कोई और हमारे ऊपर टिप्पणी नहीं कर सकते कि ये क्या होते हैं भोले। या फिर मान लीजिए कोई नमाज पढ़ता है, मुस्लिम है, वो अपने अल्लाह की इबादत करता है या मानता है, तो हम जो हिंदू हैं तो हम उनकी अल्लाह की इबादत पर क्या नहीं कर सकते, कि हम उनकी क्या नहीं कर सकते, उस पर हम टिप्पणी नहीं कर सकते, उनको हम रोक नहीं सकते, मार नहीं सकते, पीट नहीं सकते। एक कविता होती है, दिल इबादत कर रहा है, तो हमारा जो दिल है इबादत यदि किसी करता है तो अबाध रूप से इबादत करना और मानने का और प्रचार करने का अधिकार दिया गया है। प्रचार मतलब अपने धर्म का हम बोल सकते हैं, किसी के बारे में हम हम अपनी बात रख सकते हैं, ये नहीं कि उससे किसी को फर्क पड़ना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता। धार्मिक कार्य का मतलब आप मान लीजिए मुस्लिम हैं, नमाज पढ़ना चाहते हैं, आप अपनी नमाज पढ़ सकते हैं, अपनी मस्जिद में जाइए और जाके नमाज पढ़िए। आप हिंदू हैं, आप मंदिर में जाइए, पूजा करिए, आप भागवत करवाना चाहते हैं करिए, बस इससे किसी को दिक्कत ना हो। आप नमाज पढ़ रहे हैं, आपने बीच रोड पे गड्डी रोकी और गड्डी रोकने के बाद जाम कर दिया रोड और रोड पर बिछाया हमने तिरपाल और वहीं पर जो है अल्लाह अकबर चलाने लगे। या फिर मान लीजिए हमें एकदम याद आया कि हमको मान लीजिए आज जो है कुछ प्रोग्राम है और हमने सारे काम का छोड़ छाड़ के हमने बीच सड़क पे पंडाल लगवा दिया और जागरण शुरू कर दिया। तो यहाँ पे अपना धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता तो दी गई अनुच्छेद छब्बीस में, लेकिन किसी को परेशान करने की स्वतंत्रता नहीं दी गई है इसके तहत। यानी कि आप अपने धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता है आपको, आप जागरण करिए, भागवत कराइए, कव्वाली का प्रोग्राम कराइए, नमाज पढ़िए, कुछ भी करना है सब चीज़ कराइए, लेकिन किसी को तंग न करिए। नेक्स्ट देखते हैं अनुच्छेद सत्ताईस, किसी विशिष्ट धर्म की अभिवृद्धि के लिए करों के संदाय के बारे में स्वतंत्रता। यानी मान लीजिए आप किसी विशिष्ट धर्म के हैं, आपके कर कर को, यानी कि मान लीजिए आप मस्जिद में कुछ पैसा वगैरह आया तो कर जो है, यानी कि आप विशिष्ट धर्म के अभिवृद्धि के लिए, यानी कि उस धर्म का क्या करना है, बढ़ोतरी करनी है, वो अपने लोगों के लिए कर कुछ थोड़ा सा आ, मतलब पैसे बचा बचू के, मान लीजिए मस्जिद में कुछ पैसा आ रहा है, मस्जिद में मान लीजिए पैसा आया तो वो चाहते हैं कि अपने धर्म की क्या कर सकें, अभिवृद्धि कर सकें, यानी अपने धर्म में क्या कर सकें, थोड़ी बढ़ोतरी कर सकें और अपने धर्म के लिए वो मस्जिद का थोड़ा सा क्या कर सकें, डेंटिंग पेंटिंग करना चाहते हैं, तो उसके लिए क्या करना होगा, आपको पैसे की भी जरूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर क्या है कि आपको कर न देने के बारे में भी कुछ स्वतंत्रता दी गई है कि आप यहाँ पर क्या नहीं करेंगे, कर वगैरह नहीं दे सकते, इसकी छूट का अधिकार दिया गया। अनुच्छेद अट्ठाईस में कुछ शिक्षण संस्थाओं में धार्मिक शिक्षा का या धर्म धार्मिक उपासना में उपस्थित होने के बारे में स्वतंत्रता, यानी कुछ शिक्षण संस्थाओं में धार्मिक शिक्षा या फिर धर्म उपासना में उपस्थित होने के बारे में इसमें स्वतंत्रता दी गई है। नेक्स्ट देखते हैं अनुच्छेद इकतीस, वो अनुच्छेद संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार, अनुच्छेद उनतीस से लेकर तीस तक। किसी भी अनुच्छेद उनतीस में दिया गया है किसी भी वर्ग के नागरिकों को अपनी संस्कृति सुरक्षित रखने, भाषा या लिपि सुरक्षित रखने का अधिकार दिया गया है। मान लीजिए हम मुल्ला जी हैं, मुस्लिम हैं, हम चाहते हैं कि अपनी उर्दू अरबी को सुरक्षित रखना चाहते हैं, ठीक है, अपनी सुरक्षित रखना चाहते हैं, भाषा या लिपि को सुरक्षित रखना चाहते हैं, तो उसके लिए क्या कर सकते हैं, हमें थोड़ा सा सर, सरकारी सपोर्ट कर सकती है। तो हमारी लिपि, हमारी संस्कृति, हमारा जो कुछ भी है उसको सुरक्षित रखने का हमारा अधिकार है। यानी कि हमारी अरबी है, मान लीजिए हमारी हिंदी है, हिंदी जो है खतरे में आ रही है क्योंकि हमें हिंदी बोलने में शर्म आती है, समझ पा रहे ना, यानी कि हिंदी बोलने में शर्म आती है। आप कितने भी प्रकांड विद्वान बन जाए, यदि आपको अंग्रेजी के दो चार शब्द नहीं आते होंगे तो आप विद्वान नहीं माने जाएंगे। इसी तरह से आप मान लीजिए कोई और भाषा सीख लीजिए, लेकिन अगर आपको अंग्रेजी नहीं आती है तो आप नीलवट्टे जीरो मान लिया जाएगा। इसी तरह से तो यहाँ पर क्या है, हमें अपनी संस्कृति को क्या करना है, अपनी भाषा का क्या करना है, सुरक्षित रखने का अधिकार दिया गया है अनुच्छेद उनतीस में। आप मान लीजिए तमिल के प्रेमी हैं, तमिल क्षेत्र की बात कर रहे हैं, तेलुगु के प्रेमी हैं, भोजपुरी के प्रेमी हैं, मराठी के प्रेमी हैं, तेलुगु के, तेलुगु, तमिल, उड़िया, बंगाली, बिहारी, इन सभी के क्या हैं आप प्रेमी हैं, तो अपनी भाषा अपनी लिपि को सुरक्षित रखने का अधिकार इसमें दिया गया है। अनुच्छेद तीस, अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण। अल्पसंख्यकों के वर्गों के हितों का संरक्षण का मतलब कुछ अल्पसंख्यक, जैसे मान लीजिए मुस्लिम जो है भारत में अल्पसंख्यक एक तरह से, मतलब मुसलमान ही नहीं है, मुसलमान तो काफी संख्या है, मतलब जैन है, सिख हैं या फिर कोई अन्य वर्ग है, तो उसके वर्गों के हितों का संरक्षण, यानी कि उसे कुछ ऐसी चीज़ें करने देनी चाहिए जिससे वो क्या हो सके, वो अपने आपको थोड़ा सा विकसित कर सकें। यानी कि अल्पसंख्यकों के हितों का संरक्षण का मतलब ये नहीं कि इतना उन्हें संरक्षण दिया जाए कि साला दूसरा जो वर्ग है वो क्या हो जाए, वो दूसरा वर्ग अल्पसंख्यक हो जाए। यानी कि सीधा सा मतलब ये है कि आप मान लीजिए मुस्लिम है, मुस्लिम का मतलब ये है कि हम लोग अल्पसंख्यक हैं अभी मान लीजिए, और हम लोग इतने पैदा कर रहे हैं, इतने पैदा हो जाए, इतने पैदा हो जाए कि दूसरा जो वर्ग है वो अल्पसंख्यक हो जाए, ऐसा नहीं करना है। मतलब संरक्षण तो हम इतना देंगे, लेकिन इससे ये देखो कि हमें संरक्षण देने से किसी दूसरे को फर्क तो नहीं पड़ता। यानी कि आपको स्वतंत्रता दी गई है कि क्या दूसरे की स्वतंत्रता का आनंद तो नहीं हो रहा, किसी दूसरे की आप साधन पे तो नहीं आ रहे हैं। मतलब आप मान लीजिए कि आप भारत देश में साधन जो है रिसोर्सेज वगैरह हैं जो है सीमित हैं, आप जो है अपने हिस्से का तो ले ही रहे हैं, दूसरे का हिस्से का भी ले रहे हैं, मतलब स्वतंत्रता आपको मिली है। तो यहाँ पर क्या है, अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण, यानी अल्पसंख्यक मतलब अल्पसंख्यक का मतलब कम संख्या, अल्प मतलब कम संख्या के में जो लोग हैं, तो आपके कौन हो गए, जैन हो गए, पारसी हो गए, आपके मुस्लिम तो काफ़ी जनसंख्या है उनकी, पारसी हो गए, क्रिश्चियन हो गए, इन लोगों के लिए क्या किया गया है, इन्हों के हितों का, हितों का मतलब इन्हें जो अपने हित का मतलब इनके जो फायदे हैं उनका संरक्षण किया जाएगा। अनुच्छेद इकतीस, शिक्षा संस्थाओं की स्थापना और प्रशासित करने का अल्पसंख्यक वर्गों का अधिकार, यानी कि शिक्षा संस्थाओं की स्थापना करना, जैसे कि मुस्लिम हैं या फिर ईसाई हैं, वो अपने ईसाई धर्म का प्रचार करना चाहते हैं और साथ ही क्या करना चाहते हैं, वो उनमें क्या करना चाहते हैं, लोगों को पढ़ाई भी कराना चाहते हैं, कॉलेज वगैरह खुलवाना चाहते हैं, तो क्रिश्चियन लोगों को दिया गया है। मुस्लिम है अपने मदरसे खुलवाना चाहते हैं, ठीक है, मदरसे खुलवाना चाहते हैं तो अपना शिक्षण संस्था का अपना व्यवस्था कराए। हिंदू है संस्कृत का प्रचार करना चाहते हैं तो संस्कृत कॉलेज खुलवा सकते हैं। तो इस तरह से अल्पसंख्यक वर्गों का अधिकार, ठीक है, यानी कि हिंदू में अल्पसंख्यक ही हो जाता है आने वाले समय में, ठीक है। चलिए अनुच्छेद बत्तीस, अनुच्छेद बत्तीस केवल मूल अधिकार ही नहीं है बल्कि मूल अधिकारों के क्रियान्वयन का माध्यम भी है। फिर से बता दूं, अनुच्छेद बत्तीस केवल मूल अधिकार ही नहीं है बल्कि मूल अधिकारों के क्रियान्वयन का माध्यम भी बताया गया है। तो अनुच्छेद बत्तीस जो है संवैधानिक उपचारों का अधिकार है, यानी कि संवैधानिक उपचारों के तहत न्यायालय द्वारा प्रदान की जाने वाली लगभग छह प्रकार की रिटों से यहाँ पर तात्पर्य है। यानी कि संवैधानिक उपचारों का अधिकार दिया गया है किसमें, अनुच्छेद बत्तीस में। और अनुच्छेद बत्तीस केवल मूल अधिकार ही नहीं है बल्कि यह मूल अधिकारों के क्रियान्वयन का माध्यम भी बताया गया है। तो अनुच्छेद बत्तीस संवैधानिक उपचारों का अधिकार, इसमें कुल बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध और अधिकार परीक्षा, यानी कि पांच प्रकार की रिटों के बारे में चर्चा की गई। क्या क्या? बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, अधिकार परीक्षा और उत्प्रेषण रिट। ठीक, आइए एक एक करके सभी को समझते हैं। नागरिकों के मूल अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद बत्तीस से लेकर पैंतीस तक दिया गया है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संवैधानिक उपचारों को संविधान का हृदय और आत्मा कहा है। इन, इनके पांच प्रकार के इन, इसके पांच प्रकार के प्रावधान किए गए हैं किसमें, आपके अनुच्छेद बत्तीस में। तो सबसे पहला जो आता है बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, निषेधाज्ञा, अधिकार परीक्षा और उत्प्रेषण writ, habeas corpus, mandamus, prohibition, ठीक है, the writ of quo warranto, ठीक है। चलिए एक एक करके क्लियर करते हैं। सबसे पहला है बंदी प्रत्यक्षीकरण रिट। बंदी प्रत्यक्षीकरण रिट द्वारा किसी भी गिरफ्तार व्यक्ति को न्यायालय के सामने प्रस्तुत किए जाने का आदेश दिया, जारी किया जाता है। यदि गिरफ्तारी का तरीका या कारण गैर कानूनी या संतोषजनक न हो तो न्यायालय व्यक्ति को छोड़ने का आदेश दे देता है। मान लीजिए आपकी गिरफ्तारी हो जाती है और पुलिस सही कारण नहीं बता पा रही है कि इन्हें किस लिए पकड़ा है, तो गिरफ्तारी का कानून तरीका जो है गैर कानूनी पाया गया या फिर उसका तरीका जो है सही नहीं पाया गया या संतोषजनक कारण नहीं बता पाई, तो उन व्यक्ति को छोड़ देने का अधिकार होता है। दूसरा देखते हैं परमादेश, सॉरी परमादेश रिट। यह आदेश उन परिस्थितियों में जारी किया जाता है जब न्यायालय को लगता है कि कोई सार्वजनिक पदाधिकारी अपने कानूनी और सार्वजनिक कर्तव्यों का पालन नहीं कर रहा है और इससे किसी व्यक्ति का मौलिक अधिकार क्या हो रहा है, प्रभावित हो रहा है। यानी कि सीधा सा मतलब है ये न्यायालय द्वारा जारी किया जाता है। जब किया जाता है, मान लीजिए कोई व्यक्ति है किसी संवैधानिक पद पर बैठा हुआ है, संवैधानिक पद पर बैठा हुआ है और वो क्या कर रहा है, उस पद की गरिमा जो है बनाने में सक्षम नहीं है, या फिर मान लीजिए आपको कोई जॉब करते हैं, जॉब करने के साथ क्या है कि जॉब किस लिए दी गई, मान लीजिए आप चूरन चूरन नहीं बेचते, मान लीजिए आप किसी को पढ़ाते हैं, सरकार आपको पैसे दे रही है, आप पढ़ाने के साथ वो पढ़ाने का काम तो कर ही नहीं रहे, साथ में कुछ और ऊटपटांग कार्य कर रहे हैं जिससे वो किसी और दूसरे व्यक्ति के क्या हो रहे हैं, मौलिक अधिकार का हनन हो रहा है या मौलिक अधिकार का, मौलिक अधिकार आप प्रभावित कर रहे हैं। या फिर मान लीजिए आप कोई और काम करते हैं, संवैधानिक पद पर आप बैठे हुए हैं, कर्तव्यों का आप पालन नहीं कर रहे हैं, आपको मान लीजिए किसी बड़ी पोस्ट पे आपको बैठा है, मान लीजिए डॉक्टर ही है, तो आप क्या कर रहे हैं, आपका काम जो है वो नहीं कर रहे हैं, तो इससे क्या होता है, परमादेश रिट के द्वारा आपको मौल आपको क्या किया जाता है, उन परिस्थितियों में जारी किया जाता है। निषेधाज्ञा रिट, जब किसी निचली अदालत अपने अधिकार क्षेत्र की अतिक्रमण कर किसी मुकदमे की सुनवाई करती है तो ऊपर की अदालत उसे ऐसा करने से रोकने के लिए निषेधाज्ञा का प्रतिषेध लेख जारी करती है। मान लीजिए कोई का, कार्य है वो जिला न्यायालय में होने जा रहा है और वो जिला न्यायालय की अधिकार क्षेत्र में नहीं आता है और हाई कोर्ट यानी कि हाई कोर्ट या फिर सुप्रीम कोर्ट का है, या फिर मान लीजिए जिला न्यायालय के लिए मान लीजिए कोई कार्य जो है हाई कोर्ट में किया जा रहा है, वो हाई कोर्ट की सीमा में या क्षेत्राधिकार में नहीं आ रहा है, और उसके लिए क्या करेगा, उसके लिए हाई कोर्ट क्या, सुप्रीम कोर्ट क्या करेगा, उस पर निषेधाज्ञा रिट जारी करेगा या निषेधाज्ञा प्रतिषेध लेख जारी करेगा। किस पर, उस निचली अदालत को, यानी कि हाई कोर्ट जो है, हाई कोर्ट मतलब इलाहाबाद हाई कोर्ट जो है जिला न्यायालय को कर सकता है, ठीक है, या फिर सुप्रीम कोर्ट जो है उस हाई कोर्ट को कर सकता है। फिर से बता दूं, जब कोई निचली अदालत अपने अधिकार क्षेत्र से क्या करती है, अतिक्रमण करती है, अतिक्रमण मतलब अधिकार क्षेत्र की जो सीमा है उसको लांघ जाती है। मान लीजिए किसी को फांसी की सजा सुनानी है, फांसी की सजा सुनानी है तो फांसी की सजा सुना रही है, जिला न्यायालय सुना सुना देता है, तो उसमें क्या है वो, वो उस अधिकार क्षेत्र में नहीं आता। या फिर मान लीजिए किसी केस की सुनवाई हो रही है और वो जिला न्यायालय में नहीं आता, जिला न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में नहीं आता है, तो इसके लिए निषेधाज्ञा रिट या निषेधाज्ञा लेख जारी किया जाता है। चलिए अधिकार परीक्षा के बारे में बात करते हैं। जब न्यायालय को लगता है कि कोई व्यक्ति ऐसे पद पर नियुक्त हो गया है जिस पर उसका कोई कानूनी अधिकार नहीं है, तब न्यायालय अधिकार परीक्षा आदेश जारी कर उस व्यक्ति को उस पद पर कार्य करने से रोक सकता है। मान लीजिए कोई जिले का, मान लीजिए कोई डीएम आया है या फिर कोई अन्य ऐसा पद है जिस पर वो क्या होने वाला है, आसीन होने वाला है, तो उसमें क्या होगा, न्यायालय को ऐसे लगता है कि वो पद के लायक नहीं है, कानूनी अधिकार उसका नहीं बनता है, तो उसको उसके लिए अधिकार परीक्षा आदेश जारी कर सकता है। उत्प्रेषण रिट, उत्प्रेषण की अगर बात करें तो जब कोई निचली अदालत या सरकारी अधिकारी बिना अधिकार के कोई ऐसा कार्य करता है तो न्यायालय इसके समक्ष विचाराधीन मामले को उसे रोककर उत्प्रेषण द्वारा उसके ऊपर की अदालत या समक्ष अधिकारी को हस्तांतरित कर देता है। यानी कि इसमें क्या है, आपको मैंने पीछे बताया था, यहाँ पर क्या था, निषेधाज्ञा में, निषेधाज्ञा में क्या होता है कि इसमें क्या हो, वो काम होने वाला होता है उसको रोक देता है, यानी कि मना कर देता है। लेकिन यहाँ पर क्या हो, उत्प्रेषण रिट में क्या होता है, मान लीजिए कोई अधिकारी है, मान लीजिए मैं सीएमओ हूँ किसी हॉस्पिटल, किसी जिले का, तो मान लीजिए कोई छोटा मोटा डॉक्टर है, कोई अधिकारी है मेरे नीचे का, तो वो कार्य जो कर रहा है सीएमओ लेवल का कर रहा है, तो उसको क्या करेगा, उसको निचली, उसे क्या कर दिया जाएगा, मना कर दिया जाएगा। या फिर मान लीजिए कोई निचली अदालत है, वो निचली अदालत या फिर सरकारी अधिकारी बिना अधिकार के वो कार्य करता है, तो न्यायालय उसके समक्ष विचाराधीन मामले को क्या कर सकता है, उठा के और ऊपरी यानी कि ऊपर की अदालत या समक्ष अधिकारी को हस्तांतरित कर देता है। इसमें क्या होता है, रोकता नहीं है बल्कि क्या करता है, उठाया और उत्प्रेषण रेट के तहत वो क्या कर देता है, ऊपरी अदालत में पहुंचा देता है या फिर ऊपरी अधिकारी को ट्रांसफर कर देता है। ये होगी आपकी रेट्स। ठीक है, आगे आगे बात करते हैं। चलिए साथियों बात करते हैं राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के बारे में, यानी कि directive principles of state policy. आइए समझते हैं हमारे जो directive principle of state of policy या हम कह सकते हैं राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं, उन्हें तीन भागों में बांटकर पढ़ सकते हैं। तो मैंने क्या बताया, निर्देशक सिद्धांतों का वर्गीकरण नीति निर्देशक तत्वों की व्यापकता को देखते हुए इन्हें कई भागों में बांटा जा सकता है। कुछ तत्व समाजवाद की स्थापना के लिए, जबकि कुछ गांधीवादी विचारों से प्रभावित हैं, तो कई तत्व जो है समाज के पिछड़े तथा दलित वर्गों के उत्थान के के बारे में जानकारी देते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं राज्य की नीति निर्देशक तत्वों का वर्गीकरण की अगर बात कर ली जाए तो सबसे पहले जो आता है वो है समाजवादी विशेषताओं की अगर बात की जाए, समाजवादी विशेषताओं की अगर बात की जाए तो सबसे पहले जो आता है वो कुछ प्रमुख अनुच्छेद जो आ जाते हैं समाजवादी विशेषता में, वो आ जाता है आपका अनुच्छेद अड़तीस, अनुच्छेद अड़तीस का, अड़तीस खा, अड़तीस गा, अड़तीस घा और अड़तीस अणा, उनतालीस का, बयालीस और बयालीस वो तैंतालीस का। गांधीवादी सिद्धांतों की अगर बात की जाए तो गांधीवादी सिद्धांतों में आपके अनुच्छेद जो है चालीस, तैंतालीस, तैंतालीस खा, छियालीस, सैंतालीस और अड़तालीस। उदारवादी सिद्धांत की अगर बात की जाए तो अनुच्छेद जो है चवालीस, पैंतालीस, अड़तालीस, अड़तालीस का, उनचास, पचास और इक्यावन। ये कुछ प्रमुख जो है नीति निर्देशक तत्वों का वर्गीकरण है। आइए एक एक करके पॉइंट क्लियर करते हैं। राज्य के नीति निर्देशक तत्व किस देश से लिए गए मैं आपको बता चुका था, तो आयरलैंड से ये लिए गए हैं। तो राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का वर्णन संविधान के भाग चार में अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन के अंतर्गत किया गया है। राज्य के नीति निर्देशक तत्व जो है केंद्र तथा राज्यों की सरकारों के नाम जारी ऐसे निर्देश हैं जो देश की शासन व्यवस्था के लिए मौलिक हैं। जिस तरह से हमारे मौलिक अधिकार हैं इसी तरह से राज्य के लिए या कहें राष्ट्र के जो शासन शासनकर्ता के लिए ये क्या है, कुछ प्रमुख मौलिक अधिकार हैं। राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उद्देश्य जनता के कल्याण को प्रोत्साहित करने वाली सामाजिक व्यवस्था का निर्माण करना है। नीति निर्देशक तत्वों को प्रशासकों की आचार संहिता भी कहा जाता है। यानी कि इससे क्या करना है, जो कल जनता है उसके कल्याण के लिए कार्य करना ही नीति निर्देशक तत्वों का क्या है, एक प्रमुख उद्देश्य इसमें दिया गया है। आइए देखते हैं अनुच्छेद छत्तीस से लेकर इक्यावन तक सोलह अनुच्छेदों की अगर बात की जाए, सोलह अनुच्छेदों में निर्देशक सिद्धांतों का वर्णन है।
जो कि आपका अनुच्छेद 36 से 37 की अगर बात की जाए तो अनुच्छेद 36 में राज्य शब्द को परिभाषित किया गया है। अनुच्छेद 37 जो है घोषणा करता है कि निर्देशक तत्व देश के शासन के मूलाधिकार हैं और निश्चय ही विधि बनाने में इन सिद्धांतों को लागू करना राज्य का कर्तव्य होगा। और कर्तव्य के बारे में कहें तो कर्तव्य जो है बाध्यकारी नहीं होते हैं। कर्तव्य का मतलब ये होता है कि आपको माता पिता का कहना मानना चाहिए। आपके माता पिता ने आपको बड़ा कर दिया, खूब खिलाया पिलाया, अब आपका कर्तव्य ये बनता है कि आप उनकी सेवा करें। अब आप उनकी सेवा करें या न करें तो क्या वो आपको सजा दिलवा देंगे? क्या वो आपको कोर्ट में घसीट के जाएंगे? नहीं ना। अब आपके लिए माँ बाप ने सब कुछ कर दिया, उन्हें आपको बड़ा कर दिया, तो आपका कर्तव्य बनता है कि उनकी सेवा करें। अब ये बाध्यकारी नहीं है, करें या न करें समझ के ऊपर है। आप समझदार हैं तो करेंगे, नहीं समझदार हैं तो नहीं करेंगे, तो आप अंदाजा लगा सकते हैं। इसमें कुछ स्पेशल डिस्कशन करने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। ये सिद्धांत किसी भी न्यायालय में परिवर्तनीय नहीं है, यानी कि आप अगर कोई सरकार है, मान लीजिए मान लीजिए नेताजी, हमारे जो नेताजी हैं, जैसे कि हमारे माननीय नरेंद्र मोदी जी जो है प्रधानमंत्री हैं, वो आते हैं और आपसे कहते हैं पंद्रह पंद्रह लाख जो है हम आपको देंगे। अब मान लीजिए उन्होंने वादा कर दिया, अब कोई जाके उन्होंने कह दिया, हमने मान लिया, अब वो बाद में मुकर जाए कि हम पंद्रह लाख नहीं देंगे, तो भैया क्या न्यायालय में कोर्ट में जो है जबरदस्ती करवाएंगे? नहीं ना। या फिर मान लीजिए पप्पू जो है हमारा सोने से सोना आलू डाल के सोना बनाने वाली मशीन की बात करता है, क्या उसने मशीन कभी दी? हर व्यक्ति बेरोजगार को बहत्तर हजार रुपये महीने देने की बात करता है, क्या उसने दी? तो ये क्या है, ये कर्तव्य है। कर्तव्य जो है न्यायालय द्वारा परिवर्तनीय नहीं होंगे। इसका मतलब ये है कि न्यायपालिका राज्य को निर्देशक तत्वों के अंतर्गत किसी कर्तव्य को निभाने के लिए विवश नहीं कर सकती कि आपने इतना बोला था तो आपको इतना देना चाहिए। या फिर मान लीजिए आप जो है वोट मांगने जब आए थे ऐसे करके, क्योंकि जब जो चरण जो होते हैं, जब आप जैसे मान लीजिए प्रधानी के चुनाव हो रहे हैं, प्रधानी के चरण जो हैं दो चरणों में चुनाव होते हैं। पहला चरण जो होता है जब प्रधानी के चुनाव आने से पहले, यानी कि जब प्रचार हो रहा होता है, तो प्रधान जो होगा, जो, जो प्रधान का जो प्रधानी के लिए खड़ा है, वो क्या है कि वोटर जो वोट देने वाला है उसके चरण में होगा, और जैसे ही वो प्रधानी जीत जाएगा उसके बाद प्रधान के चरणों में वोटर होंगे। तो दो चरणों में जैसे होता है। तो यहाँ पर क्या है कि मान लीजिए प्रधान जी जो आते हैं और ऐसे करके हाथ जोड़ के आते हैं कि दीदी दीदी, हाँ बताइए, वोटर से कहते हैं जो वोट देने वाला है, दीदी हमको खटिया पे देना आप, मतलब वोट जो है हमारे चुनाव चिन्ह जो है खटिया है, उस पर खटिया पे देना है। ओके सर हम आपको खटिया पे देंगे, टेंशन मत लो, खटिया जो है हम, हमेशा हमारी फेवरेट रही है, तो क्या है खटिया पे देना। लेकिन खटिया पे देने के बाद आप क्या करेंगे कि आप हमारी ये रोड बनवा देंगे। अरे कैसी बातें कर रहे हैं, रोड बनवा देंगे। अब उन्होंने खटिया पे दी, दे दिया जाके, उन्होंने जब खटिया पे दे दिया, देने के बाद अब बारी आई सड़क की, नेताजी हमारे मुकर गए। तो क्या भैया हम कोर्ट में जाएंगे कि ये वोट मांगने आए थे, इन्होंने कहा हमको खटिया पे देना, हमने खटिया पे जाके तुरंत अंगूठा लगाया और वोट दे के आए हैं। अब बा-, बात, बात जो है सड़क बनवाने की है, तो इन्होंने कहा कि भैया सड़क जो है मर्जी है हमारी, तो वही वाली बात है। फिर अगली बार दोबारा चुनाव आया, दोबारा चुनाव आया, अब की बार आए वही उसी वोटर के पास, मैं, मैं भी पहुंचा, मैं भी पहुंचा, मैडम जी हमको वोट देना। अरे काय पे देना है आपको कि हमारा चुनाव चिन्ह छाता है, तो नए हो कि हाँ नए हैं, तो चुनाव चिन्ह छाता है, हाँ हमने कि हाँ, तो हमने कहा कि आपकी रोड बनवा देंगे। अरे पिछले वालों को भी तो हम दे के आए थे वोट, अच्छे से दिया था उनको और याद भी था, उनसे कहा था ये रोड बनवा देना। मैंने कि मैडम जी आप बेफिक्र रहिए, हम बनवाएंगे ना, आप हमको चिताइए ना। ठीक है कोई बात नहीं। उनके तब तक पीछे से एक बब्बा बोले, आता ना जाता चुनाव चिन्ह छाता, ये बनवा देंगे रोड, जब पुराने वाले हमारे बहुत खास थे ये बनवाएंगे। तो यहाँ पे क्या है कि सीधा सा मतलब ये कि अगर आपने कर दिया, मतलब चाहे फिर प्रधान की बात कर लीजिए, सांसद की बात कर लीजिए, या फिर विधायक की बात कर लीजिए, या फिर किसी का भी कर लीजिए, यानी कि आपको कोर्ट जो है विवश नहीं कर सकती इन मामलों की। फिर से बता दूं कि ये सिद्धांत किसी न्यायालय में परिवर्तनीय नहीं है। उसका मतलब यह है कि न्यायपालिका राज्य को निर्देशक तत्वों के अंतर्गत किसी कर्तव्य को निभाने के लिए विवश नहीं कर सकती। इसके बाद अनुच्छेद अड़तीस में क्या दिया है, तो अनुच्छेद अड़तीस राज्य ऐसी सामाजिक व्यवस्था बनाएगा जो सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय को क्या करता हो, सुनिश्चित करता हो, भारत को लोक कल्याण की दिशा में क्या करता हो, अग्रसर भी करता हो। आइए अनुच्छेद उनतालीस की बात की जाए तो अनुच्छेद उनतालीस जो है राज्य अपनी नीतियों का संचालन इस प्रकार से करेगा जिससे पुरुष और स्त्री सभी नागरिकों को समान रूप से जीविका के पर्याप्त सिद्धांत प्राप्त करने का अधिकार मिल सके। इसको तो आप जानते होंगे, स्त्री और पुरुष के लिए समान क्या कर सके, वो इस तरह से कार्य करे या फिर इस तरह से करे कि जीविकोपार्जन के लिए उससे क्या मिल सके, आ, मतलब सिद्धांत प्राप्त करने का अधिकार मिल सके। अनुच्छेद उनतालीस का की अगर बात की जाए तो उन्नीस सौ छिहत्तर में बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा यह जोड़ा जाता है, अनुच्छेद स्थापित किया जाता है। इसके अनुसार निःशुल्क विधिक सहायता और सभी के लिए समान न्याय की प्राप्ति करवाना राज्य का कर्तव्य घोषित कर दिया गया था। यानी कि विधिक एवं निःशुल्क विधिक, विधिक का मतलब, विधिक का मतलब होता है कानूनी सलाह, निःशुल्क कानूनी सहायता और सभी के लिए समान न्याय की व्यवस्था का प्रावधान आपके उनतालीस का में कर दिया था। अनुच्छेद चालीस की अगर बात की तो राज्य ग्राम पंचायतों के गठन के लिए ऐसे कदम उठाएगा जिससे पंचायतों की स्वायत्त शासन की इकाई के रूप में कार्य क्षमता बना, कार्य कार्यक्षम बनाया जा सके। फिर से बता दूं, अनुच्छेद चालीस में राज्य में, राज्य जो है, राज्य मतलब देश की बात हो रही है, भारत देश के बारे में बात हो रही है। राज्य यहाँ पर ग्राम पंचायतों के गठन के लिए ऐसे कदम उठाएगा जिससे पंचायतों को स्वायत्त शासन की इकाई के रूप में कार्यक्षम बनाया जा सके, यानी कि स्थानीय स्वशासन को मजबूत बनाया जा सके, ताकि सत्ता जो है या कहें केंद्राभिमुख होने लगे। केंद्राभिमुखी कैसे होने लगे, केंद्राभिमुख से किस ओर जाने लगे, नीचे से ऊपर की ओर बढ़े, यानी कि नीचे पावर ज्यादा आ जाए, ताकि जब एक व्यक्ति, जैसे मान लीजिए गांव बहुत मजबूत हो जाए तो सारे गांव जब मजबूत हो जाएंगे तो एक जिला मजबूत हो जाएगा, सारे जिले मजबूत हो गए तो फिर एक राज्य मजबूत हो जाएगा। तो ऐसे क्या चाहते हैं कि हर एक व्यक्ति जो एक छोटी इकाई होती है, गांव सबसे छोटी निम्न स्तर की इकाई मान सकते हैं, तो गांव का हर व्यक्ति अगर सक्षम हो जाएगा तो वो जिला सक्षम हो जाएगा। तो यहाँ पर ग्राम पंचायतों को गठन के लिए कदम उठाएगा, जिससे क्या हो, ग्राम पंचायतों को स्वायत्त शासन की इकाई के रूप में कार्यक्षम बनाया जा सके, यानी कि उन्हें अपने आप में इतना सक्षम कर दिया जाए कि उन्हें किसी के सामने हाथ जोड़ने की आवश्यकता ना पड़े। इसके अनुच्छेद उनतालीस की अगर बात की जाए तो राज्य आर्थिक सामर्थ्य विकास की सीमाओं के भीतर काम करने के लिए शिक्षा पाने और बेरोजगारी, बुढ़ापा, बीमारी और निःशक्तता तथा अन्य अर्ह अभाव की दशा में लोक सहायता पाने के अधिकार को प्राप्त कराने का प्रभावी उपाय करे। यानी कि इसका मतलब है आर्थिक सामर्थ्य विकास की सीमाओं के भीतर, यानी कि जितना आर्थिक सामर्थ्य और विकास की सीमाओं के भीतर का मतलब यह है कि आर्थिक सामर्थ्य का मतलब जितना मनी है, सरकार जितना कर सकती है, जितना जायज है, ये नहीं कि सबको दस दस मतलब मोदी जी ने कह दिया पंद्रह लाख देंगे, मतलब अगर पंद्रह नहीं तो दो दो हजार रुपये तो अकाउंट में आएंगे, तो वो दो हजार देते हैं किसी के लिए, वृद्धाश्रम, वृद्धा, वृद्धों के लिए पेंशन बनवा दी है, कहीं कोई व्यवस्था कर दी है, कहीं बीमा योजना कर दी है, तो कहीं कोई, तो इस तरह से मैंने क्या बताया, जितना आर्थिक सामर्थ्य के आधार पर जितना वो कर सकता है, मेरी औकात जो है दो रुपए की है तो मैं दो रुपए का काम आपके लिए कर दूंगा, मेरी जितनी क्षमता है मैं उतना कर सकता हूं। तो आर्थिक सामर्थ्य के आधार पर, यानी कि आर्थिक सामर्थ्य के भीतर काम पाने के, यानी कि लोगों को रोजगार दिया जा सके, शिक्षा पाने के यानी कि लोगों को अच्छी शिक्षा दी जा सके, लोगों को बेरोजगारी का जो है बेरोजगारी से दूर किया जा सके, यानी कि उनको रोजगार दिया जा सके, बुढ़ापे में मान लीजिए पेंशन की व्यवस्था कराई जा सके, बीमारी में उन्हें निःशुल्क चिकित्सक जो है सुविधाएं प्रदान कराई जा सके। ठीक है, तो इस तरह की कुछ दशाओं में लोक सहायता पाने का अधिकारी बनाया जा सके। अनुच्छेद बयालीस में राज्य विशेषतः महिलाओं के संबंध में काम की न्याय संगत और मनोवांछित दशाओं तथा प्रसूति सहायता का उपबंध करे। सीधा सा मतलब है कि महिलाओं के लिए क्या करे, संबंध में काम की न्याय संगत और मनोवांछित दशाओं का तथा प्रसूति सहायता का उपबंध करे। यानी कि मान लीजिए कोई गरीब महिला है और उसके पास क्या है, वो पेट से है, जब पेट से आने के बाद जब समय पूरा होता है, नौ महीने का जब समय आता है, तो नौ महीने के समय आने के बाद वो क्या करती हैं, वो जाती हैं एक हॉस्पिटल में। तो जायज़ सी बात है कि उन्हें ऐसी व्यवस्था की जाए कि उन्हें आर्थिक सहायता दी जाए ताकि वो क्या कर सकें, अच्छे किसी यानी कि अच्छी स्वास्थ्य सुविधाएं पा सकें, ताकि उन्हें, क्योंकि बेचारी जानते हैं वो नौ महीने उस खून से अपने बच्चे को सींचती हैं, उसके बाद फिर जब उनका वो पैसे की वजह से कहीं बेचारी कहाँ न करवा लें, घर में न करवा लें, घर में क्या हो सकता है कोई डॉक्टर नहीं होंगी, कोई दिक्कत हो जाती है, ब्लीडिंग व्लीडिंग कोई भी एक्स वाई जेड दिक्कत हो तो हॉस्पिटल में होंगी तो तुरंत जो है एकदम सेवा जो है मुहैया हो जाएगी, ब्लड की आवश्यकता तो ब्लड मिल जाएगा। तो यहाँ पे क्या है, प्रसूति सहायता पान का उपबंध कराए। जैसे कि आपको पता होगा कि सरकार जो है अगर आप सरकारी हॉस्पिटल में कराते हैं तो काफ़ी कुछ पैसा मिलता है। उसके बाद मनोवांछित काम की मनोवांछित दशा का मतलब न्याय संगत और मनोवांछित दशाओं का क्या कर सके, महिलाओं के संबंध में व्यवस्था कर सके या उपबंध कर सके। मनोवांछित का मतलब कोई महिला है, महिला जो है काम करने जाती है तो ऐसी व्यवस्था कराई जा सके ताकि उनका जो है शोषण न हो, यानी कि जायज है। जैसे कि मान लीजिए कहीं पर मान लीजिए कोई मैं हूँ, मेरी बीवी है, मैं बहुत ज़्यादा गरीब हूँ, मेरे घर में नहीं है खाने को, घर में नहीं है खाने और मछली बनाने वाली कहानी, मेरे में घर में नहीं है खाने को, मेरी पत्नी कह रही है कि अपने को कुछ चाहिए, तो मैंने कहा भाई अभी तो नहीं, हम काम करके जितना लाते हैं उतने से बात नहीं बनती है। तो हमारी जो मैडम है वो काम करने के लिए चली, पढ़ी लिखी थी नहीं तो बाहर काम करने गई, कहाँ गई, मजदूरी करने गई। तो अब वो मजदूरी तो करने गई हैं, उन्हें देखा यार मजदूरी करने गई हैं तो उन पर लोग गलत वो देख रहे हैं, तो मनोवांछित यानी कि वो ये चाहती हैं कि वो चलो काम करने गई, पैसे वहां से उन्हें मिलेंगे, लेकिन उन्हें जो एक माहौल है, न्याय संगत जो एक माहौल चाहिए उन्हें, मान लीजिए आप कहीं पर मान लीजिए किसी हॉस्पिटल में, हॉस्पिटल में मान लीजिए महिलाएं जा रही हैं, वहां पर क्या है, टॉयलेट की व्यवस्था नहीं है, टॉयलेट की व्यवस्था नहीं है, ऐसी करके एक दीवार सी बनी है, और जब आ, जब महिलाएं खड़ी होंगी तो उनका इतना हिस्सा निकलता है, इतना हिस्सा निकलता है, तो उससे क्या होती है, दिक्कत होती है। मतलब महिलाओं के लिए सारी जो व्यवस्था होनी चाहिए जो कि वो चाहती हैं, जैसे कि अच्छी टॉयलेट हो, कहीं पर कोई दिक्कत हो तो उनकी पूरी देखरेख हो, कहीं पर काम कर रही हैं तो वहाँ पर सही से व्यवस्था की जा सके। तो ये एक छोटा मोटा क्या करे राज्य के ये उप राज्य का ये कर्तव्य होगा, माने या ना माने ये बात की बात है। अनुच्छेद तैंतालीस, राज्य कर्मकारों के कार्य क्षेत्र में पर स्थित न्यूनतम मजदूरी व सुविधा के संबंध में अपेक्षित प्रावधान करे, यानी कि जो सरकार है वो ये देखे कि आसपास के क्षेत्र में जो कार्य कर रहे हैं मजदूर या फिर जो भी उन्हें पैसा मिल रहा है काम करने के बाद वो न्याय संगत है, या फिर मान लीजिए जो वो कहीं किसी विशेष क्षेत्र में काम करने जाते हैं वहाँ पे जो बेसिक या कहें जो मूलभूत सुविधाएं हैं वो पूरी हो पा रही हैं उनकी कि नहीं, तो इन सभी का इसमें प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट जो है अनुच्छेद तैंतालीस का में राज्य उपयुक्त विधान अथवा अन्य किसी रीत से किसी उद्योग में लगे हुए उपक्रमों, संस्थाओं अथवा संगठनों के प्रबंध में कर्मकारों की भागीदारी को सुनिश्चित करने के लिए कदम उठाएगा। अनुच्छेद तैंतालीस खा की बात करें, राज्य सहकारी समितियों के स्वैच्छिक संगठन, स्वायत्त कार्यकरण, लोकतांत्रिक नियंत्रण तथा पेशेवर प्रबंधन को बढ़ाने का प्रयास करेगा। अनुच्छेद चवालीस की अगर बात करें, राज्य भारत के समस्त राज्य क्षेत्र में सभी नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता का क्या करेगा, बनाने का प्रयास करेगा। सिविल संहिता मतलब सबके लिए समान कानूनी अधिकार की व्यवस्था करेगा। अनुच्छेद पैंतालीस में राज्य इस संविधान के प्रारंभ से 10 वर्ष की अवधि के भीतर सभी बालकों को जो कि 14 वर्ष की आयु पूरी करने तक निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा देने के लिए उपबंध करने का प्रयास करेगा। यानी कि आपको पता है सर्व शिक्षा अभियान जो था इसी के तहत ही आपका जो 14 वर्ष से कम की आयु हैं, आयु के बच्चे जो हैं उन सभी को निःशुल्क निःशुल्क शिक्षा दिलाने या निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा देने का उपबंध कराने का प्रयास करेगा। अनुच्छेद छियासी में संविधान संशोधन के तहत नया प्रावधान ये किया गया कि राज्य सभी बालकों के लिए छः वर्ष की आयु पूरी करने तक प्रारंभिक बाल्यावस्था देखरेख और शिक्षा देने के उपबंध करने का प्रयास करेगा। ठीक है, चलिए अनुच्छेद छियालीस में देखते हैं, राज्य जनता के दुर्बल वर्ग, दुर्बल जो कमजोर वर्ग हैं, जैसे कि आपके अनुसूचित जातियां हो गई, जनजातियों की शिक्षा और अर्थ संबंधी, अर्थ मतलब पैसे से संबंधित हितों की विशेष सावधानी से अभिवृद्धि करेगा और सामाजिक अन्याय और सभी प्रकार के शोषण से उनकी रक्षा करेगा। यानी कि मान लीजिए कोई दलित है, दलित तो मतलब एक राजनीतिक मुद्दा के अलावा और कुछ नहीं है, क्योंकि दलित जो है कुछ नहीं होता है। दलित हर वो व्यक्ति होता है, जात से दलित बनाया जाता है, लेकिन जात से दलित कोई नहीं होता है। हर वो व्यक्ति जो पैसे से कमजोर है उसको दलित बोला जाता है, दबा पिछड़ा उसको बोला जाता है। तो दलित शब्द कुछ नहीं होता है। यहाँ पे जनजातियों, अनुसूचित जातियों और जनजातियों के बारे में बात हो रही है। मान लीजिए कोई दबा पिछड़ा वर्ग है तो उनके लिए सरकार क्या करेगी, अच्छी शिक्षा की व्यवस्था करेगी, अर्थ संबंधी कुछ पैसे से अगर मदद हो सके तो वो मदद की वृद्धि करेगी, ताकि वो क्या कर सकें, अपने आप का विकास कर सकें। क्योंकि मान लीजिए मैं गरीब हूँ तो मेरा बेटा अगर नहीं पढ़ पाता है तो आने वाले समय में उसका पीढ़ी भी, यानी कि वो लौट फेर के जब उसकी शादी करा देंगे तो वो भी अनपढ़ होगा, तो उसकी पीढ़ी भी गरीबी में ही कट जाएगी। तो वहाँ पर क्या है, शिक्षा संबंधित, अर्थ संबंधी जो संबंधी जो हित हैं उनमें सावधानी, विशेष सावधानी के साथ क्या करेगी, अभिवृद्धि करेगी। ठीक है, सामाजिक अन्याय और सभी प्रकार के शोषण से उनकी रक्षा करेगी। अनुच्छेद सैंतालीस की अगर बात की जाए तो राज्य नागरिक के पोषण स्तर व जीवन स्तर की वृद्धि के लिए लोक स्वास्थ्य और औषधियां निर्माण, नशा मुक्ति के संबंध में प्रावधान भी करेगा। यानी कि नशा मुक्ति, औषधियां, औषधि निर्माण यानी दवाइयों का निर्माण करेगा। लोक स्वास्थ्य यानी कि सभी के लिए निःशुल्क जो है आपका दवा वगैरह का वितरण करेगा, जो भी जैसी भी कोई बीमारी है उसका इलाज कराने की व्यवस्था करेगा। नशा मुक्ति के संबंध में प्रावधान करेगा। जैसे कि मान लीजिए कि बिहार की जो सरकार है उसने क्या कर दिया था, आपके दारू को बंद करा दिया था, दारू दारू जिसको मिल जाए उसको मारू, तो ऐसे करके कविता भी है। तो बिहार की क्या है, नशा मुक्ति के संबंध में प्रावधान करेगी। जैसे कि मान लीजिए मैं हूँ, मैं मजदूरी करने जाता हूँ, डेढ़ सौ नहीं तो अब तो ज़्यादा हो गया, साढ़े तीन सौ रुपया मुझको मिलता है। घर पे आया, मैंने दो सौ रुपये का पौआ पी लिया, दो सौ रुपये का पौआ पी लिया, अब बचे कितने, डेढ़ सौ रुपये। डेढ़ सौ रुपये जब पहुंचे तो रास्ते में जो था हमको पौआ तो अब पता नहीं कितने का था, आपको को आइडिया नहीं, मतलब पौआ हुआ जितने का भी आता उन्होंने ढाई सौ रुपये की पी ली, और ढाई सौ रुपये की पीने के बाद पचास रुपये के रास्ते में अंडे खा लिए, क्योंकि बताते हैं शराब के साथ कबाब होना चाहिए, तो खा लिए बच्चे पचास रुपये। पचास रुपये में पूरे दिन काम करके आया, पचास रुपये में क्या घर चल जाएगा उसके, मेरे दो बच्चे हैं। तो ऐसे क्या है, नशा मुक्ति, ताकि जो गरीब है वो और गरीब आने की स्थिति में ना हो, क्योंकि अगर वो तीन सौ रुपये, साढ़े तीन सौ रुपये घर पे पहुंचाता है, उसमें मान लीजिए उसका सौ रुपये, सौ सवा सौ रुपये का अगर पूरे दिन खर्चा है तो भी वो कम से कम मान लीजिए मोटा मोटी डेढ़ सौ रुपये तो बचा ही पाएगा। डेढ़ सौ रुपये मान लीजिए पत्नी को दे देगा तो वो अपना घर गृहस्थी का सेटअप बना लेगा, बच्चे की पढ़ाई है और थोड़ी सी बीमारी बीमारी है, तमाम चीज़ें। तो उससे क्या है कि परिवार जो है एक मतलब क्लास जो है उसकी बनी रहेगी, ताकि थोड़ा सा उसका, क्योंकि आप मान लीजिए उन्होंने क्या किया, जो सब सबकी दारू पी ली, अब बच्चे जो है बीमार हैं, पढ़ाई हो नहीं पा रही, अशिक्षा है, गरीबी है, बेरोजगारी तो एक तरह से मान ही सकते हैं क्योंकि पैसे जितने कमाए उन सभी का पी लिया तो क्या उन पे बचा, तो एक तरह से वो बेरोजगारी है अगर नशा अगर कर रहे हैं तो। इस तरह से क्या है, नशा मुक्ति संबंधित कुछ प्रावधान भी करेगा। अनुच्छेद 48 पशु और पशुपालन का संगठन। अनुच्छेद 48 का राज्य क्षेत्र के पर्यावरण की पर्यावरण की संरक्षण या पर्यावरण का संरक्षा व्यवस्था उसमें सुधार करने का और वन तथा वन्य जीवों की रक्षा करने का प्रयास करेगा। ठीक है, उसके बाद अनुच्छेद उनचास की बात करें, राज्य राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों, स्थानों और वस्तुओं के संरक्षण हेतु विशेष प्रयास करेगा। ठीक है, राष्ट्रीय महत्व के स्मारक जैसे कि आपका ताजमहल हो गया, लाल किला हो गया, कुतुब मीनार हो गई, इस तरह के ये राष्ट्रीय स्तर के जो स्मारक हैं, स्थान हैं जैसे कुछ। अनुच्छेद पचास राज्य की लोक सेवा में लोक सेवाओं में न्याय न्यायपालिका को कार्यपालिका से पृथक करने के लिए राज्य जो है कदम उठाएगा। अनुच्छेद इक्यावन की अगर बात की जाए तो अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि के लिए राज्य जो है प्रयास करेगा, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के लिए अभिवृद्धि यानी कि सुरक्षा को बढ़ाना और अंतर्राष्ट्रीय शांति बनी रहे आसपास के इस तरह से लोगों से, जैसे पाकिस्तान से बहुत ज़्यादा प्रेम करेगा, भूटान से बहुत ज़्यादा, श्रीलंका से, ताकि जो है अंतर्राष्ट्रीय शांति बनी रहे। नेक्स्ट देखते हैं, भारत के संदर्भ में राज्य के नीति निर्देशक तत्व का महत्व देख लेते हैं। इन प्रावधानों के माध्यम से समाज के कमजोर वर्गों के लिए राजनीतिक, आर्थिक एवं सामाजिक न्याय को सुरक्षित किया जा सकता है। ये नागरिकों के अवसर व पदों की समानता सुनिश्चित करते हैं। ये व्यक्ति की गरिमा व राष्ट्र की एकता अखंडता को सुनिश्चित करते हैं। ये नीति निर्देशक तत्व। सरकार जो है नीति निर्देशक तत्व के लिए नैतिक रूप से बाध्य है, कानूनी रूप से नहीं कि वह कमजोर वर्ग के हित में कोई कदम उठाए। वो उठाती है तो सही और नहीं उठाती है तो सही, कानूनी रूप से नहीं है, नहीं उठाती है तो आप उस पर केस नहीं कर सकते। ये प्रावधान अंतर्राष्ट्रीय शांति व सुरक्षा को बढ़ावा देने में राष्ट्र की भूमिका भी सुनिश्चित करते हैं। ठीक है, नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत निर्मित विभिन्न अधिनियम देख लेते हैं। कुछ ऐसे तत्व जो नीति निर्देशक तत्व के कारण कुछ ऐसे अधिनियम जिनका बनाया गया है, जिनको मातृत्व लाभ अधिनियम 1961 में अनुच्छेद 42 के प्रभाव के कारण, अनुच्छेद 42 में क्या है आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। छियासी में संविधान संशोधन 2002 द्वारा अनुच्छेद 21 का जोड़कर शिक्षा को मौलिक अधिकार के रूप में स्थापित करना अनुच्छेद 45 का प्रभाव था। पर्यावरण वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 अनुच्छेद 48 का प्रभाव था, 48 का का प्रभाव था, तो अनुच्छेद 48 का में क्या था आपको बताना है। दंड प्रक्रिया संहिता 1973 बनाया गया, लोक सेवाओं में कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण अनुच्छेद 50 का प्रभाव था। योजना आयोग की स्थापना की गई थी, अनुच्छेद 38 का प्रभाव था। ठीक है, महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्राम रोजगार गारंटी अधिनियम 2005 अनुच्छेद 41 का प्रभाव था। क्या था अनुच्छेद 41 में आपको बताना है। चलिए, न्यूनतम मजदूरी अधिनियम 1948 अनुच्छेद 39 का प्रभाव था, ठीक है। चलिए चलिए साथियों बात करते हैं फंडामेंटल ड्यूटीज, मूल कर्तव्यों के बारे में, ठीक है। आइए समझते हैं मूल कर्तव्य क्या है। जिस तरह से राज्य के नीति निर्देशक तत्व किसी राष्ट्र के या फिर शासन के लिए मूल कर्तव्य थे, इसी तरह से हमारे लिए, हम भारत के लोगों के लिए मूल कर्तव्य यानी फंडामेंटल ड्यूटीज है, ठीक है। मूल कर्तव्य पहले संविधान में नहीं थे। इन्हें स्वर्ण सिंह समिति की संतुष्टि यानी कि के सिफारिश के आधार पर बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 द्वारा जोड़ा गया था। संविधान में एक नया अध्याय चार का अनुच्छेद इक्यावन का जोड़कर नागरिकों के लिए कुल दस मौलिक कर्तव्यों का समावेश किया गया था, ठीक है। जब संविधान का उन्नीस छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास में जब संविधान लागू होता है तब आपके मौलिक कर्तव्य नहीं थे। वर्तमान में अनुच्छेद इक्यावन का के अंतर्गत मौलिक कर्तव्यों की संख्या जो है ग्यारह है, जो कि यहाँ पर सबसे पहला देख लेते हैं, संविधान का पालन करें, उसके आदर्शों, संस्थाओं, राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान का भी आदर करना चाहिए। सबसे पहला जो है कर्तव्य क्या है, संविधान का पालन करें, उसके आदर्शों का, यानी कि जो संविधान में प्रमुख जो आदर्श हैं, आदर्श का मतलब जिनके द्वारा लिखा गया था, जिनके द्वारा उसमें योगदान था, वो उनके आदर्श हो गए। संस्थाओं जैसे कि कुछ संवैधानिक संस्थाएं, उनका सम्मान करना चाहिए। राष्ट्रध्वज का यानी कि जो हमारा झंडा है उसका सम्मान करना चाहिए। राष्ट्रगान जन गण मन अधिनायक जो है हमारा जन राष्ट्रगान है उसका क्या करना चाहिए, सम्मान करना चाहिए। कर्तव्य है, बाध्यकारी नहीं है, ये कानून के द्वारा जबरदस्ती भी नहीं थोपा जा सकता। तो कर्तव्य जो है अपने स्वेच्छा से कर सकते हैं, किसी की जोर जबरदस्ती नहीं है, ठीक है। आप सम्मान करें ना करें, अपमान करने का आपको अधिकार नहीं है। सीधा सा मतलब यह है कि आपको माता पिता ने बड़ा पढ़ा लिखा कर बड़ा कर दिया, उसके बाद जब आप बड़े हुए तो आपका भी हक बनता है कि आप उनके लिए कुछ करें। लेकिन अब आप बारी आती है आपकी तो आप मुकर जाते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता इससे। लेकिन आप तो समझदार हैं, कहीं से भी थोड़ी बुद्धि है, आप अन्न खाते हैं, समझदार होंगे तो करेंगे। दूसरा देखते हैं, स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्शों को हृदय में संजोए रखें और उनका पालन करें। जैसे कि हमारे नेताजी सुभाष चंद्र बोस, पंडित जवाहरलाल नेहरू, भगत सिंह, महात्मा गांधी, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, अबुल कलाम आज़ाद और बहुत से ऐसे जिन्होंने स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान या राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान अपनी क्या दी, आहुति दी प्राणों की, या फिर उसमें सहयोग किया, तो उनको हृदय में संजोए रखें, यानी कि यहाँ पर रखें और मन में एकदम उनके लिए आदर सम्मान का भाव रखें और उनके बदतमीजी ना दें, यानी कि उनसे प्रेम करें, न करें तो कोई फर्क भी नहीं पड़ता, लेकिन उनकी बेइज्जती भी ना करें। तीसरा देखते हैं, भारत को प्रभुता, ए, भारत की प्रभुता, एक, एकता, अखंडता की रक्षा करें और उसे अक्षुण्ण रखें। यानी कि भारत जो है, भारत की एकता, तू हिंदू है, मुसलमान है, सिख है, ईसाई, इसमें ना बांटें। तू दलित है, हम खलित हैं, तू नीचा है, हम ऊंचा है, मतलब इससे क्या है कि आपस में प्रेम भाव रखें ताकि जो है समाज टूट ना पाए, गांव टूट ना पाए, जिला टूट ना पाए, राज्य टूट ना पाए, देश टूट ना पाए, और ये सब क्या हो सके, भारत की अखंडता अक्षुण्ण बनी रहे। ठीक है, देश की रक्षा करें और आह्वान किए जाने पर राष्ट्र की सेवा करें। सीधा मतलब देश की आपको रक्षा करनी है। इसके साथ ही मान लीजिए कल पाकिस्तान जो है, पाकिस्तान क्या चिरकुट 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 स्थान नाम है उसका, तो मान लीजिए चिरकुट स्थान जो है आप पर गलती से हमला कर देता है, पहले उसकी इतनी औकात नहीं कि वो हमला कर दे, कोई देश है जो हमला कर देता है मान लीजिए, तो आप क्या है देश की रक्षा करें और आह्वान करने पर यानी कि बुलाए जाने पर, क्योंकि देश के खातिर कौन लड़ेगा, हम लड़ेंगे, देश की रक्षा कौन करेगा, हम करेंगे, देश के खातिर कौन मरेगा, तो जैसी मरने की बारी आई वैसी आप घर चले गए। ऐसे नहीं, मतलब बारी आए प्राण की आहुति देने की तो आप उसके लिए भी डटे रहें, क्योंकि भाषणबाजी से जरूरत नहीं है। कभी कभी जोश जो है, कहते हैं हिम्मत बताई नहीं, कभी कभी दिखाई भी जाती है। आपके अंदर हिम्मत कितनी है तो वो दिख जाएगी। आप कितना ही बताते रहेंगे, हम तोप से उड़ा देंगे, ये कर देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, मतलब आता ना जाता और चुनाव चिन्ह छाता वाली फीलिंग है कि आपको आता जाता कुछ नहीं है, हिम्मत वगैरह कुछ नहीं, खामी खामी छोड़े जा रहे हैं। तो यहाँ पर क्या है कि देश की रक्षा करें और आह्वान करना मतलब जब बुलाया जाए यानी कॉल की जाए तो ये नहीं कि आप हमारा फोन ना उठाएं, समझ पा रहे हैं, मतलब आपने मलाई खा ली, मलाई करने खाने के बाद जब मूल कर्तव्य यानी कर्तव्य की बारी आई, अब कर्तव्य परायण नहीं, जब आपको कार्य करने की बारी आई तब आप मुकर जाएं। मतलब देश की मतलब मोदी जी से आप अकाउंट में टाइम टाइम पर माल डलवा रहे हैं, पैसे डलवा रहे हैं, देश की खातिर जो है आप जब लड़ने की बारी आई तो आप मुकर जाएं, तो नहीं, आप बस ये है कि आप नहीं भी जाएंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, नहीं भी जाएंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन अगर जाते हैं तो अच्छी बात होती। चलिए चलिए पांचवा देखते हैं, भारत की सभी लोगों में समरसता। समर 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 का मतलब होता है समरस, समरस जो होता है हमेशा एक सा रहना, यानी कि एकदम बदल न जाना। आप किसी से प्रेम करते हैं, मान लीजिए हिंदुओं से प्रेम करते हैं, मुसलमान हैं, तो ये नहीं कि आजकल कोई बात हो गई तो हिंदुओं पे हम थूकने, आठ थू हिंदू गंदे होते हैं, या फिर मान लीजिए मुस्लिम, कल कोई बात हो जाती है, बगल में कोई आतंकवादी निकलता है, सब मुस्लिम है, थू, ए, मुसलमान ये होते हैं वो होते हैं, मतलब समरस, आप एक सा भाव रखें। तो भारत की सभी लोगों में समरसता और समान भ्रांतत्व की भावना का निर्माण करें, जो धर्म, भाषा और प्रदेश, वर्ग सभी भेदभाव से क्या हो, परे हो, ऐसी प्रथाओं का त्याग करें जो स्त्रियों के सम्मान के विरुद्ध हो, यानी कि किस तरह की भेदभाव से परे हो, धर्म से, यानी कि तू हिंदू बनेगा न मुसलमान बनेगा, इंसान की औलाद है तू, भोपाल वाला बनेगा। नहीं, यहाँ पर क्या है, भोपाल शब्द क्या दर्शाता है, भोपाल एक प्रदेश या क्षेत्र के बारे में बात करता है, यानी कि किसी विशेष क्षेत्र में नहीं, यानी कि धर्म से परे हो। धर्म, हम अगर किसी से प्रेम करते हैं, आपस में प्रेम है, तो धर्म से कोई लेना देना नहीं है। तो हिंदू है, मुसलमान है या सिख है, ईसाई, हमें कोई मतलब नहीं। तू मेरा मित्र है, मेरा पड़ोसी है, मेरा देश का वासी है, मेरा इसी यही काफ़ी है, बस इसी की वजह से तू मेरा भाई है। लेकिन ये तो एक कविता है, ऐसा हो नहीं पाता है, बहुत कम लोग ऐसा कर पाते हैं। मैं तो भैया करता हूँ, मैं प्रेम सबसे करता हूँ। भाषा की बात करें तो हिंदी बोलता है, तमिल बोलता है, तेलुगु बोलता है, उड़िया बोलता है, भोजपुरी बोलता है, तो भाषा के आधार पे हम किसी के साथ भेदभाव नहीं करेंगे। अरे हम तो हिंदी भाषा में बात करेंगे। या फिर तमिल वाले जो लोग हैं ज़्यादा भाषा के रूप में कट्टर होते हैं वो, अरे हम हिंदी नहीं बोलेगा, हिंदी नहीं, हम इंग्लिश चल जाएगी, लेकिन हिंदी में हमको शर्म आता है। तो इस तरह के भेदभाव से क्या हो, परे हो। प्रदेश की बात करें, उत्तर प्रदेश का भाई है, यूपी वाला बोलते हैं, बिहार का है, अरे तू साला बिहारी लगता है, शकल से बिहारी, इस तरह से नहीं। मतलब आप क्या है, भेद, एक भेदभाव हो गया ना कि नहीं यार ऐसी कैसी बातें कर दी, बिहारी क्या मतलब बिहारी होता है, गाली है क्या? बिहारी का मतलब जो होता है बिहार का रहने वाला, बिहार का रहने वाले का मतलब है कि वो अपनी मेहनत से अपनी पहचान बनाता है, वो आपसे ज़्यादा कम काम करके और काम करने के बाद आपसे ज़्यादा कमाता है। जैसे कि आपका गुजरात वाला क्षेत्र था, आपका महाराष्ट्र वाला क्षेत्र था, वहाँ पर इनके साथ जैसे भेदभाव किया जाता है, यूपी और बिहार वालों को वहाँ पे एंट्री बंद करने की कोशिश की जाती है, लेकिन यूपी और बिहार वालों की मुझे नहीं लगता है कि एंट्री कहीं पर बंद हो पाएगी, क्योंकि जहाँ इतनी सी जगह मिल जाती है वहाँ अपना पूरा सर घुसेड़ के फिर पूछते हैं लो हम आ गए। ठीक है, तो समझ पा रहे हैं ना। तो यहाँ पर प्रदेश या वर्ग के आधार पर सभी तरह के भेदभाव से क्या हो, ये परे हो। आपस में समरसता का भाव और समान भ्रांतत्व यानी कि फ्रेंडली या फिर भाईचारे वाला इसमें भाव होना चाहिए। ऐसी प्रथाओं का त्याग करना चाहिए जो स्त्री के सम्मान के विरुद्ध हो, यानी कि महिलाओं की के लिए ऐसी प्रथाओं से दूर रहना चाहिए जिनसे क्या हो, महिलाओं के सम्मान में कमी आती हो। ठीक है, हमारी सामाजिक संस्कृति की गौरवशाली परंपरा का महत्व समझें और उसको परिरक्षण करें। जैसे कि मान लीजिए कि हमारा धर्म अलग है और संस्कृति अलग है। भारत एक सांस्कृतिक देश है। सांस्कृतिक का मतलब यह है कि उसमें हिंदू भी है, मुसलमान भी है, सिख भी है, धर्म अलग बता रहा हूँ, संस्कृति की बात कर रहे हैं। वो नमाज भी पढ़ता है, मंदिर में पूजा भी होती है, सिख जो है चर्च में भी जाते हैं। ये हमारी संस्कृति है, सबको मिला मिलू के भारत का निर्माण होता है, न कि हिंदू से होता है न मुसलमान से होता है ये। और सच्चाई भी कभी-कभी आ जाती है कि गद्दार जो हैं वो कभी नहीं चूकते हैं, मत चूको चौहान, तो ऐसे गद्दार जो है कभी चूकता नहीं है। लेकिन फिर भी हम कोशिश ये करते हैं कि भारत का हर एक नागरिक जो है भारत के बारे में सोचे। तो भारत की जो गौरवशाली सामाजिक संस्कृति की गौरवशाली परंपराओं का क्या समझे, महत्व समझे और उसका परिरक्षण करें। जैसे मान लीजिए बगल में जो है ईद है, तो वो हमारी कब से चली आ रही है, कब से, आज से तो ईद वो नहीं मना रहे हैं, हमारी दिवाली है तो वो कब से चली आ रही, तो मुसलमानों के लिए भी है, ये सिर्फ हिंदुओं के लिए नहीं, ये ईसाइयों के लिए नहीं है, ये सबके लिए है कि मुसलमान जो है ईद, ईद मना रहा है तो होली और दिवाली भी मनाई जाएगी, तो उसमें भी कोई गड़बड़ नहीं होना चाहिए। आपका क्रिसमस जो आ रही है वो मन रही है तो उसमें भी हमें मुंह टेढ़ा मेढ़ा नहीं करना चाहिए। मतलब सबको कहें, मतलब अगर ईद आती है तो ईद आने के बाद हम कुछ हिंदू जो लोग होते हैं ईद में क्या करते हैं, ईद मुबारक बोलते हैं, लेकिन उधर से जवाबी कार्रवाई नहीं होती है। जब दिवाली आती है तो हम मुंह ताकते रहते हैं, इसलिए कि भैया हिंदुओं को देना हराम है, लेकिन हिंदुओं के पास कोई ऐसा ग्रंथ नहीं है जिसमें ये लिखा हो कि मुसलमानों या ईसाई या फिर मान लीजिए किसी अन्य धर्म में जाके हम उन्हें बधाई दें तो हराम हो, इस तरह से कहीं नहीं है। लेकिन कुछ लोगों के में लिखा है, तो हम इस तरह की जो भेदभाव हैं इससे दूर हटें और ऐसी गौरवशाली परंपराओं को समझें और उसके महत्व को समझें कि इस तरह की घटना जब हम अंजाम देंगे इससे जो है जो समरसता का जो भाव है उसमें क्या होगी, कमी होगी, या भ्रांतत्व की जो भावना है उसका निर्माण नहीं हो पाएगा। यदि हम किसी पर जवाबी कार्रवाई नहीं कर सकते तो बुरा भी मत करिए। हम हमेशा अपने भाइयों को, अपने मित्रों को, अपने दोस्तों को, चाहे वो हिंदू हो मुसलमान हो, हम मौका नहीं छोड़ते हैं उनको प्रणाम करने का, उनको सलाम करने का। लेकिन उधर से जब जवाबी कार्रवाई ना आए तो अंदर से बुरा लगता है। ठीक है, चलिए प्राकृतिक पर्यावरण की जिसके अंतर्गत वन, झील, नदी, अन्य जीव हैं, रक्षा करें, उनका संवर्धन करें तथा प्राणी मात्र के प्रति जो है दया भाव रखें। यानी कि पर्यावरण जो प्राकृतिक पर्यावरण है उसको क्या करें, उसमें क्या करें, उसमें उसका संरक्षण करें। जैसे वन है मतलब जंगल है तो उनको फर्जी में ना काटें, खामी खाम में मस्ती के लिए आग ना लगाएं। कोई झील है उसके पानी को दूषित ना करें कि उसी में ही जा रहे हैं, सुबह सुबह आया मौसम झूम के झूम के आया कि मतलब पेट जो है गड़बड़ कर रहा है, तो उन्होंने देखा कि यार कहीं मौका देख के, कहाँ देखा, नाले के किनारे बैठ गए सुबह सुबह नाले के किनारे। अब आपने क्या कर दिया, वहीं कर दी, समझ पा रहे हैं ना। तो इस तरह से जो है वन जी वन वन हैं, झीलें हैं, नदी हैं, उनमें रहने वाले जीव हैं, क्योंकि भैया आप वो जो नदी तालाब है वो किसी ना किसी का तो घर है, वो वो जो वहाँ के जो जलीय जीव हैं उनका तो घर है, तो उसको दूषित ना करें, उसका संवर्धन करें। और नहीं संवर्धन कर पा रहे तो कम से कम उसमें हगे तो ना जा जाके, बात तो वहीं आ जाती है कि आप अपना कर्तव्य जो है नहीं पूरा कर पा रहे तो भैया काहे उसका कर रहे हैं, मतलब हम खा नहीं रहे हैं तो कम से कम किसी और को दे दो, अगर नहीं खिला रहे हैं तो किसी से ये भी ना कहो कि भैया, समझ पा रहे हैं, मतलब आप संवर्धन नहीं कर पा रहे हैं तो उसमें क्या ना करें, उसमें बिगाड़ें भी ना। आठवां देखते हैं, वैज्ञानिक दृष्टिकोण, मानववाद और ज्ञानार्जन तथा सुधार की भावना का विकास करें। वैज्ञानिक दृष्टिकोण मतलब नई सोच का विकास करना चाहिए, हमेशा कुछ ना कुछ सोचना चाहिए अच्छा, हमेशा कुछ ना कुछ, जैसे वैज्ञानिक दृष्टिकोण नई सोच का क्या करना चाहिए, अपने अंदर विचार वो विकास करना चाहिए, ठीक है। मानववाद यानी कि जैसे मानववाद क्या होता है कि मानववाद क्या होता है, मानव की अच्छाइयों को, उसकी जो खुशियां हैं, किस में वो खुश रहता है, किससे नहीं रहता है, तो इस तरह का जो सुधार है उसकी भावना का विकास करें, ठीक है। नौवां देखते हैं, सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखें और हिंसा से दूर रहें। अब मान लीजिए आपको प्रदर्शन करना है, आपका अनुच्छेद जो है, आपका अनुच्छेद क्या, आपका जो संविधान है वो आपको विरोध करने का अधिकार देता है, शांतिपूर्ण बिना हथियार के विरोध करिए। अब ये तो नहीं है कि भैया आप दंगा कर देंगे, लोगों को नंगा कर देंगे, लोगों को मारेंगे पीटेंगे, बसों में आग लगा देंगे। भैया बस क्या आपके बाप की है क्या? मतलब आप बस नहीं सरकार को दे रहे हैं, सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखें और हिंसा से दूर रहें। आपको अधिकार दिया है कि आप क्या करना चाहते हैं, विरोध करो, कोई बात नहीं है, विरोध करो, कोई नहीं रोक रहा है, लेकिन सार्वजनिक संपत्ति को तो सुरक्षित रखें, हिंसा तो ना करें, लोगों को मारे पीटे तो ना, भीड़ भाड़ लगा के किसी पे बंदूक तान रहे हैं, किसी का मतलब, अ, मतलब विरोध कर रहे हैं तो मौका मिल गया, भीड़ भाड़ जा रही है तो किसी की बिटिया उठा ली मान लीजिए, या फिर मान लीजिए कोई और घटना कर दी, आप बसों में आग लगा दी, आप कुछ कर दिया, कुछ कर, इस तरह की घटना आप ना करें, ये कर्तव्य है, ठीक है। चलिए, व्यक्तिगत और सामूहिक गतिविधियों के सभी क्षेत्रों में उत्कर्ष की ओर बढ़ने का सतत प्रयास करें, जिससे राष्ट्र निरंतर बढ़ते हुए प्रयत्नों और उपलब्धि की नई ऊंचाइयों को छू सके। यानी कि इसमें सीधा सा मतलब है व्यक्तिगत यानी कि अपना स्वयं का और सामूहिक गतिविधियों के सभी क्षेत्र में उत्कर्ष की ओर बढ़ने का हमेशा प्रयास करना चाहिए, ठीक है, प्रयास करना चाहिए। उत्कर्ष का मतलब क्या होता है? उत्कर्ष का मतलब होता है ऊपर की ओर जाना, विकास करना, अपने समृद्धि करना। तो उत्कर्ष, उत्कर्ष की ओर बढ़ने का सतत प्रयास करें, यानी कि हमेशा अपने अंदर वृद्धि करें, अपना विकास करने का क्या करें, सतत प्रयास करें, जिससे राष्ट्र जो है निरंतर बढ़ते हुए प्रयत्नों और उपलब्धियों को नई ऊंचाइयों को छू लें। सीधा सा मतलब है व्यक्तिगत यानी कि अपना स्वयं का, अपने सामूहिक गतिविधियों का, अपने सामूहिक मतलब बहुत सारे लोगों का, मतलब अपना भला करें, अपने साथियों का करें, अपने जो क्षेत्र का करें, अपने साथियों का करेंगे, स्वयं का करेंगे तो क्या है, आप करेंगे, फिर वो भी लोग करेंगे, ऐसे करके क्या होगा, सभी का विकास होता जाएगा। जब सभी का विकास होगा तो भारत देश का विकास होगा, एक गांव का विकास हो जाएगा, सारे गांव का विकास हो जाएगा, सारे जिलों का हो जाएगा, सारे राज्य का हो जाएगा, तो पूरे भारत देश का विकास हो जाएगा। इससे क्या होगा, भारत जो है नई ऊंचाइयों को छू लेगा, ठीक है। चलिए, यदि माता पिता या संरक्षक हैं, यदि माता पिता या संरक्षक हैं तो छह वर्ष से चौदह वर्ष तक की आयु वाले सभी यथास्थिति बालक या प्रतिपाल्य के लिए शिक्षा के अवसर प्रदान करें। संविधान के छियासीवें संविधान संशोधन दो हज़ार दो की धारा चार अनुसूचना की तारीख से ये अतः स्थापित किया गया था, यानी कि अनुच्छेद छियासीवें संविधान संशोधन द्वारा ग्यारहवां आपका क्या जोड़ा गया था, ग्यारहवां जो है एक मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया था, जिसमें छः से लेकर चौदह वर्ष की आयु छः से चौदह वर्ष की आयु के जितने भी बच्चे होंगे उनकी शिक्षा या कहें जो संरक्षण कहें, जो भी बच्चों को पाल रहे हैं, माता पिता हो चाहे चाचा हो ताऊ हो, उनकी क्या करें, उनके शिक्षा के अवसर प्रदान करें। ये एक आपका ड्यूटी है फंडामेंटल, ठीक है। चलिए साथियों बात करते हैं एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसमें हम लोग बात करेंगे न्यायपालिका, विधायिका और कार्यपालिका के बारे में। भारतीय संविधान में कुछ प्रावधान किए गए हैं न्यायपालिका के लिए, यानी कि जुडिशरी या कहें जुडिशियल सिस्टम के बारे में, विधायिका यानी कि लेजिस्लेचर के बारे में, कार्यपालिका यानी कि एग्जीक्यूटिव के बारे में। इसमें खिचड़ी बहुत भयंकर वाली पकी हुई है, तो इसको मैं आज इस तरह से आपको बता दूंगा कि जीवन में आप कभी भी नहीं भूल पाएंगे कि जो आखिर जुडिशरी होता है वो किस तरह से काम करता है, लेजिस्लेचर होता है किस तरह से कार्य करता है, एग्जीक्यूटिव जो होता है किस तरह से कार्य करता है, किस तरह से ये दोनों जो हैं एक दूसरे के लिए किस तरह से कार्य करते हैं, यानी कि इसका कार्य क्या होता है, इसका कार्य क्या होता है, ठीक है। तो कानून कौन बनाता है, उसका क्रियान्वयन कौन करता है, कानून बनने के बाद उस कानून का मतलब कर्ता धर्ता कौन होता है, मतलब उसका संरक्षक कौन होता है, कानून का या संविधान का संरक्षक कौन होता है। तो इस तरह से बहुत सारे टॉपिक जो होंगे हम इसमें क्लियर करेंगे। तो आइए नज़र डालते हैं आपका न्यायपालिका, कार्यपालिका और विधायिका के बारे में। तो यहाँ पर एक नज़र डाल देते हैं जो हमारा संविधान है। संविधान जो है तीन प्रावधान करता है, तीन आपका यहाँ पे सबसे पहले हम देखते हैं इस तरह से बटी हुई है, शक्तियों का बंटवारा है या शक्तियों का विभाजन। यहाँ पर सबसे पहले जो आता है विधायिका, दूसरा जो आता है वो है कार्यपालिका, तीसरा जो आता है न्यायपालिका, ठीक है। न्यायपालिका का जो सबसे सर्वोच्च शिखर जो होता है या कहें सबसे प्रमुख जो होते हैं वो होते हैं सी जे आई यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, यानी कि भारत के मुख्य न्यायाधीश, जो कि आपका उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश होते हैं। संघीय कार्यपालिका एग्जीक्यूटिव की बात करें तो ये जो होता है संघीय कार्यपालिका के एग्जीक्यूटिव के जो प्रमुख जो होते हैं वो है हमारे राष्ट्रपति जी, महामहिम राष्ट्रपति जी होते हैं। किस तरह से ये प्रमुख होते हैं, औपचारिक होते हैं या अनौपचारिक होते हैं, वास्तविक शक्ति किसके पास होती है कार्यपालिका की, उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। विधायिका, आखिर विधायिका जिसको हम संसद के नाम से भी जानते हैं, विधायिका जो होते हैं, विधायिका के तीन अंग होते हैं या संसद के तीन अंग होते हैं, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति, ठीक। यानी कि अगर पूछा जाए सदन कितने हैं तो दो सदन होते हैं, अंग कितने हैं तो तीन अंग होते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं, क्लियर करते हैं एक एक पॉइंट। सबसे पहले हम देखते हैं संघ की कार्यपालिका के बारे में। अभी केवल बेस बनाएंगे, फिर हम संघ की कार्यपालिका अलग से देखेंगे। एक लंबा टॉपिक है बहुत ज्यादा और खिचड़ी बहुत भयंकर पकी हुई है इसमें, लेकिन आज इस तरह से आप समझेंगे कि जीवन में कभी भी इसको भूलेंगे नहीं। तो संघ की कार्यपालिका क्या है? तो कार्यपालिका यानी कि एग्जीक्यूटिव सरकार का वह अंग होता है जो विधायिका या कहें व्यवस्थापिका या कहें संसद द्वारा बनाए गए या कहें स्वीकृत नीतियों और कानूनों को लागू करने के साथ ही प्रशासन का कार्य भी करता है। कौन, फिर से बता दूं कि एग्जीक्यूटिव जो होता है, एग्जीक्यूटिव का कार्य क्या होता है, एग्जीक्यूटिव जो होता है जिसका कार्यपालिका कहते हैं, मान लीजिए कार्यपालिका है, कार्यपालिका का कार्य यह है कि जो ये संसद है, संसद द्वारा जो कानून बनाए जाते हैं, संसद द्वारा जो कानून बनाए जाते हैं उनका क्रियान्वयन करना आपका किसका कार्य है? कार्यपालिका का कार्य। फिर से बता दूं, संसद के द्वारा, ये संसद है, संसद के द्वारा, संसद मतलब क्या, विधायिका या व्यवस्थापिका या लेजिस्लेचर के द्वारा बनाए गए कानून, बनाई गई नीतियों को क्या करना है, इस कार्यपालिका का कार्यान्वयन या फिर मूर्त रूप देना है। किस तरह से, मान लीजिए कि जो संसद है, संसद ने एक बिल पास किया, सीएए बिल पास किया कि सिटीजन यानी कि नागरिकता संशोधन अधिनियम, तो इसको क्या किया, इसको किया किसके द्वारा बनाया गया, आपका बनाया गया लेजिस्लेचर के द्वारा, लेजिस्लेचर यानी कि विधायिका या संसद के द्वारा बनाया गया। तो संसद के द्वारा बनाने के बाद अब क्रियान्वयन कौन करेगा? क्रियान्वयन करने का कार्य संसद संघ की कार्यपालिका का। कार्यपालिका में कौन आ जाता है? सबसे उच्च शिखर पे होते हैं आपके कौन, आपके जो आ जाते हैं, कौन आ जाते हैं, आपके राष्ट्रपति जी आ जाते हैं। और इसमें कौन कौन शामिल होते हैं, इसमें क्या होता है, इसमें कानूनों को लागू करने के लिए साथ क्या होता है, पूरा प्रशासनिक ढांचा काम करता है। प्रशासनिक ढांचे में कौन आ जाता है, कार्यपालिका में मान लीजिए किसी जिले का डीएम होता है, पुलिस प्रशासन होता है, ये काय में आ जाता है, एक तरह से कार्यपालिका के अंतर्गत ही आता है। ये सब लोग क्या होते हैं, तो ये कार्यपालिका का कार्य क्या हुआ, मूर्त रूप देना है। तो कानून बना, कानून का मूर्त रूप देने के लिए कार्यपालिका जो है अपने काम में लग जाती है। कानून जैसे सीए था, लोगों ने विरोध करना शुरू किया, ये किया वो किया, और उसके बाद भी सारी देखरेख इसका डीएम, एसडीएम ऊपर चले जाएंगे, राज्यपाल उसके ऊपर चले जाएंगे तो राष्ट्रपति, इन सारी चीजों की देखरेख करना आपका किसका हो गया, आपका सारा सिस्टम पे कंट्रोल किसका हो गया, आपका कार्यपालिका का हो गया। फिर से समझाते हैं, मान लीजिए सीए जो था लागू हुआ, लागू होने के बाद इसका क्रियान्वयन या कहें इसका मूर्त रूप देने के लिए कार्यपालिका जो अपने कार्य में लग जाती है, कार्य में लग जाती है। उसके बाद कार्य में लगने के बाद स्थिति एक ऐसी आती है कि लोग जो जाते हैं और पहुंचते हैं सीए के विरोध में, कहां पर पहुंचते हैं, न्यायालय में पहुंचते हैं। तो जो न्यायालय होता है यानी कि जो कोर्ट्स, कोर्ट्स कहें या कोर्ट कहें या कहें जो सुप्रीम कोर्ट है या उच्चतम न्यायालय है, वो क्या है, जुडिशरी या न्यायपालिका के बारे में बात करें। तो हम न्यायपालिका की तरफ गए तो न्यायपालिका ने क्या किया, देखा कि संविधान में एक अनुच्छेद है, उसमें क्या किया गया है, एक संशोधन किया गया है। तो उसमें देखा, उन्होंने देखा यार ये तो गैरकानूनी लग रहा है, यानी कि कुछ ऐसे अनुच्छेद हैं, यानी कि अनुच्छेद चौदह का क्या हो रहा था, हनन हो रहा था। तो उस संविधान संशोधन को क्या कर दिया गया, असंवैधानिक घोषित कर दिया गया। तो अब यहाँ एक चीज निकल कर आई कि ये क्या निकल कर आई कि एग्जीक्यूटिव का कार्य क्या होता है, एग्जीक्यूटिव का कार्य जो होता है संसद द्वारा बनाए गए कानून का और नीतियों का क्रियान्वयन करना आपका क्या होता है। न्यायपालिका का जो काम क्या होता है, जुडिशरी का काम जो होता है कि जो कानून है या जो संविधान का संरक्षण करना या देखरेख करना आपका इसका कार्य होता है किसका। तो यहां पर क्या हुआ कि लेजिस्लेचर या कहें कार्यपालिका के लिए क्या, कार्यपालिका की नहीं मतलब संविधान बना, संविधान में संशोधन किए या फिर मान लीजिए कोई नीति बनाई या फिर कोई कानून बनाया, उसको लागू करने का कार्य किसको सौंप दिया जाता है, सौंप क्या दिया जाता है, इसका एग्जीक्यूटिव का कार्य होता है। आइए क्लियर करते हैं। तो मैंने क्या बताया कि कार्यपालिका या एग्जीक्यूटिव सरकार का वह अंग होता है जो विधायिका या कहें व्यवस्थापिका या संसद द्वारा बनाई गई नीतियों और कानूनों को लागू करने के साथ पूरे प्रशासन का कार्य भी करता है। प्रशासन मतलब जैसे कि डीएम है, एसडीएम है, या फिर बाहर देश के किसी राज्य स्तर की बात करें, जिले स्तर की बात करें, या फिर मंडल स्तर की बात कर लें, तो वहाँ पर प्रशासन का कार्य भी आपका किसका होता है, संघ की कार्यपालिका का होता है। कार्यपालिका नीति निर्माण में भी भाग लेती है। कार्यपालिका में केवल राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या फिर मंत्री ही शामिल नहीं होते, बल्कि इसमें पूरा प्रशासनिक ढांचा पूरा शामिल हो जाता है। यानी कि इसमें क्या होता है, पूरा का पूरा ढांचा शामिल हो जाता है। किसमें, आपका एग्जीक्यूटिव में। किसमें, एग्जीक्यूटिव में पूरा का पूरा ढांचा हो जाता है। जैसे कि ऊपर से नीचे तक चलते चले जाएंगे, चलते चले जाएंगे, यानी कि एक छोटे से अधिकारी से लेके ऊपर लास्ट में राष्ट्रपति तक पूरा प्रशासनिक ढांचा इसमें, यानी कि जो एडमिनिस्ट्रेशन होता है वो भी इसमें क्या होता है, शामिल किया जाता है। सरकार के प्रधान तथा उनके मंत्रियों को राजनीतिक कार्यपालिका कहता है। फिर से बता दूं, सरकार के प्रधान, सरकार के प्रधान कौन होते हैं, प्रधानमंत्री। प्रधानमंत्री तथा उनके मंत्रियों को राजनीतिक कार्यपालिका कहते हैं। ये ही सरकार की सभी नीतियों के जिम्मेदार होते हैं, जबकि जो व्यक्ति प्रतिदिन के प्रशासन के लिए उत्तरदायी होते हैं उन्हें स्थायी कार्यपालिका कहते हैं। स्थायी कार्यपालिका का मतलब राजनीतिक कार्यपालिका, यानी कि राजनीति में क्या है, उतार चढ़ाव आते जाते रहते हैं, कभी हमारी सरकार कभी उसकी सरकार, तो इसमें क्या है, आते जाते रहते हैं। तो सरकार का प्रधान कौन हो जाता है, जैसे मान लीजिए नरेंद्र मोदी जी की सरकार है तो सरकार के प्रधान हो गए और उनके मंत्री जो क्या हो गए, राजनीतिक कार्यपालिका कहलाएंगे। वहीं जो दिन प्रतिदिन के, यानी कि जो व्यक्ति दिन प्रतिदिन के प्रशासन के लिए उत्तरदायी होते हैं उन्हें स्थायी कार्यपालिका कहते हैं। भारत की संघीय कार्यपालिका में राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्री परिषद तथा महान्यायवादी को शामिल किया जाता है। फिर से बता दूं कि भारतीय कार्यपालिका में या फिर भारतीय एग्जीक्यूटिव में या फिर संघीय कार्यपालिका में आपका कौन-कौन शामिल होता है, राष्ट्रपति, वाइस प्रेसिडेंट यानी कि उपराष्ट्रपति, प्राइम मिनिस्टर यानी कि प्रधानमंत्री, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर यानी कि प्रधानमंत्री की या कहें मंत्री परिषद, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया यानी कि भारत के महान्यायवादी इसमें शामिल होते हैं। क्लियर हुआ? तो मैं फिर से बता दूं कि संघ की कार्यपालिका का कार्य क्या होता है। संघ की कार्यपालिका कार्य जो होता है वो जो विधायिका होती है या जो संसद होती है उसके द्वारा बनाई गई नीतियों और उन नीतियों और कानूनों का क्या करना होता है, क्रियान्वयन करना होता है। किसका, आपका किसका काम होता है, एग्जीक्यूटिव या कार्यपालिका का कार्य होता है। तो कार्यपालिका, न्यायपालिका और विधायिका को समझ पा रहे हैं ना आप। तो विधायिका का कार्य क्या है, मतलब विधायिका का कार्य कानून बनाना, कार्यपालिका का कानूनों का निर्वहन करना या फिर उनका क्रियान्वयन करना, और जो कानून बनाए उसको कौन करेगा, उसको कौन देखेगा, तो उसको कौन देखता है, न्यायपालिका को कानून या का संविधान का सर्वोच्च क्या माना जाता है, संरक्षक माना जाता है। ठीक है, समझ में आ रहा है ना। मान लीजिए संसद है, कोई कानून बनाती है तो वो क्या कर देगी, अगर लगता है कि कानून जो है असंवैधानिक, मतलब कोई संशोधन जो है असंवैधानिक है तो उसको करने की स्थिति नहीं है तो उसको असंवैधानिक घोषित कौन कर सकता है, आपका न्यायपालिका। तो समझ में आ गया ना कि कार्यपालिका का कार्य विधायिका के द्वारा बनाए गए कानून और नीतियों का क्रियान्वयन करना या उनको लागू करने का कार्य आपका कार्यपालिका का होता है। तो भारतीय संघीय कार्यपालिका में आपके राष्ट्रपति, प्राइम वाइस प्रेसिडेंट, वो मतलब राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्रिपरिषद और अटॉर्नी जनरल यानी कि आपके भारत के महान महान न्यायवादी इसमें शामिल किए जाते हैं। ठीक है, अनुच्छेद तिहत्तर के अनुसार संघ की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार उन विषयों तक होगा जिनके संबंध में संसद कानून बना सकती है। यानी कि कानून अधिकार कहाँ तक होगा, उन तक होगा, उन विषयों तक होगा जिसके संबंध में संसद जो है कानून यानी कि विधायिका जो है कानून बना सकती है, उन तक ही कार्यपालिका की शक्ति का विस्तार होगा। चलिए एक एक करके समझेंगे। अभी केवल हम आ, वो बना रहे हैं, अभी हम बैकग्राउंड बना रहे हैं कि न्यायपालिका, कार्यपालिका और विधायिका क्या होती है। फिर हम न्यायपालिका को अलग समझेंगे, विधायिका को अलग और कार्यपालिका को अलग। विधायिका को समझ लेते हैं। केंद्रीय व्यवस्थापिका, व्यवस्थापिका या संसद या लेजिस्लेचर, ठीक, कहीं पर भी कुछ भी आपको देखने को मिल जाए तो आप समझ जाएंगे कि विधायिका या लेजिस्लेचर के बारे में बात हो रही है। ठीक है, तो आइए समझते हैं। तो आप सभी लोग जानते हैं कि भारतीय संविधान ने देश की शासन प्रणाली के रूप में संसदीय शासन व्यवस्था को चुना है, संसदीय शासन व्यवस्था को चुना है और इस व्यवस्था में विधायिका तथा कार्यपालिका का क्या मिलता है, सुंदर हमें मेल दिखाई पड़ता है। यानी कि मैंने क्या बताया, संसदीय संसदीय शासन व्यवस्था को चुना है जिसमें कार्यपालिका तथा विधायिका, इस व्यवस्था में कार्यपालिका तथा विधायिका का क्या मिलता है, आपको सुंदर मेल देखने को मिलता था। सीधा सा मतलब संसद कानून बनाएगी और आपका जो विधा कार्यपालिका होगी उन कानूनों का या उन नीतियों का क्या करेगी, क्रियान्वयन या कहें उनको मूर्त रूप देगी। तो भारतीय संविधान के तहत केंद्रीय व्यवस्थापिका को क्या कहा जाता है, संसद कहा जाता है और इस संसद को द्विसदनात्मक सिद्धांत के आधार पर गठित किया गया है। फिर से बता दूं, केंद्रीय व्यवस्थापिका को क्या कहा जाता है, या केंद्रीय या क्या जो केंद्रीय व्यवस्थापिका को या फिर या कहें विधायिका को क्या कहा जाता है, संसद कहा जाता है। और भारतीय संसद को द्विसदनात्मक रूप से गठित किया गया है, द्विसदनात्मक सिद्धांत के आधार पर गठित किया है। द्विसदनात्मक मतलब उच्च सदन और निम्न सदन के आधार पर, यानी कि उच्च सदन जो है क्या है, राज्यसभा होती है। यानी कि यहाँ पर हम देखें लेजिस्लेचर के बारे में अगर बात करें तो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा क्या है, उच्च सदन, यानी कि दो सदनों के रूप में इसमें बांटा गया है, तो राज्यसभा और लोकसभा। तो अनुच्छेद उन्यासी या आर्टिकल 79 के तहत भारतीय संसद के तीन अंग हैं, राष्ट्रपति, राज्यसभा और लोकसभा इसमें शामिल किए जाते हैं। राज्यसभा को उच्च सदन कहते हैं तथा लोकसभा को निम्न सदन कहते हैं। आप सभी लोग ये भी जानते हैं कि राष्ट्रपति संसद के किसी भी सदन का क्या नहीं होता है, सदस्य नहीं होता। कौन? आपके राष्ट्रपति ना तो राज्यसभा का सदस्य होता है ना ही लोकसभा का सदस्य होता है। उसके बाद भी मैंने क्या बताया कि आप सभी लोगों को ये पता है कि राष्ट्रपति किसी भी सदन का क्या नहीं होता है, सदस्य नहीं होता है, और ना ही वह किसी भी सदन में बैठता है, ना तो वो लोकसभा में जाके बैठता है और ना ही वह कायम बैठता है, ना ही वो कायम बैठता है राज्यसभा में बैठता है। लेकिन फिर भी राष्ट्रपति संसद का क्या माना जाता है, अभिन्न अंग माना जाता है, क्योंकि संसद के दोनों सदनों में पारित विधेयक तब तक कानून नहीं बन सकते जब तक जो राष्ट्रपति जी जो है महामहिम जो हमारे प्रेसिडेंट हैं वो उस पर क्या न दे दें, स्वीकृति न दे दें। तो यहाँ पर सबसे बढ़िया बात अगर बताएं तो कार्यपालिका का जो वास्तविक प्रमुख होता है, कार्यपालिका का जो वास्तविक प्रमुख होता है वो राष्ट्रपति, वो सॉरी, कार्यपालिका का जो प्रमुख माना जाता है औपचारिक रूप से वो कैसे माना जाता है, राष्ट्रपति को। लेकिन वास्तविक प्रमुख कौन माना जाता है, वास्तविक प्रमुख जो है वो किसको माना जाता है, वास्तविक प्रमुख मंत्री, प्रधानमंत्री और उनकी मंत्री परिषद को माना जाता है। कि संविधान के अनुच्छेद में ये कहा जाता है कि संविधान में ये प्रावधान किया गया है कि एक भारत का एक राष्ट्रपति होगा और वह राष्ट्रपति प्रधानमंत्री और उसकी मंत्री परिषद के सलाह पर कार्य करेगा, यानी कि मंत्री परिषद की सलाह पर कार्य करेगा। तो सीधा सा मतलब है किसकी सलाह पर कार्य कर रहा है, मंत्री परिषद की सलाह पर कार्य कर रहा है। तो वास्तविक का बॉस कौन हो गया, यानी कि रियल बॉस जो है, I am the boss कौन हो गया, तो प्रधानमंत्री और उसके मंत्री परिषद उसके वास्तविक कौन हो गए, कर्ता धर्ता हो गए। तो एक्स, ए, मतलब कार्यपालिका का प्रमुख किसे माना जाता है, तो राष्ट्रपति को माना जाता है, संविधान में लिखा हुआ है। ठीक, समझ गए ना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। चलिए बात करते हैं principle of separation of power in India, division of power in India, या कहें भारत में शक्ति का पृथक्करण। ठीक है, हमारा संविधान जो है, हमारा संविधान इस बात का तो कहीं पर भी ये नहीं लिखा है कि इनकी जो शक्तियां हैं उनका बंटवारा कर दिया गया और वो एक दूसरे से मेल नहीं करेंगी, ऐसा नहीं है। मतलब संविधान में नहीं लिखा है लेकिन फिर भी हमें देखने को मिल जाता है, तो उसको समझते हैं। तो भारतीय संविधान आपको तीन भागों में बांटता है, जैसे कि विधायिका, <coughs> कार्यपालिका और न्यायपालिका। न्यायपालिका का प्रमुख आपका CJI, chief justice of India, या कहें उच्च न्याय, उच्चतम न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट, इसका सबसे उच्च, उच्च स्तर पे होता है। यहाँ पर राष्ट्रपति होते हैं। ठीक है, आइए थोड़ा सा क्लियर करते हैं।
समझते हैं principle of separation of power, division of power in India, या हम कह सकते हैं भारत में शक्ति का पृथक्करण। हल्का सा बेस बना लेंगे, इसमें ज़्यादा कुछ जानना नहीं है, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था कि तीन तरह से यहाँ पर देख सकते हैं, जुडिशरी, एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर। तो भारत में संवैधानिक सर्वोच्चता शक्ति के पृथक्करण को क्या करती है, प्रदर्शित करती है। यानी कि भारत में संविधान जो है सर्वोच्च क्या मानी जाती है, शक्ति मानी जाती है, यानी कि संविधान से ऊपर कोई भी नहीं है, चाहे फिर वो राष्ट्रपति हो, चाहे फिर उपराष्ट्रपति हो, चाहे सीजेआई हो, चाहे फिर प्रधानमंत्री हो, कोई भी हो, संविधान से ऊपर कोई भी नहीं है। कोई भी कहता है कि I am the boss, तो वो नकली वाला बॉस है। वास्तविक बॉस कौन है? भारतीय संविधान या INDIAN CONSTITUTION क्या है, बॉस है। तो भारत के संविधान में प्रत्यक्ष रूप से शक्ति के प्रत्यक्ष पृथक्करण की बात नहीं है, लेकिन संविधान के ऐसे विभिन्न अनुच्छेद तथा न्यायालय की व्याख्या द्वारा शक्ति का क्या मिलता है, पृथक्करण हमें भारत में देखने को मिल जाता है। यानी कि भारत के संविधान में प्रत्यक्ष रूप से शक्ति का पृथक्करण यानी कि शक्तियों का क्या बंटवारा या division of powers in India अगर देखा जाए, भारत में अगर शक्तियों का बंटवारा देखा जाए तो प्रत्यक्ष रूप से संविधान में नहीं देखने को मिलता, लेकिन संविधान के कुछ अनुच्छेद हमें ऐसे मिलते हैं देखने को और न्यायालय की कुछ व्याख्याओं में हमें देख, देखने को मिलता है कि भारत में जो शक्ति है वो क्या है, उन्हें अलग अलग बांट दिया गया है। चलिए भारतीय विधिक प्रावधान तथा शक्ति का पृथक्करण को हल्का सा और समझते हैं, दो लाइनें और समझेंगे इसमें, उसके बाद हम आगे बढ़ जाएंगे नेक्स्ट टॉपिक पे। तो आइए देख लेते हैं। तो यहाँ पर हमें ये भारतीय विधिक प्रावधान तथा शक्ति का पृथक्करण हमें कैसे देखने को मिलता है। जैसे हमारे भारतीय संविधान में ये लिखा है कि भारत के संविधान में यह स्पष्ट रूप से लिखा देखने को मिल जाता है कि संसद में सभी विषयों पर क्या की जा सकती है, चर्चा की जा सकती है। संसद में किस पर, सभी विषयों पर, देश के किसी भी विषय पर जाके चर्चा की जा सकती है। लेकिन भारत में जो न्यायाधीश के कर्तव्य और निर्वहन हैं उनके बारे में या कहें जो उनमें निर्वहन में किए गए आचरण की चर्चा संसद तथा विधायिका में नहीं की जा सकती, या कहें संसद या फिर विधायिका में नहीं की जा सकती। फिर से बता दूं क्या मैंने बताया, क्या अनुच्छेद संसद संविधान में क्या लिखा है कि भारतीय संविधान में स्पष्ट रूप से लिखा है कि जो विधायिका है उसमें हर तरह के हर तरह के विषयों पर बात की जा सकती है, हर पहलू पर, लेकिन न्यायाधीश या क्या न्याय न्यायपालिका के जो न्यायाधीशों के कर्तव्य हैं उसमें किए गए कार्य और निर्वहन में जो किए गए कार्य हैं उन पर चर्चा नहीं की जा सकती। जैसे मान लीजिए कि आपका अनुच्छेद, मान लीजिए कोई भारत देश में आपका संसद जो है क्या करती है, कोई कानून जो है बनाती है, उसे सुप्रीम कोर्ट यानी कि सर्वोच्च न्यायालय उसको हटा देती है, लेकिन उस पर क्या नहीं कर सकती, वो चर्चा विषय नहीं कर सकती। कर दिया तो कर दिया, सुप्रीम कोर्ट को लगा कि ये कानून जो है क्या है, कानून क्या है कि असंवैधानिक है और किसी भी अनुच्छेद को क्या करता है, उसकी और उसका उल्लंघन करता है। मान लीजिए आपका अनुच्छेद चौदह का उल्लंघन करता है, उसके मूल अधिकार है उनका उल्लंघन कर रहा है, तो आपका क्या होगा, ये उन्होंने कर दिया। ऐसी मान लीजिए सुप्रीम कोर्ट में कोई वो दिया गया, फैसला सुनाया गया तो उस पर आप जाकर टिप्पणी नहीं करेंगे संसद में। न्यायालय का मतलब है अगर कोई फैसला सुनाया है न्यायालय में तो सर झुकाते हुए, प्रणाम करते हुए, ऐसे करके सम्मान के साथ उसको मानिए। नहीं मानेंगे तो न्यायालय को इस बात का भी अधिकार दिया गया कि अवमानना का अधिकार दिया गया, अवमानना पर दंड देने का भी अधिकार दिया गया। तो यहां से क्या दिखता है कि शक्ति का पृथक्करण हमें देखने को मिल जाता है। ठीक है, इतनी जानकारी काफी है क्योंकि हमने सोचा शक्ति का पृथक्करण क्या होता है। चलिए आगे समझते हैं। चलिए संसद के बारे में बात करते हैं, उसके बाद थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे। संसद यानी कि लेजिस्लेचर या पार्लियामेंट, इसको हम कह सकते हैं, विधायिका भी कह सकते हैं। इसको थोड़ा सा समझते हैं, फिर हम यूनियन गवर्नमेंट के बारे में समझेंगे, फिर हम कार्यपालिका को शुरू करेंगे। तो संसद देखते हैं क्या है, इसमें कितने अंग होते हैं। तीन अंग होते हैं, राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति। ठीक है, अधिकतम सदस्यों की संख्या की बात करें तो 250 के बारे में प्रावधान किया गया है, जिसमें 12 मनोनीत होंगे, कला, संस्कृति या फिर किसी अपने विशेष क्षेत्र में जो है योगदान रखने वाला होगा। निर्वाचित की अगर बात करें, निर्वाचित वो होते हैं जिसपे वोटिंग होती है, वोटिंग होती है यानी जिसमें चुनाव लड़के अंदर आते हैं। मनोनीत वो होते हैं जिसमें राज्यपाल या फिर राष्ट्रपति क्या करते हैं, उनको चुन लेते हैं कि आप जो है कला के क्षेत्र में बहुत ज़्यादा वो हैं तो हम आपको मनोनीत करते हैं, आइए हमारे, ठीक है। चलिए, राज्यों से 234, केंद्र शासित प्रदेशों से 4, ठीक है। वर्तमान में अगर बात की जाए सदस्यों की संख्या तो 245 है, जिसमें मनोनीत जो है 12 हैं। निर्वाचित की बात की जाए तो राज्यों से 229 और केंद्र शासित प्रदेशों से अगर बात की जाए तो 4, जिसमें दिल्ली के लिए 3 है और पुदुचेरी से आपके 1 है। लोकसभा की अगर बात की जाए तो सदस्य संख्या अधिकतम जो है पाँच सौ बावन की के बारे में चर्चा की गई है। निर्वाचित जो है वो है आपके राज्यों से 530, केंद्र शासित प्रदेशों से 20। मनोनीत की अगर बात की जाए तो यहाँ पर आपका 2 एंग्लो इंडियन की मनोनीत के बारे में चर्चा की गई है। वर्तमान में अगर बात की जाए तो वर्तमान में जो सदस्य हैं वो है 545, निर्वाचित, निर्वाचित जो हैं वो हैं आपके राज्यों से 530 हैं, केंद्र शासित प्रदेशों से 13 हैं, जिसमें से दिल्ली से 7 और अन्य केंद्र शासित प्रदेशों से कितने हैं, 6। मनोनीत की अगर बात की जाए तो एंग्लो इंडियन जो है 3, वो 2 चुने गए हैं, ठीक है, राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। चलिए नेक्स्ट समझते हैं, इसमें ही यूनियन गवर्नमेंट देख लेते हैं, यानी कि जो केंद्रीय है सरकार है उसके बारे में बात करते हैं कि किस तरह से कार्य करती है। एग्जीक्यूटिव आ जाता है इसमें, एग्जीक्यूटिव जिसको हम कहते हैं कार्यपालिका। कार्यपालिका का मैंने काम बता दिया था कि जो लेजिस्लेचर होती है वो कार्यपालिका के जो, जो लेजिस्लेचर के द्वारा बनाए गए कानूनों का क्रियान्वयन करने का कार्य क्या होता है, आपका एग्जीक्यूटिव का होता है, ठीक है, किसका, लेजिस्लेचर का। क्लियर हुआ, किसका, यहाँ पे ये, ठीक है, एग्जीक्यूटिव का।
तो यहाँ पे एग्जीक्यूटिव में अगर बात की जाए कौन कौन शामिल होते हैं, कार्यपालिका में प्रधान, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर यानी कि मंत्रिपरिषद, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, यानी कि इस तरह से हम पढ़ेंगे। यानी कि कार्यपालिका में हम जो पढ़ने वाले हैं प्रधान, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री की मंत्रिपरिषद और attorney general of India. Legislature की बात करें अगर विधायिका के बारे में, जिसको हम संसद कहते हैं, तो संसद में हम सदनों के बारे में पढ़ेंगे। दो सदन हैं, राज्यसभा और लोकसभा। लेजिस्लेटिव प्रोसीजर के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें आपके बिल्स हो गए, जो विधेयक होते हैं उनके बारे में, बजट के बारे में, session and motion, seasons, sessions और मोशंस जो होते हैं, यानी कि जो बैठक्स वगैरह होती हैं, बैठक्स नहीं होते हैं, बैठकें जो होती हैं, और जो मोशंस जो होते हैं, मोशन मतलब जो प्रस्ताव वगैरह होते हैं, लूज मोशन इसमें नहीं शामिल होता है, ध्यान रखें, सबसे जरूरी बात, लूज मोशन इसमें शामिल नहीं किया जाता, किसमें, मोशन में, ठीक है। तो इसमें फंड एंड ग्रांट्स, ग्रांट्स मतलब फंड होता है पैसा, फंड मतलब पैसा, और ग्रांट्स होता है अनुदान, दान और अनुदान, ठीक। पार्लियामेंट्री कमेटीज के बारे में भी यहाँ पर बात करेंगे, जिसमें एड हॉक हो जाती हैं, तदर्थ जिनको समितियाँ कहते हैं, जो कि कुछ समय के लिए बनाई जाती हैं, और स्टैंडिंग जो कि हमेशा से स्थायी समितियाँ होती हैं, तो इनके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। तो आइए चलिए तो शुरुआत करते हैं संघीय कार्यपालिका के बारे में या यूनियन एग्जीक्यूटिव के बारे में। मैंने बता दिया है कि कार्यपालिका का कार्य क्या होता है, संसद द्वारा बनाए गए, संसद मतलब विधायिका या कहें लेजिस्लेचर के द्वारा बनाए गए कानून और नीतियों का क्रियान्वयन करने का कार्य आपका कार्यपालिका का होता है। कार्यपालिका का प्रमुख जो होता है औपचारिक रूप से आपका राष्ट्रपति होता है, और आ, आ, मतलब और लेकिन पावर जो सारी होती है वो प्रधानमंत्री यानी कि प्राइम मिनिस्टर और उसकी जो मिनिस्ट्री मतलब काउंसिल होती है यानी कि मंत्रिपरिषद होती है उसके हाथों में होती है। आइए इसमें हम जो पढ़ने वाले हैं यानी कि यूनियन एग्जीक्यूटिव में जो हम जानेंगे वो हो जाता है आपका प्रेसिडेंट यानी कि राष्ट्रपति, वाइस प्रेसिडेंट यानी कि उपराष्ट्रपति, प्राइम मिनिस्टर यानी कि प्रधानमंत्री, council of council of ministers प्रधान मंत्री परिषद, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया भारत के महान्यायवादी। आइए समझते हैं। तो उम्मीद है आपको एक एक पॉइंट समझ में आ रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर भारत की संघीय कार्यपालिका में अगर बात करें तो आपका भारत की संघीय कार्यपालिका में आपका राष्ट्रपति, कार्यपालिका का प्रमुख राष्ट्रपति होता है, उपराष्ट्रपति, महान्यायवादी, प्रधानमंत्री और मंत्री परिषद, ठीक है। आइए एक एक पॉइंट करके क्लियर करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं संघीय कार्यपालिका के बारे में हल्की सी जानकारी। तो संघीय <coughs> संघीय कार्यपालिका यानी कि द यूनियन एग्जीक्यूटिव की बात करें तो संविधान के भाग पांच के अध्याय एक में अनुच्छेद बावन से लेकर अठहत्तर तक यानी कि फिफ्टी टू टू सेवेंटी एट तक क्या है के अंतर्गत संघीय कार्यपालिका का उल्लेख मिलता है। भारत की संघीय कार्यपालिका में राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद से मिलकर बनती है। और मैं इसलिए बार बार रिपीट कर देता हूं कि आपके दिमाग में यही कॉपी हो जाए और सारा का सारा मैं जो है एकदम पेस्ट कर दूं, ताकि जो है आप जब उठें इस वीडियो को देख के तो आपके अंदर एक नया जोश, एक नई ऊर्जा, ओह डीएनए तक में महसूस हो रही हो, कपकपी आ रही हो, कैसे कार्यपालिका से, न, न्यायपालिका से, तो हर एक पालिका जो है अंदर महसूस होनी है। जय हो नंदलाल की, हाथी घोड़ा पाल की। वैसे यहाँ पर हमें कार्यपालिका में आपके अंदर आत्मा तक में प्रवेश करा देना है, समझ पा रहे हैं ना। तो उम्मीद है क्या समझ में आया, संघीय कार्यपालिका का किसमें उल्लेख मिलता है, संविधान के भाग पांच के अध्याय एक में अनुच्छेद बावन से लेके अठहत्तर तक के अठहत्तर तक के अनुच्छेदों में क्या है, संघीय कार्यपालिका के बारे में जानकारी मिलती है। तो भारत की संघीय कार्यपालिका कार्यपालिका में यानी कि एग्जीक्यूटिव में राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री व मंत्री परिषद इसमें शामिल किया जाता है और महान्यायवादी भी, ठीक है। आइए बात करते हैं भारत के राष्ट्रपति के बारे में। सबसे पहले देखते हैं प्राइम प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के बारे में देखते हैं। आइए क्लियर करते हैं, एक एक पॉइंट यहाँ समझते हैं। उससे पहले हम एक नज़र डाल लेते हैं अनुच्छेदों के ऊपर, अनुच्छेद यानी कि आर्टिकल्स के ऊपर देख लेते हैं। राष्ट्रपति से संबंधित महत्वपूर्ण अनुच्छेद, अनुच्छेद बावन, तिरपन, चौवन, पचपन, छप्पन, सत्तावन, अट्ठावन, उनसठ, साठ, इकसठ, बासठ, तिरसठ, बासठ, बहत्तर और तिहत्तर, ठीक। आइए देखते हैं। भारत का एक राष्ट्रपति होगा, अनुच्छेद बावन में कहा गया है, जो कि मंत्रिपरिषद की सलाह पर कार्य करेगा। अनुच्छेद तिरपन संघ की कार्यपालिका की शक्ति, अनुच्छेद चौवन राष्ट्रपति का निर्वाचन मंडल, पचपन राष्ट्रपति के निर्वाचन की रीति, छप्पन राष्ट्रपति की पदावधि, सत्तावन पुनर्विचार के लिए पात्रता, अट्ठावन राष्ट्रपति निर्वाचित होने के लिए अर्हता, उनसठ राष्ट्रपति के पद के लिए शर्तें, छप्पन साठ राष्ट्रपति द्वारा शपथ का प्रतिज्ञान, ठीक है, इकसठ राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने की प्रक्रिया, पुनर्निर्वाचन की पात्रता के लिए भी सत्तावन है। अनुच्छेद बासठ राष्ट्रपति का पद रिक्त होने की स्थिति में उसे भरने के लिए निर्वाचन करने का समय और आकस्मिक रिक्ति को भरने के लिए निर्वाचित व्यक्ति के पदावधि। बहत्तर में क्षमादान आदि की और कुछ प्रमुख मामले में दंडादेश के निलंबन, परिहार या फिर लघुकरण की राष्ट्रपति की शक्तियां। तिहत्तर संघ की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार। ये कुछ ऐसे अनुच्छेद हैं जिसके बारे में हम यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं। आइए क्लियर करते हैं कि भारत के राष्ट्रपति से संबंधित। तो भारत के राष्ट्रपति राष्ट्र प्रमुख यानी कि भारत देश के प्रमुख और भारत के प्रथम नागरिक हैं। साथ ही भारतीय सशस्त्र सेना सेनाओं की ये प्रमुख सेनापति भी माने जाते हैं, यानी कि जल, थल और वायु जो सेना है उन तीनों के सशस्त्र सेनाओं के प्रमुख कौन माने जाते हैं, आपके राष्ट्रपति होते हैं। भारत के प्रथम प्रथम नागरिक होते हैं और राष्ट्र के प्रमुख आपके राष्ट्रपति जी ये होते हैं, ठीक है। राष्ट्रपति को संघीय कार्यपालिका का क्या माना जाता है, प्रमुख माना जाता है। और राष्ट्रपति कार्यपालिका का क्या होता है, औपचारिक प्रमुख होता है, जबकि वास्तविक शक्तियां जो होती हैं मंत्रिपरिषद में निहित होती हैं। क्योंकि मैंने आपको बताया था कि अनुच्छेद बावन में ये लिखा है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा और वह वह क्या मंत्री परिषद की सलाह पर कार्य करेगा। तो सीधा सा मतलब है मंत्री परिषद का प्रमुख कौन होता है, भैया प्रधानमंत्री। तो सारी शक्ति किसके पास हो गई, प्रधानमंत्री के पास। समझ में आ गए ना। तो औपचारिक प्रमुख होते हैं, लेकिन वास्तविक शक्तियां किसके पास होती हैं, आपके प्रधानमंत्री और उसके मंत्री परिषद में होती हैं।
भारतीय संविधान के अनुच्छेद बावन के अनुसार भारत का एक राष्ट्रपति होगा और वह मंत्री परिषद की सलाह पर कार्य करेगा, या कहें उसकी सलाह के लिए एक मंत्री परिषद होगी। ठीक है, अनुच्छेद तिरपन के अनुसार अनुसार संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में क्या होगी, निहित होगी। और कार्यपालिका का कार्य क्या है, कार्यपालिका का कार्य मैंने बताया था कि जो विधायिका है यानी कि संसद के द्वारा बनाई गई नीतियों और कानूनों का क्रियान्वयन करना ही कार्यपालिका का कार्य होगा। और कार्यपालिका में पूरा प्रशासनिक यानी कि ऊपर से लेके नीचे तक का एक एक व्यक्ति जो कि प्रशासन से जुड़ा हुआ है, प्रशासनिक ढांचे से जुड़ा हुआ है, वो इस कार्यपालिका में आता है। ठीक है, आइए पद की योग्यता के बारे में बात करते हैं। पद की योग्यता यानी कि किसी व्यक्ति को राष्ट्रपति बनने के लिए कौन कौन सी शर्तों को पूरा करना होगा। तो सबसे पहली जो शर्त है कोई भी नहीं जानता होगा, यहाँ तक कि मैं भी नहीं जानता था, फिर बाद में मुझे पता चला। और आप पूरे ब्रह्मांड में चले जाएंगे तो आपको ये कोई बताएगा भी नहीं और इस यूट्यूब पर भी कोई नहीं बताएगा। तो सबसे पहली जो शर्त है वो आप लिख लीजिए, सबसे इंपॉर्टेंट वो है भारत का नागरिक हो, यानी कि राष्ट्रपति बनने के लिए क्या होना चाहिए, उसे भारत का नागरिक होना चाहिए। ये आपको शायद पता ना हो इसलिए मैंने बता दिया। पैंतीस वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो और वह क्या बनने के योग्य हो जाएगा, भारत का राष्ट्रपति बनने के योग्य हो जाएगा। लोकसभा का सदस्य निर्वाचित किए जाने के योग्य भी होना चाहिए। यदि उसको लोकसभा के लिए अगर खड़ा किया जाए तो वो निर्वाचित करने के योग्य भी होना चाहिए, यानी लोकसभा के सदस्य बनने के योग्य होना चाहिए तो वह राष्ट्रपति बनने के योग्य होगा। भारत सरकार या फिर किसी राज्य सरकार के अधीन अथवा इन दोनों सरकारों में से किसी के नियंत्रण में किसी स्थानीय या फिर अन्य प्राधिकरण के अधीन लाभ का पद धारण न किया गया हो। तो भैया ये लाभ का पद क्या होता है, तो आइए समझते हैं। तो लाभ का पद जो है अनुच्छेद यानी कि लाभ का पद अनुच्छेद एक सौ दो एक ए के तहत कोई व्यक्ति संसद या फिर विधानसभा के किसी सदन का सदस्य चुने जाने के लिए अयोग्य हो जाएगा यदि वह भारत सरकार या फिर किसी भी राज्य सरकार के अधीन किसी ऐसे पद पर है जहां वेतन, भत्ते या बाकी फायदे मिलते हों। तो इसके स्पष्टीकरण के अनुसार कोई भी व्यक्ति केवल इस कारण भारत सरकार या फिर किसी राज्य सरकार के अधीन लाभ का पद धारण करने वाला नहीं समझा जाएगा कि वह संघ या फिर किसी राज्य का मंत्री है। उस इसमें उन सभी पदों को भी शामिल किया जाता है जिन्हें संसद या राज्य सरकार के द्वारा मंत्री पद का दर्जा दिया गया है। यानी सीधा सा मतलब यह है कि इसमें क्या है कि मान लीजिए आप कोई काम कर रहे हैं तो आप सर किसके, राज्य सरकार के, या जैसे कि आप जैसे कि आप कोई जॉब कर रहे हैं गवर्नमेंट, तो आप वहां से क्या मिल रहा है, आपको पैसा मिला। सीधा समझ लाभ का पद ऐसा है जिससे आपको पैसा मिलता हो, लेकिन लाभ का पद क्या नहीं समझाया जाएगा, आप किसी राज्य के मंत्री हैं, समझ पा रहे हैं ना, किसी राज्य के मंत्री हैं या फिर कोई सदस्य हैं, तो आप वो लाभ का पद नहीं माना जाएगा। संसद या राज्य सरकार के द्वारा मंत्री पद का आपको दर्जा दिया गया है तो वो लाभ का पद नहीं माना जाएगा। आप फिर भी क्या है, राष्ट्रपति बनने के योग्य हैं। आप राष्ट्रपति बनने के बाद क्या करेंगे, आप जब आप राष्ट्रपति बन जाते हैं तो जो जिस आप मंत्री वगैरह हैं वहां से आप क्या कर सकते हैं, तो आपको त्यागपत्र देना होगा।
ठीक है, तो अनुच्छेद अट्ठावन के अनुसार कोई भी व्यक्ति राष्ट्रपति होने के योग्य है, योग्य तब होगा जब वह भारत का नागरिक हो, पैंतीस वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो, लोकसभा का सदस्य निर्वाचित किए जाने के योग्य हो। ठीक है, चलिए आइए देखते हैं निर्वाचक मंडल के बारे में बात कर लेते हैं। तो राष्ट्रपति का निर्वाचक मंडल या कहें राष्ट्रपति का निर्वाचन ऐसे निर्वाचक मंडल द्वारा किया जाएगा जिसमें संसद यानी कि लोकसभा तथा राज्यसभा तथा विधानसभाओं के निर्वाचक सदस्य शामिल होंगे। ठीक है, यानी कि इसमें क्या किया जाएगा कि भारत में एक निर्वाचन मंडल बनाया जाएगा, किसके लिए, प्रधान वो राष्ट्रपति जी के लिए, और उसमें कुछ लोगों को या कुछ सदस्यों को शामिल किया जाएगा जिसमें आपके कौन कौन हो जाते हैं आपको पता होगा। पहले मैं यहाँ पे आपको लेके चलता हूँ, मैं आपको यहाँ पर दिखा दूँ। मैंने पहले तो आप बता दूँ कि आपको ये संसद हो गई, संसद में आपके राज्यसभा हो गई, लोकसभा हो गई। लोकसभा में आपके मैंने बताया था कि कितने सदस्य, 542 वर्तमान में, ठीक, 545, जिसमें निर्वाचित सदस्य होते हैं जो चुने जाते हैं, जिनके लिए वोट डालते हैं हम। कुछ जो होते हैं मनोनीत होते हैं, जिन्हें या तो राष्ट्रपति क्या करते हैं मनोनीत करते हैं, या फिर क्या करते हैं राज्यपाल करते हैं। तो यहाँ पे क्या है कि क्या बोला जा रहा है कि इन्होंने कहा कि राष्ट्रपति का निर्वाचन एक विशेष निर्वाचक मंडल के द्वारा होगा जिसमें संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य और विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य इसमें शामिल होंगे। तो इसमें शामिल कौन नहीं होगा तो उसको मैं बता दूं, जो ग्रीन कलर का दिख रहा है, जो मनोनीत सदस्य जो आपको दिख रहे हैं ग्रीन कलर के मनोनीत सदस्य, जो जो जितना ग्रीन का दिख रहा है, यानी कि विधान परिषद के सदस्य शामिल नहीं होंगे, चाहे वो मनोनीत हो चाहे वो निर्वाचित। विधानसभा के मनोनीत सदस्य शामिल नहीं होंगे, चाहे फिर वो मनोनीत सदस्य नहीं होंगे। लोकसभा के मनोनीत सदस्य नहीं होंगे और लोकसभा के राज्यसभा के मनोनीत सदस्य नहीं होंगे। फिर से बता दूं, राष्ट्रपति का चुनाव एक विशेष निर्वाचक मंडल के द्वारा होगा जिसमें संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य और विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों के द्वारा किया जाएगा। यानी कि राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य जो होंगे, जिसमें आपके कितने दो सौ उनतीस और चार, लोकसभा के निर्वाचित सदस्य यानी कि 530 प्लस 13, तो ये होंगे। वहीं पर विधानसभा के निर्वाचित सदस्य इसमें क्या डालेंगे, आपका वोट डालेंगे। यहाँ पे दिख रहा होगा राज्य की व्यवस्थापिका को, व्यवस्थापिका जो होती है, व्यवस्थापिका या विधानमंडल जो होता है, जिसमें दो सदनों के रूप में देखा जा सकता है, विधानसभा विधान परिषद। विधान परिषद के सदस्यों के द्वारा वोट नहीं डाला जाएगा राष्ट्रपति के चुनाव में। विधानसभा के विधान परिषद के विधानसभा के निर्वाचित सदस्य डालेंगे, मनोनीत सदस्य नहीं डालेंगे। लोकसभा की बात करें तो लोकसभा के वर्तमान में 545 हैं, जिसमें से निर्वाचित सदस्य इसमें वोटिंग करेंगे, जिसमें 530 और फिर 13। इसके बाद राज्यसभा की अगर बात करें तो राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य पाँच सौ दो सौ उनतीस और चार जो है आपके क्या करेंगे, वोटिंग करेंगे। क्लियर हुआ? तो फिर से आइए क्लियर करते हैं वहीं पे। तो मैंने क्या बताया, राष्ट्रपति का निर्वाचन ऐसे निर्वाचक मंडल द्वारा होगा जिसमें संसद यानी कि लोकसभा व राज्यसभा तथा विधानसभा के निर्वाचक सदस्यों के द्वारा इसमें किया जाएगा। तो राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में संसद के मनोनीत सदस्य, राज्य विधानसभाओं के मनोनीत सदस्य तथा राज्य विधान परिषदों के सदस्य निर्वाचित तथा मनोनीत दोनों शामिल नहीं किए जाएंगे। ठीक है, फिर से बता दूं, राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में संसद के दोनों सदनों के मनोनीत सदस्य शामिल नहीं होंगे, राज्य विधानसभाओं के मनोनीत सदस्य शामिल नहीं होंगे और राज्य विधान परिषद के सदस्यों में निर्वाचित और मनोनीत दोनों सदस्य इसमें शामिल नहीं किए जाएंगे। इसके बाद राष्ट्रपति निर्वाचक मंडल में दिल्ली एवं राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में दिल्ली एवं पुडुचेरी या पुदुचेरी विधानसभाओं के सत्तर में को सत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के अधिनियम के द्वारा शामिल कर लिया गया। यानी कि पहले दिल्ली और पुदुचेरी के जो विधानसभा के सदस्य हुआ करते थे वो नहीं डालते थे, लेकिन वर्तमान में दिल्ली और पुदुचेरी के विधानसभाओं के सदस्यों की सदस्यों के द्वारा क्या है, वोटिंग की जा सकती है। किसकी? राष्ट्रपति के चुनाव के लिए। तो क्लियर हुआ आपके, कौन नहीं डालेगा कौन डालेगा। तो मनोनीत सदस्य चाहे फिर वो राज्यसभा के हों, चाहे फिर लोकसभा के हों, चाहे फिर विधानसभा के हों, और विधान परिषद के दोनों सदनों के, चाहे फिर वो मनोनीत हो चाहे निर्वाचित, ये लोग वोटिंग नहीं करेंगे। क्लियर हुआ? तो जो ग्रीन है वो मैंने यहाँ पर कर दिया, ये लोग वोटिंग नहीं करेंगे। ठीक, चलिए आइए क्लियर करते हैं आगे। निर्वाचन की पद्धति देख लेते हैं। तो राष्ट्रपति का चुनाव अप्रत्यक्ष निर्वाचक प्रणाली के द्वारा होगा, यानी कि अप्रत्यक्ष जो होता है यानी कि इनडायरेक्टली होता है। तो राष्ट्रपति पद के निर्वाचन में अभ्यर्थी होने के लिए आवश्यक है कि कोई व्यक्ति निर्वाचन के लिए अपना नामांकन कर, नामांकन करते समय पंद्रह हजार रुपये की धरोहर यानी कि जमानत धनराशि निर्वाचन अधिकारी के समक्ष जमा करे और उससे नामांकन पत्र प्रस्ताव कम से कम पचास मतदाताओं के द्वारा किया जाना चाहिए। तो कम से कम पचास मतदाताओं मतदाताओं द्वारा उसके नामांकन पत्र का क्या किया गया हो, समर्थन किया गया हो। सीधा सा मतलब यह है कि राष्ट्रपति पद के लिए निर्वाचन करने के लिए बहुत जरूरी है कि निर्वाचन के लिए अपना नामांकन करते समय पंद्रह हजार जमानत राशि को जमा करेगा और इसके साथ ही निर्वाचन अधिकारी के सामने जमा करेगा। उसके बाद एक प्रस्ताव पत्र होगा यानी कि एक नामांकन पत्र होगा, उसमें पचास लोगों का समर्थन भी चाहिए। जो सदस्य हैं, जो सदस्य होंगे संसद के पचास सदस्यों का उस पर क्या होना चाहिए, समर्थन भी होना चाहिए। तो क्या जरूरी है, पचास मतदाताओं का, पचास मतदाताओं का क्या है, समर्थन होना चाहिए, नामांकन पत्र का समर्थन भी होना चाहिए और पंद्रह हजार रुपए की धनराशि के साथ वो क्या करेंगे, वो जो अधिकारी होगा निर्वाचन अधिकारी उसको जमा कर देंगे। चलिए एकल संक्रमणीय सिद्धांत क्या होता है, यानी कि एकल संक्रमणीय सिद्धांत के आधार पर वोटिंग होती है। तो आइए देखते हैं राष्ट्रपति निर्वाचन की पद्धति। अनुच्छेद पचपन के अनुसार राष्ट्रपति का निर्वाचन अप्रत्यक्ष रूप से अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार यानी कि एकल संक्रमणीय एकल संक्रमणीय मत प्रणाली के माध्यम से एक निर्वाचक मंडल करेगा। राष्ट्रपति के निर्वाचन में उत्तर प्रदेश के विधायकों का मत मूल्य जो है सबसे अधिक है, यानी 208, तथा सबसे कम मत मूल्य जो है सिक्किम के विधायकों का है। संविधान के अनुच्छेद इकहत्तर में उपबंध है कि राष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित विवादों का निपटारा उच्चतम न्यायालय के द्वारा किया जाएगा और उसका निर्णय जो होगा अंतिम होगा। तो फिर से बता दूं, मैंने बताया कि राष्ट्रपति का निर्वाचन क्या होगा, अप्रत्यक्ष रूप से अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार, यानी कि एकल संक्रमणीय मत प्रणाली के माध्यम से होगा। इस सिद्धांत का मतलब ये होता है कि यदि निर्वाचन में एक से अधिक उम्मीदवार हों तो मतदाताओं द्वारा मतदान जो है वरीयता क्रम के आधार पर किया जाएगा। इसका मतलब यह है कि यह मतदान जो है, मतदाता जो है मतदान पत्र में क्या करेगा, उम्मीदवार के नाम का और चुनाव चिन्ह के सामने अपना वरीयता क्रम भी लिखेगा। सीधा सा मतलब यह है कि मान लीजिए मैं एकल संक्रमणीय पत्र, एकल एकल संक्रमणीय पद्धति जो होती है, सीधा सा मतलब यह है कि मान लीजिए ये राष्ट्रपति जो है रामनाथ कोविंद जी के लिए हम वोटिंग करना चाहते हैं और जो मतदाता जो है वो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद भी खड़े हैं और यहाँ पर जो है पप्पू मतलब यहाँ पे राहुल गांधी भी हैं, यानी कि राहुल रा, आर और रामनाथ कोविंद, ये भी रामनाथ कोविंद है, आर मतलब ऐसे कर सकते हैं, मतलब ऐसे मान लीजिए रामनाथ कोविंद जी, मैं अनुराग मिश्रा और आप जो भी हो, आप मतलब एनी कोई भी, ठीक है, एनी। तो यहाँ पर मान लीजिए कि यहाँ पर मैंने मैं मैं नहीं डालने जाऊंगा, मतलब आप वोटिंग करने गए तो आपको मैं मान लेता हूँ, तो वोटिंग करने जैसे जाते हैं तो वहां पर क्या करना होगा कि आप जो चुनना चाह रहे हैं, किसको चुनना चाह रहे हैं कि अनुराग को, यानी कि मुझे चुनना चाह रहे हैं। तो यहाँ पर क्या किया कि जो मत डालने गए हमने इसको तो डाल ही दिया वोट, लेकिन वहां पर क्या करेंगे, वरीयता क्रम करेंगे। वरीयता क्रम का मतलब ये है कि अगर आपका वोट जो है अगर ये नहीं बनते तो इनके वोट जाएंगे कहाँ, यानी कि इनका जो मत जो है आपका बेकार हो जाएगा। तो वरीयता क्रम लिखेंगे कि अगर ये नहीं बनते हैं तो आपको हम रामनाथ कोविंद जी को चुनते हैं, अगर ये भी नहीं बनते हैं तो हम इनको, इस तरह से क्या करना होता है, वरीयता क्रम भी लिखना होता है कि हम प्राथमिकता किसको देना चाहते हैं इनके बाद, ठीक है, इनके बाद किसे, अगर मान लीजिए ये नहीं बनते हैं तो कौन, तो इस तरह से। तो इसका वोट क्या होता है, जो मत होता है वो क्या होता है, वो खराब नहीं होता, ठीक है, क्लियर हो। आगे बात करते हैं राष्ट्रपति का कार्यकाल और कार्यविधि के बारे में बात करते हैं। अनुच्छेद छप्पन के अनुसार राष्ट्रपति अपने पद पर ग्रहण करने की तिथि में पाँच वर्ष की अवधि तक अपने पद पर बना रहता है, लेकिन इन पाँच वर्षों की अवधि को पूर्व या फिर पाँच वर्षों की अवधि से पहले भी उपराष्ट्रपति को अपना त्यागपत्र दे सकता है, या फिर उसे पाँच वर्ष की अवधि से पूर्व संविधान के उल्लंघन के लिए संसद द्वारा लगाए गए महाभियोग प्रक्रिया यानी कि अनुच्छेद इकसठ में उपबंधित है जो के द्वारा हटाया जा सकता है। सीधा सा मतलब जो है राष्ट्रपति जो है मान लीजिए आज जो है कुर्सी पर बैठते हैं, कुर्सी पर नहीं मतलब आज उनका जो है चुनाव हो जाता है और आज जो है वो शपथ ग्रहण करते हैं। शपथ ग्रहण करने के लग पूरे पाँच वर्षों तक वो क्या करेंगे, राष्ट्रपति बने रहेंगे। अगर वो राष्ट्रपति बने रहते हैं, अगर वो नहीं राष्ट्रपति पद पर पाँच साल तक नहीं रहना चाहते हैं, अपना जो अपना त्यागपत्र देना चाहते हैं तो वो उपराष्ट्रपति को अपना त्यागपत्र सौंप सकते हैं। अगर वो त्यागपत्र नहीं देना चाहते हैं, किसी कारणों से अपना पूरा पाँच साल कार्यकाल, अपना पाँच साल का पूरा कार्यकाल करना चाहते हैं, अगर उन्हें कोई हटाना चाहता है तो महाभियोग की प्रक्रिया के द्वारा हटाया जाएगा। महाभियोग की प्रक्रिया के द्वारा हटाया जाएगा और संविधान के उल्लंघन के आधार पर हटाया जाएगा। तो अब भैया संविधान का उल्लंघन क्या होता है? तो संविधान का उल्लंघन का मतलब यह है कि संविधान का अनुच्छेद बावन ये कहता है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा और वह संविधान, वो सॉरी, भारत का एक राष्ट्रपति होगा और मैं मंत्री परिषद की सलाह पर कार्य करेगा, या उसके लिए एक मंत्री परिषद होगी और उसकी सलाह पर वह कार्य करेगा। तो यहाँ पर सीधा सा मतलब है मंत्री परिषद का जो प्रधान होता है वो कौन होता है? आपका प्रधानमंत्री होता है। तो सीधा सा मतलब है कि प्रधानमंत्री की अगर किसी, जैसे मान लीजिए नरेंद्र मोदी जी हैं और हमारे रामनाथ कोविंद जी हैं, पूर्ण बहुमत में सरकार चल रही है, प्रचंड बहुमत मिला था, आपको ये पता है, तो बहुमत में है तो जाहिर सी बात है कि रामनाथ कोविंद जी जो है प्रधानमंत्री की सलाह पर कार्य करेंगे अनौपचारिक रूप से, क्योंकि बहुमत में वो है। तो अगर वो चाहें, क्योंकि सलाह पर काम करने के लिए बोला, अगर वो चाहें तो महाभियोग की प्रक्रिया से हटवा सकते हैं। कौन? आपके प्रधानमंत्री जी द्वारा। ठीक है, चलिए अनुच्छेद सत्तावन के अनुसार भारत के राष्ट्रपति पद पर पदस्थ व्यक्ति दूसरे कार्यकाल के लिए भी चुनाव में उम्मीदवार बन सकते हैं। सीधा सा मतलब ये है कि एक बार मान लीजिए मैं प्रधान राष्ट्रपति बन जाता हूं तो दोबारा जब दूसरे कार्यकाल के लिए भी मैं खड़ा हो सकता हूं और दूसरी बार भी राष्ट्रपति बनने का मैं क्या होऊंगा, योग्य होऊंगा। राष्ट्रपति द्वारा उपराष्ट्रपति को संबोधित त्यागपत्र की सूचना उपराष्ट्रपति द्वारा लोकसभा के अध्यक्ष को अविलंब सौंपी जाती है। अविलंब यानी कि बिना देरी किए सौंप दी जाएगी या बताई जाएगी। सीधा सा मतलब है अगर राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को क्या करना चाहते हैं, अपना त्यागपत्र देना चाहते हैं, तो जो लोकसभा के अध्यक्ष होंगे, लोकसभा के अध्यक्ष को बिना किसी देरी के तुरंत उन्हें सूचना दी जाएगी कि महामहिम तब सॉरी महामहिम जो राष्ट्रपति जी जो है रामनाथ कोविंद जी वो क्या करना चाह रहे हैं, त्यागपत्र देना चाह रहे हैं। तो ओम बिरला वर्तमान में लोकसभा के अध्यक्ष हैं, तो इनको तुरंत बिना किसी देरी के एकदम शीघ्र अत्यंत तुरंत दे के आना पड़ेगा। ठीक है, राष्ट्रपति अपने पांच वर्ष के कार्यकाल को पूरा होने के बाद भी तब तक राष्ट्रपति के पद पर बना रह सकता है जब तक उसका उत्तराधिकारी पर ग्रहण नहीं कर लेता। सीधा तो मतलब है कि पांच साल मान लीजिए मैं राष्ट्रपति हूं और पांच साल जो है मेरे पूरे हो जाते हैं, तो कोई आकर मुझे ये नहीं कहेगा हट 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 हमारा टाइम पूरा हो गया, आप यहाँ काहे बैठा है ना, आपका टाइम पूरा हो गया, अब यहाँ से तुरंत जाना होगा, ऐसा नहीं। आपका कार्यकाल पूरा हो गया है, बाकायदा सम्मान के साथ आप क्या कर सकते हैं, आप सम्मान के साथ वहां पर बने रहेंगे और तब तक बने रहेंगे जबकि जब तक दूसरा उत्तराधिकारी यानी कि आप ही चुनाव में खड़े हो सकते हैं, यानी कि राष्ट्रपति के चुनाव में अगर आप जीत जाते हैं तो आप बने रहेंगे, कोई दूसरा व्यक्ति जीत कर आता है तो बाकायदा सम्मान के साथ एकदम आएंगे कि आप जो है आपका समय जो है पूरा हो चुका है, अब आप जो है ये कुर्सी जो है वो छोड़ सकते हैं। फिर से बता दूं, राष्ट्रपति अपने पांच वर्ष के कार्यकाल पूरे होने के बाद भी जब राष्ट्रपति के पद पर, जब तक राष्ट्रपति के पद पर बना रह सकता है जब तक उसका उत्तराधिकारी पद ग्रहण नहीं कर लेता। राष्ट्रपति पद में आकस्मिक रिक्ति के दौरान उसकी अनुपस्थिति में उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति पद के कार्यों का निर्वहन करेगा। उपराष्ट्रपति तथा राष्ट्रपति दोनों अगर पद पर आकस्मिक रिक्ति के अगर दौरान या दोनों की अनुपस्थिति में भारत का मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति के पद का निर्वहन करेगा। सीधा तो मतलब है कि राष्ट्रपति अगर क्या है अनुपस्थित है, राष्ट्रपति जो है किसी कारणवश उपस्थित होने की स्थिति में नहीं है, तो उनकी जो जगह कौन लेंगे, आपके वेंकैया नायडू या कह सकते हैं आपके उपराष्ट्रपति जी जो है वो वहाँ पर क्या करेंगे, उनके राष्ट्रपति के कार्यों का निर्वहन करेंगे। अगर मान लीजिए राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों नहीं हैं तो सुप्रीम कोर्ट या सर्वोच्च न्यायालय के जो मुख्य न्यायाधीश हैं बोबड़े जी जो हैं वो राष्ट्रपति पद के पद के शक्तियों का क्या करेंगे, निर्वहन करेंगे। अब मान लीजिए मुख्य न्यायाधीश भी नहीं है तो मुख्य न्यायाधीश भी नहीं है तो सुप्रीम कोर्ट या सर्वोच्च न्यायालय के में जो जो सबसे वरिष्ठ होगा वो राष्ट्रपति पद के क्या करेंगे, निर्वहन करेंगे। 1990 में राष्ट्रपति की जो उपलब्धियां थी बीस हज़ार से बढ़ाकर पचास हज़ार कर दी जाती हैं, फिर पचास हज़ार से बढ़ाकर आपकी डेढ़ लाख कर दी जाती हैं। और वर्तमान में इसकी जो उपलब्धियां हैं यानी कि राष्ट्रपति जी की जो उपलब्धियां हैं, उन्हें जो पैसा मिलता है या उनकी सैलरी जो है वो कितनी है, एक फरवरी 2018 से क्या है उनको पाँच लाख रुपए दिए जाते हैं। फिर से बता दूं, राष्ट्रपति की 2008 को क्या कर दिया गया था, 2008 को इनका डेढ़ लाख रुपया कर दिया गया था और एक फरवरी दो हज़ार, एक फरवरी दो हज़ार अठारह को प्रस्तुत बजट में आपका इनका पाँच लाख रुपए कर दिया गया था। ठीक है, यानी कि वर्तमान में हमारे राष्ट्रपति जी जो है उन्हें उपलब्धियां कितनी दी जाती हैं, उनको डेढ़ पा, पाँच लाख रुपए दी जाती हैं। क्योंकि उपलब्धियों का मतलब ये है कि हमारे जो राष्ट्रपति हैं, हमारे राष्ट्रपति जो कहे जाते हैं कि वो क्या है, हमारे राष्ट्रपति राष्ट्र के प्रमुख माने जाते हैं। यानी कि राष्ट्रपति जो है देश का राजा माना जाता है और राजा को पैसे या सैलरी नहीं दी जाती है, बल्कि क्या किया जाता है, हमारे ऊपर वो क्या करते हैं, पैसे लेकर एहसान करते हैं, इसलिए उनकी सैलरी नहीं होती है बल्कि क्या होती है, उपलब्धियाँ होती हैं। तो उनको कितना दे जाते हैं, यानी कि हम क्या करते हैं, राष्ट्रपति जी के सामने जाते हैं कि हे महामहिम, आप हमारी ये छोटी सी भेंट जो है स्वीकार करिए, यानी कि पाँच लाख रुपया जो है हम आपको हर महीने जो है आपको उपलब्धि के रूप में दे रहे हैं, यानी कि आप उसको स्वीकार करिए। तो सीधा सा मतलब है कि उन्हें सैलरी नहीं मिलती। क्यों? क्योंकि वो तो राजा है, राजा जितना चाहे, क्योंकि आकस्मिक निधि में उनके अंडर में पैसा आता है, सारा पैसा उनके हाथों में रहता है, तो वो जब चाहे तब उसमें से आराम से चीज खा ले, समझ रहे हैं। लेकिन फिर भी वो क्या करते हैं, उन्हें हम सम्मान के, उनका सम्मान करते हुए उनको कुछ पैसा हम उनको देते हैं। राष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित कुछ ऐतिहासिक तथ्य देखते हैं तो भारत में अब तक चौदह राष्ट्रपति जो है पद ग्रहण कर चुके हैं, जिनमें से प्रथम जो राष्ट्रपति थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद से, ये दो बार इस पद को सुशोभित कर चुके हैं। राष्ट्रपति की पदावधि पाँच वर्ष होती है, लेकिन डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो है दस वर्ष से अधिक की अवधि तक राष्ट्रपति पद जो थे धारण कर रहे, रहे थे। ठीक है, फिर से बता दूं कि वर्तमान में चौदह राष्ट्रपति जो है इस पद ग्रहण कर चुके हैं, जिनमें से सबसे पहले जो राष्ट्रपति थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। उसके बाद डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद पहले ऐसे राष्ट्रपति हैं जो जिन्होंने दो बार राष्ट्रपति पद को क्या किया था, सुशोभित किया था। राष्ट्रपति पद की जो है पाँच वर्ष की आ, अवधि होती है, ठीक है, लेकिन आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद 10 वर्ष की अवधि तक आपके राष्ट्रपति पद धारण करे रहे थे। उन्नीस सौ बावन में राष्ट्रपति के प्रथम चुनाव में, राष्ट्रपति के प्रथम चुनाव के पूर्व ही 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा द्वारा राष्ट्रपति के राष्ट्रपति के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का चुनाव कर लिया गया था और संविधान के परिवर्तन की तिथि यानी कि 26 जनवरी 1950 से लेकर 12 मई उन्नीस सौ बासठ तक डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद राष्ट्रपति के पद पर बने रहते हैं। भारत में अब तक 14 बार राष्ट्रपति के चुनाव हुए हैं, जिनमें से एक बार 1977 में नीलम संजीव रेड्डी निर्विरोध राष्ट्रपति चुने गए थे। शेष 13 बार जो राष्ट्रपति पद के चुनाव में एक से अधिक उम्मीदवार थे। सीधा सा मतलब यह है कि राष्ट्रपति चुनाव के लिए निर्विरोध निर्विरोध राष्ट्रपति कौन चुने गए थे, तो नीलम संजीव रेड्डी जो थे निर्विरोध चुने गए थे। इसका मतलब ये था कि इनके विरोध में कोई दूसरा दूसरा उम्मीदवार नहीं खड़ा था, ठीक है। चलिए, राष्ट्रपति के अब तक केवल राजेंद्र प्रसाद, फखरुद्दीन अली अहमद, नीलम संजीव रेड्डी, ज्ञानी जैल सिंह, डॉक्टर एपीजे अब्दुल अब्दुल कलाम, प्रतिभा पाटिल, प्रणब मुखर्जी तथा रामनाथ कोविंद को छोड़कर अन्य सभी राष्ट्रपति पूर्व में उपराष्ट्रपति पद को क्या कर चुके थे, सुशोभित कर चुके। फिर से बता दूं, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद आपके कभी भी उपराष्ट्रपति नहीं रहे हैं, फखरुद्दीन अली आपके कभी भी उपराष्ट्रपति नहीं रहे हैं, डॉक्टर संजीव रेड्डी आपके कभी नहीं रहे हैं उपराष्ट्रपति, ज्ञानी जैल सिंह जो थे कभी राष्ट्रपति नहीं रहे हैं उपराष्ट्रपति, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जो है कभी भी उपराष्ट्रपति नहीं रहे, प्रतिभा पाटिल कभी भी उपराष्ट्रपति नहीं रही, प्रणब प्रणब मुखर्जी कभी भी उपराष्ट्रपति नहीं रहे, रामनाथ कोविंद जी जो थे कभी भी उपराष्ट्रपति नहीं रहे। बाकी के जितने भी राष्ट्रपति हुए हैं वो अपने आप में कभी न कभी क्या रहे हैं, आपके उपराष्ट्रपति रहे हैं। तो डॉक्टर राजेंद्र डॉक्टर एस राधाकृष्णन लगातार दो बार उपराष्ट्रपति तथा एक बार क्या रहे हैं, आपके राष्ट्रपति के पद पर आसीन रहे हैं। निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में बीबी गिरी ऐसे राष्ट्रपति निर्वाचित हुए जिन्होंने कांग्रेस का स्पष्ट बहुमत होते हुए भी कांग्रेस के उम्मीदवार को पराजित कर दिया था। तो अब तक नीलम संजीव रेड्डी एकमात्र ऐसे उपराष्ट्रपति थे यानी राष्ट्रपति थे जो एक बार चुनाव में पराजित हुए और बाद में क्या हुए, निर्विरोध चुने जाते हैं। फिर से बता दूं, मैंने बताया कि निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में पहले व्यक्ति थे जिनका नाम था बीबी गिरी, ये राष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए खड़े होते हैं और इनका यहाँ पर इस समय चुनाव था, प्रचंड बहुमत आपको मिला था कांग्रेस को। कांग्रेस का प्रचंड बहुमत होने के बावजूद भी बीबी गिरी निर्दलीय होने के बावजूद भी बहुमत के साथ जीत जाते हैं। ये पहले उम्मीदवार होते हैं कि कांग्रेस के उम्मीदवार को पराजित करके ये जीत जाते हैं। नीलम संजीव रेड्डी क्या करते हैं, आपके राष्ट्रपति के चुनाव के लिए खड़े होते हैं पहली बार, उसमें हार जाते हैं, फिर दोबारा से जब वो खड़े होते हैं तो दूसरी बार वो निर्विरोध चुने जाते हैं यानी कि जीत जाते हैं।
चलिए, महाभियोग एक प्रेम कथा, सॉरी महाभियोग एक प्रक्रिया के बारे में बात कर लेते हैं, यानी कि महाभियोग जो है एक प्रक्रिया है, इसको थोड़ा सा समझते हैं कि किस तरह से ये कार्य करती है। तो राष्ट्रपति पर थोड़ा सा महाभियोग के बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो महाभियोग एक न्यायिक न्यायिक प्रक्रिया है। संसद का कोई भी सदन राष्ट्रपति पर संविधान के उल्लंघन का आरोप लगाएगा और दूसरा सदन उन आरोपों की जांच करेगा या फिर कराएगा, किंतु ऐसा आरोप तब तक नहीं लगाया जा सकता जब तक कि चौदह दिनों की लिखित सूचना देकर सदन की कुल सदस्य संख्या के कम से कम एक चौथाई सदस्यों ने हस्ताक्षर करके प्रस्थापना अंतर्विष्ट करने वाला संकल्प प्रस्तावित न किया गया। सीधा सा मतलब है महाभियोग एक प्रेम सॉरी महाभियोग एक प्रक्रिया जो है वो एक महाभियोग एक न्यायिक प्रक्रिया है और संसद का कोई भी सदन है, चाहे वो राज्यसभा हो चाहे लोकसभा हो, कोई भी सदन संविधान के उल्लंघन का आरोप लगाकर, यानी कि आपके राष्ट्रपति पर संविधान के उल्लंघन का आरोप लगाकर क्या की कर सकता है, आपका महाभियोग की प्रक्रिया जो है कर सकती है। दूसरा सदन इस आरोपों की जांच करेगा, यानी कि मान लीजिए राष्ट्रपति पर राज्यसभा क्या करता है, आपका उल्लंघन का आरोप लगाता है, तो लोकसभा इसकी क्या करेगा, जांच करेगा या फिर जांच करवाएगा। अब मान लीजिए लोकसभा इस पे क्या करती है, मान लीजिए राष्ट्रपति जी पर अगर उल्लंघन का आरोप लगाती है तो राज्यसभा यानी कि दूसरा इसका सदन जो होगा इसकी जांच करेगा या फिर करवाएगा। और आपको एक बात बताते हैं, आप एक बात है कि राष्ट्रपति जी जो है जब तक राष्ट्रपति के पद पर रहते हैं तब तक उनके द्वारा किए गए कार्यों को किसी भी न्यायालय में वाद योग्य नहीं बनाया, यानी कि राष्ट्रपति किसी की हत्या भी करा दें, यानी कि मृत्यु दंड भी दे देते हैं या फिर किसी को क्षमादान दे देते हैं, तो उनके द्वारा किए गए कार्यों को भी न्यायालय में बाध्य योग्य नहीं बनाया गया है। तो ऐसा कौन सी प्रक्रिया है जिसके आधार पर महाभियोग की प्रक्रिया आपके रामनाथ कोविंद जी या फिर राष्ट्रपति के ऊपर लगाई जा सकती है? तो हमने आपको बताया है कि राष्ट्रपति अनुच्छेद बावन के अनुसार, संविधान के अनुच्छेद बावन के अनुसार भारत का एक राष्ट्रपति होगा और भारत के राष्ट्रपति जो है उनकी सलाह के लिए एक मंत्री परिषद होगी और मंत्री परिषद की सलाह पर यानी कि प्रधानमंत्री उसका प्रमुख होगा, मंत्री परिषद की सलाह पर राष्ट्रपति कार्य करेंगे। तो यहाँ पर बात सीधी सी है, जब तक जो है वृंदावन में रहेंगे तो राधे राधे कहेंगे वाली कहानी है, यानी कि सत्ता में यदि मंत्री मंडल या कहे प्रधानमंत्री या कहे सत्ता में पूर्ण बहुमत का यदि लोकसभा या कहे लोकसभा में यदि पूर्ण बहुमत की अगर सरकार है तो वो क्या है, सलाह पर कार्य करेंगे और कार्य करने के साथ यदि वो राष्ट्रपति जो है उनके कहने पर नहीं चलेंगे, यानी कि उनका कहना नहीं मानेंगे, या फिर मान लीजिए कोई विधेयक गया उस पर वो आनाकानी करते हैं या फिर उनकी हिसाब से काम नहीं करते हैं, तो महाभियोग की प्रक्रिया लाई जा सकती है, क्योंकि कोई और ऐसा उपबंध नहीं है जिसके तहत इसमें कहीं ये लिखा हो बस संविधान का उल्लंघन है। तो संविधान का उल्लंघन क्या करेंगे, किसी की हत्या कराएंगे वो भी नहीं मानेंगे, किसी को क्षमा करेंगे हत्या की तो भी, तो कहां पर बात फंसती है? तो यही बात फंसती है कि राष्ट्रपति के लिए लिखा गया है कि संविधान में लिखा गया है कि वो राष्ट्रपति जो हैं आपके प्रधानमंत्री और उनकी मंत्रिपरिषद की सलाह पर कार्य करेंगे। तो आपको समझ पा रहे ना कि अगर उनसे कोई बात हो जाती है, अगर उनका कहना नहीं मानेंगे तो महाभियोग की प्रक्रिया वो ला सकते हैं। तो या तो वो लोकसभा के द्वारा लाया जा सकता है, राज्यसभा के द्वारा। लोकसभा लाता है तो राज्यसभा जांच करेगा, राज्यसभा लाता है तो लोकसभा जांच करेगा, समझ गए ना। अब एक चीज और बताई मैंने कि आरोप इन पर तब तक नहीं लगाया जा सकता कि राष्ट्रपति पर चौदह दिन पहले, यानी कि आज जो है, मतलब मान लीजिए हम राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाना चाहते हैं तो राष्ट्रपति को चौदह दिन पहले उनको लिखित सूचना देनी अनिवार्य होगी। सदन की कुल सदस्य संख्या से कम से कम एक चौथाई सदस्यों के हस्ताक्षर भी उस पर होने चाहिए कि हम राष्ट्रपति जी पर महाभियोग की प्रक्रिया जो शुरू करना जा रहे हैं और उसके लिए लिखित सूचना जो है हम उन्हें देना चाहते हैं, तो उस पर एक चौथाई क्या करना पड़ेगा सदन की, यानी कि सदन की कुल सदस्य संख्या के, यानी कि मान लीजिए कि आपका लोकसभा है तो लोकसभा में 545 वर्तमान में है, 545 वर्तमान में है, तो 545 का कितना एक बटे चार भाग के सदस्यों के हस्ताक्षर करके हमें इन्हें देना पड़ेगा। ठीक है, चलिए, तो राष्ट्रपति को ऐसे अन्वेषण या जांच में उपस्थित होने और अपनी प्रतिनिधित्व करने का अधिकार होगा, यानी कि उन पर महाभियोग लगाया गया है तो उस जांच में जांच में शामिल होने या उपस्थित होने और उसको अपना प्रतिनिधित्व करने का भी अधिकार उनको दिया गया है। अगर ऐसी जांच या अन्वेषण के परिणाम स्वरूप राष्ट्रपति के विरुद्ध लगाए गए आरोप सिद्ध हो जाते हैं तो आरोप का अन्वेषण या जांच कर, करने या कराने वाले सदन की कुल सदस्य संख्या के कम से कम एक तिहाई बहुमत द्वारा संकल्प पारित करना होगा। सीधा सा मतलब है कि राष्ट्रपति जी पर मैंने बताया कि लोकसभा जो है क्या कर रही है, लोकसभा आपके राष्ट्रपति जी पर क्या कर रही है, महाभियोग की प्रक्रिया जो है ला रही है, तो आपकी जांच जो है राज्यसभा करेगी। जब जांच जो है राज्यसभा करती है तो जांच के समय आपको राष्ट्रपति जी को उपस्थित होने का अधिकार है अपना कोई प्रतिनिधित्व प्रतिनिधित्व करने के लिए, क्योंकि राष्ट्रपति स्वयं तो जाएंगे नहीं, अपना कोई व्यक्ति भेजेंगे तो उसका प्रतिनिधित्व कराने का अधिकार है। मान लीजिए इन पर जो है दोष की सिद्धि हो जाती है तो आपका दोष सिद्धि होने के बाद जो जांच कर रहा है, मान लीजिए लोकसभा जांच कर रहा है, तो दोष सिद्धि होने के बाद कुल सदस्य सदन के कुल सदस्य संख्या के एक तिहाई बहुमत द्वारा संकल्प पारित करना होगा। संकल्प पारित किए जाने की तिथि से राष्ट्रपति जो है पदच्युत यानी कि हटा हुआ मान लिए जाएंगे। मान लीजिए आज जो है संकल्प जो है पारित कर देते हैं तो राष्ट्रपति जी जो है एक तिहाई बहुमत के साथ यहाँ हटाने के बाद आपके उसी तिथि से आपके राष्ट्रपति जी का पद जो है खाली मान लिया जाएगा। राष्ट्रपति को अनुच्छेद छप्पन और इकसठ के उपबंधों के अनुसार महाभियोग के अलावा किसी और ढंग से नहीं हटाया जा सकता। ठीक है, चलिए साथियों बात करते हैं राष्ट्रपति की शक्तियों के बारे में। राष्ट्रपति की शक्तियों की अगर बात की जाए तो राष्ट्रपति को दो तरह की शक्ति हमारे संविधान के द्वारा दी गई हैं।
दो शक्तियों में अगर बात की जाए तो यहाँ पर आपको दोनों शक्तियां दिखाई जाएंगी, शक्तिमान वाली शक्ति नहीं, पावर्स के बारे में बात हो रही है, ठीक है। तो जनरल पावर और इमरजेंसी पावर, ठीक है। तो भारतीय संविधान के द्वारा हमारे भारत राष्ट्रपति जी को बहुत सारी शक्तियां दी हैं, जिनको हम दो भागों में बांट कर पढ़ सकते हैं। सबसे पहली जो शक्ति की बात करें तो वो हो जाती है आपकी, यानी कि पावर्स की बात करें तो वो हो जाती हैं आपकी संविधान की सामान्य, राष्ट्रपति की सामान्य शक्तियों में तो कूटनीतिक शक्तियाँ हो जाती हैं, कार्यपालिका की शक्तियाँ, वित्तीय शक्तियाँ, न्यायिक शक्तियाँ, सैन्य शक्तियाँ और विधायी शक्तियाँ। आइए देखते हैं, एक एक करके पॉइंट क्लियर करते हैं। सबसे पहली जो शक्ति देखते हैं वो है आपकी कार्यपालिका शक्तियां। तो कार्यपालिका की अगर बात की जाए तो अनुच्छेद बावन में कहा गया है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। अनुच्छेद तिरपन में कहा गया है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा और उसकी शक्तियां यानी कि संघ की कार्यपालिका शक्ति जो है राष्ट्रपति में निहित होंगी और वह अपनी इन शक्तियों का प्रयोग अपने अधीनस्थ प्राधिकारियों के माध्यम से कर सकेगा। और यहाँ पर अधीनस्थ का मतलब है, प्राधिकारी का मतलब है केंद्रीय मंत्रिमंडल से, यानी कि मैंने बताया था कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा और वह मंत्रिमंडल और उसकी सलाह पर क्या करेगा, या कहें उसको सलाह देने के लिए क्या होगा, एक मंत्रिमंडल होगा या उसकी सलाह पर ये कार्य करेंगे। तो ये हो गया इनका एक शक्ति। दूसरी शक्ति देखते हैं तो अनुच्छेद चौहत्तर के अनुसार, अनुच्छेद चौहत्तर के अनुसार राष्ट्रपति संघ की कार्यपालिका शक्ति के संचालन में सलाह देने के लिए मंत्री परिषद का गठन कर सकेगा, जिसका अध्यक्ष जो है प्रधानमंत्री होगा। फिर से बता दूं, राष्ट्रपति संघ की कार्यपालिका शक्ति के संचालन में सलाह देने के लिए एक मंत्री परिषद का गठन कर सकेगा, जिसका अध्यक्ष जो है प्रधानमंत्री होगा। सीधा सा मतलब यह है कि राष्ट्रपति ऐसे व्यक्तियों को प्रधानमंत्री के पद पर नियुक्त करता है, ऐसे व्यक्ति को प्रधानमंत्री के पद पर नियुक्त करता है जो लोकसभा में बहुमत प्राप्त दल का नेता हो, और इस प्रकार नियुक्त किए गए प्रधानमंत्री की सलाह पर वह मंत्री परिषद के अन्य सदस्यों की नियुक्ति करता है, और साथ ही वह प्रधानमंत्री की सलाह पर मंत्रिमंडल के किसी सदस्य को सदस्य को बर्खास्त कर सकता है। मैंने क्या बताया कि अनुच्छेद तिरपन ये कहता है कि संघ की कार्यपालिका की शक्ति आपके राष्ट्रपति में क्या होगी, निहित होगी, और राष्ट्रपति को सलाह और राष्ट्रपति को कार्य के संचालन में मदद करने के लिए राष्ट्रपति क्या करेगा, प्रधानमंत्री की नियुक्ति करेगा, प्रधानमंत्री की नियुक्ति करेगा। और प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री क्या करेगा, आपकी राष्ट्रपति की सलाह पर आपके अन्य सदस्यों की क्या करेंगे, अन्य राष्ट्रपति की यानी कि प्रधानमंत्री की सलाह पर वह मंत्री परिषद के अन्य सदस्यों की नियुक्ति कर सकता है। साथ ही वह प्रधानमंत्री की सलाह पर मंत्री परिषद के किसी भी सदस्य को हटा भी सकता है। तो यहाँ पर सीधा सा मतलब क्या आ रहा है कि यहाँ पर क्या मतलब है कि प्रधानमंत्री किसी को नियुक्त तो कर नहीं सकता, यहाँ पर मतलब है कि लोकसभा में बहुमत प्राप्त दल के नेता को वह राष्ट्रपति क्या करेंगे, आपको वो प्रधानमंत्री चुनेंगे। सीधा सा मतलब मैं बीजेपी का कोई नेता हूं और मैं लोकसभा में चुनाव लड़ता हूं, मेरा चेहरा दिखाकर, तो बीजेपी यदि सबसे अधिक क्या करती है या कहें बहुमत प्राप्त करती है, तो बहुमत प्राप्त नेता को क्या चुनेगी, प्रधानमंत्री चुनेगी। प्रधानमंत्री की सलाह पर अन्य मंत्रियों की क्या करेंगे, ये अन्य सदस्यों की नियुक्ति करेंगे। किस अनुच्छेद, अनुच्छेद चौहत्तर के तहत, ठीक है। चलिए तो क्लियर हुआ ना। अनुच्छेद चौहत्तर में क्या है, राष्ट्रपति की संघ की कार्यपालिका शक्ति के संचालन में सलाह देने के लिए मंत्रिपरिषद का गठन करेगा, जिसका अध्यक्ष जो हुआ प्रधानमंत्री होगा, ठीक है। चलिए अनुच्छेद अठहत्तर खा के तहत राष्ट्रपति को अधिकार है कि वह संघ सरकार के समस्त कार्यकलापों की जानकारी प्राप्त करे और इस संबंध में प्रधानमंत्री का यह कर्तव्य होगा कि वह राष्ट्रपति को सभी आवश्यक जानकारी उपलब्ध कराए और राष्ट्रपति उच्च पदाधिकारियों को नियुक्ति करने तथा पदच्युत करने की भी शक्ति रखता है, जैसे कि भारत के प्रधानमंत्री की, संघीय परिषद के अन्य मंत्रियों की, ठीक है, भारत का महान्यायवादी की, भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की, उच्च एवं उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की, राज्यों के राज्यपालों की, केंद्र शासित प्रदेशों की प्रशासक की, भारत के विदेशों में नियुक्त राजदूतों की और उच्चायुक्तों की, प्रमुख निर्वाचन आयुक्त तथा निर्वाचन आयोग के अन्य सदस्य तथा अनुसूचित जाति एवं जनजाति के विशेष अधिकारियों की। सीधा सा मतलब अनुच्छेद तिरपन क्या कहता है कि राष्ट्रपति को सलाह देने के लिए एक क्या होगी, मंत्री परिषद होगी। अनुच्छेद चौहत्तर क्या कहता है कि राष्ट्रपति के कार्य संचालन की सलाह के लिए राष्ट्रपति बहुमत प्राप्त दल के नेता को प्रधानमंत्री चुन सकता है और प्रधानमंत्री चुनने के बाद अन्य मंत्रियों की मतलब अन्य सदस्यों की नियुक्ति प्रधानमंत्री की सलाह पर कर सकता है और सलाह के साथ उनकी बर्खास्तगी भी आपके इनके ही प्रसाद पर तो नहीं, मतलब इनकी सलाह पर करेंगे। वहीं अठहत्तर में यह कहा गया है, अठहत्तर खा के तहत कि राष्ट्रपति को अधिकार है वह संघ के समस्त कार्यकलापों की जानकारी क्या कर सके, प्रधानमंत्री से अपने आप या अपने पास मंगा सके, यानी कि प्राप्त कर सके, यानी कि जितने भी कार्य हो रहे हैं, जो भी कार्य हैं, जो भी गवर्नमेंट के जो भी काम काज वगैरह हैं, उनकी इन्हें जानकारी प्राप्त करने का अधिकार दिया गया है। यानी कि और इस संबंध में, इस संबंध में, इस जानकारी को प्राप्त करने के संबंध में प्रधानमंत्री का ये कर्तव्य होगा कि राष्ट्रपति को सारी आवश्यक जानकारी उपलब्ध भी कराए। इसके बाद राष्ट्रपति उच्च पदाधिकारियों की नियुक्ति भी कर सकता है, जैसे कि और पदच्युत भी कर सकता है। पदच्युत का मतलब होता है, मतलब थोड़ा सा खतरनाक शब्द हो जाता है, भाव जो है गलत याद आता है कभी कभी, लेकिन हम बोलेंगे सही से, मतलब हटाना, हटाना बोल सकते हैं, यानी कि उनको नियुक्त कर सकता है, उनको बैठा सकता है और उनको उठा के पदच्युत करना मतलब हटाना, वहां से उनका आ, मतलब उनको हटा भी सकता है। तो जैसे कि कौन कौन से, जैसे कि भारत के प्रधानमंत्री हो गए, संघीय मंत्री परिषद के अन्य मंत्री हो गए, भारत का महान्यायवादी यानी कि अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया हो गए, भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी कि कंट्रोलर एंड महालेखा परीक्षक, सीएजी इनको बोलते हैं, ठीक है, तो सीएजी की हो गई, कैग जिसको बोल सकते हैं। उच्चतम तथा उच्चत, उच्च तथा उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति हो गई, राज्य के राज्यपालों की नियुक्ति हो गई, केंद्र शासित प्रदेशों की प्रशासक की नियुक्ति हो गई, भारत के विदेशों में नियुक्त राजदूत तथा उच्चायुक्त की हो गई, मुख्य निर्वाचन आयुक्त तथा मुख्य निर्वाचन आयुक्त के निर्वाचन आयोग के अन्य सदस्य भी हो गए, अनुसूचित जाति एवं जनजाति के लिए विशेष अधिकारियों की ये नियुक्ति कर सकते हैं। कौन? आपके राष्ट्रपति जी कर सकते हैं, ठीक है। अधिकांश उच्च पदाधिकारियों तथा राज्यों के प्रशासन और विकास के संबंध में राष्ट्रपति को विभिन्न आयोगों से परामर्श भी करना पड़ता है, ठीक है। चलिए सैन्य शक्तियों के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। संघ के रक्षा बलों का समादेश राष्ट्रपति में निहित होता है, वह रक्षा बलों का प्रमुख भी होता है। राष्ट्रपति अपने में निहित रक्षा बलों का समादेश उस उस विधि के अनुसार प्रयुक्त करेगा जिसे संसद बनाए। वह रक्षा बलों के प्रमुखों को भी नियुक्त करता है। सीधा सा मतलब है तीनों सेनाओं का यानी कि प्रमुख कौन माना जाता है? आपके राष्ट्रपति माने जाते हैं, यानी कि थल सेना, जल सेना और वायु सेना, यानी कि इंडियन आर्मी, वायु भारतीय सेना, भारतीय नौसेना यानी कि Indian navy, Indian air force यानी कि भारतीय वायुसेना का तीनों की ये क्या होते हैं? प्रमुख होते हैं। इसके बाद अन्य जो होते हैं जैसे कि थल सेना के जनरल हो गए, थल सेना के जनरल हो गए, वायुसेना के एयर एयर चीफ मार्शल हो गए, थल जल सेना के एडमिरल हो गए, तो इनकी भी नियुक्ति जो है आपके कौन करते हैं? आपके राष्ट्रपति जी करते हैं। इसके साथ इन्हें कौन से कार्य करने होंगे, यानी कि ये शक्तियों का किस तरह से प्रयोग कर सकेंगे, इन तीनों सेनाओं का किस तरह से प्रयोग कर सकेंगे, तो वो जो है संसद जो है कानून बनाकर उनके लिए क्या कर सकती है, कुछ नियमों को कि किस तरह से इनका प्रयोग करना है, तो संसद के कानून के अनुसार करेंगे। ये नहीं ये तीनों के प्रमुख हैं तो पड़ोसी देश से हमला कर देंगे, ऐसा नहीं। मतलब संसद के विधि के अनुसार, संसद के जो नियम कायदे बना रही संसद कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है, तो सारे काम जो है संसद के अनुसार ही होंगे तीनों सैन्य शक्तियों के मामले में, ठीक है। चलिए राजनयिक शक्तियों की बात करें तो अन्य देशों के साथ भारत का समव्यवहार राष्ट्रपति के नाम से ही किया जाता है, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मामलों में राष्ट्रपति भारत का क्या करता है, प्रतिनिधित्व करता है। सीधा सा मतलब है कि अन्य देशों के साथ भारत का समव्यवहार राष्ट्रपति के नाम पर किया जाता है और अंतर्राष्ट्रीय मामलों में राष्ट्रपति का प्रतिनिधित्व, राष्ट्रपति जो है अंतर्राष्ट्रीय मामलों में राष्ट्रपति भारत का प्रतिनिधित्व करता है। सीधा सा मतलब भूटान के साथ अगर किसी भी तरह का व्यवहार हो रहा है या फिर उनसे किसी भी तरह के संबंध बन रहे हैं तो वो किन के नाम पर होते हैं, राष्ट्रपति के नाम पर होंगे। पाकिस्तान के साथ, पाकिस्तान चोर है उसकी बात मत कर, करें, मान लीजिए अमेरिका के साथ, तो राष्ट्रपति के नाम पर होगा प्रेम।
कनाडा की बात करें तो राष्ट्रपति के नाम से सारे संबंध और व्यवहार होंगे, सारी वो होंगी, क्या बोलते हैं, मतलब जो भी समझौते वगैरह होंगे तो राष्ट्रपति के नाम से होंगे। समझ पा रहे हो ना। राष्ट्रपति अंतर्राष्ट्रीय मामलों में क्या करता है, भारत का प्रतिनिधित्व भी करता है। अन्य देशों में भेजे जाने वाले राजदूत तथा उच्चायुक्त राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किए जाते हैं। साथ ही अन्य देशों से भारत में नियुक्त नियुक्ति पर आने वाले राजदूतों व उच्चायुक्तों की संस्तुति यानी कि सिफारिश भी राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। यानी कि मान लीजिए कि भारत का, भारत में, भारत से कोई उच्चायुक्त जो है आपका पाकिस्तान में नियुक्त किया जा रहा है तो उसकी नियुक्ति जो है कौन करेंगे, यानी कि एडमिस्ट एड एडमिस्ट एड हाँ एम एम्बेसडर बोलते हैं उसको, एम्बेसडर यानी कि राजदूत, अंग्रेजों की भाषा में एम्बेसडर बोलते हैं। तो उनकी नियुक्ति भी कौन करते हैं, आपके राष्ट्रपति जी ही करते हैं। अब पाकिस्तान का भारत देश में अगर राजदूत आ रहा है तो उसकी सिफारिश भी कौन करते हैं, हमारे राष्ट्रपति जी को ही शक्ति प्राप्त है। जब अन्य देशों के राजदूत या उच्चायुक्त भारत में नियुक्त होकर आते हैं तो उसका प्रत्यय पत्र राष्ट्रपति के सामने पेश किया जाता है। समस्त अंतर्राष्ट्रीय करार यानी कि समझौते और संधियां राष्ट्रपति के नाम से ही की जाती हैं, लेकिन राष्ट्रपति अपनी राजनयिक शक्ति का प्रयोग मंत्रिमंडल की सलाह पर या मंत्री परिषद की सलाह पर करेगा। यानी कि मान लीजिए अमेरिका के साथ कोई संधि हो रही है तो संधि गंदी अगर संधि नहीं है, या फिर मान लीजिए कोई सी भी संधि हो, गंदी अच्छी जो भी हो, संधि अगर यानी ट्रीटी हो रही है तो राष्ट्रपति के नाम से तो होगी, संधि वो करके आ तो जाएंगे, लेकिन उसको वास्तविक रूप यानी कि कानूनी रूप उसको तभी दे पाएंगे जब उसका क्या है, संसद में मंत्री परिषद उसमें क्या कर देगा, कानून बना देगा। मान लीजिए अमेरिका, मान लीजिए श्रीलंका में अपने भारत के राष्ट्रपति जाते हैं और कोई जमीन का टुकड़ा जो है वहां पर देने की बात कराते हैं, वहां पर इन्होंने देने की बात तो कर दी, फलाना फलाना सिंह और फलाना फलाना सिंह को हम ये भारत का इतना हिस्सा जो है हम दे रहे हैं, आप कुछ दिन के लिए वहां आनंद ले सकते हैं। लेकिन आपने ट्रीटी यानी कि समझौता या संधि कर तो आए वहां पे, लेकिन उसको मूर्त रूप देने के लिए मंत्री परिषद की सलाह की आवश्यकता पड़ेगी, या कहें उसमें संसद की मोहर लगवानी आवश्यक है। आप वहां पर दे तो आएंगे, लेकिन जब तक संसद की मोहर नहीं लग जाएगी, यानी जब तक संसद उस पर कानून नहीं बना देगी, तब तक वह पूरी तरह से मान्य नहीं होगा। ठीक है, चलिए विधायक शक्तियों एवं कार्य देखते हैं। राष्ट्रपति संसद का अभिन्न अंग है। संविधान के अनुच्छेद उन्यासी के अनुसार संसद का गठन राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा से मिलकर बनता है। यानी कि मैंने क्या बताया था कि कार्यपालिका का जो प्रमुख जो होता है वो कौन होता है, आपका राष्ट्रपति होता है। वहीं पर अगर संसद यानी कि पार्लियामेंट की बात करें तो संसद का अभिन्न अंग होता है। अभिन्न का मतलब जिसको अलग नहीं किया जा सकता। तो संसद के तीन अंग होते हैं, लोकसभा, राज्यसभा और स्वयं राष्ट्रपति। लोकसभा, राष्ट्र, राज्यसभा और स्वयं राष्ट्रपति क्या होते हैं, इस तीनों से मिलकर संसद बनती है। यानी कि अगर पूछा जाए संसद के कितने सदन हैं, तो दो सदन हैं। कौन से? लोकसभा और राज्यसभा। संसद के कितने अंग हैं, तो तीन अंग हैं, लोकसभा, राज्यसभा और कौन? राष्ट्रपति, यानी कि महामहिम तमराज, सॉरी महामहिम हमारे कौन? रामनाथ कोविंद जी। ठीक है, क्लियर हुआ। तो अनुच्छेद 331 के तहत यह लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय के दो सदस्यों को नामजद कर सकता है, यानी कि मनोनीत कर सकता है, यदि उनके विचार में लोकसभा में उस समुदाय की उचित प्रतिनिधित्व नहीं है। सीधा सा मतलब मैंने आपको बताया था कि लोकसभा में भारत की कुल कितनी सीटें हैं, पाँच सौ बावन लोकसभा में दी गई हैं। वर्तमान में कितनी सीटों पर चुनाव होता है, 545 सीटों पर चुनाव होता है, जिनमें से मैंने आपको बताया था कि दो लोकसभा में सीटें जो हैं राष्ट्रपति मनोनीत कर सकते हैं। तो उन्हें ऐसा लगता है कि आंग्ल भारतीय समुदाय का प्रतिनिधित्व नहीं कर पा रहा है कोई, या फिर कम है, तो क्या कर सकते हैं, ये आपके दो आंग्ल भारतीयों को आपके लोकसभा में मनोनीत कर सकते हैं। और मनोनीत से याद आया कि लो मनोनीत सदस्य होते हैं वो राष्ट्रपति के निर्वाचन में भाग नहीं लेते हैं। चलिए, यह राज्यसभा में बारह सदस्यों को भी मनोनीत कर सकते हैं। मैंने बताया था कि कला, संस्कृति या फिर खेल से जुड़ा हुआ कोई मजबूत व्यक्ति है, मतलब उसमें धुरंधर है या फिर विद्वान है कोई, तो क्या करते हैं राष्ट्रपति उसमें क्या करते हैं, बारह लोगों को मनोनीत करते हैं। जैसे कि हमारे क्रिकेट के भगवान कहे जाते हैं सचिन तेंदुलकर, तो उनको क्या किया है, राज्यसभा में सीट दी है। तो वो किस लिए लिए मनोनीत किया है उन्हें, किसमें, खेल में, अगर वो एक्सपर्ट है ना इसलिए। चलिए, राष्ट्रपति संसद के सत्र को आहूत कर सकता है, लेकिन संसद के एक सत्र की अंतिम बैठक और आगामी सत्र की प्रथम बैठक के बीच में नियत तारीख के बीच छह महीने के अधिक का समय नहीं होना चाहिए। मान लीजिए आज कोई बैठक हुई है, आज से और अगली बैठक के बीच में कितना, छह महीने से अधिक का समय नहीं होना चाहिए। यानी कि ये आहूत का मतलब होता है राष्ट्रपति संसद के दो, संसद के सत्रों को क्या कर सकते हैं, आहूत कर सकते हैं। आहूत का मतलब बुला सकते हैं, बुलाना, बुलाना होता है आहूत का मतलब, तो बुला सकते हैं, लेकिन संसद के सत्र की अंतिम बैठक और आगामी सत्र की प्रथम बैठक के बीच में छह महीने से अधिक का समय नहीं होना चाहिए। मानसून के तीन सत्र और दिखा देता हूं मैं आपको। संसदीय सत्र की बात करें तो सी, सी सेशन ऑफ पार्लियामेंट, एक वर्ष में सामान्यतः तीन सत्र होते हैं, ठीक है। प्रथम सत्र बजट सीजन जिसको हम बोलते हैं, फरवरी से मई। मानसून सत्र जिसको जुलाई से सितंबर तक, शीतकालीन विंटर सीजन जो होता है नवंबर से दिसंबर तक। आइए, नेक्स्ट देखते हैं, विधायी शक्तियों में आगे ही देखते हैं। यह सदनों या फिर किसी, यह सदनों यानी कि लोकसभा और राज्यसभा या फिर किसी एक सदन का सत्रावसान कर सकता है तथा लोकसभा का विघटन भी कर सकता है। सत्रावसान का मतलब होता है, मान लीजिए बजट सत्र चल रहा है, सत्र का मतलब है कि तीन सत्र होते हैं, तो बजट सत्र चल रहा है तो उसका क्या करते हैं, सत्र का अवसान कर सकते हैं, यानी कि उसको खत्म कर सकते हैं कि ये जो सत्र चल रहा है इसको बंद करिए, आप अपना अपना काम करिए। तो सत्र का क्या कर सकते हैं, सत्रावसान कर सकते हैं। क्लियर हुआ। यह संसद के किसी एक सदन में या फिर संसद के संयुक्त अधिवेशन में अभिभाषण भी कर सकते हैं, यानी कि लोकसभा के सामने ये अभिभाषण मतलब भाषण दे सकते हैं, राज्यसभा के सामने ये भाषण दे सकते हैं, या फिर दोनों लोकसभा और राज्यसभा दोनों के संयुक्त में भी क्या कर सकते हैं, ये भाषण दे सकते हैं। ठीक है, संसद में लंबित किसी विधेयक के संबंध में संसद के दोनों सदनों या फिर किसी सदन को संदेश भेजा जा सकता है और उसके संदेश पर यथाशीघ्र विचारण भी किया जा सकता है। मान लीजिए कोई विधेयक जो है काफी समय से लटका हुआ है, तो हमारे महामहिम राष्ट्रपति जी को ऐसा लगता है कि ये बहुत दिन हो गए और जो है टाइम पास हो रहा है इसमें बहुत दिनों से, काहे नहीं इसमें कुछ किया जाए, तो हम क्या करेंगे, राष्ट्रपति जो जी जो है उसमें क्या करेंगे, दोनों सदन को मतलब दोनों सदन के सदन को बुलाएंगे और उनसे बातचीत करेंगे, भाई क्या बात है, इसमें वोटिंग वोटिंग काहे नहीं करा रहा है, क्या दिक्कत आ रही है इसमें, तो उस पर क्या है यथाशीघ्र विचारण भी किया जाता है। यह लोकसभा के प्रत्येक साधारण निर्वाचन के पश्चात प्रथम सत्र के आरंभ में और प्रत्येक वर्ष के प्रत्येक सत्र के आरंभ में संसद के संयुक्त अधिवेशन में अभिभाषण कर सकता है। यानी कि यह लोकसभा के प्रत्येक साधारण निर्वाचन के पश्चात, यानी कि जब लोकसभा का चुनाव होता है, लोकसभा सभा के चुनाव के बाद मान लीजिए 2019 में चुनाव हुआ था, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी बने थे, तो लोकसभा के चुनाव में जब होता है उसके बाद जब प्रथम सत्र शुरू होता है या फिर लोकसभा के प्रथम सत्र के शुरुआत में आपके जो राष्ट्रपति जी जो होते हैं क्या कर सकते हैं, राष्ट्रपति जी क्या कर सकते हैं, राष्ट्रपति जी भाषण दे सकते हैं या अभिभाषण दे सकते हैं। और हर साल के, हर साल के यानी कि मान लीजिए बजट सत्र शुरू होता है तो हर साल के आपने सुना होगा जब बजट सत्र शुरू होता है तो वहां पर राष्ट्रपति जी क्या करते हैं, भाषण देते हैं। तो प्रत्येक वर्ष के प्रत्येक सत्र के शुरुआत में यानी कि बजट सत्र सबसे पहला सत्र होता है तो उसमें संसद के संयुक्त अधिवेशनों में भी अभिभाषण कर सकते हैं। ठीक है, संसद द्वारा कोई विधेयक पारित किए जाने पर उसे राष्ट्रपति के समक्ष अनुमति के लिए भेजा जा जाता है और राष्ट्रपति या तो उस पर अपनी अनुमति दे देता है या फिर विधेयक पर पुनर्विचार करने के लिए संसद को वापस भेज देता है। यदि संसद द्वारा पुनः विधेयक पारित पुनः विधेयक पारित कर दिया जाता है तो राष्ट्रपति उस पर अपनी अनुमति देने के लिए बाध्य होगा। मान लीजिए यहाँ पर क्या कहा गया है कि मान लीजिए संसद में कोई विधेयक पास करने के बाद राष्ट्रपति जी को भेजा जाता है, तो राष्ट्रपति जी ये बैठे हैं, राष्ट्रपति जी को क्या किया जाता है, भेजा जाता है, तो संसद में जो विधेयक भेजा गया है उस पर क्या है, वो या तो अनुमति दे देंगे या फिर पुनर्विचार के लिए लौटा देंगे। तो मान लीजिए पुनर्विचार के लिए लौटा दिया, तो आप कहा कि जाइए पुनर्विचार के लिए लौटा दिया, तो पुनर्विचार करने के बाद जो भी सदन है उसमें पुनर्विचार के बाद फिर से राष्ट्रपति जी के पास वही विधेयक भेजा जाता है, तो उस पर क्या होगा, उस पर वो अनुमति देने के लिए बाध्य होंगे। अब दोबारा से उसको नहीं भेज सकते। ये नहीं कि हमने क्या किया कि कोई विधेयक वगैरह आया, लोकसभा राज्यसभा में पारित हो गया, उसके बाद राष्ट्रपति जी के पास भेजा और उसके बाद उसमें क्या किया, उसमें कहा कि ऐसा करिए, इसमें कुछ सोच विचार करिए, इसमें जो है ये जो है वो दिक्कत आ रही है हमको, तो उन्होंने कुछ लिख के भेजा और पहुंच गया। फिर से वहां पहुंचा, वहां से देखा कि भाई साहब बिल्कुल सही है, एकदम टनाटन है, फिर से वहीं भेजा। फिर से उन्होंने कहा साला तुमने इसमें कुछ सही नहीं किया, ये क्या है, ऐसे चलता है क्या? फिर से उन्होंने नहीं, अगर आपने वापस भेजा और वापस आने के बाद दोबारा से आया तो उसको तुरंत वो क्या करेंगे, पारित करेंगे या कहें उस पर अनुमति देने के लिए बाध्य होंगे। चलिए सत्रावसान थोड़ा सा देख लेते हैं। जब लोकसभा अध्यक्ष या फिर सभापति द्वारा सदन के पूर्ण होने पर अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दिया जाता है, किंतु राष्ट्रपति सत्र के दौरान भी संसद का सत्रावसान कर सकते हैं। सीधा सा मतलब यह है कि जब लोकसभा अध्यक्ष और सभापति जो होते हैं, लोकसभा में मान लीजिए क्या चल रहा है, सत्र की मीटिंग चल रही है, बजट सत्र चल रहा है, तो वो क्या है कि बजट सत्र जब पूरा हो गया तो आने वाला जो अगला सत्र होगा उसको क्या करते हैं, लोकसभा अध्यक्ष सभापति जो है राज्यसभा में सभापति होते हैं तो वो उसको क्या करते हैं, उसको क्या करते हैं, अनिश्चित अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर देते हैं, यानी कि जब अब जरूरत पड़ेगी तब हम बुलाएंगे। लेकिन राष्ट्रपति जी क्या कर सकते हैं, सदन की कार्रवाई चल रही है और बीच में ही सदन का क्या कर सकते हैं, सत्रावसान कर सकते हैं। अवसान, सत्र अवसान, यानी कि सत्र का अवसान कर सकते हैं। अवसान का मतलब अंत कर सकते हैं। सत्र अवसान का मतलब है कि कर दिया है, ये बिल्कुल सभा मतलब बिल्कुल खत्म नहीं है, मतलब अब जो है अगला सत्र शुरू होगा तब बैठक होगी, या फिर अनिश्चित काल के लिए कर दिया। विघटन देखते हैं। राज्यसभा जो है, राज्यसभा के स्थायी सदन होने के कारण इसका विघटन नहीं हो सकता, जबकि लोकसभा अस्थायी सदस्य अस्थायी सदन होने के कारण विघटित हो सकती है। और लोकसभा को दो तरीके से विघटित किया जा सकता है, एक तो स्वयं विघटित होता है और दूसरा होता है स्वयं सदन में बहुमत न होने का। मैं बता दूं, लोकसभा जो है वो क्या होता है, हर पाँच साल में उसका चुनाव होता है, लेकिन राज्यसभा में क्या होता है, वो कभी भी भंग नहीं होती है। बस उसके सदस्यों का क्या होता है, हर दो साल में एक तिहाई जो सदस्य होते हैं <coughs> वो रिटायर हो जाते हैं और उसके बदले में नए आ जाते हैं। लेकिन ये क्या होता है, कभी भी विघटित नहीं होता। कौन सा? राज्यसभा। लेकिन रोज राज्य लोकसभा क्या होता है, हर पाँच साल में विघटित हो जाती है। पाँच साल से पहले विघटित भी हो सकती है यदि स्वयं विघटन का मतलब है, स्वयं विघटन की अगर बात की जाए तो स्वयं विघटन में लोकसभा का पांच वर्ष का कार्यकाल पूर्ण होने पर या फिर वह काल पूर्ण होने पर जब राष्ट्रीय आपातकाल के लिए समय बढ़ाया गया हो, किंतु किसी भी परिस्थिति में आपातकाल खत्म होने के बाद लोकसभा के कार्यकाल को छह महीने से अधिक नहीं बढ़ाया जा सकता। मान लीजिए लोकसभा का पांच साल का कार्यकाल हो गया, लेकिन क्या कर दिया कि आ, हमने आपातकाल की स्थिति आ गई, यानी आपातकाल लगा दिया, तो छह महीने के लिए कार्यकाल बढ़ा लिया, लेकिन जैसे ही छह महीने खत्म होंगे आपका ये जो है लोकसभा जो है स्वयं विघटित हो जाएगी पांचवीं साल, छह महीने और भी मान सकते हैं, पांचवें साल खत्म हो जाएगी। सदन में बहुमत न होने के कारण, बहुमत न होने की स्थिति में राष्ट्रपति लोकसभा विघटन का निर्णय भी ले सकता है। सीधा सा मतलब है राष्ट्रपति जी को ऐसा लगता है कि लोकसभा में इस सरकार का क्या है, बहुमत नहीं है, तो जो आपके क्या करेंगे, आपके ये बहुमत सिद्ध करने के लिए बोल सकते हैं, ऐसे कर सकते हैं, प्रधानमंत्री को बुला सकते हैं, बुलाने के बाद कह सकते हैं कि भाई साहब ऐसा है, बहुमत सिद्ध करना है आपको, बहुमत सिद्ध करना है तो क्या करेंगे हम अपने जितने भी हमने सांसद वगैरह हैं जितने भी सबको बुलाएंगे और बुलाने के बाद सबसे कहेंगे कि हमारे कितने सदस्य हैं, बहुमत हो रहा है कि नहीं हो रहा है। जैसे कि मान लीजिए बारह सदस्य उसमें जो है कांग्रेस के हैं बीजेपी में, और दस सदस्य जो है कि पूर्ण बहुमत में नहीं आई थी, बारह सदस्य कांग्रेस के हैं, सात सदस्य बीजेपी मतलब समाजवादी पार्टी के हैं और दो जो है मायावती वाली के हैं, बहुजन समाज पार्टी के हैं। तो इस तरह से यहाँ पर आप देख सकते हैं। अगर क्या है मायावती ऐसा लगता है कि मायावती जो है नखरे ज़्यादा कर रही है या फिर समाजवादी पार्टी वाले नखरे ज़्यादा कर रहे हैं और राष्ट्रपति को ऐसा लग रहा है कि ये लोग जो है अपना बहुमत जो है वापस ले सकते हैं, तो ऐसी स्थिति में लगता है कि ये जो है विघटित की जा सकती है, विघटन किया जा सकता है। तो यहाँ पर क्या करते हैं, राष्ट्रपति बहुमत सिद्ध करने के लिए बोल सकते हैं। अगर नहीं होगा तो विघटित हो जाएगी और अगर होगा तो कोई दिक्कत ही नहीं है। चलिए, संविधान के अनुच्छेद 123 के तहत राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान है। राष्ट्रपति द्वारा जारी अध्यादेश का वही प्रभाव होगा जो संसद द्वारा पारित तथा राष्ट्रपति के द्वारा अनुमोदित अधिनियम का होता है, लेकिन अंतर बस इतना होगा कि अधिनियम का प्रभाव तब तक स्थायी होता है तब तक स्थायी होता है जब तक कि संसद द्वारा राष्ट्रपति के अध्यादेश द्वारा निरस्त न कर दिया जाए। इसके विपरीत अध्यादेश जो है छह माह तक ही प्रवर्तित रहता है। फिर से बता दूं, मैंने क्या बताया, अधिनियम का प्रभाव तब तक स्थायी होता है, तब तक स्थायी होता है जब तक संसद द्वारा राष्ट्रपति के अध्यादेश द्वारा अध्यादेश द्वारा निरस्त न कर दिया जाए। इसके विपरीत अध्यादेश जो है छह महीने तक ही प्रवर्तन में रहता है। सीधा सा मतलब राष्ट्रपति अनुच्छेद 123 के तहत किसी भी मामले में एक अध्यादेश क्या कर सकते हैं, जारी कर सकते हैं। उसकी अवधि कितनी होगी, छह महीने। क्योंकि मान लीजिए समय ऐसा आया था कि मतलब किसी को किसी विशेष वर्ग को आरक्षण देना है, हल्ला मच रहा है कि हम पटरी उखाड़े ले जा रहे हैं, बहन बेटियों को जो है घसीटे ले जा रहे हैं, रेल की पटरियां रोक रहे हैं, तो ऐसा लग रहा है कि इनको जो है आरक्षण वाला चूरन देना पड़ेगा। आरक्षण का चूरन बड़ा मीठा होता है, जो खाए एक बार वो मांगे बार बार, ऐसी कविता कही जाती है कि आरक्षण जो है मान लीजिए 10 साल के लिए कांग्रेस के द्वारा लाया गया था और उस आरक्षण की ऐसी गंदी लत लगी, ऐसा मुंह पे चढ़ा कुछ कीड़ों के कि वो उसके बिना रह ही नहीं पाते हैं। मतलब तो समझिए, तो ऐसे क्या है कि मान लीजिए इन्हें लग रहा है कि कुछ जो वर्ग है वो दंगा की करने की स्थिति में आए हैं, तो उन्हें ऐसा लगता है कि ये अध्यादेश के तहत क्या करेंगे कि कुछ विशेष वर्गों को आरक्षण दे देंगे। तो अध्यादेश के तहत उस विशेष वर्ग को क्या दे दिया, आरक्षण दे दिया। अब क्या है कि वो छह महीने बाद ऑटोमेटिक खत्म हो जाएगा अगर उसके लिए अधिनियम नहीं बनाया गया। अगर वो अधिनियम होता तो तब तक खत्म नहीं होगा जब तक संसद में पारित करने के बाद उस अधिनियम को समाप्त न कर दिया जाए। ठीक है, तो अध्यादेश कितने समय के लिए रहता है, छह महीने के लिए। अध्यादेश की वैल्यू क्या होती है, अध्यादेश का वही प्रभाव होता है जो संसद द्वारा पारित तथा राष्ट्रपति के द्वारा अनुमोदित अधिनियम का होता है। लेकिन अंतर क्या होता है कि अधिनियम जो होता है खत्म करना है तो तब खत्म होगा जब उसे संसद के द्वारा खत्म किया जाए, यानी लेकिन अध्यादेश जो है छठवें महीने मतलब छह महीने बाद ऑटोमेटिक खत्म हो जाएगा। वित्तीय शक्तियों के बारे में बात करते हैं। धन विधेयक तथा वित्त विधेयक को तभी लोकसभा में पेश किया जाता है जब राष्ट्रपति उसकी सिफारिश करें। सीधा सा मतलब धन विधेयक और जो वित्त विधेयक होता है पेश करने से पहले ही राष्ट्रपति के उस पर क्या हो जाते हैं, सिग्नेचर या साइन हो जाते हैं। तो फिर से मैं बता दूं क्या बताया, धन विधेयक तथा वित्त विधेयक को तभी लोकसभा में पेश किया जाता है जब राष्ट्रपति उस पर सिफारिश करें। जिस विधेयक को प्रवर्तित किए जाने पर भारत की संचित निधि में व्यय करना पड़े उस विधेयक को क्या कहते हैं, संसद द्वारा तभी पारित किया जाएगा जब राष्ट्रपति उस विधेयक पर विचार विमर्श करने की सिफारिश संसद से करें। राज्य हित कराधान से संबंधित विधेयक को राष्ट्रपति की अनुमति से ही लोकसभा में पेश किया जा सकता है और राष्ट्रपति प्रत्येक वर्ष के वित्त मंत्री के माध्यम से वर्ष का बजट लोकसभा में पेश करवाता है तथा प्रत्येक पांच वर्ष की समाप्ति पर वित्त आयोग का गठन भी करता है। राष्ट्रपति वित्त आयोग द्वारा की गई प्रत्येक सिफारिश को उस पर किए गए स्पष्टीकरण ज्ञापन सहित संसद के प्रत्येक सदन के समक्ष यानी कि सामने रखवाता। सीधा सा मतलब धन विधेयक या फिर सीधा सा मतलब यह है कि अगर भारत की संचित निधि से एक रुपया भी लेना है तो आपका क्या करना होता है, इनके सिफारिश से ही संसद में पेश किया जाता है। ठीक है, क्लियर हुआ। और यहां पर इन्होंने क्या बताया, हर पांच वर्ष बाद वित्त आयोग का गठन करता है और वित्त आयोग का गठन करने के बाद वो भी जो भी सिफारिशें वगैरह देते हैं उस पर क्या करते हैं, वो संसद के दोनों सदनों में रखवाते हैं। ठीक है, चलिए न्यायिक शक्तियों की बात करें। अनुच्छेद 124 के अनुसार राष्ट्रपति को उच्चतम न्यायालय तथा अनुच्छेद 217 के तहत उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को नियुक्त करने की शक्ति दी गई है। मुख्य न्यायाधीश के अतिरिक्त अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति के पूर्व वह मुख्य न्यायाधीश से परामर्श करेगा।
संविधान में स्पष्ट रूप से प्रावधान नहीं किया गया है कि राष्ट्रपति मुख्य न्यायाधीश के परामर्श से परामर्श से बाध्य होंगे या नहीं, लेकिन 6 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को दिए गए एक निर्णय में उच्चतम न्यायालय ने स्पष्ट कर दिया कि उच्चतम न्यायालय के वरिष्ठतम न्यायाधीश को ही देश का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया जाएगा और उच्चतम न्यायालय के अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति के संबंध में राष्ट्रपति उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की राय मानने के लिए बाध्य है। सीधा सा मतलब इन्होंने ये कहा कि अनुच्छेद 124 ये कहता है, अनुच्छेद अनुच्छेद 124 ये कहता है कि उच्चतम राष्ट्रपति उच्चतम न्यायालय के तथा अनुच्छेद 217 ये कहता है कि उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करेंगे, आपके राष्ट्रपति जी करेंगे। मुख्य न्यायाधीश के अलावा यानी कि जो सर्वोच्च न्यायालय या उच्चतम न्यायालय है उसके जो मुख्य न्यायाधीश होते हैं उसकी राष्ट्र नियुक्ति कौन नहीं करेंगे, उसकी नियुक्ति आपके ये नहीं करेंगे। उसमें क्या होता है, वो ऑटोमेटिक जो सबसे वरिष्ठ होते हैं वही जो है मुख्य न्यायाधीश चुन लिए जाते हैं। अगर मुख्य न्यायाधीश के अलावा कोई न्यायाधीश है उसकी नियुक्ति के पहले मुख्य न्यायाधीश से क्या करेंगे, आपके राष्ट्रपति जी जो क्या करेंगे, परामर्श करेंगे, यानी कि और परामर्श करेंगे और परामर्श करने के बाद राष्ट्रपति जी इनसे परामर्श करेंगे। अगर राष्ट्रपति जी को मुख्य न्यायाधीश ये सिफारिश करते हैं, यानी कि ये कहते हैं कि हमें ये वाला मतलब ये जो है न्यायाधीश की नियुक्ति करनी है, तो उनकी सलाह मानने को आपके जो राष्ट्रपति जी जो है वो बाध्य होंगे, यानी कि जिसको बताया जाएगा उसकी ही नियुक्ति की जाएगी। ठीक है, क्योंकि आपको पता है वरिष्ठतम न्यायाधीश को ही देश का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया जाना चाहिए, आपको पता है। उच्चतम न्यायालय के अन्य न्यायाधीश की नियुक्ति के संबंध में राष्ट्रपति उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की राय मानने के लिए भी बाध्य है। ठीक है, चलिए चलिए राष्ट्रपति द्वारा क्षमादान के बारे में बात करते हैं। संविधान के अनुच्छेद बहत्तर के तहत राष्ट्रपति को क्षमादान तथा कुछ मामलों में दंडादेश के निलंबन, परिहार या फिर लघुकरण की शक्ति दी गई है। राष्ट्रपति को निम्नलिखित मामलों में क्षमा तथा दोष सिद्धि के निलंबन, परिहार या लघुकरण की शक्ति प्राप्त है, यानी कि सेना न्यायालयों के द्वारा दिए गए दंड के मामले में, मृत्यु दंडादेश के सभी मामलों में, यानी कि जिसमें फांसी या फिर किसी भी तरह की मृत्यु दंड दिया गया है उन मामले में, उन सभी मामलों में जिन्हें दंड या फिर दंडादेश ऐसे विषयों या संबंधी किसी विधि के विरुद्ध अपराध के लिए दिया गया है जिस विषय तक संघ की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार हो, यानी कि ऐसे मामले में जिसमें संघ की कार्यपालिका क्या हो उसका विस्तार हो, यानी कि वो संघ क्षेत्र का विषय अगर यदि है तो उसमें आपका क्या है, राष्ट्रपति जी जो है क्षमादान का उसमें क्या है इनका हक बनता है, यानी कि उसमें बात चलाई जा सकती है कि इन्हें क्षमादान दिया जाए या न दिया जाए। ठीक है, तो यहाँ पर क्षमा का मतलब क्या होता है, क्षमा का मतलब दंड से पूरी तरह से मुक्ति से होता है। दंड के अगर हमने आपको क्षमा कर दिया तो जाओ जी ले अपनी जिंदगी, जा सिमरन जी ले, यानी कि क्षमा कर दिया जा, तो यहाँ पे क्या है, सिमरन जो अपनी जिंदगी जी सकती है। ठीक है, चलिए तो सिमरन को जिंदगी किस तरह से जीना पड़ेगा वो भी देखते हैं, आइए समझते हैं। राष्ट्रपति के क्षमादान पांच प्रकार के होते हैं। खासकर सबसे पहला जो है क्षमादान, दोषी को दिया गया दंड जो है पूरी तरह से समाप्त कर दिया जाता है। इसमें सिमरन जो है पूरी तरह से आजाद हो जाती है, या खुली छूट दी गई है। प्रतिलंबन, मृत्यु को अस्थायी रूप से निलंबित किया जाता है। इसमें जो है सिमरन को क्या है, मृत्यु दंड जो है अस्थायी रूप से, यानी कि सिमरन तो मरेगी, अभी उसका कुछ दिन के लिए क्या कर दिया, अस्थायी रूप से उसका मृत्युदंड जो है रोक दिया है। यानी कि जैसे आज कल उसकी फांसी होनी है तो उसका क्या है, फांसी जो है कुछ दिन के लिए निलंबित कर दिया गया, स्थगित कर दिया गया, दस पंद्रह बीस पच्चीस दिन बाद उसको फांसी दी जाएगी, यानी कि वो मरेगी मरेगी मरेगी। ठीक, चलिए परिहार देख लेते हैं। परिहार में क्या होता है, दंड की प्रकृति में परिवर्तन किए बिना दंड की मात्रा को कम कर दिया जाना, यानी कि मान लीजिए आपको बीस साल की सजा दी गई है तो आपको दस साल की सजा कर दी जाना। विराम की अगर बात करें तो किसी विशेष कारण से दंड की कठोरता दंड को मात्रा को कम कर दिया जाना। लघुकरण की बात की जाए तो दंड की कठोरता को कम करना, यानी कि मान लीजिए आपको क्या है, मृत्यु दंड मिला है तो आपकी मृत्यु दंड को क्या कर दिया जाना, आपको उम्र कैद में बदल दिया जाना। चलिए आगे बात करते हैं। राष्ट्रपति को केंद्र व राज्य के विधेयकों के संबंध में शक्ति देख लेते हैं, किस तरह से उसको शक्तियां जो है प्राप्त हैं। केंद्रीय विधायिका के बारे में अगर बात करें और राज्य विधायिका के बारे में, सामान्य विधेयकों के संबंध में अगर देखा जाए तो स्वीकृति दे सकता है, अस्वीकार भी कर सकता है और वापस कर सकता है। स्वीकृति दे सकता है, अस्वीकार कर सकता है और वापस भी कर सकता है। सामान्य विधेयक की तरह स्वीकृ-, स्वीकृति दे सकता है, स्वीकृति दे भी सकता है, अस्वीकार कर सकता है, अस्वीकार भी कर सकता है, लेकिन वापस नहीं कर सकता धन विधेयक को। ठीक है, ठीक है। संविधान संशोधन विधेयक के संबंध में अगर बात की जाए तो केवल स्वीकृति दे सकता है, ना तो वापस कर सकता है और ना ही अस्वीकार कर सकता है। संविधान संशोधन जो है संबंधी विधेयकों को राज्य विधेयकों राज्य विधायिका में प्रस्तुत नहीं किया जाता। ठीक, क्योंकि राज्य विधायिका का मतलब जो होता है उत्तर प्रदेश वगैरह वगैरह, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, बिहार, उड़ीसा, राज्य विधायिका का मतलब होता है कि राज्यपाल जो है यदि चाहे तो किसी विधेयक को राष्ट्रपति के लिए क्या कर सकता है, आरक्षित कर सकता है, यानी कि संरक्षित कर सकता है राष्ट्रपति के लिए, राष्ट्रपति की अनुमति के लिए। तो राष्ट्रपति को जब वो भेजेंगे, कौन आपका क्या नाम है, राज्यपाल, तो उसमें स्वीकृति दे सकता है, अस्वीकार भी कर सकता है, इस तरह से होता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। आपातकालीन शक्तियों की बात करते हैं। राष्ट्रीय आपात घोषित करने की उद्घोषणा अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत है। राज्यों में संवैधानिक तंत्र की विफलता पर वहां आपातकाल घोषित करने की उद्घोषणा अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत है। वित्तीय आपात घोषणा की बात की जाए तो अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत दिया गया है। ठीक है, अब भारत में वित्तीय आपात अभी तक एक भी बार नहीं लगा है। जो आपातकाल लगाया था हमारे इसमें, जो हमारी जो इंदिरा गांधी जी थी इनके द्वारा, कौन कौन से हैं, राष्ट्रीय आपात घोषित करने की उद्घोषणा अनुच्छेद तीन सौ बावन में। राज्यों में संवैधानिक तंत्र की विफलता वहां पर क्या है, आपातकाल की घोषणा जब करते हैं तो वो क्या है, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत। ठीक है, इंदिरा गांधी के द्वारा जो आपातकाल लगाया गया था वो जो था आपका अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत लगाया गया था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। राष्ट्रपति की वीटो शक्ति।
पूर्ण वीटो, जब राष्ट्रपति किसी विधेयक को अनुमति नहीं देता है तो यह कहा जाता है कि राष्ट्रपति ने पूर्ण वीटो की शक्ति का प्रयोग किया है। राष्ट्रपति वीटो वीटो की शक्ति का प्रयोग गैर सरकारी विधेयकों के, के संबंध में किया जाता है। मान लीजिए गैर सरकारी विधेयक का मतलब यह है कि वो विधेयक जो संसद के किसी सदस्य के द्वारा नहीं पेश किए गए हैं, ठीक है। निलंबनकारी वीटो की अगर बात की जाए तो जब राष्ट्रपति किसी विधेयक के प्रभाव को निलंबित रखने के लिए अनुमति देने के लिए अपने पास प्रेषित विधेयक को संसद के बाद पुनर्विचार के लिए भेजता है तो यह कहा जाता है कि उन्होंने निलंबनकारी वीटो का प्रयोग किया जाता है, किया है। यानी कि मान लीजिए जब किसी विधेयक के प्रभाव को निलंबित करने के लिए तो क्या है, उसको क्या कहते हैं, अपनी अनुमति देने के लिए अपने पास प्रेषित विधेयक को क्या करते हैं, संसद के बाद पुनर्विचार के लिए भेजते हैं, तो उसको क्या कहते हैं, निलंबनकारी। जेबी वीटो का मतलब है पॉकेट वीटो, इसे पॉकेट वीटो भी कहा जाए। जब राष्ट्रपति संसद द्वारा पारित करने के करके अनुमति के लिए भेजे गए विधेयक पर ना तो अनुमति देता है और ना ही उसे पुनर्विचार के लिए वापस भेजता है, तो यह कहा जाता है कि राष्ट्रपति ने जेबी वीटो या कहें पॉकेट वीटो शक्ति का प्रयोग किया है, ठीक है। यानी कि पूर्ण वीटो में क्या होता है, इसमें मना कर देता है, निलंबनकारी वीटो में पुनर्विचार के लिए भेज देता है, और जेबी वीटो का मतलब होता है जेब में रख लिया ना तो वो मना कर रहा है और ना ही क्या कर रहा है, वो पुनर्विचार के लिए भेज रहा है। तीनों वीटो का समझ में आ गया। पूर्ण वीटो मना कर देना, निलंबनकारी कुछ दिन के लिए टाल देना यानी पुनर्विचार के लिए भेज देना, जेबी वीटो ना तो पुनर्विचार के लिए भेज रहा है और ना ही क्या कर रहा है, उसको खत्म कर रहा है, तो पॉकेट वीटो या जेबी वीटो कहते हैं, यानी कि जेब में डाल दिया। चलिए चलिए साथियों बात करते हैं भारत के राष्ट्रपति तथा उनका कार्यकाल देख लेते हैं। यहाँ पर हमारे कुछ राष्ट्रपति जो हैं उनका समयकाल और प्रमुख राष्ट्रपति, आइए देखते हैं। सबसे पहले राष्ट्रपति देखते हैं हमारे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। कार्यकाल की बात की जाए तो 1950 से लेकर उन्नीस सौ बासठ तक। सर्वपल्ली राधाकृष्णन आपके उन्नीस सौ बासठ से लेकर सड़सठ तक। डॉक्टर जाकिर हुसैन आपके सड़सठ से लेकर उनहत्तर तक। बीबी गिरी उनहत्तर से लेकर चौहत्तर तक। फखरुद्दीन अली अहमद चौहत्तर से लेकर सतहत्तर तक। नीलम संजीव रेड्डी सतहत्तर से लेकर बयासी तक। ज्ञानी जैल सिंह बयासी से लेकर सतासी तक। रामास्वामी वेंकटरमन उन्नीस सौ सतासी से लेकर बानवे तक। डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा बानवे से लेकर सत्तानवे तक। के आर नारायण सत्तानवे से लेकर दो हज़ार दो तक। Doctor A P J Abdul Kalam दो हज़ार दो से लेकर सात तक। प्रतिभा पाटिल सात से लेकर बारह तक। प्रणब मुखर्जी बारह से लेकर सत्रह तक। रामनाथ कोविंद दो हज़ार सत्रह से लेकर अभी वर्तमान में हैं। कार्यवाहक राष्ट्रपति की बात करें तो बीबी गिरी तीन मई से लेकर बीस जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर तक रहते हैं। न्यायमूर्ति मोहम्मद हिदायतुल्लाह बीस जुलाई से लेकर चौबीस जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर तक रहते हैं। बी डी जत्ती ग्यारह फरवरी से लेकर पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ सतहत्तर तक कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य करते हैं। ठीक है, चलिए ये हो गया आपका राष्ट्रपति और उनके कार्यकाल। इतना ही रखते हैं, आगे हम बात करते हैं। चलिए साथियों चलो स्थानीय सुशासन के बारे में हम लोग शुरुआत कर लेते हैं। स्थानीय सुशासन को हम थोड़ा समझ लेते हैं। स्थानीय सुशासन के बारे में जो प्रमुख जानकारी उसको समझते हैं। वीडियो थोड़ा बड़ा हो रहा है इसलिए मैं थोड़ा जल्दी और थोड़ा शॉर्ट में पढ़ाने की कोशिश करूंगा। तो आधुनिक पंचायती राज व्यवस्था का प्रारंभ कहाँ से होता है? तो स्वतंत्रता जैसे ही हमें प्राप्त हो जाती है उसके बाद सामान्य जनता को विकास प्रणाली से अधिक से अधिक जोड़ने के उद्देश्य से 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को सामुदायिक विकास कार्यक्रम का प्रारंभ किया था। किसका? सामुदायिक विकास कार्यक्रम का प्रारंभ किया। खंड को, खंड के विकास हेतु खंड को एक इकाई मानकर सरकारी कर्मचारियों के साथ नागरिकों को विकास की प्रक्रिया से जोड़ने का प्रयास किया, लेकिन नागरिकों को अधिकार नहीं दिए गए थे, जिस कारण यह सरकार अधिकारियों तक सीमित रह गया और असफल हो जाता है। यानी क्या असफल हो जाता है? दो अक्टूबर उन्नीस सौ, उन्नीस सौ बावन को सामुदायिक विकास कार्यक्रम का जो प्रारंभ किया था वह क्या हो जाता है? असफल हो जाता है। इसके एक साल बाद दो अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को राष्ट्रीय प्रसार सेवा, राष्ट्रीय प्रसार सेवा का प्रारंभ किया, जो वह भी असफल हो जाता है। चलिए आगे देखते हैं। तो एक नज़र डाल लेते हैं भारत की जो संरचना है उसको थोड़ा सा डाल लेते हैं। भारत जो बटा हुआ है वह राज्यों में और केंद्र शासित प्रदेशों में बटा हुआ है, और केंद्र शासित और राज्य जो बटे हुए हैं वो डिवीजन्स में, डिवीजन या कहें जैसे कि आपका मंडल्स जो हैं उसमें बटे हुए हैं। मंडल जो हैं वो आपके डिस्ट्रिक्ट्स में बटे हुए हैं, यानी कि ज़िले में बटे हुए हैं। ज़िले जो हैं वो आपके इस तरह से काम करते हैं, यानी कि नगर निगम या महानगर पालिका, नगर पालिका और नगर पंचायत के बारे में, ठीक है। जो नगर पालिका, नगर पंचायत और नगर निगम का में बटा हुआ है, वार्ड्स में बटा हुआ है, ठीक है। इसके बाद दूसरी तरफ आ जाते हैं ब्लॉक या तहसील या तालुका लेवल की बात की जाए तो यहाँ पर बट जाते हैं ये तालुका गांव में, यानी कि विलेजेस, उसमें आ जाता है आपका ग्राम पंचायत और ग्राम सभा, ठीक है। तो इस तरह से हम इसको पढ़ने वाले हैं। तो आइए समझते हैं आगे। चलिए आधुनिक पंचायती राज व्यवस्था का प्रारंभ के बारे में हम बात कर रहे हैं। तो भारत में प्राचीन काल से ही पंचायती राज व्यवस्था अस्तित्व में रही है। यह व्यवस्था मुगल काल तथा ब्रिटिश काल से ही जारी रही है। ब्रिटिश शासन में अठारह सौ बयासी में तत्कालीन वायसराय लॉर्ड रिपन ने स्थानीय स्वायत्त शासन की स्थापना करने का प्रयास किया था, लेकिन ये जो आपके लॉर्ड रिपन होते हैं वह क्या हो जाते हैं, असफल हो जाते हैं। ब्रिटिश शासकों ने स्थानीय स्वायत्त संस्थाओं की स्थिति जांचने व उसके संबंध में सिफारिश करने के लिए अठारह सौ बयासी तथा उन्नीस सौ सात में शाही आयोग का गठन किया गया था, किया था, ठीक है। तो आइए कुछ समितियों के बारे में बात कर लेते हैं जो स्थानीय स्वशासन से संबंधित थी। तो सबसे पहले बात करते हैं बलवंत राय मेहता समिति। ये है आपके बलवंत राय मेहता। तो सामुदायिक विकास कार्यक्रम और राष्ट्रीय प्रसार सेवा के असफल हो जाने के बाद पंचायती राज व्यवस्था को मजबूत बनाने के, बनाने के लिए सिफारिश करने के लिए उन्नीस सौ सत्तावन में बलवंत राय मेहता की अध्यक्षता में ग्रामोद्धार समिति, ग्रामोद्धार समिति की क्या की थी, समिति का गठन किया था। इस समिति ने गांव के समूह को ग्राम पंचायत खंड स्तर पर और पंचायत समितियां तथा जिला स्तर पर जिला परिषद गठित करने का सुझाव दिया था। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। मेहता समिति की सिफारिशों को 1 अप्रैल उन्नीस सौ अट्ठावन को लागू किया गया था। इसके सिफारिश के आधार पर राजस्थान नामक राज्य में आपके विधान राजस्थान रा, नामक राज्य की विधानसभा में 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पंचायती राज अधिनियम पारित किया था। इस अधिनियम के प्रावधानों के आधार पर 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान के नागौर जिले के बगदरी नामक गांव में पंचायती राज व्यवस्था का क्या किया था, उद्घाटन हुआ था। इसके बाद उन्नीस सौ उनसठ में आपका आंध्र प्रदेश में, उन्नीस सौ साठ में असम, तमिलनाडु और कर्नाटक में, उन्नीस सौ बासठ में महाराष्ट्र में, उन्नीस सौ तिरसठ में आपके गुजरात वाले क्षेत्र में और उन्नीस सौ चौंसठ में आपके पश्चिमी बंगाल वाले क्षेत्र की जो विधानसभाएं थीं उनके द्वारा पंचायती राज अधिनियम पारित कर दिया गया था और पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत हो जाती है। चलिए अशोक मेहता समिति के बारे में बात कर लेते हैं। उन्नीस सौ सतहत्तर में यानी कि नाइनटीन सेवेंटी सेवन में अशोक मेहता समिति का गठन किया गया था। इस समिति में तेरह सदस्य समिति ने उन्नीस सौ अठहत्तर में अपनी रिपोर्ट केंद्र सरकार को सौंप दी थी, जिसमें कुल एक सौ बत्तीस सिफारिशें की गई थी। इसके बाद बात करते हैं डॉक्टर पी वी के राव समिति। उन्नीस सौ पिचासी में डॉक्टर राव की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया था और यह कार्य सौंपा गया कि ग्रामीण विकास तथा गरीबी को दूर करने के लिए प्रशासनिक व्यवस्था पर सिफारिश करें। इस समिति ने राज्य स्तर पर विकास परिषद, जिला स्तर पर जिला परिषद और मंडल स्तर पर मंडल पंचायत तथा गांव या ग्राम सभा के गठन की सिफारिश की थी। किसने? डॉक्टर पी वी के राव समिति के द्वारा। चलिए इसका डॉक्टर एल एम सिंघवी समिति के बारे में बात करें, लक्ष्मी मल सिंघवी या एल एम सिंघवी के बारे में बात करें तो पंचायती राज संस्थाओं कार्यों की समीक्षा करने तथा उसे सुधार संबंधी सिफारिश करने के लिए सिंघवी समिति का गठन किया गया था। इस समिति ने ग्राम पंचायतों का ग्राम पंचायतों को सक्षम बनाने के लिए गांव के पुनर्गठन की सिफारिश की थी तथा साथ में यह सुझाव दिया था कि गांव या कहें ग्राम पंचायतों को अधिक वित्तीय संसाधन उपलब्ध कराए जाएं। किसके द्वारा? लक्ष्मीमल सिंघवी। चलिए आगे बात करते हैं। पंचायतों की फिर स्थापना की जाती है। आपके पंचायतों का एक उसमें हम देखेंगे, इसको समझेंगे। तिहत्तरवां संविधान संशोधन के बारे में बात कर लेते हैं। पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक मान्यता देने के लिए पीवी नरसिंहा नरसिम्हा राव के शासनकाल में 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को संविधान संशोधन अधिनियम जो था वह लागू हो जाता। इसके लिए संविधान में एक नया भाग भाग नौ जोड़ा गया तथा अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस का से अणा तक जोड़ा गया तथा अनुसूची ग्यारह का प्रावधान किया गया था। इस संविधान संशोधन के द्वारा महिलाओं के लिए महिलाएं महिलाओं के लिए, आपकी अनुसूचित जातियों के लिए और अनुसूचित जनजातियों जातियों को को सभी पंचायतों में आरक्षण प्राप्त या कहें प्रदान किया गया। ठीक है, तो एक नज़र डाल लेते हैं पंचायतों की स्थापना किस तरह से ब्लॉक लेवल पर, विलेज लेवल पर और आपका डिस्ट्रिक्ट लेवल पर। सबसे ज़्यादा सबसे पहले यानी कि इस तरह से कार्य करेगा। सबसे पहले आपका जिला परिषद, इसके बाद ब्लॉक, इसके बाद ग्राम। ठीक है, तो डिस्ट्रिक्ट लेवल पर आपकी जो होगी जिला परिषद या जिला पंचायत, ब्लॉक लेवल या खंड के लेवल पे होगी आपकी मंडल परिषद या ब्लॉक समिति या पंचायत समिति। और गांव या कहीं विलेज लेवल की अगर बात की जाए तो ग्राम पंचायत या ग्राम सभा, इस तरह से आपका कार्य होगा, ठीक है। तो तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा पंचायत का जो पंचायतों का जो कार्यकाल रखा वह पाँच वर्ष निश्चित किया गया था, ठीक है। पंचायतों के स्थगन तथा निरस्त होने की स्थिति में छः माह के अंदर या छः माह के भीतर चुनाव कराना अनिवार्य कर दिया गया था। तिहत्तरवें संविधान संशोधन के बाद पंचायती राज अधिनियम का निर्माण करने वाला जो राज्य था वह कौन सा पहला राज्य बनता है? आपका कर्नाटक राज्य बनता है। संविधान संशोधन के तुरंत बाद की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। चलिए तो पंचायतों की संरचना के बारे में बात कर लेते हैं। तो संविधान में तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के द्वारा त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का प्रावधान किया गया था। इसके अनुसार सबसे निचले यानी कि ग्राम स्तर पर ग्राम सभा या ग्राम पंचायत के गठन का प्रावधान किया गया। इसके बाद मध्यवर्ती या खंड स्तर पर क्षेत्र पंचायत का गठन किया गया और सबसे उच्च अर्थात जिला स्तर पर जिला पंचायत के गठन का प्रावधान किया गया था। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यानी कि जिला परिषद, ब्लॉक एंड ब्लॉक और पंचायत समिति और ग्राम पंचायत, यानी कि पंचायतों किस तरह था, सबसे पहले ऊपर जिला, उसके बाद फिर ब्लॉक, उसके बाद फिर ग्राम, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। चलिए पंचायतों की संरचना ही के बारे में बात चलिए। जिन राज्यों की जनसंख्या 20 लाख से अधिक नहीं है वहां मध्यवर्ती स्तर पर क्षेत्र पंचायत का गठन नहीं किया जाएगा, यानी कि ब्लॉक लेवल पर, यानी कि ये जो बीच वाला है इसका गठन नहीं किया जाएगा, यानी कि गांव का और डिस्ट्रिक्ट लेवल का किया जाएगा। ग्राम पंचायतों का अध्यक्ष मध्यवर्ती या कहें वो सॉरी मध्यवर्ती यानी कि ब्लॉक पंचायत का सदस्य होता था। यदि किसी राज्य में मध्यवर्ती स्तर नहीं हो तो वह जिला पंचायत का सदस्य होगा, ठीक है। मध्यवर्ती या कहें ब्लॉक स्तर का अध्यक्ष जिला पंचायत का सदस्य होता था होता है, ठीक है। पंचायत के अध्यक्ष, संसद सदस्य और विधानसभा के सदस्यों को पंचायतों की बैठक में मत देने का अधिकार होता है, ठीक है। समझ में आ गया। चलिए आगे बात करते हैं। महिला आरक्षण के बारे में बात कर ली जाए तो पंचायत में अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस डी के तहत महिलाओं को 33% आरक्षण प्रदान किया गया था। अगस्त 2009 में आपके पंचायती राज में महिलाओं के लिए पचास परसेंट, परसेंट या कहें पचास प्रतिशत आरक्षण को कैबिनेट ने मंजूरी प्रदान कर दी थी, जिससे बिहार, हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश और उत्तराखंड, यानी कि हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश और ये है बिहार वाले जो क्षेत्रों ने आरक्षण को अपने अपने क्षेत्रों में क्या कर दिया था, लागू कर दिया था पचास परसेंट। बिहार भारत का सबसे पहला राज्य था जिसने पंचायती राज संस्थाओं में पचास परसेंट आरक्षण दिया था। चलिए पंचायती राज से संबंधित कुछ अनुच्छेदों के बारे में बात कर लेते हैं। तो पंचायती राज संबंधित उपबंध भाग नौ में दिए गए अनुच्छेद, ठीक है। तो देख लेते हैं अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस में सभी लोग जानते हैं परिभाषाएं दी गई हैं। दो सौ तैंतालीस का ग्राम सभा, दो सौ तैंतालीस का ग्राम पंचायतों का गठन, दो सौ तैंतालीस का आपकी पंचायतों की रचना, ये काखा का है ना, यहाँ ए बी सी डी कर सकते हैं, ठीक है। ये सेम इसी तरह से कार्य करेगा। इसके बाद अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस घा स्थानों का आरक्षण, अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस अड़ा पंचायतों की अवधि, अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस चार सदस्यों के लिए अयोग्यताएं, अनुच्छेद दो सौ तैतालीस छह पंचायतों की शक्तियां, प्राधिकार और उत्तरदायित्व। अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस जा पंचायतों द्वारा कर अधिरोपित करने की शक्तियां और उनकी निधियां। अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस जा वित्तीय स्थिति के पुनर्वलोकन के लिए वित्त आयोग का गठन। अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस पंचायतों की लेखाओं की संपरीक्षा। अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस टा पंचायतों के लिए निर्वाचन। अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस ठा संघ राज्य क्षेत्रों पर लागू होना। अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस डा इन यानी कि इस भाग का कतिपय क्षेत्रों पर लागू न होना, यानी कुछ ऐसे क्षेत्र जिन पर इसका लागू न होना। अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस ड़ा विद्यमान विधियों और पंचायतों पर बना रहना। और दो सौ तैंतालीस अणा निर्वाचन संबंधी मामलों में न्यायालय के हस्तक्षेप का वर्णन के बारे में ये प्रावधान किया गया है। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। पंचायती राज संबंधित महत्वपूर्ण समितियों के बारे में बात कर लेते हैं। बलवंत राय मेहता के बारे में बात की जाए तो इसके बलवंत राय मेहता की अध्यक्षता में मेहता समिति का स्थापना की गई थी उन्नीस सौ सत्तावन में सामुदायिक विकास कार्यक्रम के कार्यान्वयन की समीक्षा करने के लिए, जो कि क्या था, फ्लॉप हो जाता है। बी के राव वी के राव समिति उन्नीस सौ साठ में पंचायती राज संबंधी सांख्यिकी की तर्क संग संगतता के बारे में प्रावधान किया गया था। के संथानम समिति उन्नीस सौ तैंतालीस में, के संतानम समिति उन्नीस सौ तिरसठ में पंचायती राज संस्थाओं की वित्तीय प्रावधान एवं स्थिति की समीक्षा करने के लिए। के संतानम समिति उन्नीस सौ पैंसठ में पंचायती राज संस्थाओं के निर्वाचन की रूपरेखा का संबंधित अध्ययन कर संबंधी अध्ययन के बारे में। अशोक मेहता समिति उन्नीस सौ सतहत्तर यानी कि पंचायती राज के मूल एवं प्रशासनिक ढांचे संबंधी तत्व के बारे में सिफारिश की थी। दांतेवाला समिति उन्नीस सौ अठहत्तर खंड स्तरीय योजना का स्वरूप। हनुमंत राय समिति उन्नीस सौ चौरासी जिला स्तरीय योजना का स्वरूप। जीवी के राव उन्नीस सौ पिचासी में इसका गठन किया गया था। ग्रामीण विकास के लिए प्रशासनिक समायोजन एवं गरीबी निवारण कार्यक्रम, ठीक है। एम एल एम सिंघवी समिति उन्नीस सौ छियासी लोकतंत्र एवं विकास के लिए पंचायती राज संस्थाओं का पुनर्सशक्तिकरण के बारे में प्रावधान किया गया था। पी के थुंगम समिति स्थानीय निकायों की संवैधानिक मान्यता की अनुशंसा की थी या इन्होंने सिफारिश की थी। चलिए आगे बात करते हैं। भारतीय संविधान में ग्राम पंचायतों का गठन राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत के अंतर्गत शामिल किया गया है। पंचायती राज को तीन स्तरीय प्रणाली की सिफारिश बलवंत राव मेहता ने की थी, यानी कि बलवंत राव मेहता ने सिफारिश की थी। भारत के संविधान का अनुच्छेद चालीस राज्य सरकार की ग्राम पंचायतों का व्यवस्थित करने का निर्देश देता है, जो कि आपका एक नीति निर्देशक तत्व है। पंचायती राज का आधार लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण है। संविधान के अनु भाग नौ में पंचायतों के लिए प्रावधान किया गया है। तीन स्तरीय पंचायत पंचायती राज व्यवस्था को परिकल्पना उन राज्यों के लिए की गई जिसमें आबादी 20 लाख से ऊपर है और 20 लाख से कम है तो उसमें दो जो मध्यवर्ती यानी कि ब्लॉक लेवल वाला था उसके उसका उसका प्रावधान नहीं किया जाए, यानी कि जिला और गांव से संबंधित किया जाएगा। ठीक है, अरुणाचल प्रदेश में पंचायती राज प्रणाली लागू नहीं है। भारत में पहला नगर निगम चेन्नई में स्थापित किया गया था। पंचायती राज संस्थाएं अपनी निधि हेतु सरकारी अनुदान पर निर्भर निर्भर होती हैं। ठीक है, पंचायत, भारत में पंचायती राज अधिनियम 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को पूरे देश में लागू हो गया। तिहत्तरवें संविधान संशोधन में भाग 9 तथा 11वीं अनुसूची जोड़ी गई थी। पंचायती राज प्रणाली में ग्राम पंचायतों का गठन ग्राम स्तर पर होता है। तिहत्तर में संविधान संशोधन द्वारा पंचायती राज संस्थाओं के लिए प्रत्यक्ष एवं गुप्त मतदान का प्रावधान किया है। पंचायत के चुनाव हेतु निर्णय राज्य सरकार लेती है। संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची पंचायती राज से संबंधित है। चलिए आगे बात करते हैं, ग्राम सभा के बारे में बात कर लेते हैं अब हम, ठीक है। चलिए ग्राम सभा देख लेते हैं। किसी ग्राम की निर्वाचन नामावली में जो नाम दर्ज होते हैं उन व्यक्तियों को सामूहिक रूप से क्या कहा जाता है? ग्राम सभा कहा जाता है। ग्राम सभा में 200 या उससे अधिक की जनसंख्या होना आवश्यक होता है। ग्राम सभा की बैठक वर्ष में दो बार होनी आवश्यक है। इस बारे में सदस्यों की सूचना बैठक से 15 दिन पूर्व नोटिस से देनी होती है, ठीक है। इसके बाद ग्राम सभा की बैठक को बुलाने का अधिकार ग्राम प्रधान को है। वह किसी भी समय असामान्य बैठक का भी आयोजन कर सकता है, यानी कि आप जैसी नॉर्मल कोई बातचीत करना चाहते हैं तो वो बुलाना चाहे तो वो बुला सकता है। कौन? ग्राम प्रधान, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। जिला पंचायत तथा राज जिला पंचायत सॉरी जिला पंचायत राज अधिकारी या क्षेत्र पंचायत द्वारा लिखित रूप से मांग करने पर अथवा ग्राम सभा के सदस्यों की मांग पर प्रधान 20 दिनों के भीतर बैठक बुला भी सकता है, ठीक है। यदि ग्राम प्रधान बैठक आयोजित नहीं करता है तो वह बैठक उस तारीख के 60 दिनों के भीतर होगी जिस तारीख को प्रधान ने बैठक बुलाने की मांग की थी। ग्राम सभा की बैठक के लिए कुल सदस्यों की संख्या के पांचवें भाग की उपस्थिति अनिवार्य होती है, ठीक है। मैं बता चुका हूँ, ये कोरम बोला जाता है या गणपूर्ति जिसे कहते हैं। यदि एक बट्टे पाँच भाग अगर नहीं है तो आपकी बैठक नहीं होगी। दरबार बैठक के लिए पांचवें भाग की भी आवश्यकता नहीं है। जैसे मान लीजिए दरबार बैठक मतलब घर के सामने लोगों को बुला लिया और बैठक ऐसी चल रही है, उसके बारे में जो नीतियाँ हैं उसके बारे में विचार विमर्श चल रहा है, तो उसमें एक बट्टे पाँच या पाँचवें भाग की भी जरूरत नहीं है, आवश्यकता नहीं है। प्रत्येक ग्राम सभा में एक अध्यक्ष होता है जो ग्राम प्रधान या सरपंच या मुखिया कहलाता है तथा कुछ अन्य सदस्य होंगे। ग्राम सभा में एक हज़ार की आबादी तक एक ग्राम पंचायत सदस्य या वार्ड सदस्य होता है। दो हज़ार की आबादी पर ग्यारह सदस्य तथा तीन हज़ार की आबादी पर पंद्रह सदस्य होते हैं। चलिए आगे बात करते हैं पंचायत व्यवस्था से संबंधित प्रावधान, ठीक है। तिहत्तर में संविधान संशोधन के द्वारा पंचायती राज के त्रिस्तरीय ढांचा यानी कि ग्राम पंचायत, पंचायत समिति तथा जिला परिषद को स्वीकार किया गया था। ग्राम पंचायत के बारे में बात कर लेते हैं। ग्राम पंचायत के सदस्य ग्राम सभा द्वारा चुने जाते हैं। पंचायत के सदस्य की उम्र 21 वर्ष से अधिक होनी चाहिए, यानी कि 21 वर्ष या उससे अधिक होनी चाहिए, यानी कि 21 वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए। ग्राम पंचायत की महीने में बैठक आवश्यक है, यानी कि ग्राम पंचायत की महीने में एक बैठक होनी आवश्यक है, ठीक है। बैठक की अध्यक्षता सरपंच या ग्राम प्रधान करता है। पंचायत समिति के बारे में बात की जाए तो यह पंचायती राज व्यवस्था का मध्यवर्ती या कहें ब्लॉक लेवल का आपका स्तर है, ठीक है। सरपंच या प्रधान या पंचायत समिति के सदस्य होते हैं, यानी कि सरपंच या प्रधान पंचायत समिति के क्या होते हैं, सदस्य होते हैं, ठीक है।
इसके मुख्य प्रशासनिक अधिकारी को खंड विकास अधिकारी कहा जाता है। राज्य सरकार द्वारा पंचायती समिति को अनुदान दिया जाता है। चलिए आगे बात करते हैं। जिला परिषद के बारे में यदि बात कर ली जाए तो ग्रामीण स्वशा-, सॉरी, ग्रामीण स्वशासन संस्थाओं तथा राज्य सरकार के मध्य कड़ी का कार्य करता है। क्या करता है? जिला परिषद या जिला पंचायत किसके बीच में? राज्य सरकार और ग्राम जो जिला सरकार और ग्राम स्वशासन के बीच में क्या करता है? कड़ी का कार्य करता है। सभी पंचायत समिति के प्रधान, लोकसभा सदस्य, राज्य विधानसभा सदस्य और विधान परिषद के सदस्य जिला परिषद के सदस्य होते हैं। तिहत्तरवें संविधान संशोधन, संशोधन अधिनियम द्वारा स्थापित अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस टा में पंचायतों के लिए राज्य निर्वाचन आयोग का गठन किया गया है। नगरीय या स्थानीय सरकार के बारे में बात कर लेते हैं, यानी कि नगर पालिका, नगर पंच, नगर निगम और नगर परिषद के बारे में बात कर लेते हैं। तो एक जून उन्नीस सौ तिरानवे को प्रभावी चौहत्तर में संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा संविधान में एक नया भाग नौ का और अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस टा से छ तक का प्रावधान किया गया था, जो नगर पालिकाओं से संबंधित था। चौहत्तर में संविधान संशोधन के बारे में जान लेते हैं। चौहत्तर में संविधान संशोधन द्वारा नगरीय संस्थाओं में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों के लिए उनकी संख्या के अनुपात में आरक्षण का प्रावधान किया गया था। इस अधिनियम के द्वारा एक तिहाई सीटें महिलाओं के लिए आरक्षित की गई हैं। इसके अंतर्गत नगरीय संस्थाओं को का, नगरीय संस्थाओं की जो कार्यअवधि होगी यानी कि कार्यकाल जो होगा वह पाँच वर्ष निर्धारित किया गया। नगरीय संस्थाओं के भंग हो जाने पर छः माह के भीतर चुनाव, चुनाव करवाना अनिवार्य होगा। ठीक है, नगर निगम के बारे में बात कर लेते हैं। सर्वप्रथम सोलह सौ सड़सठ में मद्रास में पहले नगर निगम की स्थापना की गई थी, यानी कि यह आपका मद्रास वाला क्षेत्र मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। चक्कर क्या था, इस माइक के बारे में मैं बता देता हूँ, वो डिस्टर्ब होता था यहाँ पर, वो नहीं रख पा रहा था मेरा कीबोर्ड, तो, तो मैं जूम करने में मुझे परेशानी होती थी काफ़ी, तो ये बहुत आसानी रहती है मुझे जूम करने में। तो यहाँ पर ये मद्रास, मद्रास में आपका क्या है, सबसे पहली नगर पं-, नगर निगम की स्थापना की गई थी। इसके बाद बम्बई और कलकत्ता में सत्रह सौ छब्बीस में नगर निगम की स्थापना की गई थी। इसके बाद अठारह सौ बयासी में लॉर्ड रिपन ने स्थानीय स्वशासन के लिए एक घोषणा पत्र प्रस्तुत किया, इसलिए आपके लॉर्ड रिपन को स्थानीय स्वशासन का पापा या कहें पिताजी कहा जाता है। नगर निगम का प्रशासन एक परिषद करती है जिसे सामान्य परिषद कहा जाता है। चलिए नगर निगम के बारे में सबसे पहले बात कर लेते हैं। परिषद के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? पाँच वर्ष का होता है। नगर निगम का अध्यक्ष महापौर कहलाता है। महापौर का चुनाव नगर निगम के सदस्यों द्वारा किया जाता है। निगम आयुक्त नगर निगम का मुख्य प्रशासनिक अधिकारी होता है। नगर निगम की स्थापना तीन लाख से अधिक जनसंख्या पर करते हैं, यानी कि तीन लाख से कम यदि जनसंख्या है तो आपके नगर निगम की स्थापना नहीं की जाएगी। चलिए बात करते हैं नगर परिषद के, नगर पालिका के बारे में। नगर पालिका उन नगरों में स्थापित की जाती है जो न तो बहुत बड़े हों और ना ही बहुत छोटे, यानी बीस हज़ार से ज़्यादा और बीस हज़ार से ज़्यादा, ठीक है, और तीन लाख से कम। इन, इनके लिए किसकी स्थापना की जाती है? नगर पालिका की। नगर पालिका के सदस्य की उम्र इक्कीस वर्ष होती है। चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा प्रत्येक राज्य में जिला स्तर पर जिला योजना समिति तथा राज्य के प्रत्येक महानगर में महानगर योजना समिति की समिति का गठन किया जाएगा। चलिए बात करते हैं नगर पंचायत की बात की जाए तो यह नगर पालिका की सबसे निचली इकाई होती है। ये नगर पंचायत उन क्षेत्रों में कायम की जाती है जो न तो एकदम छोटे हैं और न ही बिल्कुल शहरी, जैसे कि दस हज़ार से ज़्यादा और बीस हज़ार से कम। तो यहाँ पर क्या किया जाएगा, नगर पंचायत का गठन किया जाएगा। जैसे मैं मैनपुरी में रहता हूँ तो मैनपुरी में जैसे आसपास के क्षेत्रों में पड़ता है आपका करेल, भोगांव, घिरोर, ये जो जो क्षेत्र पड़ते हैं तो इन क्षेत्रों में क्या होगा, आपका नगर नगर पंचायतों का गठन किया जाएगा। और मैनपुरी में क्या होगा, क्योंकि तीन लाख से आ, क्या है, तीन लाख से अधिक है, तो तीन लाख से अधिक है तो क्या किया जाएगा, नगर पालिका का गठन किया जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। चलिए विभिन्न राज्यों में वर्तमान पंचायती राज संस्थाओं के बारे में बात कर लेते हैं। केंद्र में एक स्तरीय यानी कि ग्राम पंचायत ही है, क्योंकि यहाँ पर आपका जिला परिषद और ब्लॉक लेवल का नहीं है। जम्मू कश्मीर में एक स्तरीय यानी कि ग्राम पंचायत, त्रिपुरा में ग्राम पंचायत, मणिपुर में ग्राम पंचायत, सिक्किम में ग्राम पंचायत। ठीक है, ये मैप में आप देख सकते हैं एकदम तुरंत के तुरंत। ठीक है, असम वाले क्षेत्र के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है असम वाला क्षेत्र। असम में दो स्तरीय है तो ग्राम पंचायत तथा पंचायत समिति है। उसके बाद मध्य प्रदेश में आ जाते हैं तो मध्य प्रदेश में दो स्तरीय, एक ग्राम पंचायत, दूसरा पंचायत समिति, तीसरा है कर्नाटक वाला क्षेत्र। यहाँ पर आप देख सकते हैं कर्नाटक, कर्नाटक में आपका ग्राम पंचायत और दूसरा पंचायत समिति। तीसरा है उड़ीसा वाला क्षेत्र, आप यहाँ पर उड़ीसा देख सकते हैं, ग्राम पंचायत और पंचायत समिति। तीसरा है आप, इसके बाद है आपका हरियाणा, हरियाणा में आपका ग्राम पंचायत तथा पंचायत समिति। चलिए बात करते हैं आगे। त्रिस्तरीय के बारे में बात कर ली जाए तो आपका उत्तर प्रदेश वाले क्षेत्र की बात की जाए तो उत्तर प्रदेश में त्रिस्तरीय तो ग्राम पंचायत, ठीक है, पंचायत समिति तथा जिला पंचायत। उसके बाद बिहार की बात की जाए तो त्रिस्तरीय तो ग्राम पंचायत, पंचायत समिति, जिला पंचायत। उसके बाद राजस्थान की बात की जाए तो त्रिस्तरीय तो ग्राम पंचायत, पंचायत समिति तथा जिला पंचायत। उसके बाद महाराष्ट्र की बात की जाए तो त्रिस्तरीय तो आपका ग्राम पंचायत, पंचायत समिति तथा जिला पंचायत। आंध्र प्रदेश की बात कर ली जाए तो आपका ग्राम पंचायत, पंचायत समिति तथा जिला परिषद इसमें शामिल, वो सॉरी जिला पंचायत शामिल किए जाते हैं। चलिए इसके बाद त्रिस्तरीय हिमाचल प्रदेश वाला क्षेत्र, यह आपका हरियाणा, हरियाणा के बाद आपका उत्तराखंड, उत्तराखंड की ये आप देख सकते हैं यहाँ पर हिमाचल प्रदेश। तो हिमाचल प्रदेश में त्रिस्तरीय त्रिस्तरीय तो आपका ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला पंचायत शामिल किया जाता है। उसके बाद पंजाब वाले क्षेत्र की बात किया जाए तो पंजाब है, यहाँ पर आप देख सकते हैं पंजाब में ग्राम पंचायत, पंचायत समिति, जिला पंचायत। उसके बाद तमिलनाडु, यहाँ पर आप देख सकते हैं तमिलनाडु, तमिलनाडु में ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला पंचायत। गुजरात की बात यदि की जाए तो ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला पंचायत। गुजरात कहाँ पर है, आप यहाँ पर देख सकते हैं गुजरात। ठीक है, यहाँ पर ऊपर मैंने लिख दिया है जिला पंचायत, पंचायत समिति और ग्राम पंचायत। चलिए आगे बात करते हैं। ठीक है, इसके बाद बात कर लेते हैं विभिन्न राज्यों की पंचायत समितियों के नाम। बिहार, महाराष्ट्र, पंजाब और राजस्थान में क्या कहते हैं, पंचायत समिति। आंध्र प्रदेश में मंडल समिति, तमिलनाडु में पंचायत यूनियन, पश्चिम बंगाल में आंचलिक पंचायत, असम में आंचलिक पंचायत, कर्नाटक में पंचायत संघ परिषद, मध्य प्रदेश में जनपद पंचायत, अरुणाचल प्रदेश में आपका अंचल परिषद, वो अंचल समिति, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। अब बात करते हैं संविधान के महत्वपूर्ण अनुच्छेदों के बारे में, ठीक है। तो ये सबसे पहले इसका हल्का सा डिटेल जान लेते हैं, हमारे संविधान में किस तरह की क्या प्रक्रिया है। मैं बता चुका हूँ पूरा एक ए टू जेड मैंने आप लोगों को बताया, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पर लिख लिया मैंने। तो भारतीय संसदीय प्रणाली की सरकार वाला एक प्रभु प्रभुता संपन्न समाजवादी धर्मनिरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य है। यह गणराज्य भारत के संविधान के अनुसार शासित है, ठीक है। यह संविधान यह संविधान सभा द्वारा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को पारित हुआ था और 26 जनवरी 1950 को यह प्रभावी हुआ था। भारत का संविधान दुनिया का सबसे बड़ा लिखित संविधान है। इसमें कुल चार सौ पैंसठ अनुच्छेद, 12 अनुसूचियां और 22 भागों में यह विभाजित है। इनमें से कुछ महत्वपूर्ण अनुच्छेद हैं, उनको समझेंगे हम लोग आगे। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं अनुच्छेद एक के बारे में, ठीक है। तो अनुच्छेद एक में क्या प्रावधान किया गया है कि यह यानी कि अनुच्छेद एक में प्रावधान किया गया है कि अनुच्छेद एक यह घोषणा करता है कि भारत राज्यों का संघ होगा, यानी कि संघवादी नहीं होगा, बल्कि क्या बताया मैंने, भारत राज्यों का संघ होगा, यानी कई सारे राज्य होंगे, उन सभी को मिलाकर एक संघ बनेगा और इन संघ को यानी कि इस संघ में से किसी भी राज्य को अलग होने का अधिकार नहीं है, ठीक है। अनुच्छेद दो, अनुच्छेद दो में क्या दिया गया, संसद विधि द्वारा नए राज्य बना सकती है तथा पहले से अवस्थित राज्यों के क्षेत्रों, सीमाओं एवं नामों में परिवर्तित कर, परिवर्तन कर सकती है। मान लीजिए ऐसे में मान लीजिए आपका ये वाला जो क्षेत्र था बॉम्बे प्रेसिडेंसी था, तो बॉम्बे प्रेसिडेंसी मान लीजिए उस समय आपका ये इस तरह से ये जो महाराष्ट्र वाला क्षेत्र है, महाराष्ट्र वाला क्षेत्र और ये इस तरह से आपका ये गुजरात वाला क्षेत्र इसमें ही शामिल था, महाराष्ट्र गुजरात एक ही में ही इस तरह से शामिल हुआ करते थे। तो संसद को ये अधिकार दिया है कि कोई राज्य है उसको उसके क्षेत्र को निकालकर कोई दूसरा दो राज्य बना, बना दिए जाएं, या किसी राज्य का नाम परिवर्तित कर दिया जाए, या किसी राज्य को क्या कर दिया जाए, राज्य को राज्य की सीमा बढ़ा दी जाए। ये किस किसके अधीन आती है, संसद के शक्ति के अधीन आती है। तो ये किसके किसमें प्रावधान किया गया, अनुच्छेद दो में प्रावधान किया गया है, ठीक है। अनुच्छेद पाँच के बारे में बात करें तो संविधान के प्रारंभ होने के समय भारत में रहने वाले सभी व्यक्ति यहाँ के नागरिक होंगे, जिनका जन्म भारत में हुआ हो, जिनके माता या पिता भारत के नागरिक हों, ठीक है। किसमें प्रावधान किया गया है, अनुच्छेद पाँच में, जिसको मैं पढ़ा चुका हूँ नागरिकता के रूप में, ठीक है। मौलिक अधिकारों की असंगत या उसके अल्पीकरण करने वाली विधियों के बारे में प्रावधान दिया गया है, यानी कि आपके अनुच्छेद तेरह में ये प्रावधान किया गया है कि मौलिक अधिकारों का यदि कोई क्या करता है, मौलिक अधिकारों को छेड़ता है या मौलिक अधिकारों में कमी करने की कोशिश करता है, तो अनुच्छेद तेरह क्या है, वो उन जो जो कानून वगैरह बनाए हैं उनको क्या करने का प्रावधान करता है, समाप्त करने का प्रावधान करता है, या उन कानूनों को असंवैधानिक घोषित कर देता है जो मौलिक अधिकारों को क्या करते हैं, अल्पीकरण या कम करते हैं, ठीक है। चलिए आइए, चलिए अनुच्छेद चौदह को देख लेते हैं। कानून के समक्ष समानता, ये कई बार मैं बता चुका हूं। अनुच्छेद सोलह में क्या है, सरकारी नौकरी में सभी सभी को सम, अवसर की समानता, चाहे वो स्त्री हो चाहे पुरुष हो चाहे कोई भी हो, उसे नौकरी में अवसर की समानता मिलेगी, चाहे वो किसी भी जात से हो किसी भी धर्म से हो, उसके साथ किसी भी कारण से भेदभाव नहीं किया जा सकता। जन्म के आधार पर, जन्म स्थान के आधार पर, लिंग के आधार पर या उसके मूल या जाति के आधार पर, ठीक है। अनुच्छेद सत्रह जो है वह अस्पृश्यता का उन्मूलन करता है, यानी कि जो आपके छुआछूत की बीमारी है उसको समाप्त करता है, ठीक है। अनुच्छेद उन्नीस में क्या है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के बारे में कुछ अधिकारों का संरक्षण किया गया है। अनुच्छेद उन्नीस में ही आपकी वाक स्वतंत्रता दी गई है, यानी कि बोलने का अधिकार, आपको लिखने का अधिकार, सोशल मीडिया का अधिकार, आपको आवाज रूप से अपनी बात रखने का अधिकार दिया गया है आपके किसमें, आपके अनुच्छेद उन्नीस में, जो मैं डिटेल में आप लोगों को पढ़ा चुका हूं, ठीक है। अनुच्छेद इक्कीस क्या है, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण है, यानी कि किसी भी हालत में आपको कोई भी व्यक्ति मार नहीं सकता, यानी कि आपको ये अधिकार है कि हमारी जान और उसकी दैहिक, यानी कि प्राण मतलब मर, कोई मार तो सकता ही नहीं है, लेकिन दैहिक भी स्वतंत्रता होगी, यानी कि हमें कोई कैद भी नहीं कर सकता। समझ में आ गया, यानी कि दैहिक स्वतंत्रता भी जरूरी है। दैहिक मतलब शारीरिक सुरक्षा, ये नहीं कोई आपको मान लीजिए मार नहीं रहा है लेकिन जेल जेल में कैद कर दे, ये भी हमें किसी, हाँ अपराधी हैं तो बात अलग है क्योंकि वो समाज के लिए खतरा होंगे, इसलिए उन्हें जेल में बंद रखा जाने का क्या किया जाता है, प्रावधान किया जाता है। अनुच्छेद पच्चीस अनुच्छेद इक्कीस ए की बात की जाए, प्राथमिक शिक्षा का अधिकार, प्राथमिक शिक्षा का अधिकार, ठीक है। चलिए उसके बाद अनुच्छेद पच्चीस में बात की जाए, अंतर अंतरात्मा की स्वतंत्रता, मनचाहा काम और धर्म के प्रचार प्रसार की स्वतंत्रता। मैं हिंदू हूं तो अपने धर्म का प्रचार कर सकता हूं, किसी को शर्म नहीं आनी चाहिए। मैं मुस्लिम हूं तो अपना प्रचार कर सकता हूं, बस धर्म परिवर्तन कराने का अधिकार नहीं है, ये ध्यान रखें, क्योंकि जो दुकान चलाते हैं धर्म परिवर्तन वाली वो गैर कानूनी होती हैं, चाहे वो हिंदू हो चाहे मैं बेचारे हिंदू हो की तो नहीं धर्म परिवर्तन करवा पाते हैं, उनका तो हमेशा सर्वनाश ही हुआ है, हमेशा से सालों और बीस बीस हजारों सालों से उनका सर्वनाश होता आया है, तो उनकी बात अलग है। जो दुकान जो चलाते हैं धर्म परिवर्तन वाली, जैसे मुसलमान चलाते हैं, क्रिश्चियन चलाते हैं, अन्य और तो मैंने किसी की दुकान नहीं चलाती देखी है, तो जो धर्म परिवर्तन का जो अधिकार है वो आपको नहीं है। आप अपने जो धर्म का प्रचार कर सकते हैं, प्रसार कर सकते हैं, लोगों को अपने बारे में बता सकते हैं, ठीक है। अनुच्छेद तीस, अल्पसंख्यकों को शैक्षिक संस्थाओं को स्थापित करने तथा उसमें प्रशासन करने का अधिकार है, यानी कि जो अल्पसंख्यक है यानी हिंदू हैं, वो मुस्लिम हैं, और किसी किन जिन राज्यों में मुसलमान जो हिंदू जो अल्पसंख्यक हैं उनको भी मतलब उनका प्रावधान नहीं किया गया, लेकिन आने वाले समय में कर दिया जाएगा जिन राज्यों में अल्पसंख्यक हैं हिंदू उनके बारे में, ठीक है। तो अल्पसंख्यक मतलब कोई भी धर्म या भाषा से अल्पसंख्यक है या फिर ए, किसी अन्य तरह से वो अल्पसंख्यक है, तो उस वो क्या है, अपनी मनचाही भाषा में या अपने मन चाहे अपने लोगों का क्या हो सके, वृद्धि हो सके, इसलिए शैक्षिक संस्थाओं की स्थापना कर सकता है और प्रशासन करने का अधिकार भी उसे दिया जाएगा। ये नहीं कि उसे उसे प्रशासन करने का अधिकार नहीं दिया गया। इसलिए जो आपके अल्पसंख्यक वर्ग के जो लोग होते हैं उनके लिए क्या प्रावधान किया जाता है, सीटों का आरक्षण कर दिया जाता है। चलिए अनुच्छेद इकतीस में क्या प्रावधान किया गया है, इकतीस सी में कुछ निर्देशक सिद्धांतों को प्रभावी करने वाली विधियों की व्याख्या के बारे में दिया गया। अनुच्छेद अनुच्छेद बत्तीस में मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए रिट सहित अन्य उपचार, यानी कि आपका कोई मौलिक अधिकारों का हनन करता है या मौलिक अधिकार को संबंधित या कहें आपको उससे प्रभावित आपके मौलिक अधिकारों को कोई विधि है या फिर आपका कोई मौलिक अधिकारों का हनन करता है तो आप न्यायालय में जा सकते हैं और रिट निकलवा सकते हैं उसके तहत। तो न्यायालय द्वारा जारी की गई रिटों के बारे में मैंने बता भी दिया है। बंदी प्रत्यक्षीकरण आपका परमादेश रिट, प्रतिषेध रिट, उत्प्रेषण रिट, रिट या उत्प्रेषण लेख और अधिकार परीक्षा रिट, इसके बारे में मैं जब आप लोगों को मौलिक अधिकार पढ़ाए थे तब मैंने वहां पर आपको डिटेल से बताया था, ठीक है। चलिए अनुच्छेद अड़तीस में क्या प्रावधान किया गया। अनुच्छेद अड़तीस में राज्य लोक लोगों के कल्याण को बढ़ावा देने के लिए एक सामाजिक व्यवस्था को बनाएगा, इसके बारे में प्रावधान किया गया है। अनुच्छेद चालीस में ग्राम पंचायतों का गठन या संगठन के बारे में प्रावधान किया गया है। अनुच्छेद चवालीस में नागरिकों के लिए एक समान नागरिक संहिता के बारे में, यानी कि चाहे वो हिंदू हो चाहे मुसलमान हो, उसको एक ही उस भारत देश एक है तो एक ही प्रकार का उसमें कानून होना चाहिए। ये नहीं कि मुसलमानों के लिए अलग हो, सिखों के लिए अलग हो, वैसे हिंदुओं के लिए तो एक ही कानून लागू होता है, उसी पे ही अन्य लोगों के हों वो चीज़ अलग है। तो वो भारत देश जब योग मोदी सरकार आ, आ गई है तो कुछ इसका भी होगा, यानी कि जो दो दो तीन तीन तरह के कानून है उसका भी कुछ किया जाएगा। तो अनुच्छेद चवालीस में दिया गया कि नागरिकों के लिए एक समान नागरिक संहिता होना चाहिए, यानी कि एक देश और एक ही कानून होना चाहिए, ठीक है। चलिए अनुच्छेद पैंतालीस की बात की जाए तो छः से कम उम्र के बच्चों के लिए अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान किया गया है। अनुच्छेद छियालीस में अनुसूचित सूचित जातियां, अनुसूचित जनजातियों और अन्य कमजोर वर्गों के लिए शैक्षणिक और आर्थिक हितों को बढ़ावा देने का प्रावधान किया गया है। अनुच्छेद पचास में कार्यपालिका से न्यायपालिका को अलग करने का प्रावधान किया गया है। अनुच्छेद इक्यावन अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देने का प्रावधान किया गया है, किसके लिए? राज्य के लिए, क्योंकि ये राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में शामिल किया जाता है। अनुच्छेद इक्यावन की बात की जाए तो मौलिक कर्तव्य इसमें दिए गए हैं, वो सभी को मैं डिटेल में आप लोगों को पढ़ा चुका हूँ मौलिक कर्तव्यों के बारे में, ठीक है। अनुच्छेद तिरपन की बात की जाए तो संघ की कार्यपालिका संबंधी शक्तियां राष्ट्रपति में निहित होंगी, यानी संघ की जो कार्यपालिका शक्तियां हैं वो किस में निहित होंगी, यानी कि राष्ट्रपति में से, यानी संघ का प्रमुख कौन माना, सॉरी कार्यपालिका का प्रमुख कौन माना जाएगा, आपके राष्ट्रपति जी को माना जाएगा। अनुच्छेद चौंसठ में उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होगा, यानी कि जो राज्यसभा है उसका अलग से कोई अध्यक्ष नहीं चुना जाएगा, यानी कि राष्ट्र उपराष्ट्रपति ही हैं वही पदेन सदस्य पदेन अध्यक्ष होंगे। अनुच्छेद चौहत्तर एक मंत्रिपरिषद होगी जिसके शीर्ष पर प्रधानमंत्री रहेगा, जिसकी सहायता एवं सुझाव के आधार पर राष्ट्रपति अपने कार्य संपन्न करेगा। राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद के लिए के लिए किसी सलाह के पुनर्विचार को आवश्यक समझ सकता है, पर पुनर्विचार के पश्चात दी गई सलाह के अनुसार वह कार्य करेगा। इसके संबंधित किसी विवाद को परीक्षा किसी न्यायालय में नहीं की जाएगी। इनको साधारण भाषा में आप लोगों को समझा देता हूँ, यानी कि अनुच्छेद चौहत्तर में दिया गया है कि एक मंत्री परिषद हो, एक, एक राष्ट्रपति के लिए मंत्रिपरिषद होगी सलाह देने के लिए, और उसका प्रधान कौन होगा, आपके प्रधानमंत्री होंगे। और ये भी इसमें प्रावधान किया गया है कि मान लीजिए मंत्रिपरिषद कोई या लोकसभा या राज्यसभा कोई विधेयक को पारित कराकर भेजती है आपके राष्ट्रपति जी के पास, तो उस पर एक बार पुनर्विचार के लिए भेज सकते हैं, लेकिन पुनर्विचार के बाद भेजने के बाद दोबारा यदि राष्ट्रपति जी के पास आता है तो आपको उस पर अनुमति देना बाध्यकारी होगा, यानी राष्ट्रपति जी उस पर क्या करेंगे, अनुमति देंगे, ये इनके लिए बाध्यकारी होगा। अनुच्छेद छिहत्तर की बात की कि राष्ट्रपति द्वारा महान्यायवादी की नियुक्ति की जाएगी, यानी राष्ट्रपति द्वारा किसकी, महान्यायवादी जी की नियुक्ति की जाएगी। तो इस समय महान्यायवादी कौन है, अगर कोई महापुरुष बताना चाहते हैं तो बता सकता है, उसके लिए इनाम भी मैं दूंगा। चलिए आगे बात करते हैं अनुच्छेद अठहत्तर के बारे में। तो प्रधानमंत्री का यह कर्तव्य होगा कि वे देश के प्रशासनिक एवं विधायी मामलों तथा मंत्रिपरिषद के निर्णयों के संबंध में राष्ट्रपति को सूचना दे, यदि राष्ट्रपति इस प्रकार की सूचना प्राप्त करना आवश्यक समझे। कितने अनुच्छेद में दिया गया, अनुच्छेद अठहत्तर में दिया गया, यानी अठहत्तर में। चलिए आगे बात करते हैं अनुच्छेद छियासी, इसके अंतर्गत राष्ट्रपति द्वारा संसद को संबोधित करने तथा संदेश भेज देने का अधिकार का उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद एक सौ आठ, यदि किसी विधेयक के संबंध में दोनों सदनों में गतिरोध उत्पन्न हो जाता है तो संयुक्त अधिवेशन का प्रावधान किया गया है। इसको भी ध्यान से आपको हल्का सा समझाने वाली बात है, इसलिए समझा दे रहा हूँ। वैसे कई बार मैंने बताया कि जब आपका संयुक्त बैठक का प्रावधान किया गया, लेकिन ध्यान रहे संयुक्त बैठक धन विधेयक पर नहीं की जा सकती और संविधान संशोधन में धन वो संविधान संशोधन में आपकी क्या नहीं की जा सकती, संयुक्त बैठक नहीं की जा सकती। संयुक्त बैठक का प्रावधान सिर्फ और सिर्फ साधारण विधेयक के लिए है। संयुक्त बैठक का समझ में आ गया ना, ठीक है। तो इसके बाद अनुच्छेद एक सौ दस के बारे में बात की जाए तो धन विधेयक को, को इसमें परिभाषित किया गया है। अनुच्छेद एक सौ ग्यारह, संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित विधेयक राष्ट्रपति के पास जाता है और राष्ट्रपति उस विधेयक को सम्मति प्रदान कर सकते हैं या अस्वीकृत कर सकते हैं। वह संदेश के साथ या बिना संदेश के संसद को उस पर पुनर्विचार के लिए भेजा जा सकता है, तो इसे अस्वीकृत नहीं करेगा। यानी कि इसको फिर से वही बात आ जाती है कि संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित विधेयक यदि कोई राष्ट्रपति जी के पास, यानी दोनों राज्यसभा लोकसभा में कोई विधेयक पारित कर दिया जाता है, उसके बाद राष्ट्रपति के पास भेजा जाता है, किस लिए, अनुमति के लिए, यानी स्वीकृति के लिए, तो उसमें या तो या तो वो रोक लेंगे या फिर वो हाँ और ना करने से मना कर देंगे। और यदि वो पुनर्विचार पुनर् इसमें कहते हैं कि ऐसा है, इसमें थोड़ी सिफारिश कर, करके भेजते हैं कि इसमें दो तीन चीज़ें हैं वो सुधार करनी है, तो सुधार करने के बाद सिफारिश के साथ आपके राष्ट्रपति जी भेजते हैं पुनर्विचार के लिए। तो पुनर्विचार करने के बाद यदि फिर से वही विधेयक उसमें आपके पास राष्ट्रपति जी के पास भेजा जाता है तो आपके राष्ट्रपति जी उस विधेयक पर क्या करेंगे, अनुमति दे देंगे, यानी कि मना नहीं कर सकते। ये प्रावधान किसमें किया गया, एक सौ ग्यारह में। चलिए आगे बात करते हैं। चलो चलिए अनुच्छेद एक सौ बारह की बात कर लें तो प्रत्येक वित्तीय वर्ष हेतु राष्ट्रपति द्वारा संसद के समक्ष बजट पेश किया जाएगा। अनुच्छेद एक सौ तेईस की बात की जाए तो संसद के अवकाश सत्र नहीं चलने की स्थिति में राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने का अधिकार है। अनुच्छेद एक सौ चौबीस, इसके अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय के गठन का वर्णन किया गया है। अनुच्छेद एक सौ उनतीस में सर्वोच्च न्यायालय का एक अभिलेख न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय एक अभिलेख न्यायालय होगा। इसका अर्थ ये होगा कि यदि सर्वोच्च न्यायालय कोई आदेश पर देता है तो वह अन्य जो न्यायालय हैं यानी कि अधीनस्थ न्यायालय, हाई कोर्ट है वगैरह वगैरह जितने भी न्यायालय हैं उन सभी में वह जो आदेश है वह बाध्यकारी होगा, ठीक है। और चलिए आगे बात करते हैं। अनुच्छेद 148 में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति का प्रावधान किया गया है। वर्तमान में नियंत्रक एवं महापरि यानी सीएजी के अध्यक्ष कौन है उसका बारे में बताएगा, उसको इनाम तुरंत दिया जाएगा। चलिए अनुच्छेद 163 के बारे में बात कर ली जाए तो राज्यपाल के कार्यों में सहायता और सुझाव देने के लिए राज्यों में एक मंत्रिपरिषद होगा और इसके शीर्ष पर आपका मुख्यमंत्री होगा। राज्यपाल के स्वविवेक संबंधी कार्यों में मंत्रिपरिषद के सुझाव लेने के लिए बाध्य नहीं होगा। यानी कि ऐसा है कि जो आपके राज्यपाल हैं, राज्यपाल को स्वविवेक की शक्ति दी जाती है, यानी कि वो मंत्रिपरिषद की सलाह के बिना भी अगर कुछ उचित समझे तो वो कार्य कर सकता है, जो कि आपके राष्ट्रपति जी को ये शक्तियां नहीं प्राप्त है। किसको प्राप्त है? सिर्फ और सिर्फ आपके राज्यपाल को स्वविवेक की शक्तियां प्राप्त हैं। चलिए आगे बात करते हैं। अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के तहत राज्यों में विधान परिषदों की रचना या उसकी समाप्ति विधानसभा द्वारा बहुमत से पारित प्रस्ताव तथा संसद द्वारा इसकी स्वीकृति से संभव है। अनुच्छेद दो सौ की बात की जाए तो राज्यों को विधायिका द्वारा पारित विधेयक राज्यपाल के समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा। वह इस पर अपनी सम्मति दे सकता है या अनुमति दे सकता है और इसे अस्वीकृत कर सकता है। वह विधेयक को संदेश के साथ या बिना किसी पुनर्विचार के विधायिका को वापस भेज सकता है, पर पुनर्विचार के बाद यदि वह विधेयक वापस आता है तो आपको उसमें अनुमति देना अनिवार्य होगा। इसको मैं आपको साधारण भाषा में समझा देता हूँ कि मान लीजिए राज जो राज्यों में विधायिका द्वारा कोई विधेयक है राज्यपाल के लिए क्या किया जाए, भेजा जाता है, यानी कि आपकी विधान परिषद है, विधानसभा है और विधान परिषद में क्या कर लिया, विधेयक को पारित करा लिया, उसके बाद राज्यपाल के पास भेजा, यानी कि राज्यपाल कौन है, उत्तर प्रदेश के रामनाथ कोविंद जी के पास, वो सॉरी राम नाईक जी के पास भेजा, तो उनके पास भेजा तो उनने क्या किया, देखा इसमें कुछ सिफारिश करनी है, इसमें थोड़ा सुधार वगैरह करना है, तो या बिना सुधार के पुनर्विचार के लिए भेज दिया। पुनर्विचार के बाद फिर से वही विधेयक आ गया आपके राज्यपाल के पास, तो उस पर अनुमति देना अनिवार्य होगा, मना नहीं कर सकते, इस बात का ध्यान रखें, ठीक है। अनुच्छेद 213 की बात की जाए तो अनुच्छेद 213 में राज्य विधायिकाओं के सत्र में नहीं रहते हुए राज्यपाल को अध्यादेश जारी करने का अधिकार जिस तरह से आपके राष्ट्रपति जी को है। अनुच्छेद 214 की बात करें तो सभी राज्यों के लिए उच्च न्यायालयों की व्यवस्था की गई है, ठीक है। अनुच्छेद 226 में प्रावधान किया गया कि मूल अधिकारों के परिवर्तन के लिए उच्च न्यायालय को रिट जारी करने का करने की शक्तियां प्राप्त हैं, किसको, उच्च न्यायालय को। चलिए आगे बात करते हैं। अनुच्छेद 233 की बात की जाए तो जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा उच्च न्यायालय के परामर्श के द्वारा किया जाएगा, यानी कि राज्यपाल द्वारा जिला न्यायाधीशों की, यानी कि मान लीजिए आगरा है, आगरा है, मैनपुरी है, इटावा है, इनके अगर जिला इसमें क्या है आपका न्यायालय है यानी कि कोर्ट है, तो उसके जो न्यायाधीश होंगे यानी कि डिस्ट्रिक्ट जज होंगे, तो उनकी नियुक्ति कौन करेगा, आपके राज्यपाल की सलाह से उच्च न्यायालय के परामर्श से करेंगे, ठीक है।
अनुच्छेद 235 के बारे में बात कर ली जाए तो उच्च न्याय उच्च न्यायालय का नियंत्रण अधीनस्थ न्यायालयों पर रहेगा, यानी कि उच्च न्यायालय है, यानी कि ये आपका मद्रास हाई कोर्ट है या मान लीजिए इलाहाबाद हाई कोर्ट है। इलाहाबाद हाई कोर्ट का इलाहाबाद हाई कोर्ट किस इलाहाबाद हाई कोर्ट का क्षेत्राधिकार क्या है? उत्तर प्रदेश का क्षेत्र, उत्तर प्रदेश के जितने भी काम हैं किसमें ले जाए जाएंगे? आपके इलाहाबाद हाई कोर्ट में, ठीक है। तो इलाहाबाद इलाहाबाद हाई कोर्ट उत्तर प्रदेश वाली बात हो गई ना, तो उत्तर प्रदेश में जितने भी राज्य हैं, वो सॉरी उत्तर प्रदेश में जितने भी जिले हैं और जिले में जितने भी न्यायालय हैं उन सभी पर किसका नियंत्रण होगा? उच्च न्यायालय का नियंत्रण होगा। अनुच्छेद तीन सौ उनतालीस वो सॉरी दो सौ उनतालीस केंद्र शासित प्रदेशों में प्रशासन राष्ट्रपति द्वारा होगा, यदि उचित समझे तो बगल के किसी राज्य के राज्यपाल को इससे इसके प्रशासक का दायित्व सौंप सकता है या प्रशासक की नियुक्ति कर सकता है। समझ में आ गया ना? चलिए आगे बात करते हैं, या मैं इसको भी बता देता हूँ, इसमें क्या प्रावधान किया गया है कि केंद्र शासित जो प्रदेश है उस पर राष्ट्रपति का क्या होगा? शासन होगा, यानी कि राष्ट्रपति द्वारा उस पर शासन किया जाएगा। लेकिन अगर उन्हें ऐसा लगता है कि बगल वाला जो राज्यपाल है, मान लीजिए अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, उस उस पर क्या है कि तमिलनाडु का जो राज्यपाल है उस तमिलनाडु के राज्यपाल को आपके जो ये क्या बोलते हैं अंडमान निकोबार द्वीप समूह के जो प्रशासन है चलाने का क्या दे सकते हैं? अनुमति दे सकते हैं। कौन दे सकते हैं? आपके राष्ट्रपति जी रामनाथ कोविंद जी, ठीक है। अनुच्छेद 245 में दिया गया है संसद संपूर्ण देश या किसी हिस्से के लिए तथा राज्य विधान पालिका यानी कि राज्य वाली जो विधानसभा और विधान परिषद जो है वह अपने राज्य या अपने किसी हिस्से के लिए क्या बना सकती है? कानून बना सकती है, ठीक है। अनुच्छेद 248 की बात की जाए तो विधि निर्माण संबंधी अवशिष्ट शक्तियां जो हैं वह संसद में निहित होंगी। संसद कौन सी होती है? आपकी लोकसभा, राज्यसभा प्लस आपकी किसके द्वारा मिलकर बनती है? राष्ट्रपति के द्वारा, ठीक है। अनुच्छेद दो सौ उनचास की बात की जाए तो राज्यसभा विशेष बहुमत द्वारा राज्य सूची की किसी विषय पर यानी राज्य सूची किसी विषय पर लोकसभा को एक वर्ष के लिए कानून बनाने के लिए अधिकृत कर सकता है या उसको अधिकार दे सकता है यदि वह इससे राष्ट्र हित में आवश्यक समझे, ठीक है। अनुच्छेद दो सौ बासठ में अंतर्राज्यीय नदियों या नदी घाटियों के जल के वितरण एवं नियंत्रण से संबंधित विवादों के सं, के लिए संसद द्वारा निर्णय कर सकती है, ठीक है। ऐसे मान लीजिए, जैसे मान लीजिए उत्तर प्रदेश में कोई नदी है, उत्तर प्रदेश की नदी जो है आपकी उधर से बह के आती है, कहाँ से आती है? हिमालय से बहती हुई आती है और रास्ते में जो राज राज्य पड़ते हैं और राज्य वाला कोई विवाद हो जाता है, जैसे हिमाचल प्रदेश है या फिर आपका हरियाणा है, तो इसमें यदि किसी भी तरह का कोई विवाद होता है तो उसमें संसद क्या कर सकती है? कोई निर्णय ले सकती है। किसके द्वारा? संसद द्वारा, ठीक है, कानून बनाकर। चलिए अनुच्छेद दो सौ तिरसठ की बात की जाए, केंद्र राज्य संबंधों में विवादों का समाधान करके या परस्पर सहयोग के क्षेत्रों के विकास के उद्देश्य राष्ट्रपति एवं अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना कर सकता है। अनुच्छेद दो सौ छियासठ की बात की जाए तो भारत की संचित निधि जिसमें भारत की सभी मौद्रिक प्रविष्टियां एकत्रित रहेंगी। विधि सम्मत प्रक्रिया के बिना इसमें से कोई भी राशि निकाली नहीं जा सकती। यानी कि इसको ऐसा समझ सकते हैं कि भारत की एक संचित निधि होगी और उस पर पूरा नियंत्रण किसका होगा, संसद का होगा। संसद की बिना मर्जी से उसमें से एक चवन्नी नहीं निकाली जा सकती। यदि आप उसमें से एक रुपया भी निकालते हैं तो पहले संसद की अनुमति लेनी होगी। किसमें प्रावधान किया गया, अनुच्छेद दो सौ छियासठ में। अनुच्छेद दो सौ सड़सठ की बात की जाए तो संसद विधि द्वारा एक आकस्मिक निधि का स्थाप की स्थापना करेगी या स्थापित कर सकती है, जिसमें अकस्मात उत्पन्न परिस्थितियों के लिए राशि एकत्रित की जाएगी। मान लीजिए कोई आकस्मिक निधि आप इमरजेंसी के लिए कोई वो बना दिया, एक मान लीजिए ऐसे मान लीजिए गुल्लक बना दी, गुल्लक में क्या कर रहे हैं हम, रुपए इकट्ठे कर रहे हैं सरकार के द्वारा मान लीजिए, तो सरकार उन गुल्लक का या उस रुपए का कब इस्तेमाल करेगी, जब कोई ऐसी इमरजेंसी आ जाए या एक ऐसी कोई आपातकाल की स्थिति आ जाए। जैसे मान लीजिए कोई एकदम बाढ़ आ गई कहीं, कहाँ पे आ गई, आपके उत्तराखंड में जैसे बाढ़ आ जाती है एकदम भयंकर वाली, तो तुरंत अभी संसद संसद का तमाम अटरम झटरा का काम ना हो तो एकदम आकस्मिक जो अकस्मात वाली जो निधि है उसमें से तुरंत राष्ट्रपति जी पैसे निकालेंगे और तुरंत वहां की मदद भिजवा देंगे। तो इस तरह के प्रावधान आपके कर सकते हैं, ठीक है। अनुच्छेद दो सौ पचहत्तर की बात किया जाए, केंद्र द्वारा राज्यों को सहायक अनुदान दिए जाने का प्रावधान किया गया है। अनुच्छेद दो सौ अस्सी, राष्ट्रपति हर पांचवें वर्ष एक वित्त आयोग की स्थापना करेगा, जिसके अध्यक्ष के अतिरिक्त चार अन्य भी सदस्य होंगे, जो राष्ट्रपति के पास केंद्र एवं राज्यों के बीच करों के वितरण संबंधी अनुशंसा पेश करेगा। यानी कि इसको हम समझ सकते हैं कि अनुच्छेद दो सौ अस्सी के तहत राष्ट्रपति हर पांचवें वर्ष एक वित्त आयोग की स्थापना करेगा, जिसमें चार सदस्य होंगे, यानी कि चार अन्य, एक अध्यक्ष और चार अन्य सदस्य होंगे, जो कि राष्ट्रपति के पास केंद्र और राज्यों के बीच में करों का वितरण करने के लिए सिफारिशें करेगा। कौन? वित्त आयोग, ठीक है। चलिए अनुच्छेद तीन सौ का की बात की जाए तो राज्य किसी भी व्यक्ति को उसकी संपत्ति से वंचित नहीं करेगा। पहले यह प्रावधान आपके मूल अधिकारों के अंतर्गत रखा गया था, पर चवालीस में संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर द्वारा इसे अनुच्छेद तीन सौ का में एक सामान्य वैधानिक अधिकार के रूप में अवस्थित या स्थापित कर दिया गया। अनुच्छेद तीन सौ बारह की बात की जाए तो अनुच्छेद तीन सौ बारह में जो प्रावधान किया गया है, राज्यसभा विशेष बहुमत द्वारा नई अखिल भारतीय सेवाओं की स्थापना की अनुशंसा कर सकती है। अनुच्छेद तीन सौ पंद्रह संघ एवं राज्यों के लिए एक लोक सेवा आयोग की स्थापना की जाएगी। अनुच्छेद तीन सौ चौबीस की बात की जाए तो चुनावों के पर्यवेक्षण, निर्देशन एवं नियंत्रण संबंधी समस्त शक्तियां चुनाव आयोग में होंगी, यानी कि चुनावों का जांच करना, उस, उसे निर्देशन देना, उस पर नियंत्रण सभी सभी शक्तियां किसमें होंगी, एक निर्वाचन चुनाव आयोग में होगी, ठीक है। अनुच्छेद तीन सौ चौबीस की बात की जाए तो चुनाव सॉरी अनुच्छेद तीन सौ छब्बीस की बात की जाए तो लोकसभा तथा विधानसभाओं में चुनाव वयस्क मताधिकार के आधार पर होगा और वर्तमान में वयस्क कितना माना जाएगा, अठारह वर्ष पूरी कर चुका व्यक्ति को, ठीक है। अनुच्छेद तीन सौ इकतीस की बात की जाए तो आंग्ल भारतीय समुदाय, यानी कि आंग्ल भारतीय समुदाय के लोगों को राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा में, यानी राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा में क्या कर सकते हैं, मनोनयन कर सकते हैं। कितने सदस्यों को, दो सदस्यों को, ठीक है। अनुसूचित जाति एवं जनजाति का विधानसभा में आरक्षण का प्रावधान किया गया। अनुसूचित जनजातियों और अनुसूचित जातियों का राज्यसभा सॉरी विधानसभा में, यानी कि जो राज्य की जो विधानसभाएं होती हैं उसमें आरक्षण का प्रावधान किया गया है। आंग्ल भारतीय समुदाय के लोगों का विधानसभाओं में भी मनोनयन का प्रावधान किया गया अनुच्छेद 333 के तहत, ठीक है। अनुच्छेद 335 के तहत अनुसूचित जातियां, अनुसूचित जन वो जातियां तथा अनुसूचित जनजातियां एवं पिछड़े वर्गों के लिए विभिन्न सेवाओं में पदों का आरक्षण किया गया है। आइए अनुच्छेद 343 की बात की जाए तो संघ की आधिकारिक भाषा देवनागरी लिपि में लिखी गई हिंदी होगी। अनुच्छेद 347, यदि किसी राज्य में पर्याप्त संख्या में लोग लोग किसी भाषा को बोलते हैं और उनकी आकांक्षा है कि उनके द्वारा बोली जाने वाली भाषा को मान्यता दी जाए तो उसकी अनुमति राष्ट्रपति दे सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैं उत्तर प्रदेश में रहने वाला हूँ और उत्तर प्रदेश में मैं कोई भाषा बोलता हूँ, मान लीजिए चिड़िया भाषा है, चिड़िया नाम की एक भाषा है और मैं चिड़िया भाषा बोलता हूँ, तो चिड़िया भाषा आज से दस बीस साल या पचास साल बाद कम से कम तीन चार सौ लोगों के द्वारा बोली जाने लगी, फिर वह हज़ार हो गई, दस हज़ार हो गई, बीस हज़ार, पचास हज़ार हो गई। तो ऐसे करके एक अगर जनसंख्या ज़्यादा है और वो चिड़िया नामक भाषा जो बोलती है तो आप अगर चाहते हैं कि उसे कहाँ पर रखी जाए, आपके मैंने क्या बताया कहाँ पर उसको जगह दी जाए, उसको एक राजभाषा की मान्यता दी जाए, तो उसका प्रावधान, उसको अनुमति कौन दे सकते हैं, आपके राष्ट्रपति जी उसकी अनुमति दे सकते हैं। अनुच्छेद 351, यह संघ का कर्तव्य होगा कि वह हिंदी भाषा का प्रसार एवं उत्थान करे ताकि यह भारत की मिश्रित संस्कृति के सभी अंगों के लिए अभिवृद्धि का माध्यम बने, ठीक है। तो ये नाम मात्र के लिए व्यवस्था की जाती है हिंदी भाषा के प्रसार एवं प्रसार के लिए, बाकी सारी सुविधाएं अंग्रेजी में ही, यानी अंग्रेज जो अपनी नाजायज औलाद छोड़ गए थे वो जो प्रक्रियाएं अपनाते हैं वो आज भी सारी प्रक्रियाएं अपनाई जाती हैं, यानी कि अंग्रेजी को ऐसे भर भर के वो दिया जाता है और हिंदी को वो सुविधाएं नहीं दी जाती हैं। चलिए अनुच्छेद तीन सौ बावन की बात की जाए तो राष्ट्रपति द्वारा आपात स्थिति की घोषणा, यदि वह समझता है कि भारत या उसके किसी भाग की सुरक्षा युद्ध, बाह्य आक्रमण या सैन्य विद्रोह के फलस्वरूप खतरे में है, तो क्या कर सकते हैं, राष्ट्रपति आपात की घोषणा कर सकते हैं। अनुच्छेद 356 के तहत यदि किसी राज्य के राज्यपाल द्वारा राष्ट्रपति को यह रिपोर्ट कर दी जाए कि उस राज्य में संवैधानिक तंत्र असफल हो गया है, वहां राष्ट्रपति शासन लागू किया जा सकता है, तो वहां पर लागू किया जाएगा। ऐसे मान लीजिए आपके बुआ बबुआ जो थे या कहें जो आपके चचा भतीजे थे उत्तर प्रदेश में जो लड़ रहे थे, तो लड़ते लड़ते स्थिति ऐसी आ जाती थी कि न, क्योंकि कुछ समय तक इतने दिन तक लड़ते रहे क्योंकि वो ड्रामा था, पता नहीं क्या था, लेकिन जो कार्य संचालन था, यानी कि जो विधानसभा या विधान परिषद का जो कार्य संचालन था वो बिल्कुल भी नहीं हो पा रहा था। किसमें फोकस करवा रहे थे वो वो ड्रामा कर रहे थे, लड़ाई झगड़ा करके, जिससे क्या है वोट प्राप्त कर सकें। इससे यदि आपके जो राज्यपाल थे वो ये रिपोर्ट पेश कर देते कि ऐसे ऐसे यार चचा भतीजे बहुत ज़्यादा बुरी तरह से लड़ रहे हैं, चचा भतीजे पापा, और यहाँ पर जो जो आपका कार्य है, जो भी संसदीय या विधानसभा का या विधान परिषद का जो कार्य है वो सुचारू रूप से नहीं हो पा रहा है और यहाँ पर संविधान क्या है खतरे में है, तो आपके वहाँ पर राष्ट्रपति शासन लगाया जा सकता था, ठीक है। अनुच्छेद 360 की बात की जाए, यदि राष्ट्रपति यह समझता है कि भारत या इसके किसी भाग में वित्तीय स्थिरता या साख खतरे में है तो वित्तीय आपात की स्थिति, वित्तीय आपात स्थिति की घोषणा कर सकता है, जो कि अभी तक भारत में एक भी बार नहीं की गई है। चलिए आगे बात करते हैं। अनुच्छेद 365 की यदि बात की जाए तो यदि कोई राज्य केंद्र द्वारा भेजे गए किसी कार्यकारी निर्देश का पालन करने में असफल रहता है तो राष्ट्रपति द्वारा यह समझा जाना, जाना विधि सम्मत होगा कि उस राज्य में संविधान तंत्र के स्वरूप वो अनुरूप प्रशासन चलाने की स्थिति में नहीं है और वहाँ का शासन जो है राष्ट्रपति अपने हाथों में ले लेगा। मान लीजिए ऐसे मान सकते हैं जैसे आपके अखिलेश यादव की जब सरकार थी तो उनकी जब सरकार थी तो केंद्र, जैसे मान लीजिए केंद्र ने कोई आदेश भेजा और ऐसे करके आदेश दिया या कहीं कोई कार्यकारी निर्देश था कि ऐसे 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 ये जो प्रावधान है आपको ये पूरा करना है, लेकिन भैया वो चचा भतीजे आपस में लड़ रहे थे तो वो क्या था कि वो उस कार्य को या कहें उस निर्देश को पालन करने में असफल महसूस हो रहे थे। तो राष्ट्रपति को ये लगता है कि यार ये तो दोनों आपस में लड़े मरे जा रहे हैं, पापा लड़का और भतीजे ये लड़ रहे हैं। तो राष्ट्रपति जी यदि समझते हैं कि संवैधानिक तंत्र क्या है, प्रशासन संवैधानिक तंत्र के अनुरूप नहीं चलाया जा रहा है बल्कि ड्रामेबाजी और ये चल रहा है, तो राष्ट्रपति अपने हाथों में उस राज्य का शासन ले सकते हैं। ठीक है, अनुच्छेद 368 के तहत संसद को संविधान के किसी भी भाग का संशोधन करने का अधिकार दिया गया है। अनुच्छेद 370 इसके अंतर्गत जम्मू कश्मीर को विशेष दर्जा प्राप्त है। ठीक है, अनुच्छेद 371 कुछ राज्यों के लिए विशेष क्षेत्रों के विकास के लिए राष्ट्रपति बोर्ड स्थापित कर सकता है, जैसे महाराष्ट्र, गुजरात, नागालैंड, मणिपुर आदि जैसे राज्य हैं। ठीक है, इसके अनुच्छेद 394 की बात की जाए तो राष्ट्रपति को अपने अधिकार के अंतर्गत इस संविधान का हिंदी भाषा में अनुवाद कराने का अधिकार दिया गया है। ठीक है, अनुच्छेद 395 की बात की जाए तो भारत सरकार, जो कि आखिरी अनुच्छेद है, भारत सरकार, भारत स्वतंत्रता अधिनियम और भारत सरकार अधिनियम 335 का क्या कर दिया जाए, निरसित कर दिया जाए, यानी कि उसको समाप्त कर दिया जाए। ये नहीं कि कुछ हमारे कीड़े टाइप की प्रजातियां ये कहती हैं कि भारत देश जो अभी तक आज़ाद नहीं हुआ बल्कि महारानी के द्वारा एक आदेश या कहें स्वतंत्रता भारत स्वतंत्रता अधिनियम पेश किया गया था, उसके तहत भारत देश को आज़ादी मिली थी। यानी कि जब तक ब्रिटेन चाहता है तब तक ही आज़ादी मिल सकती है, यानी कि भारत देश अभी भी गुलाम है। इस तरह की जो प्रजातियां होती हैं उनको ये समझ में आ जाना चाहिए कि अनुच्छेद 395 इसी पर आधारित है कि जो ब्रिटेन के जो कानून भारत में लागू किए थे उन सभी का क्या कर दिया गया था, निरसन कर दिया गया था। यहाँ तक कि भारत का वो भारत स्वतंत्रता अधिनियम जिसके तहत भारत को आज़ादी दी गई थी ब्रिटेन के तहत, उसको भी समाप्त कर दिया। यानी कि भारत एक संप्रभु देश था, इस पर किसी भी देश का किसी भी तरह का कोई अधिकार नहीं था। एक कहते हैं ना सुई की नोक के बराबर भी जगह पर किसी भी देश का कोई अधिकार नहीं है। ठीक है, चलिए ये हो गए आपके अनुच्छेद जो भी प्रमुख थे। चलिए भारत के संविधान की अनुसूचियों के बारे में बात कर लेते हैं। प्रथम अनुसूची में क्या प्रावधान किया गया है? प्रथम अनुसूची में राज्य और उनके संघ राज्य क्षेत्रों का वर्णन किया गया है। ठीक है, दूसरी अनुसूची में राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, राज्यों के राज्यपाल, लोकसभा के अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष, राज्य के सभा, राज्यसभा के सभापति तथा उपसभापति, विधानसभा के अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष, विधान परिषद के सभापति एवं उपसभापति, उच्चतम न्यायालय तथा उच्च न्यायालयों के न्यायाधीश एवं भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के संबंध में क्या किया गया है, प्रावधान किए गए हैं, ठीक है। तीसरी अनुसूची में क्या प्रावधान किया है, शपथ या प्रतिज्ञान के बारे में प्रावधान किया गया। आप सभी लोग जानते हैं, मैं जब आप लोगों को पढ़ा रहा था तो बताता था कोई भी बड़ा अधिकारी या पदाधिकारी जैसे सी ए जी हैं, राष्ट्रपति हैं, उपराष्ट्रपति हैं, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश हैं, तो वो किसके आ, किसके तहत आप संविधान किसके तहत वो शपथ लेते थे, आपकी तीसरी अनुसूची के तहत, ठीक है। चौथी अनुसूची में क्या है, राज्यसभा में सीटों का आवंटन के बारे में प्रावधान किया गया। पांचवी अनुसूची में अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन और नियंत्रण के बारे में प्रावधान किया गया है। छठवीं अनुसूची में क्या किया गया, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम राज्यों के जनजाति क्षेत्रों के लिए प्रशासन संबंधी उपबंध किए गए। सातवीं अनुसूची में संघ सूची, राज्य सूची एवं समवर्ती सूची के बारे में प्रावधान किया गया है, यानी कि तीन सूचियां दी गई हैं सातवीं अनुसूची में। कौन कौन सी हैं, राज्य सूची, संघ सूची एवं समवर्ती सूची के बारे में, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। आठवीं अनुसूची में मान्यता प्राप्त भाषाओं को जगह दी गई। इसमें कितनी है वर्तमान में भाषाएं, बाईस भाषाएं हैं। नौवीं अनुसूची में विशिष्ट अधिनियमों और विधिनियमों के सत्यापन के प्रावधान यानी कि भूमि सुधार के बारे में प्रावधान किया गया है। दसवीं अनुसूची में दल परिवर्तन के आधार पर निर्भरता के बारे में उपबंध किया गया है। ग्यारहवीं अनुसूची पंचायतों के अधिकार प्राधिकार और दायित्वों के बारे में प्रावधान किया गया है। बारहवीं अनुसूची नगर पालिकाओं के नगर पालिकाओं के अधिकार और प्राधिकार के बारे में इसमें प्रावधान किया गया। इसको मैं हल्के से पीछे पढ़ा चुका हूँ कई बार, तो ये इसलिए डाल दिया कि इसके बाद मैं संविधान संशोधन पढ़ाऊंगा तो थोड़ा सा आपको रिवीजन हो जाएगा। चलिए आगे बात करते हैं।
चलिए साथियों, बात शुरू करते हैं भारतीय संविधान का संशोधन के बारे में। तो संविधान संशोधन भारतीय संविधान में पर संविधान संशोधन भारतीय संविधान में परिवर्तन की एक प्रक्रिया होती है, जिसके द्वारा आप संविधान के जो अनुच्छेद है उसमें क्या कर सकते हैं, परिवर्तन कर सकते हैं, या कोई नया संविधान संशोधन के सॉरी कोई नया अनुच्छेद जोड़ सकते हैं, ठीक है। तो संविधान परिवर्तन की प्रक्रिया होती है, ये परिवर्तन भारत की संसद द्वारा किया जाता है, यानी लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति जी के द्वारा मिलकर किया जाता है। इन्हें संसद के प्रत्येक सदन में पर्याप्त बहुमत के द्वारा अनुमोदन या समर्थन प्राप्त होना चाहिए और विशिष्ट संशोधन को राज्यों के द्वारा भी अनुमोदन या समर्थन प्राप्त होना चाहिए। इस प्रक्रिया का विवरण आपके संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ भाग 20 में दिया गया है। संविधान लागू होने के बाद 103 संशोधन किए जा चुके हैं, यानी कि 2019 तक आपका 103, जो कि आपको 10% आरक्षण की व्यवस्था की गई है सामान्य वर्ग के जो गरीब हैं उनको, ठीक है। भारत का सर्वोच्च न्यायालय के अनुसार संविधान में किए जाने वाले प्रत्येक संशोधन को अनुमति देना संभव नहीं है, यानी कि जो संसद है इस तरह से संशोधन नहीं कर सकती जिससे क्या है कि आपका जो संविधान है उसकी मूल भावना को ठेस पहुंचे, ठीक है। तो संशोधन इस प्रकार का होना चाहिए ताकि संविधान की मूल संरचना का सम्मान हो सके और वह अपरिवर्तनीय रहे, यानी कि संविधान में कोई उसकी मूल भावना क्या है उसमें कोई परिवर्तन ना आए, यानी कि आप जोड़ सकते हैं जिससे कि क्या हो, लोगों को लाभ पहुंचे। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट ने उन्नीस सौ सड़सठ में सबसे पहला संविधान संशोधन किया था। यह संशोधन गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य के मामले में हुआ था। अनुच्छेद तेरह का उल्लंघन हो रहा था इस जिसके अनुसार राज्य कोई ऐसा कानून नहीं बनाएगा जो मौलिक अधिकारों के चार्टर में दिए गए अधिकारों का संक्षि संक्षिप्तीकरण करे, यानी कि उनमें कमी करे या उनको कम करने की कोशिश करे या उन्हें नष्ट करने की कोशिश करे। संसद ने चौबीसवें संशोधन को अधिनियम द्वारा प्रक्रिया दी थी, जिसके अनुसार संविधान के किसी भी संशोधन उसके मूल भावनाओं को संशोधन पर रोक लगा देगी। यानी कि संविधान में वर्तमान सीमा आपके केशवानंद बनाम केरल राज्य के द्वारा लगाई गई थी। उस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि संविधान में संशोधन इस प्रकार का होना चाहिए यह कि मूल भावनाओं को क्षति न पहुंचे, यानी कि इस तरह का होना चाहिए कि संविधान जैसा है वैसा ही बना रहा है, बस उसमें कुछ अगर आप जोड़ना चाहते हैं लोगों की भलाई के लिए तो आप कर सकते हैं। चलिए आगे बात करते हैं
भारत के संविधान संशोधनों के बारे में, यानी कि 2019 तक जितने भी अभी तक संविधान संशोधन हुए उनके बारे में हम जानेंगे। सबसे पहले बात करते हैं अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में संविधान संशोधन से संबंधित है। संविधान के संशोधनों की शुरुआत संसद के किसी भी सदन में विधेयक को पुनर्स्थापित या इंट्रोड्यूस करके की जा सकेगी। विधेयक को किसी मंत्री या गैर सरकारी सदस्य द्वारा स्थापित किया जा सकता है। इसमें सरकार वो सॉरी राष्ट्रपति की पूर्व अनुम, पूर्व अनुमति यानी पहले से अनुमति लेना अनिवार्य होगा। विधेयक को दोनों सदनों में संसद की कुल सदस्य संख्या के बहुमत तथा उपस्थित एवं मतदान करने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत द्वारा पारित करना जरूरी होगा। प्रत्येक सदन में विधेयक को अलग अलग पारित करवाना अनिवार्य होगा, यानी कि लोकसभा में अलग और राज्यसभा में अलग। ठीक है, असहमति होने पर संयुक्त बैठक का प्रावधान नहीं होता कि इसमें संविधान संशोधन में कई बार बता चुका हूँ, संविधान संशोधन में और धन विधेयक की जब कोई है तो उससे संबंधित संयुक्त बैठक का प्रावधान नहीं होता। कब प्रावधान होता है? जब आपका साधारण कोई विधेयक हो। ठीक है, इसके बाद यदि विधेयक संघीय व्यवस्था के संशोधन से संबंधित हो तो उसे आधे राज्यों के विधानमंडलों से सामान्य बहुमत से पारित करना होगा। ठीक है, इसके बाद राष्ट्रपति के पास भेजा जाएगा। राष्ट्रपति विधेयक पर अनुमति देने के लिए बाध्य होंगे। वह न तो अपने पास रख सकते हैं और न ही इस पर पुनर्विचार के लिए इसे वापस भेज सकते हैं। किसे? संविधान संशोधन को। राष्ट्रपति अनुमति के बाद आपका विधेयक या बिल अधिनियम बन जाएगा और संविधान में इसे अधिनियम की तरह जोड़ दिया जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। संविधान संशोधन तीन तरह से किए जाते हैं। सबसे पहला, ठीक है, संसद के साधारण बहुमत द्वारा। ठीक है, संसद में दोनों सदनों द्वारा साधारण बहुमत से यानी सिंपल मेजोरिटी से ये व्यवस्थाएं अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ की सीमा से बाहर आती हैं। ठीक है, इसमें अनुच्छेद दो, अनुच्छेद तीन, अनुच्छेद तिहत्तर दो, अनुच्छेद सौ और अनुच्छेद तीन, सौ और सौ तीन, अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर नागरिकता की प्राप्ति और प्राप्ति और समाप्ति से संबंधित प्रावधान जो किससे पारित कर दिए जाते हैं, साधारण साधारण बहुमत से यानी सिंपल मेजोरिटी से। इसमें और भी कई प्रावधान हैं जिनको मैंने नहीं लिखा है, वो आप पढ़ सकते हैं, वैसे ज़रूरत भी नहीं उनकी।
दूसरा संशोधन करने का तरीका होता है संसद के विशेष बहुमत द्वारा, यानी कि संविधान के ज़्यादातर उपबंधों को संशोधन संसद के विशेष बहुमत यानी स्पेशल मेजोरिटी द्वारा किया जाता है, यानी प्रत्येक सदन के कुल सदस्यों का बहुमत तथा प्रत्येक सदन के उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों का दो तिहाई बहुमत आवश्यक होता है। इसमें मूल आ, मूल अधिकार इसमें मूल अधिकार और राज्य के नीति निर्देशक तत्व शामिल होते हैं, और भी कई हैं जिनकी यहाँ जरूरत नहीं है। चलिए तीसरा जो तीसरे की बात की जाए तो संसद के विशेष बहुमत तथा राज्यों की स्वीकृति द्वारा संशोधन, यानी कि संसद के विशेष बहुमत द्वारा यानी दो तिहाई बहुमत से तो पास किया ही जाएगा, साथ ही साथ जैसे आपकी राज्य जो जो राज्य हैं यानी कम से कम आधे से अधिक यानी पचास परसेंट प्लस एक राज्य के विधानमंडलों द्वारा क्या होगा, साधारण बहुमत से विधेयक को अनुमति देना होगा। जैसे मान लीजिए कोई विधेयक है, उस पर अनुमति मिल गई आपकी राज्यसभा और लोकसभा की, उसके बाद आपके जम्मू राजस्थान, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, यानी कम से कम उनतीस राज्य हैं, उनतीस में से आप ऐसे मान लीजिए उनतीस मतलब पंद्रह, मतलब ऐसे मान लीजिए तीस राज्य हैं, तो पंद्रह कम से कम सोलह सत्रह राज्य में क्या करना चाहिए, सोलह सत्रह राज्य इस विधेयक को अनुमति दे दें तब वो पास माना जाएगा। ठीक है, इसमें किताबी भाषा में बता दे रहा हूँ। संसद के विशेष बहुमत द्वारा संघीय ढांचे में संबंधित संविधान संशोधन किया जा सकता है, लेकिन इसके लिए कम से कम आधे से अधिक राज्य विधानमंडलों में साधारण बहुमत से विधेयक को अनुमति देनी होगी। राज्यों के राज्यों के लिए कोई समय सीमा निर्धारित नहीं की गई है कि वो इतने समय में अनुमति दें या उतने समय में। इस इसमें आता है अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ, अनुच्छेद तीन सौ वो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ यानी खुद जिसके तहत संविधान संशोधन किया जाता है, अनुच्छेद चौवन, अनुच्छेद पचपन, अनुच्छेद तिहत्तर, सातवीं अनुसूची। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। तो आइए संविधान संशोधनों के बारे में बात करें। सबसे पहला संविधान संशोधन था राज्यों के भूमि सुधार कानूनों को नवी अनुसूची में रखकर न्यायालयों के अधिकार क्षेत्र से बाहर कर दिया गया। ठीक है, अनुच्छेद वो सॉरी सातवां संविधान संशोधन की बात की जाए तो उन्नीस सौ छप्पन में किया गया था। राज्यों के पुनर्गठन से इसके संबंध में प्रावधान था। इसमें आपके पुनर्गठन के तहत आपके चौदह राज्य तथा छह केंद्र शासित प्रदेश, तीन श्रेणी आ बा सा को भी समाप्त कर दिया था, यानी कि छः चौदह राज्य और छह केंद्र शासित प्रदेश में भारत देश को बांट दिया था। उसके बाद जो श्रेणियां दी थी आ बा सा यानी कि ए बी सी डी जो थी उससे समाप्त कर दिया गया था। अनु संविधान संशोधन बारह की बात की जाए तो उन्नीस सौ बासठ में किया गया था। पुर्तगाली आधिपत्य वाले गोवा और दमनदीप को भारत का अंग बना दिया गया था। कौन कौन से, यानी कि पुर्तगाली आधिपत्य वाला कौन कौन से, आपका गोवा, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है गोवा, और यहाँ पर आप देख सकते हैं दमन और दीव। ठीक है, दमन और दीव वाले क्षेत्र को किससे छीन लिया था, आपके पुर्तगालियों से छीन लिया था। कब, उन्नीस सौ बासठ में, और बारहवें संविधान संशोधन के तहत भारत देश में मिला लिया था। चौबीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ इकहत्तर, संसद को मौलिक अधिकारों सहित संविधान के किसी भी भाग में संशोधन का अधिकार दे दिया गया था। अनुच्छेद छब वो सॉरी संविधान संशोधन छब्बीस की बात की जाए तो उन्नीस सौ इकहत्तर में इसका किया गया था। राजाओं के प्री प्रीवी प्रीवियस और विशेषाधिकार समाप्त कर दिए गए थे, यानी कि जो उपाधियां वगैरह थी वो सारे समाप्त कर दिए गए थे। अनुच्छेद सॉरी संविधान संशोधन सत्ताईस की बात की जाए तो उन्नीस सौ इकहत्तर में किया गया था। पूर्वोत्तर राज्यों का पुनर्गठन, पूर्वोत्तर राज्य कौन से थे, ये वाले राज्यों का पुनर्गठन किया गया था इसके तहत। चलिए इकतीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिहत्तर में किया गया था। लोकसभा की 525 सदस्य संख्या को बढ़ाकर 545 कर दिया गया था तथा केंद्र शासित प्रदेशों का प्रतिनिधित्व 25 से घटाकर 20 कर दिया गया। ठीक है, पैंतीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ चौहत्तर में किया गया था। सिक्किम को सह राज्य के रूप में भारत में शामिल कर लिया गया था, क्योंकि सिक्किम जो था अलग एक राज्य, अलग एक देश हुआ करता था, उसमें अलग से एक राजा का क्या था, इसमें शासन था, जिसको समाप्त कर दिया जाता है उन्नीस सौ बहत्तर में। ठीक है, वो सॉरी छिहत्तर में, हाँ चौहत्तर में। ठीक है, तो पैंतीसवां जो राज, वो सॉरी पैंतीसवां संविधान संशोधन सिक्किम को सहराज्य के रूप में भारत में शामिल कर लिया गया था। इसके बाद बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में प्रस्तावना में पंथ निरपेक्ष, समाजवादी तथा अखंडता जैसे शब्द जोड़े जाते हैं। राष्ट्रपति मंत्री मंडल की सलाह मानने के लिए बाध्य और मौलिक कर्तव्यों का भी जो समावेश किया गया था, यानी कि बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा स्वर्ण सिंह समिति के तहत आपके मौलिक कर्तव्य इसमें जोड़े गए थे। चवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर संपत्ति को मौलिक अधिकार की श्रेणी से हटाकर कानूनी अधिकार बना दिया गया था और राष्ट्रपति मंत्रिमंडल की सलाह को एक बार पुनः विचार के लिए लौटा सकता था, लेकिन दोबारा मानने के लिए वह बाध्य होगा। बावनवां संविधान संशोधन की बात की जाए तो दल बदल विरोधी इसमें प्रावधान किया गया था और दसवीं अनुसूची जोड़ी गई थी। अट्ठावनवां संविधान संशोधन की बात की जाए तो उन्नीस सौ सतासी में किया गया था। भारतीय संविधान का हिंदी में प्राधिकृत रूप के लिए प्रावधान किया गया था इसके तहत। चलिए इकसठवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ उन्यासी यानी उन्नीस सौ नवासी मताधिकार की आयु बीस इक्कीस से घटाकर कितनी कर दी गई, अठारह कर दी गई थी। ठीक है, उनहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यानवे में किया था। दिल्ली का नया नाम राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली कर दिया गया और विधानसभा की स्थापना की गई। तिहत्तरवां, क्योंकि दिल्ली एक केंद्र शासित प्रदेश है, इसके बावजूद भी यहाँ पर विधानसभा है। तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे पंचायती राज की व्यवस्था की गई और ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई। चौहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे नगर निकाय संबंधी प्रावधान किए गए और बारहवीं अनुसूची जोड़ी गई। उन्यासीवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ निन्यानवे की किया गया था। अनुसूची जातियां, अनुसूची जनजातियां तथा आंग्ल भारतीयों के लिए लोकसभा तथा विधानसभा में दस वर्ष के लिए आरक्षण बढ़ाया गया। तिरासीवां संविधान संशोधन सन दो हज़ार में किया गया था। अरुणाचल प्रदेश में पंचायतों में अनुसूचित जातियों के आरक्षण की आवश्यकता नहीं थी, यानी कि ये प्रावधान किया गया था अनुसूचित जातियों को आपको क्या करना होगा, आरक्षण करना होगा, लेकिन इस क्षेत्र में क्या नहीं है, आपकी अनुसूचित जातियां नहीं, जनजातियां काफ़ी हैं, इसलिए ये वाला प्रावधान से इसको छूट दी गई थी। चलिए अब बात करते हैं चौरासीवां संविधान संशोधन। लोकसभा तथा विधानसभा में सीटों की संख्या दो हज़ार छब्बीस तक कोई भी परिवर्तन न करने का प्रावधान किया गया। अनुच्छेद छः, वो सॉरी
संविधान संशोधन छियासी की बात करें जो 2002 में किया गया था, छः से चौदह वर्ष के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान किया गया था। इक्यानवेवां संविधान संशोधन दल बदल व्यवस्था से सं, में संशोधन तथा केंद्र व राज्यों में मंत्री परिषद के सदस्य संख्या क्रमशः लोकसभा विधानसभा की सदस्य संख्या का पंद्रह परसेंट कर दिया गया था। बावन बानवेवां संविधान संशोधन संविधान की आठवीं अनुसूची में बोडो, डोंगरी, मैथिली तथा संथाली भाषा को जोड़ा गया था। इसके बाद तिरानवेवां संविधान संशोधन शिक्षण संस्थाओं में आरक्षण अनुच्छेद पंद्रह की धारा चार के प्रावधानों के तहत की गई थी। ठीक है, चौरानवेवां संविधान संशोधन की बात की जाए तो अनुसूचित जनजातियों के कल्याण के लिए एक मंत्री का प्रावधान मध्य प्रदेश, उड़ीसा के साथ साथ छत्तीसगढ़ एवं झारखंड में भी किया गया था। चलिए आगे बात करते हैं। पचानवे संविधान संशोधन 2010 में किया गया था। लोकसभा में अनुसूचित जातियों और जनजातियों की सीटों का आरक्षण फिर से बढ़ा दिया गया था। छियानवे संविधान संशोधन की बात की जाए तो 2011 में किया गया था। उड़िया भाषा का उड़िया भाषा का उड़िया में यानी उड़िया भाषा का ओडिया में परिवर्तित किया गया। सत्तानवेवां संविधान संशोधन 1911 में सहकारी समितियों को एक संवैधानिक स्थान एवं संरक्षण प्रदान किया गया था। ठीक है, अट्ठानवेवां संविधान संशोधन 2012 में किया गया था। संविधान में अनुच्छेद ए तीन सौ इकहत्तर जे शामिल किया गया। इसका उद्देश्य कर्नाटक के राज्यपाल को हैदराबाद एवं कर्नाटक क्षेत्र के विकास हेतु कदम उठाने में सशक्त करना था। इसके बारे में प्रावधान किया गया था। निन्यानवे संविधान संशोधन 2013 में राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग की संरचना एवं कामकाज हेतु संविधान के विभिन्न अनुच्छेद यानी कि 124, 127 एक और 128, 217 तथा 224 का में संशोधन किया गया था, जिसे बाद में आपके जो उच्चतम न्यायालय था उसने क्या कर दिया था, इसे असंवैधानिक घोषित कर दिया था। ठीक है, सौवां संविधान संशोधन 2014 में किया था। भारत एवं बांग्लादेश के मध्य 41 वर्ष पुराने बहुसीमा समझौता एल बी ए उन्नीस सौ चौहत्तर को प्रभाव में लाया गया। एक सौ एक में संविधान संशोधन 1 जुलाई 2017 को किया गया था। वस्तु एवं सेवा कर यानी जीएसटी को लागू करने हेतु। ठीक है, एक सौ दोवां संविधान संशोधन 11 अगस्त 2018 को लागू किया गया था। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा यानी कि ओबीसी आयोग को संवैधानिक दर्जा दिया गया। एक सौ तीनवां संविधान संशोधन 12 जनवरी 2019 को किया गया था। सामान्य श्रेणी के गरीबों को 10% आरक्षण का प्रावधान किया गया था। तो ये हो गए प्रमुख संविधान संशोधन। चलिए आगे बढ़ते हैं।
आइए साथियों केंद्र राज्य संबंध के बारे में बात कर लेते हैं, सेंट्रल स्टेट रिलेशन के बारे में। तो भारतीय संविधान में भारत को राज्यों का संघ कहा है, ना कि संघवादी राज्य, यानी कि एक ही केंद्र सबसे ज़्यादा मजबूत नहीं हुआ, यानी कि सारी शक्ति केंद्र में न होकर क्या होगी, राज्यों को भी दी गई है और थोड़ी सी केंद्र को भी दी गई, यानी कि राज्यों का संघ होगा, यानी सभी राज्यों को मिलाकर एक संघ बनेगा जिसमें राज्यों को ये अधिकार नहीं होगा कि वो निकल कर कूद कर दूसरी जगह भागने की कोशिश करें। ठीक है, तो भारतीय संविधान में विधायी और प्रशासनिक और वित्तीय शक्तियों का बंटवारा केंद्र और राज्यों के बीच में किया गया है। विषय चाहे भाषा को भाषा की पहचान का हो, असमान विकास के बारे में हो, राज्यों के गठन का हो, पुनर्गठन का हो या फिर विशेष राज्य का दर्जा देने से जुड़ा हो, ये सब केंद्र राज्य संबंधों की सीमा में आते हैं। ठीक है, इसके अलावा देश के देश ने शिक्षा, व्यापार जैसे विषयों पर नीति निर्माण के सवाल पर भी केंद्र राज्य संबंध में स्थापित किया है।
केंद्रीय सूची के बारे में बात कर लेते हैं, यानी संघ सूची के बारे में बात कर लेते हैं। तो केंद्रीय सूची में विषय शामिल, वे विषय शामिल किए गए हैं जिन पर सिर्फ केंद्र सरकार कानून बना सकता है, यानी कि केंद्र की संसद लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति के द्वारा क्या बनाया जा सकते हैं, कानून बनाए जा सकते हैं। राष्ट्रीय महत्व के विषय शामिल किए गए इसमें, जैसे कि आपकी प्रतिरक्षा, विदेश संबंध, मुद्रा संचार और वित्तीय मामले आदि जैसे प्रमुख किए गए। केंद्रीय सूची में निन्यानवे विषयों को शामिल किया गया है। चलिए आगे बात करते हैं। राज्य सूची के बारे में बात करें तो राज्य सूची में कानून और व्यवस्था, जन स्वास्थ्य, प्रशासन जैसे स्थानीय महत्व को, स्थानीय महत्व के विषयों को शामिल किया गया, यानी कि कानून व्यवस्था, आपका जन स्वास्थ्य जैसे विषय इसमें शामिल किए गए। राज्य सूची में विषयों की जो संख्या है वह इकसठ रखी गई है। चलिए आगे बात करते हैं। समवर्ती सूची की बात कर ली जाती है तो समवर्ती सूची में वह विषय शामिल किए हैं जिन पर केंद्र और राज्य दोनों कानून बना सकते हैं। कोई सरकार केंद्र द्वारा बनाए गए कानून व नीतियों के विरोध में या फिर विपरीत कानून नहीं बना सकती। समझ में आ गया ना। कोई राज्य के, कोई राज्य सर, रा, कोई राज्य सरकार केंद्र द्वारा बनाए गए कानूनों को, ठीक है। समवर्ती सूची में शामिल विषयों की संख्या बावन है। संविधान के अनुच्छेद 255 से लेकर 256 में केंद्रों को शक्तिशाली बनाया गया है। संविधान की सातवीं अनुसूची विधायिका के विषय को केंद्र और राज्य के मध्य विभाजन करती है। संघ सूची में महत्वपूर्ण तथा सार्वजनिक विषयों को रखा गया है। राज्यों पर केंद्र का विधान संबंधी नियंत्रण के बारे में हल्का सा देख लेते हैं। अनुच्छेद 200 के तहत राज्य का राज्यपाल धन विधेयक सहित सभी विधेयक जिसे राज्य विधायिका के पास किया हो उसे राष्ट्रपति को सहमति के लिए आरक्षित कर सकती है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। केंद्र की, केंद्र राज्य प्रशासनिक संबंध के बारे में बात कर लेते हैं, देख लेते हैं। अनुच्छेद 256 के अनुसार राज्य की कार्यपालिका शक्तियां इस तरह से प्रयोग में लाई जाएंगी जिससे कि संसद की विधि के अधीन विधियों का पालन हो रहा हो और केंद्र, केंद्र राज्य को ऐसे निर्देश दे सकता है जो इस संबंध में आवश्यक हो। जैसे मान लीजिए केंद्र है, राज्य सरकार है, वो इस तरह से कानून या अपने जो प्रशासन या जिस तरह के कार्य वो कर रही है इस तरह से करेगी जिससे कि संसद है या कहें जो आपकी केंद्र सरकार है उस, उसके यानी कि संसद की विधियों के अधीन हो, यानी संविधान में वो सारे प्रावधान किए हुए हो। ये नहीं कि आप बांग्लादेश है तो आप बांग्लादेशियों को घुसा देंगे, यानी कि कश्मीर वाला क्षेत्र है तो कश्मीरियों को घुसा देंगे, पाकिस्तानियों को घुसा देंगे। तो इस तरह के आप किसी तरह की गलत कार्य करते हैं तो आपको केंद्र क्या करेगा, निर्देश दे सकता है कि ये जो आप कार्य कर रहे हैं वो संवैधानिक नहीं है, आप उन पर लगाम लगाइए, ठीक है। अनुच्छेद दो सौ सत्तावन कुछ मामलों में राज्य पर केंद्र नियंत्रण की बात करता है। राज्यपालिका शक्ति इस तरह से प्रयोग में लाई जाए संघ व कार्य संघ कार्यपालिका संघर्ष न करे। यदि राज्य निर्देश पालन में असफल रहता है तो राष्ट्रपति शासन लगाया जा सकता है। जैसे कि अभी चुनाव प्रचार का टाइम था तो ममता बनर्जी वाला जो क्षेत्र था वो किस तरह से आप देख रहे थे, वहाँ पर परेशानी आ रही थी, लोगों को गिरफ्तारी कर रहे थे, ये सब वो सब तमाम चीज़ें, यानी कि जो बीजेपी वाली सरकार थी वहाँ पर जब जाने की कोशिश कर रही थी, या योगी जी जब वहाँ चुनाव प्रचार करने के लिए जब बंगला वो सॉरी पश्चिम बंगाल जा रहे थे तो किस तरह से ड्रामेबाजी चल रही थी, देख रहे थे ना मुख्यमंत्री की, ठीक है। तो इस तरह की ड्रामेबाजी आप नहीं करेंगे, केंद्र के दायरे में रह के कार्य करेंगे जो कि उसको परेशानी न हो। अनुच्छेद दो सौ अट्ठावन के अनुसार संसद को राज्य प्रशासनिक तंत्र को उस तरह से प्रयोग में लाने की शक्ति देता है जिनसे संघीय विधि पालित होती है, यानी कोई राज्य है इस तरह से पालन करेगी अपने कार्यों का, अपना जो कार्यपालिका का या विधायिका का इस तरह से पालित करेगी या इस तरह से पालन करेगी जिससे जो केंद्रीय विधि है या संघीय विधि है उनमें क्या है या संघीय कानून है उनमें क्या हो, उनका उल्लंघन ना हो, उनका भी पालन हो सके। केंद्र को यह अधिकार दिया है कि राज्य में बिना उसकी मर्जी के केंद्रीय सुरक्षा बल तैनात कर सकती है। जैसे कोई भी हो, कोई भी राज्य हो, जैसे ज़्यादा हीरो बनने की कोशिश कर रहा है उसका मुख्यमंत्री या कोई ज़्यादा ड्रामेबाजी फैला रहा है, जातवाद फैला रहा है, या फिर जैसे उत्तर प्रदेश में हद से ज़्यादा जात पात हो गई थी, एक ही जात का बोलबाला हो गया था कुछ समय तक, वो आप देख रहे थे गंदगी कैसे फैल रखी थी। तो राज्य जो है, केंद्र जो है, वहाँ पर ज़्यादा ड्रामेबाजी के कारण आपको क्या कर सकती है, आपके राज्य के बिना मर्जी से वहाँ पर सुरक्षा बल तैनात कर सकती है। अनुच्छेद दो सौ बासठ को अनुच्छेद दो सौ बासठ को संसद को अधिकार देता है कि वह अंतर्राज्य जल विवाद को सुलझाने हेतु विधि का या कानून का निर्माण करे। इसके लिए संसद ने अंतर्राज्य जल विवाद तथा बोर्ड एक्ट पारित भी किए थे। जैसे मान लीजिए उत्तर प्रदेश है और उत्तराखंड है, मान लीजिए कोई नदी का जल है उसका विवाद हो रहा है दो राज्यों के लिए, तो आपकी संसद इस विवाद को सुलझाने के लिए कानून बना सकती है, ठीक है। अनुच्छेद दो सौ तिरसठ की बात की जाए जो राष्ट्रपति को शक्ति देता है कि अंतर्राज्य परिषद स्थापित करे ताकि राज्यों के मध्य जो उत्पन्न विवाद है उनको सुलझाया जा सके। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं जल कावेरी जल विवाद। राष्ट्रीय विकास परिषद के बारे में बात कर लेते हैं। योजना के निर्माण में रा, राज्यों की भागीदारी होनी चाहिए। इस, इस विचार को स्वीकार करते हुए सरकार ने एक प्रस्ताव 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन किया, यानी 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को इसी के तहत राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन किया। इसमें प्रधानमंत्री परिषद का अध्यक्ष होता है और भारतीय संघ के सभी राज्यों के जो मुख्यमंत्री है इसके पदेन सदस्य होते हैं, ठीक है। यानी कि जब आप राष्ट्रीय विकास परिषद है तो आपको जैसे आप मुख्यमंत्री बनेंगे आप उसके ऑटोमेटिक सदस्य बन जाएंगे। चलिए राष्ट्रीय एकता परिषद एनआईसी, राष्ट्रीय एकता परिषद एनआईसी का गठन 1961 में किया गया था। इसका उद्देश्य सांप्रदायिक, जातिवाद, क्षेत्रवाद, भाषावाद की बुराइयों को निपटना था या उनको समाप्त कर देना था। इसकी पहली बैठक उन्नीस सौ बासठ में हुई थी। एनआईसी ने वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में हुई बैठक में विविधता में एकता, धर्मों की आज़ादी, धर्मनिरपेक्षता, बराबरी, धर्मनिरपेक्षता, बराबरी, सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक न्याय और सभी समुदायों को भाईचारे भाईचारे का उद्देश्य घोषित किया। यानी कि ऐसे हम समझ सकते हैं विविधता में एकता मतलब सभी धर्म, सभी जातियां, अलग अलग संस्कृतियां मानने वाली, अलग अलग भाषाएं बोलने वाली, उस इस विविधता के बाद भी हम भारतीयों में क्या है, भारतीय के नाम पर एकता होनी चाहिए। भारत देश का रहने वाला, हर भारत देश का रहने वाला भाई भाई होना चाहिए आपस में। यानी कि लड़कियाँ हैं तो बहन बहन भी हो सकती हैं, ये नहीं कि सिर्फ भाई भाई होंगे, बहन बहन भी होंगी। और ठीक है, चलिए इसके बाद धर्मनिरपेक्षता, यानी कि किसी भी धर्म को क्या नहीं देगा, ये आस पोषित नहीं करेगा किसी एक धर्म को, कोई भी, चाहे राज्य हो चाहे केंद्र हो, वो किसी भी धर्म को पोषित नहीं करेगा। जैसे कुछ राज्य सरकारें करने की कोशिश करती हैं, जैसे एक ही धर्म को पोषित करने की कोशिश करती हैं, फिर वो उग्र होने का उसे लगता है कि हम ही भारत देश के मालिक हैं, फिर ये गलत फहमी में फिर उसके लिए नई नई चीज़ें करनी पड़ती हैं और देखते भी हैं, फिर उससे देशद्रोही पैदा होते हैं और देशद्रोही गंदे गंदे नारे लगाते हैं। पाकिस्तान के क्या करते हैं ना, वो झंडे फहराते हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ की जो सरकार है वो इस इस तरह का कार्य करने को मजबूर करती है। उत्तर प्रदेश में कोई हरामखोर क्यों नहीं कोई पाकिस्तानी झंडा फैला फहरा दे, ये देखते हैं ना, क्योंकि सरकारें जो है उत्तर प्रदेश की, किसकी सरकार है, योगी आदित्यनाथ की, ऐसी जगह मारते हैं जो घर पे बता भी नहीं पाते हैं। ठीक है, चलिए इसके बाद बराबरी की बात की जाए तो कोई ऊंचा कोई नीचा, यानी कि सबको बराबर या समान अधिकार मिलना चाहिए। सामाजिक एवं आर्थिक एवं राजनीतिक न्याय सभी समुदायों को भाईचारे में अपना उद्देश्य घोषित कर दिया था। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। केंद्र राज्य संबंधों पर गठित आयोग और उनकी समितियों के बारे में बात कर लेते हैं हल्का सा, और फिर आगे बढ़ते हैं। सीतलवाड़ समिति उन्नीस सौ छियासठ में एम सी सीतलवाड़ के इसके अध्यक्ष थे। ठीक है, राजमन्नार आयोग यानी कि राजमन्नार समिति उन्नीस सौ उनहत्तर में डॉक्टर पी वी राजमन्नार के द्वारा इसका गठन किया गया था, यानी कि इनकी अध्यक्षता में। सरकारिया आयोग की बात की जाए तो उन्नीस सौ तिरासी में रणजीत सिंह सरकारिया के नेतृत्व में किया गया था। पुंछी आयोग दो हज़ार सात की बात की जाए तो मनमोहन मन मदन मोहन पुंछी के द्वारा किया गया था, यानी इनकी अध्यक्षता में किया गया था। ठीक है, अंतर्राज्यीय परिषद सचिवालय के बारे में हम हल्का सा बात कर लेते हैं। भारत में संविधान में ऐसे शासन व्यवस्था का प्रावधान किया गया है जिसमें केंद्र और राज्यों के बीच उन्हें सौंपे गए क्षेत्रों का प्रयोग किए जाने के लिए प्राधिकार क्षेत्रों को स्पष्ट रूप से परिभाषित किया गया है। ठीक है, इसके अनुसार संविधान में विधायी एवं प्रशासनिक और वित्तीय शक्तियों के क्षेत्र में केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों का विस्तृत क्या किया गया है, वितरण किया गया है। यानी केंद्रों को भी शक्तियां दी गई हैं कुछ और कुछ राज्यों को दी गई। केंद्र अपनी शक्तियों का प्रयोग करेगा और राज्य अपनी शक्तियों का प्रयोग करेगा। ठीक है, चलिए विधि बनाने की आवश्यक शक्तियां संसद में निहित की गई हैं। केंद्र सरकार ने शक्तियों के वितरण के क्षेत्रों में केंद्र और राज्यों के बीच विवादास्पद मुद्दों की जांच करने के लिए समय समय पर कई कदम उठाए हैं। केंद्र सरकार ने केंद्र सरकार ने केंद्र और राज्यों के बीच वर्तमान व्यवस्था के कार्यकरण को समीक्षा करने के लिए न्यायमूर्ति आर एस सरकारिया की अध्यक्षता में उन्नीस सौ अट्ठासी में एक आयोग का गठन किया था।
सरकारी सरकारी आयोग ने भारत के संविधान के अनुच्छेद दो सौ तिरसठ के अनुसार स्वतंत्र राष्ट्रीय फोरम के रूप में स्वतंत्र राष्ट्रीय फोरम के रूप में अंतर्राज्यीय परिषद स्थापित किए जाने की सिफारिश की थी। इसके बाद भारतीय संविधान अनुच्छेद दो सौ तिरसठ के अंतर्गत राष्ट्रपति ने अट्ठाईस मई दो हज़ार उन्नीस सौ नब्बे उन्नीस सौ नब्बे के आदेश के तहत अंतर्राज्यीय परिषद का क्या किया था, आपके आपके सरकारी आयोग की जो रिपोर्ट थी उसके आधार पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने 28 मई दो हज़ार सॉरी उन्नीस सौ नब्बे के आदेश के तहत अंतर्राज्यीय परिषद का क्या किया क्या किया था, गठन किया था। साथ ही परिषद समान हिस्से जुड़े मुद्दे, नीति और कार्यान्वयन में बेहतर तालमेल बैठाने के लिए सुझाव देने का भी कार्य करती है। संवैधानिक प्रावधानों के मुताबिक परिषद किसी कानून या गैर कानूनी विवादों को सुलझा सकती है, लेकिन इसका फैसला अदालत की तरह बाध्यकारी नहीं होगा। जैसे मान लीजिए कोई राज्य किसी के कारण उस पर विवाद है और एक दूसरे के आपस में विवाद चल रहा है, तो उसको निपटा तो सकती है, उसके बैठाल के समझा सकती है, लेकिन ये मानना या न मानना ये ये बाध्यकारी नहीं है, ठीक है। परिषद का वर्तमान संगठन की स्थिति के बारे में बात कर लेते हैं। प्रधानमंत्री इसमें अध्यक्ष होंगे। सभी राज्यों के मुख्यमंत्री यानी जिन जिन राज्य में विधानसभा है उनके मुख्यमंत्री, जिन केंद्र शासित प्रदेशों में आपका विधानसभा है उसके मुख्यमंत्री, जैसे कि आपके दिल्ली के मुख्यमंत्री, क्योंकि दिल्ली केंद्र शासित होने के बावजूद यहाँ पर विधानसभा है। पुदुचेरी की बात की जाए तो पुदुचेरी में केंद्र शासित प्रदेश होने के बावजूद भी क्या है आपका विधानसभा, इसलिए यहाँ के मुख्यमंत्री, ठीक है। इसके बाद जिन केंद्र शासित प्रदेशों में विधानसभा नहीं है वहाँ के प्रशासक इसमें शामिल किए जाएंगे, ठीक है, राष्ट्रपति, ठीक है, किए जाएंगे, और आपके जो जम्मू कश्मीर होगा वहाँ के प्रशासक या राज्यपाल यहाँ पर आएंगे, ठीक है। केंद्रीय मंत्रिपरिषद, केंद्रीय मंत्रिपरिषद में कैबिनेट रैंक के छह मंत्रियों को प्रधानमंत्री द्वारा सदस्य के रूप में नामित भी किया जाएगा। चलिए आगे बात करते हैं परिषद के, ठीक है। इसके बाद क्षेत्रीय परिषदों के बारे में बात कर ली जाए, क्षेत्रीय परिषद तो अंतर्राज्यीय परिषदों के बाद क्षेत्रीय परिषद देख लेते हैं। क्षेत्रीय परिषद यानी कि जोनल काउंसिल, क्षेत्रीय परिषद संवैधानिक निकाय, इनका गठन संसद द्वारा राज्य पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन द्वारा बनाया गया था। इस कानून ने देश को पांच क्षेत्रों में विभाजित कर दिया था, यानी कि आपका northern, central, eastern, north eastern, western, southern, ठीक है, यानी कि पांच क्षेत्रों में विभाजित कर दिया था। उत्तरी, मध्य, यानी कि ये आप आपका देख सकते हैं उत्तरी, ये है आपका मध्य, ये है आपका पूर्वी, ये है आपका पश्चिमी, ये है आपका दक्षिणी और ये है आपका उत्तर पश्चिमी, ठीक है, ठीक है, उत्तर पूर्वी, ठीक है। प्रत्येक सरकार का गृह मंत्री यानी कि प्रत्येक सरकार का गृह मंत्री और पांचों क्षेत्रीय परिषदों का अध्यक्ष होता है, यानी कि प्रत्येक सरकार का गृह मंत्री पांचों क्षेत्रीय परिषदों का आ, क्या होता है, अध्यक्ष होता है। यानी कि मान लीजिए ये है आपके गृह मंत्री, वर्तमान में कौन है, अमित शाह जी आपके गृह मंत्री हैं। इससे पहले आपके जहाँ तक अंदाजा राजनाथ सिंह थे। तो जो पांचों जो क्षेत्रीय परिषद होती हैं आपकी northern, central, eastern, north eastern, western, southern, ये आपके इन पांचों के क्या होते हैं, अध्यक्ष होते हैं। चलिए आगे बात करते हैं।
परिषद के वर्तमान प्रमुख संगठनों के बारे में बात कर लेते हैं, बात चल रही है, ठीक है। क्षेत्रीय परिषदों के उद्देश्य या कार्यों के बारे में बात करते हैं। भावुकतापूर्ण देश का एकीकरण करना, क्षीण राज्य भावना, क्षेत्रवाद, भाषाई तथा विशेषतावाद के विकास को रोकने में सहायता करना। जैसे कि जो, जैसे कि जो आपका राज्य है, जैसे आप बिहार मान सकते हैं, बिहार क्या है, आप कहीं काम करना चाहता है तो क्या समझते हैं यार बेवकूफ़ होते हैं बिहारी और भगाने को करते हैं, साले हमारा हक छीन लेते हैं, इस तरह की लोग बातें करते हैं। तो इस तरह की भावना नहीं होनी चाहिए। क्षेत्रवाद की बात करें, जैसे आपका ये जो महाराष्ट्र वाला क्षेत्र है, यहाँ पर इतना क्षेत्रवाद हावी हो जाता है कभी कभी कि यहाँ पर जैसे कोई अन्य जाता है तो लोग क्या कहते हैं, मराठियों के लिए ही मराठा, मराठों, मराठियों के लिए ही ये आपका क्या है उत्तर प्रदेश सिर्फ किन के लिए, क्योंकि ठाकरे जी क्या कहते थे कि उत्तर प्रदेश और ये यूपी बिहार वालों को भगा देना चाहिए। तो इस तरह की कई बार होता है, तो इस तरह का जो क्षेत्रवाद है वो नहीं होना चाहिए। भाषा भाषाई तथा विशेषतावाद के विकास को भी रोकना है, यानी कि जैसे मान लीजिए तमिल वाला क्षेत्र है, पंजाबी वाला क्षेत्र है, तो जो भाषावाद है उसको रोकना चाहिए। अपनी भाषा का ज़्यादा लोगों पर क्या नहीं करना चाहिए, ज़बरदस्ती थोपना नहीं चाहिए, सबको अपना अपना पूरा पूरा हक मिलना चाहिए, ठीक है। विशेषतावाद की बात की जाए तो कोई जैसे क्षेत्र है ज़्यादा डेवलप हो जाए या ज़्यादा उसमें विकास हो जाए तो वो सोचते हैं कि यार हम तो सबसे बेस्ट है, हम अन्य लोगों से बात नहीं करेंगे। इस तरह की भी घिनापंथी वाली बातें कोई नहीं करेगा, ठीक है। <coughs> सॉरी। मुख्य विकास मुख्य विकास योजना के सफल तथा तीव्र क्रियान्वयन के लिए एक दूसरे की सहायता करने तथा एक समान नीतियों के विकास के लिए विचारों तथा अनुभवों के आदान प्रदान के सक्षम बनाना, देश के अलग अलग क्षेत्रों के मध्य राजनीतिक साम्य या समान होने का भाव या राजनीतिक साम्य सुनिश्चित करने की प्रयास करेंगे। बात करते हैं संघ लोक सेवा आयोग के बारे में। संघ लोक सेवा आयोग यानी कि UPSI भारत के संविधान द्वारा स्थापित एक ऐसी संस्था है जो भारत सरकार के लोक सेवा के अधिकारियों की नियुक्ति करने के लिए परीक्षाएं संचालित करता है। प्रथम लोक सेवा आयोग की स्थापना 1 अक्टूबर 1926 को हुई थी। आज़ादी के बाद संवैधानिक प्रावधानों के तहत 26 अक्टूबर 1950 को संघ लोक सेवा आयोग की स्थापना की थी। <coughs> सॉरी, चलिए, स्वतंत्रता के पहले भारतीय सिविल सेवा यानी आईसीएस भारत में सभी सेवाओं में वरिष्ठतम थी। आईसीएस के अलावा भारतीय पुलिस सेवा भी थी। केंद्र और राज्यों के लिए एक समान या एक से अधिक भारतीय सेवाओं का सृजन करने के लिए संविधान के अनुच्छेद 315 से लेकर 323 का तेईस तक प्रावधान किया गया। संविधान के लागू होने के बाद एक नया अखिल भारतीय सेवा अर्थात भारतीय वन सेवा वर्ष उन्नीस सौ छियासठ में सृजित किया गया था, यहाँ इसको बनाया गया था, ठीक है। भारत की समान विशेषता यह है कि समान विशेषता यह है कि इन सेवाओं के सदस्यों की नियुक्ति केंद्र द्वारा की जाती है, लेकिन इनकी सेवाएं कहाँ पर दी जाती हैं, राज्य में, राज्य के वर्गों में बांट दी जाती है। इनके लिए राज्य व केंद्र दोनों के अधीन सेवा देने का दायित्व होता है इनको, ठीक है। अखिल भारतीय सेवाओं के हल्के से बात कर लेते हैं। तीन अखिल भारतीय सेवाएं हैं, भारतीय प्रशासनिक सेवा आईएएस, भारतीय पुलिस सेवा आईपीएस, भारतीय वन सेवा आईएफ एस, ठीक है, यहाँ पर लिख दिया मैंने इंग्लिश में, जो भारतीय समझना चाहता है। सभी तीनों सेवाओं की नियुक्ति संघ लोक सेवा यानी UPSI द्वारा की जाती है। इन अधिकारियों का प्रशिक्षण केंद्र सरकार द्वारा दिया जाता है या द्वारा किया जाता है और उन्हें विभिन्न राज्यों में, विभिन्न राज्यों के संवर्गों में क्या कर दिया जाता है, बांट दिया जाता है, आवंटित कर दिया जाता है। क्योंकि अब ये केंद्र में तो सारे UPSI या कहीं ये लोक सेवक नहीं रखे जा सकते, किसके लिए रख दिए जाते हैं, ये आपको राज्यों में कार्य करने के लिए भेज दिए जाते हैं। चलिए बात करते हैं केंद्रीय प्रशासनिक न्यायाधिकरण, इसको हम सी ए टी कैट भी कहते हैं, बिल्ली वाला कैट नहीं है ये, इसको बोलते हैं सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल, ठीक है। प्रशासनिक न्यायाधिकरण अधिनियम ने उन्नीस सौ पिचासी में भारतीय कर्मचारियों को न्याय देने के क्षेत्र में एक नया अध्याय शुरू किया था। इसकी शुरुआत संविधान के अनुच्छेद तीन सौ तेईस ए से हुई है, जिसके अंतर्गत केंद्रों और राज्यों के कार्य संचालन, लोक सेवा और पदों, लोक सेवा और पदों पर नियुक्त व्यक्तियों की भर्ती व सेवा शर्तों के संबंध में विवाद और शिकायतों के निपटारे हेतु संसद द्वारा पारित अधिनियम के अंतर्गत केंद्र राज्यों के प्रशासनिक न्यायाधिकरण यानी सी ए टी स्थापित करने का, आपका इसको कैट भी बोल देते हैं, करने की क्या है शक्ति प्रदान की गई है, प्राप्त की गई है। प्रशासनिक न्यायाधिकरण आपका सी ए टी को इसके अंतर्गत आने वाले कर्मचारियों को सेवा संबंधी मामलों पर मूलाधिकार क्षेत्र प्राप्त है। चलिए आगे बात करते हैं। इस अधिनियम में केंद्रीय प्रशासनिक न्यायाधिकरण कैट और अन्य न्याय, राज्य प्रशासनिक न्यायाधिकरण स्थापित करने का प्रावधान किया गया है। केंद्रीय प्रशासनिक न्यायाधिकरण कैट की स्थापना नवंबर उन्नीस सौ पचासी में की गई थी। वर्तमान में इसकी, इसकी सत्रह नियमित न्यायपीठ है, जिसमें पंद्रह उच्च न्यायालयों के मुख्यालयों में कार्यरत हैं और शेष दो जो हैं वो आपकी जयपुर वाले क्षेत्र में, जयपुर और एक लखनऊ में है, ठीक है। इस न्यायाधिकरण ने इस न्यायाधिकरण में एक अध्यक्ष और उपाध्यक्ष और अन्य सदस्य होते हैं। सदस्य न्यायिक और प्रशासनिक धाराओं से लिए जाते हैं ताकि न्यायाधिकरण को विधिक और प्रशासनिक दोनों क्षेत्रों का, क्षेत्रों की विशेष, विशेषता प्राप्त हो, ठीक है, विशेषज्ञता प्राप्त हो। क्योंकि कैट का जब एग्जाम होता है तो आप देखते हैं कितना हार्ड होता है, ठीक है। आपने जिनने भी दिया हो भाई ने या किसी के परिवार के सदस्य ने। चलिए, सर्वोच्च न्यायालय के अठारह मार्च सर्वोच्च न्यायालय के अठारह मार्च उन्नीस सौ सतहत्तर के निर्णय के परिणाम परिणाम स्वरूप किसी प्रशासनिक न्यायाधिकरण के आदेश के खिलाफ संबंधित उच्च न्यायालय की खंडपीठ को क्या किया जा सकता है, अपील की जा सकती है। इसके समय शिकायतकर्ता अपनी पैरवी स्वयं भी कर सकता है। मान लीजिए मुझे कोई शिकायत है तो मैं अपनी शिकायत खुद भी कर सकता हूं यदि मैंने एलएलबी या वकील का मैं, मुझे तजुर्बा है तो। शासन अपने मामले में विभागीय अधिकारी अथवा वकील के माध्यम से प्रस्तुत कर सकता है। इसका उद्देश्य वादकर्ताओं को त्वरित और सस्ता न्याय प्रदान करना है। वादकर्ता यानी कि जो वादी होता है, जो मुकदमा लड़ रहा होता है। चलिए संसदीय समितियों के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। भारतीय संसद का बहुत सा काम बहुत सा काम सभा की समितियों द्वारा निपटाया जाता है, जिन्हें संसदीय समिति कहते हैं, यानी कि समितियां दो तरह की होती हैं, जो संसदीय कार्य होते हैं वो समितियों के द्वारा किया जाता है। उनकी में दो तरह की समितियां होती है, एक तदर्थ समिति होती है, दूसरी स्थायी समिति होती है। तदर्थ समिति होती है जो अस्थायी होती है और इसको कार्य जस्ट खत्म होने के बाद इसको समाप्त कर दिया जाए। और तो स्थायी समितियां होती हैं ये हमेशा कार्य करती रहती हैं और हमेशा बनी रहती हैं, ठीक है। तो आइए समझते हैं, संसदीय समितियां दो तरह की होती हैं। तदर्थ समिति, ये समिति अस्थायी होती है, विशेष कार्यों के लिए संपन्न कराने के लिए बनाई जाती है और फिर इनको क्या कर दिया जाता है, समाप्त कर दिया जाता है। स्थायी समिति की बात की जाए तो ये समितियां हमेशा कार्य करती रहती हैं। संसद द्वारा प्रदान की गई धनराशि के अतिरिक्त किया गया व्यय और उन पर परिस्थितियों की जांच करना जिसके कारण अतिरिक्त व्यय हुआ है, यानी कि संसद ने जो पैसे वगैरह निकाल के इन लोगों ने बजट के रूप में या जिस तरह से भी आप इन, इन लोगों ने ले लिए हैं, उन उनके बाद यानी कि जो खर्च हुआ है उसके बाद जो एक्स्ट्रा खर्च हुआ है, उसके अतिरिक्त खर्च हुआ है, उसकी जांच करना कि ये किन कारणों से या किन परिस्थितियों में किया गया है। समिति राष्ट्रपति के वित्तीय मामलों के संचालन में अपव्यय, ठीक है, जो अधिक व्यय किया गया हो, भ्रष्टाचार, अनुकूलता में कमी के किसी प्रमाण को भी खोज सकती है और उसको जब निकालती है तो फिर तो आप जानते ही हाहाकार मच जाता है। जैसे टू जी स्पेक्ट्रम घोटाला जैसे पता चला हाहाकार मच गया, देखा रही है तो सब प्रधानमंत्री के साथ रेनकोट वाली कहानी है ना, तो वो मतलब लूट खसोट तो हुई लेकिन उन पर कभी भी दाग नहीं आया, आँच नहीं आई। चलिए आगे बात करते हैं, सहकारी उपक्रम समिति के बारे में बात कर लेते हैं। कमेटी ऑफ पब्लिक अंडरटेकिंग, ठीक है। इस समिति में 22 सदस्य होते हैं, जिनमें से 15 सदस्य लोकसभा से लिए जाते हैं और 7 सदस्य आपके राज्यसभा से अनुपातिक प्रतिनिधित्व की एकल संक्रमणीय पद्धति द्वारा निर्वाचित किए जाते हैं। इस समिति का अध्यक्ष लोकसभा अध्यक्ष द्वारा नामजद किया जाता है। इसके प्रमुख कार्य की बात की जाए तो सरकारी उपक्रमों को प्रतिवेदनों में, प्रतिवेदन मतलब रिपोर्ट और लेखाओं की तथा नियंत्रण महालेखा परीक्षा के प्रतिवेदनों की जाँच करता है। यानी लेखा लेखा नियंत्रक महालेखा परीक्षा कौन होता है? आपके सी ए जी, ठीक है। प्रवर समिति की बात की जाए तो इस, इस समिति का गठन लोकसभा और राज्यसभा के लिए अलग-अलग तथा एक साथ भी किया जा सकता है। यानी कि यदि एक अलग-अलग किया जाए, लोकसभा के लिए अलग और राज्यसभा के लिए अलग, तो इसमें कुल कितने सदस्य होंगे? यानी कि अलग होने की स्थिति में इसमें 30 सदस्य होंगे और संयुक्त होने की स्थिति में 45 सदस्य होंगे। यदि अलग-अलग बनाते हो तो 30-30 सदस्य होंगे और संयुक्त यानी राज्यसभा लोकसभा को दोनों को मिलाकर यदि बनती है तो यह इसमें 45 सदस्य होंगे। संयुक्त प्रवर समिति ने 30 लोकसभा तथा 15 राज्यसभा के सदस्य होते हैं। इसका मुख्य उद्देश्य विधेयकों पर गहन विचार विमर्श करना। कोई विधेयक पारित होने वाला होता है या उसे संसद में पेश कर, किया जाता है तो उस पर क्या करना होता है, विचार विमर्श करना होता है। कोई बात गलत तो नहीं है, कहीं संवैधानिक तो नहीं है, इस तरह की चीज़ें पर करनी होती हैं। तो क्या मैंने बताया, तीस लोकसभा से और पंद्रह आपके राज्यसभा से लिए जाते हैं प्रवर समिति, ठीक है। चलिए बात करते हैं केंद्रीय सतर्कता आयोग के बारे में, सीवीसी, ठीक है। तो भारतीय केंद्र सतर्कता आयोग भारत सरकार के विभिन्न विभागों के अधिकारियों और कर्मचारियों से संबंधित भ्रष्टाचार नियंत्रण की सर्वोच्च संस्था है। इसकी स्थापना के संतानम के संतानम की अध्यक्षता में फरवरी उन्नीस सौ चौंसठ में की गई थी। राष्ट्रपति द्वारा एक अध्यादेश जारी किया जाने के बाद केंद्रीय सतर्कता आयोग 25 अगस्त उन्नीस सौ अट्ठानवे को सांविधिक दर्जा देकर एक बहु सदस्यीय आयोग बनाया गया था। तो आयोग में एक अध्यक्ष तथा दो सतर्कता आयुक्त होते हैं, जिनकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा एक तीन सदस्यीय समिति की सिफारिश पर होती है। इस समिति में प्रधानमंत्री, लोकसभा में विपक्ष के नेता व केंद्रीय गृह मंत्री, वर्तमान में केंद्रीय गृह मंत्री कौन है आपके और अमित शाह, ठीक है। इनका कार्यकाल चार वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु तक जो भी पहले हो जाए। अवकाश प्राप्त के बाद आयोग के जो पदाधिकारी केंद्र पर राज्य सरकार के किसी भी पद के योग्य नहीं होंगे। यानी कि जो वर्तमान में आपके सीवीसी के जो अध्यक्ष हैं या कहें जो आय, मुख्य आयुक्त हैं, उनका क्या नाम है, के बी चौधरी है। तो के बी चौधरी जब आपके सेवा निवृत्त हो जाएंगे या जब ये अपनी समाप्त हो जाएगा इनका कार्यकाल, फिर इसके बाद ये किसी भी भारत सरकार के किसी या राज्य सरकार के किसी भी पद पर क्या नहीं होंगे, किसी भी पद पर क्या नहीं कर सकते, जॉब नहीं कर सकते या वहां पर कार्य नहीं कर सकते। वर्तमान में के बी चौधरी मुख्य सतर्कता आयोग हैं, ठीक है। केंद्रीय सतर्कता आयोग के अधिकार एवं कार्यों के बारे में बात कर लेते हैं हल्के से। केंद्रीय सतर्कता वो सॉरी केंद्रीय सरकार द्वारा भेजे गए किसी संदर्भ पर जांच करना अथवा जांच का जांच करवाना, ठीक है। इसके बाद विभिन्न केंद्रीय सरकारी मंत्रालय विभागों तथा केंद्रीय सरकार के संगठनों की सतर्कता प्रशासन पर अधीक्षण अधीक्षण रखना। किसी भी जांच का संचालन करते समय आयोग को सिविल न्यायालय के सभी अधिकार प्राप्त होते हैं। चलिए चलिए बात कर लेते हैं नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन के बारे में। तो मानव अधिकार से अभिप्राय है मौलिक अधिकार अधिकार एवं स्वतंत्रता से, जिसके सभी मानव प्राणी हकदार होते हैं। अधिकार एवं स्वतंत्रता के उदाहरण के रूप में जिनकी गणना की जाती है उनके बारे में हम थोड़ा सा देख लेते हैं। उनमें नागरिक अधिकार और राजनीतिक अधिकार शामिल किए जाते हैं, जैसे जीवन में आज़ादी, जीवन और आज़ाद रहने का अधिकार, ठीक है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, बोलने का अधिकार, कानून के सामने समानता, ठीक है, आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक अधिकारों के साथ ही सांस्कृतिक गतिविधियों में भाग लेने का भी अधिकार, भोजन प्राप्त करने का अधिकार, काम करने का अधिकार, शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार, ये आपके मानव अधिकार के रूप में जाने जाते हैं, ठीक है। चलिए राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के बारे में बात करते हैं। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग या राष्ट्रीय मानव अधिकार, ठीक है, एन एच आर सी, ठीक है, एन एच आर सी की स्थापना 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को मानव अधिकार रक्षा अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के तहत की गई थी। यह आयोग देश में मानव अधिकारों की रक्षा के लिए स्वायत्त एवं स्वतंत्र निकाय के रूप में कार्य करता है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग या राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है और राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष को शपथ राष्ट्रपति द्वारा दिलाई जाती है। आयोग का अध्यक्ष वही व्यक्ति हो सकता है जो सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश रह चुका हो। आयोग ने सदस्यों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा छह सदस्यीय समिति की सिफारिश के आधार पर की जाती है। विश्व मानवाधिकार आयोग प्रतिवर्ष 10 दिसंबर को मनाया जाता है। चलिए आगे बात करते हैं। मानवाधिकार आयोग द्वारा उठाए गए कुछ प्रमुख मुद्दे और कार्यक्रम को बात देख लेते हैं। बाल विवाह निषेध अधिनियम उन्नीस सौ उनतीस की समीक्षा की गई थी, यानी कि उन्नीस सौ उनतीस में यह अधिनियम बनाया गया था, उसकी समीक्षा की थी, यानी कि इसने, यानी कि जो बच्चों का जो विवाह कर दिया जाता है छोटे छोटे सौ सौ ग्राम के, यानी कि दो साल के तो नहीं, मतलब पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल, ऐसे बच्चों की शादी कर दी जाती थी, उसके बारे में कदम उठाया था। बाल बाल अधिकार प्रोटोकॉल के कन, के लिए कन्वेंशन करवाया था। सरकारी कर्मचारियों द्वारा कराए जाने वाले बाल श्रम की रोकथाम, जैसे कोई श्रम, मैं हूँ किसी स्कूल में ही जैसे पढ़ा रहा हूँ, स्कूल में पढ़ाते पढ़ाते क्या होता है, वो क्या बोलते हैं उसको, उसको क्या बोला जाता है, हाँ, अभी स्कूल में जो मिड डे मील वाला ड्रामा चलता है तो उसमें क्या करते हैं, बच्चों से ही सारे काम करवाते हैं, उसमें बर्तन भी धुलवाते हैं ज़्यादातर। अब ये मत ना सब स्कूल में करवाते हैं, बच्चों से खाना बनवाते हैं, बच्चों से, जैसे जैसे कोई बड़ी लड़की है तो क्या है कि वो सही खाना बना लेती है, कहते बिटिया तुम आ जाना और रसोई में आ जाना, तो बेचारों का पढ़ाई लिखाई तो नहीं होता, दिन भर चूरन चटनी हाजमोला और इसी में बेचारों का चला जाता है, ठीक है। उसके बाद बाल श्रम उन्मूलन, यानी बच्चों से जो काम करवाया जाता है उसका उन्मूलन, यानी उसको समाप्त करने के बारे में। बच्चों के खिलाफ यौन हिंसा पर मीडिया के लिए गाइड बुक, यानी कि मीडिया है वो किसी, जैसे किसी के साथ कुछ गलत हो जाता है लड़की के साथ या किसी बच्चे के साथ, तो मीडिया है उसका नाम पता जानकारी नहीं देगी, बिल्कुल भी नहीं भौंकेगी। अब कुछ मीडिया हरामखोर टाइप की होती है, वो फिर भी नहीं मानती है। जैसे किसी कॉलेज में कोई टॉपर रही है या किसी शहर में कोई टॉपर रही है तो उसके साथ कोई गलत हरकत हो जाए, मीडिया कहती है कि उस शहर की टॉपर, अरे हरामखोर एक बात बताना, कुत्ते तुम उनका नाम नहीं ले रहे हो तो अब बताना उस शहर की तुम टॉपर का नाम ले रहे हो तो अपने आप गधा भी समझ जाएगा कि टॉपर मतलब अनुराग मिश्रा के साथ ये गंदी हरकत हुई है। तो एक बात बताना, तो मीडिया को ये गाइड बुक देना कि इस तरह की जो ड्रामेबाजी है और ये जो चाट मसाला लगा के आप जो न्यूज़ देते हो ये नहीं हो पाएगा, किसी भी तरह की कोई गंदी हरकत हो जाती है। क्योंकि इस पूरे भारत देश में अगर कोई चैनल है देखने लायक तो वो सिर्फ और सिर्फ डी डी न्यूज़ है। उसमें ना कॉन्डोम का एड साले दिखाते हैं, ना ही कोई गंदी चीज़ दिखाते हैं, इस तरह की चीज़ें नहीं करते हैं इस तरह में, समझ में आ रहा ना। तो उसमें साधारण भारत देश की जो नीतियां हैं उसके बारे में दिखाते हैं, ठीक है। इसके बाद महिलाओं और बच्चों के अवैध व्यापार पर रोक, यानी कि बच्चे जो होते हैं बेचारे उनको पकड़ ले जाते हैं और दूसरी जगह बेच देते हैं, यानी कि जो लड़कियां होती हैं उनके साथ क्या करने के लिए यौन उत्पीड़न के लिए उन्हें बेच दिया जाता है, महिलाओं को भी बेच दिया जाता है दूसरे देशों में, ठीक है। सेक्स पर्यटन और तस्करी की रोकथाम पर संवेदनशील कार्यक्रम के बारे में कई लगाए, जैसे कि कुछ देश होते हैं वहाँ पर क्या होते हैं सिर्फ इसी के लिए व्यवस्था बनाई जाती है, सेक्स के लिए व्यवस्था बनाई जाती है, तो क्या है वहाँ पर लोग जा रहे हैं आनंद लेने के लिए, तो इस तरह पर उन चीज़ों पर रोक लगाई जाएगी। और वहाँ से क्या कर लिया, वहाँ पर आप वहाँ पर आनंद लेने के लिए आप वहाँ पर क्या कर लिया, आपने ऑर्डर कर दिया सर ऐसे ऐसे भारत देश में दस दिन के लिए हम इनको ले जाना चाह रहे हैं, तो इस तरह की जो चीज़ें आप नहीं करेंगे। चलिए चलिए मानवाधिकार आयोग द्वारा उठाए गए अन्य मुद्दे देख लेते हैं। मातृ रक्ताल मातृ रक्ताल्पता, यानी कि महिलाएं जो होती हैं उनमें खून की या ब्लड की जो कमी होती है तो उससे संबंधित कदम उठाए हैं इसने कई। वृंदावन में जो बेसहारा औरतें थीं उनके पुनर्वास के लिए कई सारे कदम उठाए थे, ठीक है। इसके बाद कार्य स्थल पर महिलाओं के यौन उत्पीड़न की रोकथाम, रेलवे महिला यात्रियों पर उत्पीड़न की रोकथाम के बारे में इसने कई सारे कदम उठाए हैं। जैसे आप देखते हैं कि जैसे किसी ऑफिस में क्या होते हैं, बॉस गंदी नज़र रखते हैं किसी पर, तो क्या करते हैं उसके नहीं तो उसे अच्छे से बात करते हैं, अगर वो उनकी बातें मानने लगे तो अच्छे से बात करेंगे, बाबू और कुत्ता और वो रानी, इस तरह की बातें करेंगे। और यदि आप उनकी सपोर्ट नहीं करती हैं, आप उनकी जो गंदी हरकतें हैं उनमें सहयोग नहीं करती हैं, तो आपके साथ बुरा बर्ताव किया जाएगा, गंदी गंदी तरह से आपको प्रताड़ित किया जाएगा। तो इस तरह की चीज़ें हैं। तो ये जो है यौन उत्पीड़न को रोकना, रेल में आप जा रहे हैं, महिलाएं बैठी हैं, कुछ हरामखोर टाइप की प्रजातियां बैठी हैं, गाली गलौज कर रहे हैं आपस में, अब गंदी संदी बातें कर रहे हैं। और तो अब एक बात होता है ना, महिला बैठी है आप तो आप गलत सलत बात कर रहे हैं, तो क्या उसके कान तक, अब तुम कहोगे हमने उससे नहीं कही, तो साले तुम नहीं उससे कह रहे हो तो हरामखोर तुम कह तो रहे हो किसी न किसी से, तो, तो आवाज़ तो जा रही है। तो इससे क्या होगा, इस तरह की जो चीज़ें हैं उस पर रोकथाम लगाना। चलिए हाँ, विकलांगों के लिए अधिकार, स्वास्थ्य का अधिकार, एच आई वी एड्स से संबंधित उनके बारे में कई सारे कदम उठाए हैं। उन्नीस सौ निन्यानवे के उड़ीसा चक्रवात पीड़ितों के लिए राहत कार्य, दो हज़ार एक के गुजरात भूकंप के बाद राहत के लिए इन्होंने कई सारे कदम उठाए थे, ठीक है। अपनी विकलांगों के लिए अधिकार, बच्चों के लिए यानी स्वास्थ्य का अधिकार, यानी कि ये बच्चा रो रहा है ना, इस तरह से इंजेक्शन वगैरह तमाम चीज़ें, और तूफान पीड़ितों के लिए मदद की थी, और एच आई वी एड्स के लिए क्या किया था, कई सारे कदम उठाए थे।
ठीक है, अनुसूचित जातियों एवं जनजातियों तथा अल्पसंख्यकों के रक्षोपाय हेतु यानी उनकी रक्षा के लिए, उनके जो उनके जो अधिकार है उनकी रक्षा के लिए संवैधानिक प्रावधान देख लेते हैं। अ, अ, सबसे पहले बात करते हैं अनुच्छेद 340 पिछड़े वर्गों की दशाओं का अन्वेषण तथा आयोग की नियुक्ति का प्रावधान किया गया है। अनुच्छेद 341 में अनुसूचित जा-, जातियों के लिए, अनुसूचित जात सूचित जातियों के लिए, अनुच्छेद 342 में अनुसूचित जनजातियों के लिए प्रावधान किया गया है। अनुच्छेद तीन, अनुच्छेद 17 में अस्पृश्यता का अंत किया गया है। ठीक है, अनुच्छेद 25 में अंतःकरण की तथा धर्म को अबाध रूप से मानने व आचरण तथा प्रचार करने की स्वतंत्रता के बारे में प्रावधान किया गया है। अनुच्छेद 29 की बात की जाए तो अल्पसंख्यकों के सामाजिक सांस्कृतिक हितों का संरक्षण के बारे में प्रावधान किया गया है। ठीक है, जन अनुसूचित जातियां, अनुसूचित जनजातियां तथा अल्पसंख्यकों के रक्षोपाय हेतु प्रावधानों के बारे में बात चल रही है। ठीक है, तीस-, तीसरा जो है वो है आपका शैक्षणिक, आर्थिक तथा लोक नियोजन संबंधी रक्षोपाय, यानी कि उसके, उनके अधिकारों की रक्षा के लिए कुछ प्रमुख कदम। अनुच्छेद 15 में प्रावधान किया गया, धर्म, मूल, जाति, लिंग, जन्म स्थान के आधार पर विभेद नहीं किया जाएगा। ठीक है, यानी कि उनके साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा। आप किसी धर्म के हैं, आप हिंदू हैं तो आपको किसी, अब आप जैसे अलीगढ़ यूनिवर्सिटी रहती है तो वहाँ पे आपको पाकिस्तान जैसी फीलिंग आएगी, वहाँ पर जब आप जाएँ तो पाकिस्तान वाली फीलिंग आएगी, वहाँ पर हिंदुओं के साथ इस तरह से बर्ताव किया जाता है। मैंने कई बार देखा, मैं अच्छे से गया हूँ तो वहाँ बड़ा अजीब तरह से लोग देखते हैं, तो वो आप जो पाकिस्तान वाली फीलिंग है वो नहीं आए, यानी कि भारत देश जैसी फीलिंग आए। तो धर्म, मूल, यानी कि आप किसी जात से हैं या फिर आप किसी अन्य जात से हैं, आप लिंग हैं, महिला या पुरुष हैं, तो आपके इन कारणों से क्या नहीं किया जाएगा, भेदभाव नहीं किया जाएगा। जन्म स्थान के स्थान पर भी आपके साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा। यानी मान लीजिए आप कश्मीर में पैदा हैं, आप शकल देखते हैं अरे ये कश्मीर के लोग आतंकवादी होते हैं, तो इस तरह की जो आप टिप्पणी है वो नहीं कर सकते। ठीक है, किसी के साथ जन्म स्थान के आधार पर भी भेदभाव नहीं कर सकते। अनुच्छेद 16 लोक नियोजन के विषय पर समता, यानी कि सभी को समान कार्य पाने का, यानी कि अपनी जी अपनी जीविका चलाने के लिए अधिकार मिला हुआ, इन सबको मैं पढ़ा चुका हूँ। ठीक है, अनुच्छेद 30 शिक्षा संस्थानों की स्थापना और प्रशासन करने के अल्पसंख्यकों का अधिकार। अनुच्छेद 46 अनुसूचित जातियां, अनुसूचित जनजातियों तथा अन्य दुर्बल वर्गों की शिक्षा व अर्थ संबंधी हितों की अभिवृद्धि, यानी कि अर्थ मतलब होता है जो पैसा, रुपया पैसा होता है ना, उससे तो उनकी मदद करने का प्रावधान किया गया। अनुच्छेद 275 की बात की जाए तो जनजातियों के कल्याण के लिए केंद्र राज्यों की वित्तीय सहायता देगा, केंद्र राज्यों के लिए वित्तीय सहायता देगा। अनुच्छेद 335 सेवाओं तथा पदों के लिए अनुसूचित जातियां तथा अनुसूचित जनजातियों के दावे के बारे में प्रावधान किया गया। अनुच्छेद 347 किसी राज्य की जनसंख्या के लिए किसी अनुभाग या विशेष वर्ग द्वारा बोली जाने वाली भाषा के संबंध में उपबंध। मैंने कभी अभी थोड़ी देर पहले बताया भी था कि कोई राज्य है उसमें कोई भाषा बोलता है तो अगर लगता है राष्ट्रपति को ऐसा लगता है कि उससे एक दर्जा दे जान देना चाहिए राजभाषा का, तो वो हो सकता है। अनुच्छेद 350 के बारे में प्राथमिक स्तर पर विभिन्न राज्य वर्गों को मातृभाषा में शिक्षा प्राप्त कराना। 350 खा में भाषाई अल्पसंख्यक वर्गों के रक्षोपाय के लिए विशेष अधिकारी की नियुक्ति करना।
चलिए आरक्षण के बारे में बात कर लें। आरक्षण मीन्स चटनी, एक बार खाए मांगे बार बार, इस तरह का होता है। यदि आपसे छीनने, आपसे उसे कम करने की भी कोशिश की तो आप पटरी उखाड़ के ले जाए, इस तरह से होता है। और आरक्षण मीन होता है एक, ये आप देख रहे हैं ना, इससे इससे हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में सब भाई भाई वाली कहानी नहीं होनी चाहिए, हर भारतीय आपस में भाई होना चाहिए। इसी तरह से आरक्षण का जो चूरन देते हैं नेता इस्तेमाल करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। क्यों इसे दस दस साल के लिए बढ़ाया जाता है? क्योंकि इसे सिर्फ और सिर्फ दस साल के लिए रखा गया था। फिर आरक्षण का जो जहर था वो शरीर में इतनी बुरी तरह से अंदर घुस गया है, जिस तरह से ड्रग्स का नशा होता है ना, उस तरह से इसका नशा हो गया है। तो अब क्या है, अगर हल्के से आरक्षण नाम अगर कोई ले देना तो ऐसे कब कभी आ जाती है, बता नहीं सकते। चलिए आगे बात करते हैं। सरकारी सेवाओं एवं संस्थाओं में पर्याप्त प्रतिनिधित्व न रखने वाले पिछड़े समुदायों तथा अनुसूचित जातियों और जनजातियों के सामाजिक एवं शैक्षणिक पिछड़ेपन को दूर करने के लिए भारत सरकार ने अब तक अब भारतीय कानून के जरिए सरकारी तथा सार्वजनिक क्षेत्रों की इकाइयों और धार्मिक भाषाई अल्पसंख्यक शैक्षिक संस्थाओं में पदों तथा सीट के प्रतिनिधित्व को आरक्षित करने का कोटा प्रणाली प्रदान की है। भारत में संसद में अनुसूचित जाति और जनजाति के प्रतिनिधि के लिए आरक्षण नीति को विस्तारित किया है और देश की केंद्र सरकार ने उच्च शिक्षा में सत्ताईस परसेंट आरक्षण दे रखा है और विभिन्न राज्य आरक्षणों में वृद्धि करने के लिए कानून भी बना सकती है। ठीक है, यही एक कारण है कि आपके जो सर्वोच्च न्यायालय थे कि बर्दाश्त से बाहर न हो जाए आरक्षण, इसलिए सर्वोच्च न्यायालय ने फैसले के अनुसार पचास परसेंट से आरक्षण आरक्षण नहीं दिया जा सकता। वैसे तो हर कोई चाहता है कि हंड्रेड परसेंट मुसलमानों को दे दिया जाए, या फिर जैसे बांग्लादेश वाला क्षेत्र है वो ये सोचती है ममता बनर्जी कि हंड्रेड परसेंट मुसलमानों को आरक्षण दे दिया जाए, बाकी सब लोगों को इस पश्चिमी बंगाल से भगा दिया जाए। ऐसे ऐसे भारत देश में प्रजातियां पाई जाती हैं। तो ये इसकी कारण से आपका क्या है, सर्वोच्च न्यायालय ने ये प्रावधान कर दिया कि पचास परसेंट से अधिक आरक्षण नहीं दिया जा सकता, अन्य वर्गों को भी थोड़ा मौका देना चाहिए। चलिए संवैधानिक प्रावधानों के देख लेते हैं, आपके संविधान में किस तरह से प्रावधान किया गया है आरक्षण के बारे में। और भारत के संविधान भाग तीन में समता के अधिकार की भावना निहित है, ये पूरा भारत देश जानता है। और उसको भी मैंने बताया संविधान तो बना दिया गया, उसमें तोड़ मरोड़ के कोशिश करते हैं कि उसमें आप लोगों को उसका लाभ लिया जा सके। जिस तरह से राजनीति में तोड़ मरोड़ के आपको इस्तेमाल किया जाता है लोगों को, उसी तरह से संविधान को भी तोड़ मरोड़ के क्या करते हैं इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं। समता का अधिकार दिया गया, लेकिन वहीं दूसरी जगह दे दिया है कि अगर कोई स्पेशल चटनी खाना चाहता है या, या आरक्षण चाहता है तो उसके लिए व्यवस्था की जाएगी। ठीक है, तो संविधान के भाग तीन में समता के अधिकार की भावना निहित है। इसके बावजूद अनुच्छेद पंद्रह में प्रावधान किया गया है किसी व्यक्ति के साथ जाति, प्रजाति, लिंग, धर्म या जन्म स्थान पर भेदभाव भी नहीं किया जाएगा। उसके बाद भी दूसरी जगह एक जगह कह दिया है कि अनुच्छेद चौदह वो अनुच्छेद पंद्रह चार के मुताबिक यदि राज्य को लगता है कि सामाजिक और आर्थिक रूप से पिछड़ा है तो वह अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के लिए विशेष प्रावधान कर सकता है। यानी कि आप ये मैं मानता हूं कि यदि कोई आर्थिक रूप से पिछड़ा है तो आप हंड्रेड परसेंट उसको आरक्षण दे सकते हैं, लेकिन यदि वो उसके बाद खूब अनाप शनाप पैसा उसके बावजूद भी वो आरक्षण प्राप्त करता है तो भ्रष्टाचार के अलावा कुछ नहीं होगी। और ज़्यादातर यही आनंद ले रहे हैं और यही लोग पटरी उखाड़ उखाड़ के ले जाते हैं ज़्यादातर, क्योंकि गरीब की ताकत कहाँ है बेचारे का जो पटरी उखाड़ के ले जाए। ठीक है, तो मैंने क्या बताया, अनुसूचित जाति जनजाति के लिए विशेष प्रावधान किया गया। अनुच्छेद 16 में अवसरों की समानता की बात कही है, वहीं दूसरी जगह फिर ये बात कर दी है कि अनुच्छेद 16 के मुताबिक यदि राज्य को लगता है, राज्य को ये लग जाता है भारतीय सेवा में पिछड़े वर्गों को पर्याप्त प्रतिनिधि नहीं है तो वह अपने पदों को आरक्षित कर सकता है। अनुच्छेद 330 के तहत संसद और अनुच्छेद 332 में राज्य विधानमंडल में अनुसूचित जातियों जनजातियों के लिए सीटें आरक्षण करने का प्रावधान किया गया है, इनके लिए जायज भी है। चलिए संवैधानिक प्रावधानों के बारे में बात करें। 2006 में केंद्रीय सरकार ने शैक्षणिक संस्थाओं में अन्य पिछड़े वर्गों के लिए आरक्षण शुरू किया था और आरक्षण 19.5% तक चला गया था। 2008 में भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने 10 अप्रैल उन्नीस दो हज़ार आठ को सरकारी धन से पोषित संस्थानों में 27% आरक्षण ओबीसी शुरू, ओबीसी कोटा शुरू करने के लिए सर, सरकारी कदम की, सर, सरकारी कदम को सही ठहराया था। 2016 में 5 मार्च 2016 को एक विधेयक पारित किया जिसमें विधानसभा और संसद में महिलाओं के लिए एक तिहाई सीटें आरक्षित की गई थी। ठीक है, चलिए बात करते हैं संविधान संशोधन विधेयक एक सौ चौबीस में लाया गया था आपका संसद में। इसको 12 जनवरी 2019 को सामान्य वर्ग के लिए लोगों, सामान्य वर्ग के लोगों के लिए 10% आरक्षण देने संबंधी बिल को लोकसभा में पारित कर दिया गया था, जो 103वां संविधान संशोधन विधेयक बन जाता है, संविधान संशोधन अधिनियम बन जाता है, जिसके तहत सामान्य श्रेणी के वर्ग, वर्ग के जो गरीब थे उनको 10% क्या मिलना तय कर दिया गया था, आरक्षण का प्रावधान लागू कर दिया गया था। चलिए नवोन्नत वर्ग या क्रीमी लेयर के बारे में बात कर लेते हैं। ये ज़्यादातर आपका ओबीसी के में ही आता है। ओबीसी में दो वर्ग बांट दिए जाते हैं, एक क्रीमी लेयर और एक नॉन क्रीमी लेयर। ठीक है, तो आइए देखते हैं है क्या ये। तो नवोन्नत वर्ग को पहचानने के लिए, क्रीमी लेयर वर्ग को पहचानने के लिए विभिन्न मापदंडों की सिफारिश की गई थी, जो इस प्रकार है, उनको देख लेते हैं। साल में 2.5 लाख रुपए से ऊपर की आय वाले परिवार को नवोन्नत वर्ग में शामिल कर उसे आरक्षण कोटे से बाहर रखा गया था। इसके अलावा डॉक्टर, इंजीनियर, चार्टर अकाउंटेंट, अभिनेता, मीडिया पेशेवर, ठीक है, लेखकों को, नौकरशाहों को, कर्नल समकक्ष जो रैंक के ऊंचे पदों पर आसीन जो रक्षा विभागों के अधिकारी हैं उनको, उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश, सभी केंद्र और राज्य सरकारों के ए और बी वर्ग के अधिकारियों के बच्चों को इससे बाहर रखा गया था। अदालत ने कहा था कि जो सबसे गरीब लोग हैं उनको भी बाहर रखा जाए। जैसे सबसे ज़्यादा भारत देश में गरीब कौन है? सांसद और विधायक भारत देश के सबसे ज़्यादा गरीब है, उनके पास खाने तक को बेचारों के पास नहीं होता है। तो जो आपका अदालत थी, आपका न्यायालय था, उसने वो की थी, सिफारिश की थी कि सांसदों और विधायकों के जो सबसे ज़्यादा गरीब होते हैं उनको भी कोटे से बाहर रखने का अनुरोध किया, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि सबसे ब्रह्मांड में सबसे ज़्यादा गरीब कौन होते हैं? सांसद होते हैं। उनके पास बेचारों खाने के लिए नहीं होता, घर नहीं होता, वो कभी गाड़ी से नहीं चलते हैं, हमेशा साइकिल से चलते हैं। ठीक है, चलिए राजभाषा के रूप में बात करते हैं। राजभाषा के रूप में Hindi, Hindi at the state language के बारे में बात करते हैं। तो हिंदी को भारत की राजभाषा के रूप में 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को स्वीकार किया गया था, वो भी गलती से। वैसे तो अंग्रेज जो भाषा पढ़ते बोलते थे और सुनते थे उसी को ही रखना चाहते थे, लेकिन कुछ बेचारे भारतीय थे जिन्होंने कहा यार हिंदी को भी थोड़ा जगह दे दो, क्योंकि हिंदी तो वैसे ही विलुप्त हो जाएगी। क्योंकि आप देखते भी हैं इंग्लिश के सिवा आदमी को पसंद कुछ है ही नहीं, क्योंकि इंग्लिश में गाली देने में क्या होता है, गर्व महसूस होता है। हिंदी में कोई कहते तेरी माँ की, समझ रहे ना, तो शर्म में गंदी बात करता है ये, तो इस तरह की ड्रामेबाजी। तो क्या है ये एक
माहौल तैयार किया गया है। क्या है कि हिंदी में कह दो तो गंदी बात, अंग्रेजी में कह दो तो अच्छी बात। क्यों? अंग्रेज बात करते हैं ना, मॉडर्न लोग होते हैं ना, तो इस तरह समझ में आ गया ना। तो चलिए, चौदह सितंबर को प्रतिवर्ष हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। पहले ऊपर वाला देख लेते हैं, फिर से एक बार रिपीट कर देता हूँ। हिंदी को राजभाषा के लिए चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को स्वीकार किया गया था। इसके बाद संविधान में राजभाषा के संबंध में धारा तीन सौ तैंतालीस से तीन सौ बावन तक की व्यवस्था की गई थी। चौदह सितंबर को प्रतिवर्ष हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। धारा तीन सौ तीन सौ तैंतालीस के अनुसार भारतीय संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि क्या होगी? देवनागरी होगी। जैसे आपकी पंजाबी भाषा होती है लेकिन लिपि क्या होती है? गुरुमुखी होती है, ठीक है। चलिए, राजभाषा के सभापति एवं लोकसभा के अध्यक्ष विशेष परिस्थिति में सदन के किसी सदस्य को अपनी भाषा में या मातृभाषा में सदन को संबोधित करने की अनुमति दे सकते हैं। चलिए, संविधान का अनुच्छेद एक सौ बीस किन प्रायोजनों के लिए संविधान अनुच्छेद एक सौ बीस वो करता है, प्रावधान करता है कि किन प्रायोजनों के लिए केवल हिंदी भाषा का प्रयोग किया जाना है या किन के लिए हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं का प्रयोग आवश्यक है और किन कार्यों के लिए अंग्रेजी भाषा का प्रयोग किया जाना है। यह राजभाषा अधिनियम उन्नीस सौ तिरसठ, राजभाषा नियम उन्नीस सौ छिहत्तर और उसके अंतर्गत समय समय पर राजभाषा विभाग गृह मंत्रालय की ओर से जारी किए गए निर्देशों द्वारा निर्धारित किया जाता है, ठीक है। समझ में आ गया ना कि किन भाषाओं को किन किन जो प्रावधान है उनको प्रायोजनों को हिंदी में किया जाए या किन को हिंदी इंग्लिश दोनों में किया जाना है। हिंदी भाषा भारत की कुल जनसंख्या के छियालीस परसेंट भाग का प्रतिनिधित्व करती है। संविधान के मूल भाग में यानी कि मात्र चौदह भाषाओं को राजभाषा के रूप में दिया गया था, लेकिन बानवेवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ वो दो हज़ार तीन द्वारा आठवीं अनुसूची में चार और भाषाएं जोड़ दी गईं। इससे मैथिली, इसमें मैथिली, संथाली, बोडो और डोंगरी थी, जोड़ दिया गया, जिससे भाषाओं की संख्या कुल कितनी हो जाती है? बाईस हो जाती है। अंग्रेजी देश की सहायक राजभाषा है, ठीक है। चलिए, मिजोरम, नागालैंड, मेघालय की राजभाषा अंग्रेजी है। राजभाषा आयोग की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। प्रथम राजभाषा आयोग का गठन उन्नीस सौ पचपन में बी श्री बीजी खैर यानी कि बीजी बाल गंगाधर खैर के अध्यक्षता में हुआ था। संविधान में राजभाषा के संबंध में अध्याय सत्रह में उल्लेख किया गया है। संसदीय राजभाषा समिति में लोकसभा के बीस राज्यसभा के दस सदस्यों को चुना जाता है। संविधान के अनुच्छेद तीन सौ पैंतालीस के अनुसार प्रत्येक राज्य का विधानमंडल आठवीं अनुसूची में शामिल भाषाओं में से किसी एक या एक से अधिक भाषाओं के रूप में अंगीकार कर सकेगा। अनुच्छेद तीन सौ छियालीस के अनुसार राज्यों के परस्पर संबंधों में संघ की राजभाषा ही प्राधिकृत मानी जाएगी। चलिए, न्यायपालिका की भाषा के बारे में बात कर लेते हैं। उच्चतम अनुच्छेद तीन सौ अड़तालीस के अंतर्गत यह व्यवस्था की गई, जब तक संसद विधि द्वारा इस संबंध में कोई अन्य उपबंध न कर दे तब तक उच्चतम न्यायालय तथा प्रत्येक उच्च न्यायालय में सभी कार्यवाहियां अंग्रेजी भाषा में होंगी एवं संघ अथवा राज्यों के विधानमंडलों के सभी अध्यादेश मूल पथ अंग्रेजी भाषा में ही होंगे।
किन राज्य, किसी राज्य का किसी राज्य का राज्यपाल राष्ट्रपति की अनुमति से अपने राज्य के उच्च न्यायालय की कार्रवाई राज्य की भाषा में लेने की अनुमति दे सकता है। चलिए आगे बात करते हैं। चलिए अल्पसंख्यकों के बारे में बात कर लेते हैं। संविधान अल्पसंख्यकों के अधिकारों को दो समूह प्रदान करता है, जिसमें सामान्य क्षेत्र तथा पृथक क्षेत्र कहा जाता है, कहा जाता है, ठीक है। वह अधिकार, वह अधि, वे अधिकार या वह अधिकार जो सामान्य क्षेत्र में आते हैं, वे वह अधिकार होते हैं जो हमारे देश के सभी नागरिकों के लिए लागू हैं। उनमें से कुछ अधिकार क्या कर दिए थे, आरक्षित कर दिए जाते हैं। और दूसरा वह होता है पृथक क्षेत्र, जो वो आते हैं जो केवल अल्पसंख्यकों पर ही लागू होते हैं और उनकी विशिष्टता को संरक्षण प्रदान करने के लिए इन्हें आरक्षित कर दिया जाता है। संविधान की प्रस्तावना में राज्य को धर्मनिरपेक्ष राज्य घोषित किया है, उसके बाद भी इस तरह की जो चीज़ें हैं वो रखी गई हैं। तो कंफ्यूज करता है कि संविधान धर्मनिरपेक्ष है कि राज्य धर्मनिरपेक्ष है कि भारत देश धर्मनिरपेक्ष है, तो समझ में नहीं आता है। धर्मनिरपेक्ष जैसी असली परिभाषा समझ में नहीं आती है, ठीक है। तो कंफ्यूजन कुछ ज़्यादा ही है। चलिए आगे बात करते हैं। अल्पसंख्यक अधिकार जो संविधान में प्रदान किए गए हैं वह प्रत्येक क्षेत्र के वर्ग में आते हैं, जो इस प्रकार है उनको देख लेते हैं। नागरिकों के लिए किसी वर्ग को अपने विशिष्ट भाषा, लिपि व संस्कृति की सुरक्षित रखने का अधिकार दिया गया अनुच्छेद उनतीस एक में। केवल धर्म, नस्ल, जाति, भाषा इनमें से किसी आधार पर किसी शैक्षणिक संस्थान में जो राज्य द्वारा चलाए जा रहे हो या फिर सहायता प्राप्त हो, उनमें दाखिले से इनकार करने से पाबंदी की गई अनुच्छेद उनतीस दो में, ठीक है। सभी धार्मिक तथा भाषाई अल्पसंख्यकों अल्पसंख्यकों को अपनी मर्जी के शैक्षणिक संस्थान खोलने तथा प्रबंध करने का अधिकार दिया गया अनुच्छेद तीस में। चलिए आगे बात करते हैं। राज्य से सहायता प्राप्त करने के मामले में अल्पसंख्यक प्रबंधन को शैक्षणिक संस्थानों के साथ किसी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाएगा। ये नहीं कि मुसलमानों को ही ज़्यादा दे दिया जाए या फिर बेचारे जो फिर आपके सिख आ जाते हैं या फिर आपका उसको क्या बोलते हैं, आपका जैन आ जाते हैं या फिर कोई भी वर्ग आ जाता है, उनको किसी भी तरह से भेदभाव नहीं करेगा कि कोई है कि सिर्फ सब कुछ मुसलमानों को ही दे दिया जाए कि वो ऐसा लगता है कि वो सरकार में सरकारी दामाद हैं, तो इस तरह की परेशानी आप किसी के साथ भेदभाव नहीं करेंगे। सबको समान, यदि अल्पसंख्यक माना है तो सबको समान अधिकार मिलना चाहिए, क्योंकि यदि मान लीजिए जैन दंगा नहीं करते, इसका मतलब ये थोड़ी ना उनके विचारों का अधिक जो उनका जो अधिकार है वो हड़प लिया जाएगा, ठीक है, उनका जो ठीक है। प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा प्रदान करने की सुविधा का प्रावधान अनुच्छेद 350 में किया गया है। सिख समुदायों को कृपाण रखने तथा ले जाने का अधिकार आपके अनुच्छेद 200 वो अनुच्छेद 25 में किया गया है। यानी कृपाण जो होते हैं सिख धर्म का, सिख लोगों का क्या धर्म का एक भाग रहता है, इस कारण से उसे धारण करने का अधिकार दिया गया है। धार्मिक पूजा के लिए उपस्थित होने की लोगों की स्वतंत्रता के बारे में प्रावधान किया गया है। चलिए आगे बात करते हैं। चलिए राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के बारे में बात कर लेते हैं। संसद में संसद ने संविधान में संघ और राज्य विधियों में उपबंधित रक्षोपाय के लिए यानी कि उनके अधिकारों की रक्षा करने के लिए राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग उन्नीस सौ बानवे में अधिनियमित या उसको बनाया था। इस आयोग के प्रमुख कार्य देख लेते हैं। संघ और राज्यों के अधीन अल्पसंख्यकों के उन्नति के लिए विकास कार्यों का मूल्यांकन करना है। अल्पसंख्यकों के लिए संविधान द्वारा प्रदत्त रक्षोपाय तथा संसद द्वारा राज्यों संसद द्वारा और राज्यों की विधायिकाओं द्वारा अधिनियमित किए जाने वाले कानूनों का कार्यान्वयन या संचालन करना, ठीक है। अल्पसंख्यकों के हितों की रक्षा के लिए प्रभावकारी कार्यान्वयन के लिए केंद्रीय
तथा राज्य सरकारों को सुझाव देना, इसके बारे में ये प्रावधान किए गए। चलिए आगे बात करते हैं। उन कारणों की समीक्षा करना जिनके कारण अल्पसंख्यकों को के साथ विभेद किया गया हो या उन कारणों से उन कारणों को दूर करने के लिए प्रभावशाली उपायों को अनुशंसा करना हो। यानी कि अभी कुछ प्रजातियां कहती हैं कि हमें भारत देश में डर लगता है, तो भारत देश में डर लगने के कारणों को जानना, क्योंकि भारत देश में डर लगने का कारण ये हो सकता है क्योंकि पाकिस्तान खतरे में लग रहा है, इसलिए लोगों को क्या लग रहा है भारत में उन लोगों को, क्योंकि उनके जीजा हैं, उनके वहाँ पर साले हैं, कुछ लोगों के वहाँ पर रिश्तेदार हैं वहाँ पर, कहाँ पर, पाकिस्तान नामक देश में। इस कारण से जब पाकिस्तान तबाह होने की स्थिति आ गई है तो ऐसा लगता है कि भारत में ये कुछ प्रजातियां क्या कहती हैं, हम खतरे में हैं। तो इस तरह की प्रजातियां कहती हैं उन पर ध्यान नहीं देना है, भारत बिल्कुल सुरक्षित है और बिल्कुल सुरक्षित हाथों में है। चलिए, अल्पसंख्यकों में शिक्षा का विकास तथा सामाजिक आर्थिक मुद्दों के संबंध में शोध कार्य संचालित करना, इसके बारे में प्रावधान किया है। अल्पसंख्यक आपका आयोग का कार्य है। अल्पसंख्यकों से संबंधित किसी समस्या के लिए समय समय पर अथवा विशेष प्रतिवेदन तैयार करके, यानी कि विशेष रिपोर्ट तैयार करके केंद्रीय सरकार के सामने प्रस्तुत करना। अल्पसंख्यकों से संबंधित कोई भी निर्देश जो केंद्र सरकार द्वारा दिया गया हो उस पर अमल करना, यानी कि उसको तुरंत कार्यान्वयन करवाना। राइट टू इन्फॉर्मेशन के बारे में बात करते हैं, सूचना का अधिकार के बारे में बात कर लेते हैं। तो लोकतांत्रिक व्यवस्था में आम आदमी या आम नागरिक ही देश का मालिक होता है, इसलिए मालिक होने के नाते वह सरकार के विभागों, सरकार की नीतियों और विभिन्न तंत्रों द्वारा किए गए कार्यों के जानने के लिए उसका हक होता है। ठीक है, जन, जनता को यह जानने का ही अधिकार सूचना का अधिकार कहलाता है। उन्नीस सौ छिहत्तर में राजनारायण बनाम उत्तर प्रदेश मामले में उच्चतम न्यायालय ने संविधान के अनुच्छेद उन्नीस में बड़े सूचना के अधिकार को मौलिक अधिकार घोषित किया था। चलिए आगे बात करते हैं। तो बात करते हैं सूचना का अधिकार अधिनियम उन्नीस सौ पाँच के बारे में। तो संविधान भारत की संसद द्वारा पारित यह कानून जो बारह अक्टूबर दो हज़ार पाँच को लागू हो गया था। ठीक है, इस कानून के द्वारा सभी इकाइयों या कहीं विभागों विभागों को जो संविधान या अन्य कानूनों या किसी अन्य सरकारी अधिसूचना के अधीन बनते हैं, सरकार द्वारा नियंत्रित या वित्त पोषित किए जाते हैं, वहाँ के संबंधित सूचना मांगी, वहाँ से संबंधित सूचना मांगी जा सकती है। यानी कि जो सरकारी जो इकाइयाँ हैं या राज्य से वित्त पोषित हैं उनके बारे में आप क्या मांग सकते हैं, सूचना मांग सकते हैं। सर्वोच्च न्यायालय ने भी अनुच्छेद उन्नीस के अंतर्गत सूचना के अधिकार पर बल देते हुए मौलिक अधिकारों के दायरे में शामिल किया था। सूचना का अधिकार कानून के बारे में कुछ प्रावधान देख लेते हैं। सूचना का अधिकार अधिनियम हर नागरिक को अधिकार देता है कि वह सरकार से कोई भी सवाल पूछ सके या कोई भी सूचना ले सके, किसी भी सरकारी दस्तावेज को प्रमाणित प्रति ले सकता है, किसी भी सरकारी दस्तावेज की जांच कर सकता है, कोई भी सरकारी काम की जांच कर सके, ये इसमें प्रावधान किए गए थे। ठीक है, आरटीआई आकर राइट टू इंफॉर्मेशन के तहत। तो किसी भी सरकारी काम में इस्तेमाल सामग्री या प्रमाणित नमूना ले सके, कि सभी सरकारी विभागों, पब्लिक सेक्टर यूनिट, किसी भी प्रकार की सरकारी सहायता से चल रही गैर सरकारी संस्थाएं, बस शिक्षण संस्थाएं आदि विभाग इसमें शामिल हैं। पूर्णतः निजी संस्थाएं इस कानून के दायरे में नहीं है। लेकिन यदि कानून के तहत कोई भी सरकारी विभाग किसी विभाग निजी संस्था से कोई जानकारी मांग सकता है तो उस विभाग के माध्यम से वह सूचना मांगी जा सकती है। जैसे कोई वित्त सरकारी नहीं है और निजी है, तो यदि कोई सरकार है और लग रहा है कि उससे जानकारी लेनी आवश्यक है तो आप जानकारी ले सकते हैं। हर सार, हर सरकारी विभाग में एक या एक से अधिक सूचना अधिकारी बनाए जाते हैं। वह अधिकारी है जो सूचना के अधिकार के तहत आवेदन स्वीकार करते हैं और मांगी गई सूचना एकत्रित करते हैं और उसे आवेदनकर्ता को तुरंत उपलब्ध कराते हैं। लोक सूचना अधिकारी की जिम्मेदारी है कि वह तीस दिन के अंदर या कुछ मामलों में पैंतालीस दिन के अंदर सूचना उपलब्ध कराना जो सूचना मांगता है उससे। ठीक है, सूचना का अधिकार कानून के बारे में। ठीक है, अगर लोक सूचना अधिकारी आवेदन लेने से मना करता है या तय समय सीमा में सूचना नहीं उपलब्ध कराता है अथवा गलत या भ्रामक जानकारी देता है तो देरी के लिए ढाई सौ रुपये प्रतिदिन की दर से पच्चीस हज़ार तक का जुर्माना करके वेतन में वेतन से इसके काटे काटा जा सकता है। साथ ही इसे सूचना भी देनी होगी, वो भी मुफ्त में। लोक सूचना अधिकारी को अधिकार नहीं है कि वह सूचना मांगने का कार्ड पूछे। सूचना मांगने के लिए आवेदन फीस देनी होगी और केंद्र सरकार ने आवेदन के साथ दस रुपये की फीस भी तय करी है, लेकिन कुछ राज्यों में है अधिक है। बीपीएल कार्ड धारकों को फीस बिल्कुल भी नहीं देनी होगी। दस्तावेज या कहें जो सूचना मांगी है उसकी प्रति या कहें कॉपी जो है उसे लेने के लिए फीस भी देनी होती है, यानी कि प्रति कॉपी जो होती है उसकी फीस देनी होती है। ठीक है, तो केंद्र सरकार ने यह फीस दो रुपये प्रति पृष्ठ रखी है, यानी कि पृष्ठ यानी कि एक पेज होता है उसके एक इस तरफ और एक इस तरफ दो पृष्ठ होते हैं, तो दो रुपये प्रति पृष्ठ फीस रखी है। कुछ राज्यों में है अधिक है तथा अगर सूचना तय समय सीमा में नहीं उपलब्ध कराई जाती तो सूचना मुफ्त में दी जाएगी। ठीक है, पिज्जा की तरह बिल्कुल तीस मिनट में नहीं पहुंचता है तो आपको फ्री में पिज्जा मिलेगा। यदि कोई लोक सूचना अधिकारी यह समझता है कि मांगी गई सूचना उसके विभाग से संबंधित नहीं है तो उसका कर्तव्य होगा कि वह आवेदन को पाँच दिन के अंदर संबंधित विभाग को भेजे और आवेदक को भी सूचित करे कि ऐसे स्थिति में सूचना मिलने की समय सीमा अब पैंतालीस दिन पैंतीस दिन हो जाएगी, यानी कि पाँच दिन दूसरे विभाग में पहुंचने के लिए कि सरकारी काम थोड़ा टाइम लगता है इसलिए पाँच दिन मांगे दूसरे विभाग के लिए और तीस दिन सूचना देने के लिए। लोक सूचना अधिकारी यदि आवेदन लेने से इनकार करता है अथवा परेशान करता है तो उसकी शिकायत सीधे सूचना आयोग से सीधे सूचना आयोग से की जा सकती है। सूचना के अधिकार के तहत मांगी गई सूचना को अस्वीकार करते हुए अपूर्ण भ्रम अपूर्ण या भ्रम में डालने वाली गलत सूचना देने वाले या सूचना के लिए अधिक फीस मांगने के खिलाफ केंद्रीय या राज्य सूचना आयोग के पास शिकायत कर सकते हैं। चलिए, लोक सूचना अधिकारी कुछ मामले में सूचना देने से मना कर सकता है, जो सूचना संसद या विधानसभा को देने से मना नहीं कर सकता उसे भी किसी व्यक्ति को देने से मना नहीं कर सकता। यदि लोक सूचना अधिकारी निर्धारित समय सीमा के भीतर सूचना नहीं दे पाते तो धारा आठ गलत इस्तेमाल करके करते हुए सूचना देने से मना करते हैं तो दी गई सूचना के संतुष्ट नहीं होने की स्थिति में भी तीस दिन के भीतर संबंधित लोक सूचना अधिकारी के वरिष्ठ यानी प्रथम अपीलीय अधिकारी के समक्ष आप क्या कर सकते हैं, प्रथम अपील कर सकते हैं। यदि प्रथम अपील के संतुष्ट नहीं है तो दूसरी अपील साठ दिनों के भीतर केंद्रीय या राज्य सूचना के पास सूचना आयोग के पास कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं अब संविधान में जो जुड़े हुए कुछ प्रमुख शब्द थे उनके बारे में, जो कि आए दिन इस्तेमाल होते हैं और हमें उसके बारे में थोड़ा कन्फ्यूजन हो जाता है और आए दिन मैं भी बोलता रहता हूं तो उसमें आप लोगों को कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। तो शून्यकाल की यदि बात की जाए, संसद के दोनों सदनों में प्रश्नकाल के ठीक एक बजे से बारह बजे तक का शून्यकाल होता है। वैसे ये कम ज़्यादा है, घटा बढ़ा है भी सकते हैं इसको, ठीक है। यह नाम समाचार पत्रों द्वारा दिया गया है। इस काल के दौरान सदस्य अविलंबीय महत्व के मामलों को उठाते हैं तथा उस पर तुरंत कार्रवाई चाहते हैं। प्रश्नकाल की बात की जाए, दोनों सदनों में प्रत्येक बैठक के प्रारंभ के एक घंटे तक प्रश्नोत्तर किए जाते हैं, इसे प्रश्नकाल कहा जाता है। धन विधेयक क्या होता है? धन विधेयक संविधान के अनुच्छेद एक सौ दस में जो प्रावधान किए गए हैं का से लेकर छा तक, उसमें जो विषय है उससे संबंधित विधेयकों को धन विधेयक कहा जाता है। चलिए, वित्त विधेयक क्या होता है? अनुच्छेद संविधान के अनुच्छेद एक सौ बारह में वित्त विधेयक की व्यवस्था की गई है। वित्त विधेयक उस विधेयक को कहते हैं जो राजस्व या व्यय से संबंधित होता है। सभी वित्त विधेयक धन विधेयक नहीं होते, इस बात का भी ध्यान रखना। संचित निधि क्या होती है? संविधान के अनुच्छेद दो सौ छियासठ में इसका प्रावधान किया गया। इस, इस संचित निधि में संसद में प्रस्तुत अनुदान मांगे मांगों द्वारा व्यय किया जाता है। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक आदि के वेतन इसी निधि से दिए जाते हैं। राज्यों के करों एवं शुल्कों से संबंधित इसका अंश देने के बाद जो धन बचता है उसे निधि में जमा कर दिया जाता है। आकस्मिक निधि क्या होती है? संविधान के अनुच्छेद दो सौ सड़सठ में इस निधि की व्यवस्था की गई है। संसद की स्वीकृति के बिना इस निधि में धन नहीं निकाला जा सकता। विशेष परिस्थितियों में राष्ट्रपति अग्रिम रूप से इस निधि में धन निकाल सकते हैं। कौन? राष्ट्रपति। चलिए आगे बात करते हैं। विनियोग विधेयक के बारे में यदि बात की जाए, संचित निधि से कोई धन विनियोग विधेयक के अधीन ही निकाला जाता है। अनुपूरक अनुदान क्या होता है? विनियोग विधेयक द्वारा किसी विशेष सेवा पर व्यय के लिए राष्ट्रपति द्वारा एक अनुपूरक अनुदान विधेयक प्रस्तुत किया जाता है। अनुपूरक अनुदान और विनियोग विधेयक दोनों के लिए एक ही प्रक्रिया होती है। चलिए बात करते हैं आगे। तारांकित प्रश्न क्या होता है? जिन प्रश्नों का उत्तर तुरंत सदस्य तुरंत चाहता है उन्हें तारांकित प्रश्न कहा जाता है। यह मौखिक होता है। अतारांकित प्रश्न क्या होता है? जिन प्रश्नों का उत्तर उधर उत्तर सदस्य लिखित चाहता है उसे अतारांकित प्रश्न कहा जाता है। इस तरह का उत्तर सदन में नहीं दिया जाता, ना ही अनुपूरक प्रश्न पूछे जाते हैं इससे संबंधित। अल्प सूचना क्या होती है? जो प्रश्न अविलंबी लोक महत्व का हो, जिन्हें साधारण प्रश्न के लिए निर्धारित दस दिन की अवधि से कम सूचना देकर पूछा जाता है, उसे अल्प सूचना प्रश्न कहा जाता है। चलिए आगे बात करते हैं।
स्थगन प्रस्ताव क्या होता है? स्थगन प्रस्ताव पेश करने का मूल उद्देश्य किसी अविलंबी लोक महत्व के मामले की ओर सदन का ध्यान आकर्षित करना होता है। इस प्रस्ताव को प्रस्तुत करने के लिए न्यूनतम 50 सदस्यों की स्वीकृति आवश्यक होती है। इस लोक महत्व या स्थगन प्रस्ताव पर चर्चा करने के लिए सदन का नियमित कार्य जो है वह रोक दिया जाता है। कटौती प्रस्ताव क्या होता है? सत्तारूढ़ द्वारा सदन की स्वीकृति के लिए प्रस्तुत अनुदान मांगों में से किसी भी प्रकार की कटौती के लिए विपक्ष द्वारा रखे गए प्रस्ताव को कटौती प्रस्ताव कहते हैं, जो भी कभी भी ऐसी बात है पारित नहीं हो पाएगा, क्योंकि कि जब मैंने मेरी सत्ता है तो मैं दूसरे विपक्ष वालों को क्यों करने दूंगा काम। अविश्वास प्रस्ताव क्या होता है? यह प्रस्ताव सदन में विपक्ष द्वारा लाया जाता है। इस प्रस्ताव के पक्ष में कम से कम 50 सदस्यों का होना आवश्यक है तथा प्रस्ताव प्रस्तुत किए जाने के 10 दिन के अंदर इस पर चर्चा होनी अनिवार्य है। चर्चा के बाद अध्यक्ष मतदान द्वारा निर्णय की घोषणा करता है। विश्वास प्रस्ताव क्या होता है? बहुमत का समर्थन प्राप्त होने में यदि संदेह होता है तो संदेह की स्थिति में सरकार द्वारा लोकसभा में विश्वास प्रस्ताव लाया जाता है। यह पारित होने पर यह समझा जाता है, यह सिद्ध हो जाता है कि सरकार अभी बहुमत में है। विशेषाधिकार प्रस्ताव क्या होता है? मंत्री परिषद के किसी सदस्य द्वारा सदन में झूठा तथ्य प्रस्तुत करके या सदन में कोई झूठ बात प्रस्तुत करके सदन के विशेषाधिकार का उल्लंघन प्रतीत होने पर किसी सदस्य द्वारा यह प्रस्ताव प्रस्तुत किया जाता है। स्थापन्य प्रस्ताव क्या होता है? जो प्रस्ताव मूल प्रस्ताव के स्थान पर उसके विकल्प के रूप में प्रस्तुत किया जाता है उसे स्थापन्य कहा जाता है। अनुषंगी प्रस्ताव क्या होता है? इससे इसको विभिन्न प्रकार के कार्यों में अगली कार्रवाई के लिए नियमित नियमित उपाय के रूप में प्रस्तुत किया जाता है। धन्यवाद प्रस्ताव क्या होता है? राष्ट्रपति के अभिभाषण के बाद संसद की कार्य मंत्रणा समिति की सिफारिश पर तीन या चार दिनों तक धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा होती है। अंत में धन्यवाद प्रस्ताव को संसद में पारित कर दिया जाता है। अध्यादेश क्या होता है? राष्ट्रपति या राज्यपाल संसद में संसद या विधानमंडल के सत्रावसान की स्थिति में आवश्यक विषयों के संबंधित अध्यादेश जारी करता है। इसका गिलोटिन क्या होता है? गिलोटिन वह संसदीय प्रक्रिया होती है जिससे सभी मांगों को नियत तिथि तक न निपटाने पर बिना चर्चा के ही मतदान के लिए रखा जाता है। इसको मैं बताना नहीं चाह रहा हूं क्योंकि डिटेल में मैं आप लोगों को अलग से पढ़ाऊंगा। बता देता हूं गिलोटिन क्या होता है। मान लीजिए बजट सत्र चल रहा है और बजट सत्र में क्या हो रहा है, बजट जो आपका पारित किया जा रहा है, तो जैसे विभाग हैं, मंत्री मंत्री मंत्रालय जो वगैरह हैं, तो उनकी एक एक फाइल तैयार करके लाते हैं। तो जब बजट के लिए कार फाइल तैयार करते हैं तो उसमें सब कुछ लिखा होता है, ये इतने रुपए यहाँ पे चाहिए, इतने रुपए यहाँ पे चाहिए, तो दस पंद्रह फाइल या जितनी भी हो जाए फाइल तो एक एक करके पारित करानी होती हैं। तो जैसे आज शुरू हुआ बजट का सत्र, तो बजट का जब कार्यक्रम शुरू हो गया तो एक महीने के अंदर आपको बजट क्या होना होगा, पारित भी कराना होगा। तो पहले दिन कितनी हुई, कम से कम मान लीजिए पचास पचास फाइलें हैं, तो पहले दिन कितनी फाइलें हुई, एक फाइल हो गई, दूसरे दिन दो फाइलें हो गई, तीसरे दिन कितनी हो गई, चार हो गई, पांचवें दिन क्या हुआ, उसमें पूरा ब्याज इतना चाहिए, इतना रुपया चाहिए, पांचवें दिन इतनी हो गई, फिर, फिर तीन चार पाँच दिन की छुट्टी हो गई, फिर लास्ट में फिर शुरू हो गया, फिर सात आठ दिन बाद फिर हो गया, ऐसे करते करते निकल गए पंद्रह बीस पच्चीस दिन निकल गए, पच्चीस पच्चीस दिन निकल गए, फिर दो तीन फाइलें फिर हो गई, अब रह गई बहुत सारी फाइलें, इसके बावजूद अब रह दिन कितने रह गए, दो तीन ही दिन रह गए। तो जब दो तीन दिन रह जाते हैं और सभी फाइलों को
क्या करते हैं, सभी फाइलों के चित्त कितना क्या पैसा है उसमें एक एक फाइल का नहीं, सभी फाइलों को उठा के एक ही जगह इकट्ठा करके रख देते हैं और एक ही बार में पारित कराने की कोशिश करते हैं। जब एक ही बार में पारित कराते हैं उन सभी फाइलों को तो उसको कहते हैं गिलोटिन प्रक्रिया। जब जैसे ही फाइलों को एक साथ रखा है वैसे ही जो विपक्ष का दल होता है वो चिल्लाने लगता है, अरे ये तो बेईमानी हो रही है कि ये, ये सब नहीं चलेगा, हमें पता नहीं चलेगा किस विभाग में कितना पैसा मांगा है और ये सब वो सब अलाना धमाका फिल्मा तमाम बातें करते हैं। और तब कहते हैं अध्यक्ष जो होते हैं यानी लोकसभा अध्यक्ष जो होते हैं वो कहते हैं ठीक है, अगर तुम हुल्ला मचा रहे हो ना तो ऐसा करो, अगर ये तुम एक एक करके फाइल करवाना चाहते हो तो ऐसा करो तुम मतदान कर लो एक एक फाइल के लिए, तो ठीक है मतदान कर लो कि इन सबको एक एक फाइल करनी होगी। तो क्या करते हैं, मतदान करते हैं और जाहिर सी बात में, जाहिर सी बात है लोकसभा में आपका जो बहुमत का दल है उसे वही जीतेगा। तो बहुमत जैसे मतदान किया, मतदान में कौन जीत जाएगा, आपका जो पक्ष का जो मतलब जिसकी सरकार है वो जीत जाएगा, क्योंकि लोकसभा में उसके सदस्य हैं। जब लोकसभा में उसके सदस्य हैं तो वो जीत जाएगा। तो क्या होगा, एक साथ सारी मांगों को क्या कर दिया जाएगा, बजट सत्र में क्या कर दिया जाएगा, एक ही दिन पारित कर दिया जाएगा। इस प्रक्रिया को कहा जाता है गिलोटिन। चलिए बाद में किसी दिन फिर चर्चा करेंगे। काकस क्या होता है, किसी राजनीतिक दल अथवा गठ के प्रमुख सदस्यों की बैठक को काकस कहते हैं। प्रमुख सदस्यों द्वारा तय की गई नीतियों के ही दल, नीतियों यानी कि प्रमुख सदस्यों द्वारा तय की गई नीतियों से ही पूरा दल संचालित होता है। जैसे इसको काकस आप कैसे समझ सकते हैं, ऐसे समझ सकते हैं कि मिस्टर नरेंद्र दामोदर दास मोदी जो हैं उनके ही प्रभाव से पूरी जो नीतियां हैं, पूरी भाजपा की नीतियां चलती हैं। यानी कि जब 2014 में आपके नरेंद्र मोदी जी जब प्रधानमंत्री बनते हैं तो उनके प्रभाव से ही वो इतनी सीटें मिली थी और 2019 में भी उन्हीं के ही प्रभाव से ही इतनी सीटें प्राप्त हुई। तो इसका मतलब हुआ कि कुछ सदस्य आपके नरेंद्र मोदी, आपके अमित शाह, यानी कि कुछ प्रमुख सदस्यों द्वारा तय की गई नीतियों के ही द्वारा पूरा दल संचालित होता है। तो दो व्यक्तियों के द्वारा यानी दो तीन व्यक्ति या चार पांच व्यक्ति के द्वारा पूरी जो नीतियां बनाई जाती हैं पूरा दल संचालित करता है। यानी कि ये तीन चार लोग ही नीतियां बनाते हैं और वही पूरा जो दल है यानी कि पूरा बीजेपी है उसी के ही आधारित पूरा दल कार्य करता है। चलिए गणपूर्ति क्या होती है, कई बार बताया, इसको कोरम भी कह देते हैं। सदन में किसी बैठक के लिए गणपूर्ति अध्यक्ष सहित कुल सदस्य संख्या का दसवां भाग होता है। बैठक शुरू होने से पहले यदि गणपूर्ति नहीं है तो गणपूर्ति घंटी बजाई जाती है और तभी भी पूरी नहीं होती है, अध्यक्ष तभी पीठासीन होगा जब गणपूर्ति हो जाएगी। मान लीजिए मैं हूं अध्यक्ष लोकसभा का और क्या है कि सदस्य जो ऐसे मान लीजिए मैं हूं किसी स्कूल का प्रिंसिपल और मैं अपने ऑफिस में बैठा हूं, अभी खाना पीना खा रहा हूं, चाय पानी पी रहा हूं, बच्चे क्या हैं आ रहे हैं एक दो करके, एक आ गया, दो आ गया, तीन आ गया, ऐसे करके। तो जैसे ही एक बटे दस भाग हो जाएंगे बच्चों का, एक बटे दस भाग जैसे ही पहुंच जाएंगे वैसे ही गणपूर्ति घंटी बजा दी जाएगी। भाई साहब ऐसा है कि गणपूर्ति घंटी बज गई, अब एक बटे दस जो सदस्य हैं या उससे ज़्यादा सदस्य हैं वो आ गए हैं, क्योंकि पता चले एक बटे दस का सदस्य हो गए, उसमें एक दो टॉयलेट करने चले गए, पता चला कि और कम हो गए। तो सदस्य जैसी घंटी बज गई गणपूर्ति की तो फिर थोड़ा एक, एक दो कॉफ़ी और पी लूँगा, पर दस पंद्रह बीस मिनट बाद पहुँच जाऊँगा, देखूंगा और कार्रवाई सदन की क्या होगी, शुरू हो जाएगी। इसको ही क्या कहते हैं, गणपूर्ति।
चलिए, नियम नंबर एक सौ तिरानवे क्या होता है? नियम उन्नीस सौ बावन में बनाया गया था। इसके अंतर्गत सदस्य किसी भी सार्वजनिक महत्व के विचारा अविलंबी विषय पर अल्पकालिक चर्चा के लिए नोटिस दे सकते हैं। चर्चा किसी प्रस्ताव के माध्यम से नहीं, इस कारण अंत में मतदान, मत विभाजन नहीं होता है। केवल सभी पक्ष जो होते हैं वह सदस्यों को संबोधित विषय पर अपने विचार प्रस्तुत करते हैं, न कि मत होते हैं। दबाव समूह क्या होता है? व्यक्तियों के ऐसे समूह जिनके हित समान होते हैं दबाव समूह कहलाते हैं। ये संगठित समूह अपने हित के लिए शासन तंत्र पर क्या करते हैं? दबाव डालते हैं। जैसे ऐसे इसको साधारण भाषा में समझते हैं, जैसे मुस्लिम समुदाय है, वो क्या करता है? वो कहता है कि ऐसा है, हमारे हिसाब से नीतियाँ लागू करो, नहीं तो हम दंगा कर देंगे, तुम्हारे लेने के देने पड़ जाएंगे। ये कई बार मैंने सुना है। तो क्या करते हैं, कुछ कीड़े टाइप की प्रजाति होती है, तो दबाव समूह में आकर क्या करती हैं, आपकी नीतियां उन्हीं के हिसाब से बनाती हैं। जैसे कि आपका केरल हो गया और जम्मू कश्मीर हो गया और आपका पश्चिम बंगाल हो गया, तो उन्हीं के हिसाब से नीतियां बनाती हैं। अन्य जो समुदाय होता है विचारों की लेने के देने पड़ जाते हैं। जैसे कि आपका अलीगढ़ वाला क्षेत्र, तो वहाँ पाकिस्तान जैसी फीलिंग आती है। आप जाएँ तो वहाँ पाकिस्तान जैसी फीलिंग आती है, क्योंकि वहाँ इस तरह के विचार वाले ज़्यादा लोग हैं, तो इस कारण से तो ये दबाव समूह होता है। या जैसे मान लीजिए कोई हिंदू समूह का कोई राजनीतिक दल है, तो उसके हिसाब से यदि आप नीतियाँ नहीं बनाएंगे तो क्या करेंगे? जैसे आपका आरक्षण वाली बीमारी था, तो दबाव समूह क्या है? दबाव के कारण ही तो आरक्षण लागू किया जाता है। क्या करेंगे? पटरियाँ उखाड़ ले जाएंगे, लड़कियों को उठा उठा के, आप समझ रहे हैं ना, खींच खींच के ले जाएंगे। क्यों क्यों क्या, क्या करने की कोशिश करेंगे? भारत बंद कर रहे हैं ना, इसलिए अच्छे काम करेंगे ना उसमें। तो ये क्या होता है? दबाव समूह होता है। तो अपने दबाव बनाकर क्या करते हैं, अपने कार्यों को क्या करते हैं, अपने कार्यों को शासन तंत्र पर दबाव डालकर अपने कार्यों को पूरा करने की कोशिश करते हैं। सचेतक क्या होता है? अनुशासन बनाए रखने के लिए प्रत्येक सदन में मतदान होने की स्थिति में सचेतक अपने दल के सदस्यों को दिशा निर्देश देते हैं। इसके निर्देशों के विरुद्ध मतदान करने वाले सदस्य के विरुद्ध दल बदल विरोधी कानून के अंतर्गत कार्रवाई भी की जा सकती है।
तो मुझे साथियों उम्मीद है ये वीडियो जो है पसंद आया होगा, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग इतना ही रखते हैं। थोड़ी सी तबीयत जो है मेरी गड़बड़ हो रही है, तो मुझे उम्मीद है कि मुझे अगली वीडियो मिलना चाहिए आपसे। अभी इससे आनंद लीजिए, तो अगली वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।